क्या आपको पता है मशीन लर्निंग और डेटा साइंस सीखने से पहले आपको कुछ प्री कंसेप्ट्स आने जरूरी है, जिसके अंदर NumPy एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। इसी के लिए मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं NumPy की एक प्लेलिस्ट, जिसके अंदर आपको मिलेंगे NumPy का कंप्लीट कोर्स, वो भी एक सिंगल वीडियो के जरिए। तो फिर देर किस बात की, शुरू करते हैं इस प्लेलिस्ट को। NumPy kya hai, NumPy को हम क्यों स्टडी कर रहे हैं, पाइथन के बाद में NumPy पढ़ना क्यों इंपॉर्टेंट है, मशीन लर्निंग और डेटा साइंस में NumPy क्यों यूज होती है, और क्या डिफरेंस है NumPy और लिस्ट के अंदर। ये सारे क्वेश्चंस आपके दिमाग में चल रहे होंगे। इसी क्वेश्चन का आंसर देने के लिए WsCube Tech आप सभी के लिए लेकर आया है NumPy की एक प्लेलिस्ट, जिसके अंदर हम बात करेंगे NumPy के बारे में। मैं गौरव प्रजापत आप सभी का स्वागत करता हूं WsCube Tech के इस चैनल पे, जहां पे हम बात करने वाले हैं NumPy क्या होता है और क्यों जरूरी है। इन सभी चीजों के बारे में आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। इस कंप्लीट प्लेलिस्ट के अंदर हम प्रॉपरली NumPy के बारे में बात करेंगे, NumPy के फंक्शंस के बारे में बात करने वाले हैं, NumPy के बारे में प्रॉपर डिटेल के साथ बात करने वाले हैं। क्लियर? तो आप हमारी सीरीज के साथ बने रहिएगा। इसके अंदर आपको सारी चीजों के बारे में एक एक वीडियो मिलने वाली है, जिसका आप यूज करते हुए NumPy को कंप्लीटली सीख सकते हैं। लेकिन आज का जो हमारा एजेंडा है वो ये है कि NumPy को हमें स्टार्ट कैसे करना है। तो बेसिकली आज हम यहाँ पर क्या-क्या चीजें सीखने वाले हैं। तो यहाँ पर हम सीखने वाले हैं कि NumPy क्या होती है, what is a NumPy। उसके बाद हम बात करेंगे NumPy array के बारे में कि NumPy के अंदर एरे कैसे क्रिएट किए जाते हैं, और NumPy के अंदर जो हमने एरे बनाए हैं और जो लिस्ट हमने देखी है उनके बीच में क्या डिफरेंस है, बेसिक डिफरेंस क्या है, वो हम देखने वाले हैं। फिर उसके बाद NumPy को इंस्टॉल कैसे करना है और हमारी फाइल के अंदर इंपोर्ट करके कैसे रन करना है, ये देखने वाले हैं। और उसके बाद में हम यहाँ पे कुछ इसकी इंपॉर्टेंस देखेंगे कि NumPy की क्या-क्या इंपॉर्टेंस है। अब हम बात करते हैं सबसे पहले कि what is NumPy, NumPy क्या है। तो NumPy हमारे पास क्या है, एक पैकेजेस है, साइंटिफिक पैकेजेस है, जिनका हम क्या करते हैं, मैथमेटिकली चीजों के लिए यूज किया जाता है। इसके अलावा देखिए NumPy आपके पास क्या है, मल्टी डायमेंशनल आपको एक एरे बना के देती है। अब एक पॉइंट आता है कि एरे क्या चीज होती है, तो एरे के बारे में अभी हम देखेंगे। लेकिन NumPy आपके पास एक्चुअल में क्या होती है, एक लाइब्रेरी होती है। उस लाइब्रेरी के अंदर आप क्या करते हैं, एरे क्रिएट करते हैं और उन एरे के ऊपर आप क्या करते हैं, वर्क करते हैं। NumPy को यूज करने का पीछे एक रीजन ये भी है कि NumPy वर्किंग प्रोसेस के अंदर बहुत ज्यादा फास्ट होती है, कंपेयर देन हम बात करेंगे लिस्ट के अंदर। क्लियर, ये हम देखेंगे, कंपैरिजन भी देखेंगे। लेकिन अब बात करते हैं यहाँ पर कि एरे क्या चीज होती है। NumPy तो हमने देखा कि आपके पास एक पैकेज है, उस पैकेज का नाम आपने NumPy रख रखा है, जिसके अंदर आप क्या करते हैं, एरे को क्रिएट करते हैं।
बट एरे क्या चीज होती है, तो एरे आपके पास क्या होती है, आपके पास एरे एक ग्रिड होती है जो आपके पास क्या करती है, वैल्यू को कंटेन करती है। बहुत सारी इंफॉर्मेशन जो भी आपके पास डेटा है उन डेटा को कलेक्ट करने का काम करती है। अब इसके अंदर भी आपके पास यहाँ पर क्या होती है, एरे के टाइप्स होते हैं, one dimension array, two dimension array, three dimension array, ये सारे आपके पास एरे के टाइप हैं। लेकिन numpy के अंदर जब भी आप एरे बनाने के लिए जा रहे हैं तो वो दिखते कैसे हैं उनको जरा यहाँ पे बात करूं तो उसके लिए यहाँ पर आप क्या लगाते हैं, एक फंक्शन लगाते हैं जिसके बारे में हम बहुत ही ज़्यादा डिटेल के साथ बात करेंगे। लेकिन यदि मैं एरे दिखाऊं आपको तो एरे आपके पास कुछ इस तरह से दिखते हैं। जैसे मैं वन टू थ्री फोर का एक एरे बनाने जा रहा हूं तो ये एरे मुझे इस तरह का एक एरे दिखाई देगा जिसका हम यहाँ पर यूज करते हैं। अब ये जो एरे है ये आपके पास लिस्ट के जैसे ही आपको लग रहे होंगे, लेकिन लिस्ट और एरे में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। लिस्ट और एरे की जो चीज़ आप देख पाएंगे वो दोनों ही अलग-अलग वर्क करती है और दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। अब देखिए आपके पास बात करें एरे के बारे में तो एरे आपके पास देखिए वन डायमेंशन एरे भी होता है, टू डायमेंशन एरे होता है, थ्री डायमेंशन एरे होता है और मल्टी डायमेंशन एरे भी होते हैं जिनका आप क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। देखिए एरे को समझना है तो आप कुछ इस तरह से समझ सकते हैं कि जैसे मैथमेटिक्स के अंदर बात करूं, फंडामेंटल मैथमेटिक्स के अंदर बात करूं तो फंडामेंटल मैथमेटिक्स के अंदर आपके पास डिटर्मिनेंट और मैट्रिक्स होती है। डिटर्मिनेंट और मैट्रिक्स के बारे में थोड़ा समझाऊं आपको तो आपके पास कुछ इस तरह से होता है। यस, ये बात करें हमारे पास मैट्रिक्स के बारे में या डिटर्मिनेंट के बारे में तो वो आपके पास कुछ इस तरह से दिखता है जिसके अंदर आपके पास वैल्यूज होती है, जिसके अंदर वन टू थ्री बात करें four five six seven eight nine, इस तरह से आपके पास क्या होती है, मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट बनते हैं। अब देखिए आपके पास जो एरे क्रिएट होते हैं, एरे जो आप बनाते हैं वो एरे आपको लुक लाइक आपको दिखेंगे मैट्रिक्स की तरह या फिर दिखेंगे डिटर्मिनेंट की तरह। जैसे मैं बात करूं वन डायमेंशनल एरे के बारे में बात करूं तो वन डायमेंशन एरे के अंदर आपके पास यहाँ पे कुछ इस तरह से आपको दिखाई देता है। जैसे ये आपके पास क्या है, वन डायमेंशन एरे है और वन डायमेंशन एरे और आप वन डायमेंशन मैट्रिक्स की बात करते हैं यहाँ पर तो ये दोनों आपके पास लगभग लगभग आपके पास यहाँ पर आपको सेम ही दिखाई देती है। लेकिन टू डायमेंशन और थ्री डायमेंशन के ऊपर वर्क करेंगे तो लगभग आपको वही दिखाई देगी। तो जैसे हम मैथमेटिक्स में बात करते हैं मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट के बारे में, सेम उसी तरह से आपके पास क्या करते हैं, एरे भी वर्क करते हैं। अब एरे के अंदर बात करें, देखिए वन डायमेंशन एरे के अंदर आपके पास यहाँ पर शेप होती है, उन शेप के अंदर आप देख सकते हैं कि कितने डायमेंशन आपको रखनी है, कितने ब्लॉक्स बनाने हैं, उस तरह से रख सकते हैं। इसके अंदर आपके पास यहाँ पर एक्सेस भी होती है कि वन एक्सेस और जीरो एक्सेस कैसे कैसे वर्क करती है।
और यदि आप आगे मल्टीपल डायमेंशन के ऊपर वर्क करेंगे तो आपके पास कुछ इस तरह से दिखाई देगी। अब वन डायमेंशन एरे को कैसे समझना है, टू डायमेंशन ऐसे कैसे देखते हैं, थ्री डायमेंशन एरे कैसे दिखते हैं, इन सब के बारे में डिटेल से हम वर्क करेंगे जब हम एरे को क्रिएट करना सीखेंगे। लेकिन अभी हमने फंडामेंटल के अंदर ये देखा कि एरे आपके पास क्या होता है, कुछ इस तरह से शेप दिखते हैं जो कि आपके पास क्या करता है, लिस्ट की तरह ही आपको शो होते हैं। बट लिस्ट और आपके पास बात करें एरे के अंदर बहुत ज्यादा डिफरेंस है, और वो डिफरेंस क्या क्या है जरा बात करते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले आपके पास आता है कि जो आपके पास एरे जो है वो एरे आपके पास यहाँ पर जो मेमोरी है वो बहुत ही कम आपके पास यूज करता है, ठीक है। आपके पास जो लिस्ट है वो लिस्ट बहुत ज्यादा मेमोरी कंज्यूम करता है, लेकिन एरे आपके पास बहुत कम मेमोरी यूज करेगा, जिससे क्या होगा वर्किंग आपके पास थोड़ी सी फास्ट हो जाएगी। तो देखिए और दूसरी चीज बात करें यहाँ पर तो देखिए फास्ट है आपके पास एरे जो होता है वो लिस्ट के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा फास्ट होता है। और उसके बाद देखिए एरे का जो यूज है वो बहुत ही कन्वीनियंटली यूज होता है। यदि आप मैथमेटिकल ऑपरेशन के ऊपर चलते हैं यहाँ पर या फिर मैथमेटिक्स से रिलेटेड कोई वर्क करते हैं तो वहां पे लिस्ट की लिस्ट को अवॉइड करते हुए हम एरे के ऊपर वर्क करते हैं, क्योंकि आपके पास यहाँ पर मेमोरी कम यूज करता है और फास्टर काम करता है। अब देखिए मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ कि लिस्ट आपको कैसे दिखाई देता है। यदि मैं बात करूँ यहाँ पे लिस्ट के बारे में तो लिस्ट आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा। लेकिन बात करें एरे के बारे में कि जो एरे है वो एरे कैसे रिप्रेजेंट होते हैं, तो आपके पास एरे जो है वो इस तरह से होते हैं, वन टू थ्री और फोर। ये आपके पास एरे इस तरह से आपके पास परफॉर्म होता है। तो ये आपके पास बेसिक डिफरेंस है लिस्ट और एरे के अंदर। लिस्ट आपके पास कॉमा सेपरेटेड होती है, एरे के अंदर आपके पास कॉमा सेपरेटेड नहीं होता, डायरेक्टली आपको देखने को मिलता है। मैं अभी आपको यहाँ पर दिखाऊंगा भी कि एरे आपको कैसे दिखाई देते हैं, क्लियर। उसके बाद में हम यहाँ पर बात करते हैं आपके पास कि एरे और लिस्ट के अंदर हमने देखा कंपैरिजन क्या है। अगला हम यहाँ पर बात करने वाले हैं इसके इंस्टॉलेशन और इंपोर्ट के बारे में। देखिए आपके पास यदि numpy नहीं है, numpy नहीं है कैसे चेक करेंगे, तो आप एक काम कीजिए, अपनी कोई भी एक पाइथन के अंदर फाइल बनाइए। जैसे मैंने यहाँ पे फाइल बनाई है और फाइल बनाने के बाद यहाँ पर आप लिखिए इंपोर्ट और इंपोर्ट करके क्या लिखेंगे numpy। तो यहाँ पे आपको numpy लिखना है, इंपोर्ट numpy लिखना है और एंटर करना है। यदि आपके पास कोई एरर नहीं आती है, यदि यहाँ पर आपके पास कोई एरर नहीं आ रही, इसका मतलब numpy आपके पास पहले से प्री इंस्टॉल है। और यदि आपके पास एरर आ जाती है तो एरर आने पर आपको क्या करना है, आपको लिखना है पिप इंस्टॉल numpy। कहाँ पे लिखना है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपके यहाँ पे ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करना है। कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करने के बाद पिप इंस्टॉल numpy लिखना है और ये मैंने numpy लिखा, एंटर करता हूं। तो यहाँ पर आपके पास क्या है, आपके पास ऑलरेडी रिक्वेस्ट ऑलरेडी सेटिस्फाई आपके पास ऑप्शन आ रहा है। इसका मतलब numpy जो पैकेज है वो हमारे सिस्टम के अंदर है। यदि नहीं है तो ये आपके पास क्या होगा, इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, numpy को इंस्टॉल कर सकते हैं।
अब बात करते हैं इंपोर्ट के बारे में। तो numpy की एक अलग आपके पास पैकेज बन चुका है, उस पैकेज को अपनी फाइल के अंदर लेके आना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, इंपोर्ट कराना पड़ेगा। और जैसे कि मैं आपको पास यहाँ पे दिखाऊं तो देखिए मैंने लिखा है इंपोर्ट numpy, इसका मतलब मेरी फाइल के अंदर numpy आ चुका है। उसके बाद मैं एलियास बनाते हुए इसका नाम रख देता हूँ np, ये मैंने यहाँ पे रखा। अब यदि मुझे numpy के अंदर एरे क्रिएट करना है तो कैसे करेंगे, वो हमारा एक अलग टॉपिक बनने वाला है, लेकिन मैं आपको लिस्ट और numpy के बीच में थोड़ा डिफरेंस दिखाने वाला हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैं बात करूं तो मुझे numpy के अंदर एक एरे बनाना है, तो एरे बनाने के लिए मैं एक वेरिएबल बना लेता हूं जिसके अंदर मैं लिखूंगा np डॉट एरे लिखूंगा और एरे के अंदर मैं एक लिस्ट को पास करवा देता हूं। यदि आप चाहें तो डेटा भी पास करा सकते हैं। उसके बाद मैं प्रिंट ऑफ एक्स दूंगा। ये मैंने क्या किया, numpy array को क्रिएट किया, राइट। उसके बाद में यदि मैं यहाँ पे बात करूँ लिस्ट के बारे में, ये हमने यहाँ पे क्या किया, एरे बनाया है। और अब हम बात करेंगे लिस्ट के बारे में, तो y नाम से मैं एक लिस्ट बना रहा हूँ सेम टू सेम, और उसके बाद में मैं इसको प्रिंट कर रहा हूँ किसके अंदर, y के अंदर। और जैसे रन करता हूँ तो देखिए ये आपके पास क्या है, एक एरे है और ये आपके पास क्या है, एक लिस्ट है। यदि आप इसकी डेटा टाइप को भी चेक करेंगे तब भी आपको बेसिक्स जो डिफरेंस है वो आपको दिख जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे प्रिंट करता हूँ और डेटा टाइप को चेक करने का तरीका क्या है आपके पास, यहाँ पर टाइप फंक्शन के थ्रू आप उसके डेटा टाइप को चेक कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर टाइप फंक्शन लगाऊंगा जिससे आपका जो वेरिएबल है वो वेरिएबल किस नाम से बना है वो आपको शो हो जाएगा। तो टाइप ऑफ एक्स लिखेंगे यहाँ पर, और यही सेम चीज यदि मैं यहाँ पे देता हूँ टाइप ऑफ वाई, और आपके पास इस प्रोग्राम को पहले मैं रन करता हूँ तो यहाँ पे देखिए क्लास क्या है, numpy and dimension array आ चुका है। और उसके बाद इसको एंटर करते हैं तो देखिए क्लास आपके पास क्या आई है, यहाँ पर लिस्ट आई है। तो ये आपके पास बेसिक्स शो करने का तरीका है कि numpy कैसे शो होता है और आपके पास लिस्ट कैसे शो होती है। तो ये आपके पास क्या है, इंस्टॉलेशन का तरीका है, और उसके बाद आपकी जो फाइल है उसको इंपोर्ट करने का तरीका है numpy का। अब देखिए इसके कुछ इंपॉर्टेंस देख लेते हैं कि numpy को यूज करने के पीछे क्या रीजन रहे हैं। तो पहले तो हमने देखा कि लिस्ट और numpy के अंदर क्या डिफरेंस है, जिसकी वजह से हम लिस्ट को आपके पास अवॉइड करते हुए बड़े चीजों के लिए हम numpy को यूज कर रहे हैं। सेकंड चीज, अब हम इसके इंपॉर्टेंस को देखते हैं। तो जब भी आपके पास बहुत ही ज्यादा वाइड आपको यहाँ पर मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म करने होते हैं, तब आप यहाँ पर लिस्ट की जगह आप यहाँ पर numpy array को यूज करते हैं, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा फास्ट वर्क करता है और आपकी जो कैलकुलेशन है वो बहुत ही ज्यादा फास्ट करता है। दूसरी चीज बात करें यहाँ पर कि आपके पास यहाँ पे इस लाइब्रेरी के अंदर बहुत सारे यूज फंक्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। लिस्ट के अंदर भी फंक्शन है, बट कंपैरेटिवली हम बात करें numpy array के अंदर आपके पास बहुत ज्यादा फंक्शन है जिसका आप यूज करते हुए और भी चीजें परफॉर्म कर सकते हैं। इसके साथ साथ देखिए बात करें मैथमेटिकल के लिए तो हो गया है, लॉजिकल हो गया, शेप मैनिपुलेशन वगैरह, सॉर्टिंग, फोरियर सीरीज, बेसिक्स अलजेब्रा और स्टैटिक्स के अंदर बात करें तो ये इन सभी चीजों के लिए भी आपके पास क्या होता है, numpy का बहुत ज्यादा यूज होता है। अब देखिए मशीन लर्निंग और डेटा साइंस के अंदर बात करें तो मशीन लर्निंग और डेटा साइंस के अंदर सबसे ज्यादा जो चीजें यूज होती है वो मैथमेटिकल की चीजें यूज होती है, जिसके अंदर आप यहाँ पर अलग-अलग टाइप के लॉजिक्स बनाते हैं, तो उसके लिए numpy आपके पास बहुत फास्ट रहता है। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ चुका होगा कि numpy की क्या इंपॉर्टेंस है, जिसके लिए हम यहाँ पर लिस्ट के कंपैरेटिवली numpy को यहाँ पर यूज करें। आई थिंक आपको क्लियर हो चुका होगा। हम बात करेंगे numpy array versus लिस्ट के बारे में कि पाइथन लिस्ट और numpy array के बीच में क्या डिफरेंस है और कौन ज़्यादा फास्टर है, ये सारी चीज़ें के बारे में देखने वाले हैं। इसके बारे में कुछ बेसिक्स डिफरेंस के बारे में बात करते हैं कि बेसिक्स डिफरेंस क्या है। तो सबसे पहला डिफरेंस मैं बात करूं यहाँ पर कि डेटा टाइप स्टोरेज का डिफरेंस है। जैसे कि देखिए मैं बात करूं सिंपल सी कि numpy array और लिस्ट के अंदर, तो लिस्ट के अंदर आप क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली जो डेटा है वो स्टोर करवा सकते हैं। अब इसके अंदर डेटा किसी भी टाइप का आप स्टोर करा सकते हैं। जैसे कि मैं बात करूं यहाँ पर कि आप नंबर को स्टोर करवा सकते हैं, इसके साथ साथ आप स्ट्रिंग को भी स्टोर करवा सकते हैं और यहाँ पर आप मल्टीपल चीजों को भी स्टोर करवा सकते हैं। जैसे केवल आप केवल स्ट्रिंग को स्टोर करा रहे हैं या फिर केवल आप यहाँ पर नंबर को स्टोर करा रहे हैं या दोनों को साथ कंबाइन करके स्टोर करा रहे हैं। तो लिस्ट आपके पास क्या करती है, सभी डेटा टाइप को क्या करती है, एक्सेप्ट करती है। लेकिन जब हम बात करते हैं numpy array के बारे में, तो numpy array के अंदर ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं होती है। numpy array के अंदर या, या तो आप प्रॉपरली वर्क करेंगे स्ट्रिंग के ऊपर या प्रॉपरली वर्क करेंगे आप नंबर के ऊपर। वैसे आप numpy के अंदर स्ट्रिंग और नंबर को एक साथ मर्ज कर सकते हैं, लेकिन जब हम हायर कैलकुलेशन के ऊपर जाते हैं, आगे जो मैं आपको टॉपिक क्लियर कराने वाला हूं इसी के अंदर, उसके ऊपर वर्क करते हैं, तब आपको यहाँ पर क्या करना पड़ता है, आपको केवल एक पर्टिकुलर डेटा टाइप को चूज करना पड़ता है। तो ये एक बेसिक डिफरेंस है कि आपके पास डेटा स्टोरेज के अंदर आपके पास क्या होता है, लिस्ट आपके पास कंपैरेटिवली सही होती है क्योंकि उसके अंदर आप मल्टीपल डेटाज आप डाल रहे हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर कि अगला जो डिफरेंस है वो है कि लिस्ट के लिए आपको कोई भी मॉड्यूल या पैकेजेस को इंस्टॉल कराने की जरूरत नहीं पड़ती है, आप डायरेक्टली उसके ऊपर वर्क कर सकते हैं। जैसे लिस्ट के अंदर क्या होता है कि लिस्ट क्या होता है कि आपके पास इनबिल्ट आपके पास क्या होता है, डेटा टाइप होती है, जिसके जरिए आप डायरेक्टली वर्क कर सकते हैं। आप डायरेक्टली पाइथन इंस्टॉल करें, इंस्टॉल करने के बाद आप लिस्ट के ऊपर वर्क कर सकते हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं numpy array के बारे में, तो numpy array का, का जो पैकेज है वो पैकेज को आपको क्या करना पड़ता है, अपने सिस्टम के अंदर इंस्टॉल कराना पड़ता है और उसके बाद में आप उसको इंपोर्ट कराते हुए क्या करते हैं, वर्क करते हैं। ऐसा आपके पास लिस्ट के साथ नहीं होता है।
नेक्स्ट बात करें यहाँ पर कि आपके पास न्यूमेरिकल ऑपरेशन, न्यूमेरिकल ऑपरेशन के अंदर बात करें तो न्यूमेरिकल ऑपरेशन के अंदर क्या होता है कि जो लिस्ट होती है वो आपके पास कैपेबल तो होती है न्यूमेरिकल ऑपरेशन, जैसे एडिशन सब्ट्रैक्शन के लिए कैपेबल तो होती है, बट आपके पास लेस एफिशिएंसी होती है उसके अंदर। लेकिन जब हम numpy array की बात करते हैं तो numpy array के अंदर आपके पास ये सारी जो न्यूमेरिकल ऑपरेशंस होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट वर्क करते हैं। और इसके साथ साथ यहाँ पर आपके पास किसी भी टाइप के जो ऑपरेशंस होते हैं, जैसे मैं बात कर रहा था यहाँ पर कि आपके पास जो numpy array होता है वो एज ए मैट्रिक्स वर्क करता है, और जब हमारे पास एज ए मैट्रिक्स वर्क करेगा तब उसके अंदर जितने भी मैट्रिक्स ऑपरेशंस होते हैं, मैट्रिक्स परफॉर्मेंस होते हैं, वो सारी आप चीजें क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन लिस्ट के अंदर ऐसा नहीं होता है। एक और चीज मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा कि जो आपके पास यहाँ पर numpy array जो होता है वो numpy array क्या कर सकते हैं आप उसे आपके यहाँ पर मैट्रिक्स फॉर्मेट के अंदर भी कन्वर्ट कर सकते हैं। लेकिन जब हम लिस्ट की बात करें तो लिस्ट आपके पास क्या होती है, एक सिंगल डायमेंशन की लिस्ट होती है। यदि आप लिस्ट के अंदर लिस्ट भी डाल देते हैं तब भी वो क्या करेगा, एक सिंगल लिस्ट को ही आपको परफॉर्म करेगा। आप उसे मल्टीपल लिस्ट नहीं बना सकते। Multiple list in the sense मतलब आप मैट्रिक्स फॉर्मेट उसे नहीं दे सकते। लेकिन numpy array का यूज करते हुए ये सारी चीजें कर सकते हैं। और इसके साथ साथ इसके अंदर जितने भी आपके पास मैट्रिक्स परफॉर्मेंस होती है वो भी आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर वर्क कर सकते हैं। और देखिए मैं आपको एक और चीज बताना चाहूंगा यहाँ पर, जब हम मशीन लर्निंग के ऊपर वर्क करते हैं तो मशीन लर्निंग के अंदर हमें इमेज प्रोसेसिंग करनी पड़ती है, इमेज को विजुअलाइजेशन करना पड़ता है, उसके डेटा को कलेक्ट करना पड़ता है। उस समय आप क्या करते हैं, numpy का यूज करते हैं, क्योंकि numpy के अंदर आपके पास क्या बनता है, एक एरे सेट बनता है, या फिर मैं बात करूं एक मैट्रिक्स बनती है जिसके अंदर आप डेटा को आसानी से कलेक्ट करते हुए उसके अंदर कुछ भी मैनिपुलेशन कर सकते हैं। तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट डिफरेंस है numpy के अंदर और आपके पास लिस्ट के अंदर कि आपका न्यूमेरिकल ऑपरेशन सबसे ज्यादा किसमें यूज होता है। देन बात करें यहाँ पर मॉडिफिकेशन के लिए, तो numpy array आपके पास बहुत ही लेस मॉडिफिकेशन के लिए है, आ, कम वर्क होता है यहाँ पर, जबकि लिस्ट के अंदर बहुत ज्यादा फास्ट आपके पास क्या होता है यहाँ पर मॉडिफिकेशन होता है, क्योंकि लिस्ट के अंदर मॉडिफिकेशन के बहुत ज्यादा फंक्शन अवेलेबल है। लेकिन हम numpy array के अंदर बात करें तो numpy array के अंदर बहुत ही कम आपके पास फंक्शन अवेलेबल है मॉडिफिकेशन से रिलेटेड। नेक्स्ट बात करें यहाँ पर मेमोरी से रिलेटेड, तो मेमोरी से रिलेटेड बात करूं तो लिस्ट आपके पास क्या करती है, लार्ज मेमोरी कंज्यूम करती है। बट यहाँ पर बात करें numpy array के बारे में तो numpy आपके लेस मेमोरी कंज्यूम करती है और आपके पास लेस देन फास्टर भी होती है मेमोरी की वजह से, तो ये आपके पास क्या है, फास्टर है। एंड यहाँ पर बात करें कन्वीनियंटली यूज के बारे में बात करें तो कन्वीनियंटली यूज इसलिए किया जाता है क्योंकि जब आप यहाँ पर आप डेटा साइंस के ऊपर बात करेंगे या फिर मशीन लर्निंग के ऊपर बात करेंगे तो वहां पे आपके पास क्या होता है, इमेज प्रोसेसिंग का वर्क चलता है, या फिर डेटा साइंस के अंदर बात करें तो आप लार्ज डेटा के ऊपर वर्क करते हैं तो वहां पे numpy array आपके पास बहुत ज्यादा फास्ट वर्क करता है। और जब कोई चीज फास्ट वर्क करती है तो वो कन्वीनियंटली यूज आती है। और आप ज्यादातर चीजें देखेंगे यहाँ पर कि numpy array के अंदर काम करना ज्यादा आसान है।
अब देखिए जैसा कि यहाँ पर मैंने बताया फास्ट वर्क, ये फास्ट वर्क जो है इसको हम यहाँ पर बहुत आसानी से देख सकते हैं। मतलब आपके पास numpy array बनाने में और एक लिस्ट को क्रिएट करने के अंदर कितना टाइम कंज्यूम होता है, कौन ज्यादा यहाँ पर फास्ट क्रिएट होता है, इसको हम यहाँ पर चेक कर सकते हैं। देखिए इसको चेक करने के लिए हमारे पास एक फंक्शन होता है, उस फंक्शन का यूज करते हुए आप इसके ऊपर वर्क कर सकते हैं। फंक्शन का नाम बताता हूं यहाँ पर, तो आपको लगाना है परसेंटेज टाइम it, percentage आपको टाइम it function लगाना है, टाइम it का यूज करना है। जैसे ही आप यूज करेंगे इसको तो आपको क्या करेगा, सिंगल लाइन के अंदर जो एग्जीक्यूशन हो रहा है कोड आपका, उसका आपको टाइम दे देगा। जैसे कि आपने कोड लिखा इसके आगे तो वो उसका एग्जीक्यूशन का टाइम दे देगा। एरे का हम टाइम निकाल सकते हैं कि उसको एग्जीक्यूट उसको क्रिएट करने में कितना टाइम लग रहा है, और हम लिस्ट के अंदर भी आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर टाइम लगा सकते हैं। इसके साथ साथ यदि आप चाहते हैं कि पूरा प्रोग्राम एग्जीक्यूशन होने में कितना टाइम लग रहा है, कितना टाइम कंज्यूम हो रहा है, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, एक और फंक्शन का यूज कर सकते हैं जिसके अंदर आपके पास डबल परसेंटेज लगाते हुए आपको टाइम it function का यूज करना है। तो इसमें क्या होगा कि ये आपके पास क्या करेगा, पूरा का पूरा जो आपका प्रोग्राम है ये आपके पास यहाँ पर प्रोग्राम के ऊपर वर्क करेगा। एंड then इसके ऊपर बात करें तो ये आपके पास क्या करता है, only for only for one line के ऊपर काम करता है। तो इस तरह से आप यूज कर सकते हैं। तो एक बार चेक कर ले जाए कि कौन ज्यादा फास्टर है। चलो जुपिटर नोटबुक के अंदर और इसको जरा देखते हैं ये किस तरह से वर्क करता है। तो जुपिटर नोटबुक के अंदर आ गए हैं, तो हम जुपिटर नोटबुक में आ चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले एक लिस्ट क्रिएट करेंगे। और देखिए लिस्ट कैसे करेंगे, फॉर लूप की हेल्प से हम यहाँ पर लिस्ट क्रिएट कर लेते हैं। तो उसके लिए मैं यहाँ पर सबसे पहले परसेंटेज लगाऊंगा। परसेंटेज लगाने के बाद टाइम it का यूज करेंगे एंड टाइम it का यूज करते हुए लिस्ट क्रिएट करूंगा फॉर लूप की हेल्प से। तो उसके लिए देखिए एक वेरिएबल बना लेता हूं। तो मैंने बनाया जे एक वेरिएबल, और एक काम करते हैं इसके साथ थोड़ा मॉडिफिकेशन करते हैं। मैं जे ए यहाँ पर पावर फोर कर देता हूँ। जे की पावर फोर होने में यहाँ पर कितना टाइम कंज्यूम करता है वो हम यहाँ पर नोट डाउन करेंगे। तो देखिए फोर लूप लगा रहा हूँ, फोर यहाँ पर लगाते हुए जे इन, उसके बाद हम लगाएंगे रेंज फंक्शन। तो रेंज फंक्शन आपके पास क्या करता है, यहाँ पर आपके पास एक नंबर देता है जिसको भी आपको चाहिए। तो मैंने इसका स्टार्टिंग नंबर दिया है और उसके बाद मुझे कहाँ तक क्रिएट करना है वो मुझे देना है। तो मैं चाहता हूँ वन से लगाकर मेरे पास एट तक आपके पास क्या हो जाए, एक लिस्ट क्रिएट हो जाए। तो एट तक आपको क्रिएट करना है तो मैं यहाँ पे नाइन को पास ऑन करूंगा और मैं क्या करूंगा, इसको रन करूंगा। तो रन करने के बाद हम देखेंगे इसके अंदर टाइम कितना कंज्यूम होता है। तो ये लगा है two point five, two point five five micro seconds आपके पास यहाँ पर लगे हैं इस लूप को चलने के लिए। अब सेम प्रोसेस हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम एरे के साथ परफॉर्म करेंगे। तो एरे के साथ करना है तो मुझे इंपोर्ट करना पड़ेगा। इंपोर्ट किसे करना है, numpy को करना है। उसका एक एलियास बना लेता हूँ np।
एलियास बनाने के बाद अब मैं यहाँ पर लगाऊंगा वापस परसेंटेज टाइमिट फंक्शन, टाइमिट को, ताकि वो मुझे एक टाइम बताए। और देखिए मुझे numpy array क्रिएट करना है तो मैं यहाँ पर अरेंज फंक्शन का यूज करूंगा। अरेंज फंक्शन आपके पास क्या करता है, आपको यहाँ पर जो आपका स्टार्टिंग पॉइंट है और जो आपका एंडिंग पॉइंट है वहां तक आपके पास क्या करता है, एक आपके एरे क्रिएट करके देता है। तो मैं यहाँ पे np डॉट अरेंज का यूज करूंगा, np डॉट अरेंज का यूज किया और अरेंज के अंदर मैं यहाँ पर वन कॉमा नाइन दूंगा। तो ये क्या करेगा, 1 से लगाकर 8 तक, जैसे रेंज फंक्शन वर्क करता है उसी तरह से आपके पास क्या करता है, अरेंज फंक्शन भी वर्क करता है। और इसके साथ मैं क्या लगाऊंगा, पावर लगा दूंगा। तो यहाँ पे भी मैं पावर लगाऊंगा 4, क्योंकि मैं दोनों चीजें सेम ही क्रिएट करना चाहता हूँ। तो दोनों चीजें मैंने सेम ही क्रिएट की हैं। एंड देन आपके पास यहाँ पर इसको रन करते हैं तो ये देखिए आपके पास यहाँ पर दोनों के बीच का टाइम आ चुका है कि कौन ज्यादा फास्टर है वो आपको दिख रहा है। तो देखिए आपके पास ये जो numpy है वो numpy आपके पास क्या कर रहा है, 2.02 माइक्रो सेकेंड और उसके साथ आपके पास कुछ टाइम ले रहा है। लेकिन आप देखेंगे आपका जो एरे है वो एरे क्या ले रहा है, 2.55 आपके पास माइक्रो सेकेंड ले रहा है। तो आप खुद देख पा रहे हैं यहाँ पर कि कौन फास्टर वर्क कर रहा है आपके पास numpy के अंदर और आपके पास लिस्ट के अंदर। तो दोनों के बीच में जो कंपैरिजन है आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा कि हमें किस समय किस चीज का यूज करना है। आज हम बात करेंगे कि numpy के अंदर एरे को कैसे क्रिएट किया जाता है, कैसे हम मल्टी डायमेंशन एरे यहाँ पर बना सकते हैं, इन सारी चीजों के बारे में आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। देखिए यहाँ पर मैं बात करूँ एरे को कैसे क्रिएट करना है, इसका बेसिक सिंटैक्स क्या होगा, तो उसके लिए सबसे पहले आपको करना है इंपोर्ट numpy। ओके, उसका आप एलियास भी बना सकते हैं क्योंकि आप बार बार numpy numpy नहीं लिखते हुए आप उसका एलियास बना सकते हैं। और देखिए स्टैंडर्ड एलियास की मैं बात करूं तो वो हमारे पास होता है np, स्टैंडर्ड np एलियास है। यदि आप कोई और एलियास रखना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर रख सकते हैं। एरे को कैसे क्रिएट करना है तो उसके लिए आपको लगाना है np dot array। Array function लगाते ही आपके पास क्या होगा, एरे क्रिएट हो जाएगा। अब इस एरे के अंदर जो भी आप लिस्ट पास कराएंगे उस लिस्ट के अकॉर्डिंग आपका क्या होगा, एरे यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पे लिस्ट पास कराई 1 2 3, तो इसके हिसाब से एरे क्रिएट हो गया। फिर उसके बाद प्रिंट ए लगाने पर आपके पास क्या होगा, उसका जो आउटपुट है वो आपको दिख जाएगा कि एरे क्रिएट हो जाएगा। अब देखिए आपके पास यहाँ पर आपने क्या करा है, कमांड लगाया है, तो आपका जो एरे बनता है वो कुछ इस, इस तरह से बनता है जिसके अंदर आप वैल्यू डाल सकते हैं। अब देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक सिंपल सा एरे क्रिएट करना सीखेंगे, फिर उसके बाद में मैं आपको बताऊंगा टाइप्स ऑफ एरे कैसे क्रिएट किए जाते हैं। उसके बाद में हम अलग-अलग टाइप के एरे को क्रिएट करेंगे और उनकी डायमेंशन को भी यहाँ पर चेक करने वाले हैं। तो देखिए उसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, आपको जुपिटर नोटबुक में ले चलता हूँ। जुपिटर नोटबुक के अंदर हम यहाँ पर सीखेंगे एरे के बारे में। तो उसके लिए देखिए मैं पहले आपकी जो हेडिंग है उसे बना देता हूँ कि आज हम एरे के बारे में पढ़ने वाले हैं। और एरे को मैं यहाँ पर हेडिंग बनाने जा रहा हूँ और इसको हेडिंग लिखा, देन ओके, और इस प्रोग्राम को रन कर दिया। तो ये एरे मेरी ये क्या हो गई, हेडिंग बन गई है।
अब उसके बाद में सबसे पहले आप क्या लगाएंगे, इंपोर्ट फंक्शन लगाएंगे और उसके अंदर numpy को इंपोर्ट कर देंगे। उसके बाद एलियास लगाना है और एलियास के बाद np लिख देना है। अब एलियास लिखने के बाद अब आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर वैल्यू दे सकते हैं। जैसे मैं x is equal to एक यहाँ पर आपके पास क्या कर रहा हूँ, लिस्ट को पास करा रहा हूँ 1 2 3 4 की, और मैं इसको एरे में कन्वर्ट करूंगा। अब मुझे इसको एरे में कन्वर्ट करना है तो मुझे इसके लिए क्या लगाना पड़ेगा, एरे फंक्शन लगाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर आपके पास एक y नाम का एक वेरिएबल बनाऊंगा जिसके अंदर मैं एरे का जो भी डेटा है वो कलेक्ट करूंगा। तो उसके लिए मैं लगाऊंगा np डॉट एरे लगाऊंगा और एरे के अंदर ये x को मैं क्या करूंगा, पास करवा दूंगा। उसके बाद मैं क्या करेंगे, यहाँ पर प्रिंट लगाएंगे और प्रिंट के अंदर मैं y को पास कर दूंगा। तो इस तरह से मेरे पास यहाँ पर एरे क्रिएट हो जाएगा। अब जैसे ही मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूँ तो देखिए मुझे यहाँ पर अपने पास एक एरे मिल जाता है। अब मैंने यहाँ पे क्या किया, आपके पास x एक अलग वेरिएबल लिया जिसके अंदर मैंने लिस्ट को पास कराया। यदि मैं इस वेरिएबल को ना लूं, वेरिएबल को ना लेते हुए यदि मैं डायरेक्टली x को यहाँ पे पास कर दूं, मतलब जो भी आप वैल्यूज है उसको डायरेक्टली आप पास करवा देंगे तब भी आपका जो एरे है वो आपका क्रिएट हो जाएगा। यदि आप इसके अंदर देखिए वैल्यू को चेंज करते हैं, जैसे लाइक मैंने चेंज किया, एंटर करा, तो ये आपके पास एक एरे बन चुका है। अब ये एरे है कैसे पता चलेगा, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, इसको हटा दीजिए, y लिख दीजिए और एंटर कर दीजिए। तो यहाँ पे आपके पास एरे दिखाएगा और एरे के अंदर ये सारा डेटा दिखाएगा। यहाँ पर जब भी आप प्रिंट फंक्शन का यूज करते हैं तो प्रिंट फंक्शन के यूज करने पर आपको डायरेक्टली वो एरे दिखाता है। लेकिन यदि आप y को लगाते हैं जुपिटर नोटबुक के अंदर, y के अंदर जो भी डेटा स्टोर हुआ है वो डेटा किस टाइप का है और उसके बाद वो आपको क्या करता है, डेटा को प्रिंट करवाता है। तो यहाँ पे हमें क्लियरली पता चलता है कि ये एरे है। इसके अलावा भी आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, बात करें तो आपने प्रिंट ऑफ y किया, प्रिंट ऑफ y के नीचे आप यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, प्रिंट, और प्रिंट के अंदर आप टाइप फंक्शन लगा सकते हैं जिससे आपको पता चलेगा कि ये एरे है या नहीं, मतलब ये जो वेरिएबल बना है इस वेरिएबल के अंदर जो डेटा स्टोर हुआ है वो एरे है या नहीं है। तो जैसे ही एंटर करेंगे तो देखिए इसकी जो क्लास है वो क्लास क्या आएगी, numpy dot n dimension array, N D array आ गया है। आप यहाँ पर हमने क्या कर रखा है, डेटा को पहले से दे रखा है। यदि आप चाहते हैं यूजर यहाँ पर डेटा दे और डेटा देने के बाद यहाँ पर क्या करे, एरे को क्रिएट करे, तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करूंगा, एक लिस्ट बनाऊंगा। जैसे मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, आपके पास एल नाम से एक लिस्ट बना रहा हूँ और ये लिस्ट मैं क्या दे रहा हूँ, एम्प्टी लिस्ट दे रहा हूँ। एक एम्प्टी लिस्ट बना सकते हैं और इस एम्प्टी लिस्ट के अंदर हम क्या करेंगे, वैल्यू को अपेंड कराएंगे, वैल्यू को डालेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक एरे को क्रिएट करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले नंबर ऑफ टाइम्स में आपके पास वैल्यू लेने वाले हैं। तो मैं लिख रहा हूँ फोर आई और उसके बाद लगा रहा हूँ इन, और इन के बाद में यहाँ पर लगाएंगे आपके पास रेंज फंक्शन, और रेंज के अंदर आप डाल सकते हैं कि कितनी वैल्यू आपको चाहिए। जस्ट लाइक मैं चाहता हूँ यहाँ पर फोर डेटा एटलीस्ट जाना चाहिए, तो मैं चाहता हूँ वन टू लगाकर आपके पास फाइव दे दें, ताकि ये क्या करे वन टू फोर तक आपके पास चले, क्योंकि एन माइनस वन तक चलता है रेंज आपका। फिर उसके बाद में आप क्या करेंगे, वैल्यू को गेट करेंगे। वैल्यू को गेट करना है तो गेट करने के लिए आपको एक वेरिएबल चाहिए, तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, एक वेरिएबल बनाऊंगा। तो I N T underscore one से नाम से मैंने क्या किया, एक वेरिएबल बनाया, जिससे हम क्या करेंगे, डेटा गेट करेंगे। और डेटा गेट करने के लिए मैं यहाँ पे इनपुट फंक्शन का यूज कर रहा हूँ, और इनपुट फंक्शन के अंदर मैं यहाँ पर एक मैसेज को पास करा देता हूँ, जिसके अंदर लिखता हूँ एंटर, आप जो भी वैल्यू देना चाह रहे हैं वो एंटर कीजिए। अब ये जो वैल्यू आ रही है आपको क्या करनी है, लिस्ट के अंदर अपेंड करानी है। तो लिस्ट के अंदर अपेंड करानी है तो एल डॉट अपेंड फंक्शन का आप यूज करेंगे, और इस अपेंड फंक्शन के अंदर I N T underscore one को पास करवा देंगे। तो ये क्या करेगा, आपका जो भी डेटा है वो लिस्ट के अंदर हाथों हाथ आपके पास क्या करेगा, अपेंड कराएगा। अब अपेंड कराने के बाद आपकी लिस्ट एकदम तैयार हो चुकी है। अब तैयार होने के बाद अब हम क्या करेंगे, एरे बनाना चाहते हैं, तो मैं इसको डायरेक्टली एरे को प्रिंट करवाऊंगा। डायरेक्टली एरे को कैसे प्रिंट करा सकते हैं, तो उसके लिए देखिए एनपी डॉट एरे का यूज कीजिए और इस एरे के अंदर इस एल वेरिएबल को पास करा दीजिए। तो यहाँ से आपको एक आपको एरे मिलने वाली है। अब मैं क्या करता हूँ, इस प्रोग्राम को रन करवाता हूँ। रन कराने पर देखिए एंटर आ चुका है। जैसे मैंने ट्वेल्व दिया, अगला यहाँ पर थर्टीन दे रहा हूँ, अगला मैं यहाँ पर फोर्टीन दे रहा हूँ, फिर मैं फिफ्टीन दे रहा हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास एक आपके पास बन चुकी है, कैरे बन चुकी है। लेकिन यहाँ पर एक दिक्कत वाली बात है, क्या है यहाँ पर बात कि मैंने यहाँ पर नंबर दिया है बट यहाँ पर हमें एक स्ट्रिंग मिली है। क्यों मिली है? क्योंकि इनपुट फंक्शन के अंदर हमें जो भी डेटा मिलता है वो डेटा एज ए स्ट्रिंग हमें मिलता है। इस चीज का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पर आपके पास I N T से इसकी आपके जो डेटा टाइप है उसको क्या कर दूंगा, कन्वर्ट कर दूंगा। ओके, तो ये हमने यहाँ पर क्या किया, डेटा टाइप को कन्वर्ट किया। तो अब आपका जो भी डेटा ये एक्सेप्ट करेगा वो आपके पास क्या करेगा, नंबर की तरह करेगा, और आपकी जो तैयार हुई हुई चीज है जो आपने यहाँ पे एरे तैयार किया है वो आपका एरे मिल जाएगा। तो ये हमने क्या देखा, एरे को कैसे क्रिएट करते हैं। अब यहाँ पे टाइप्स ऑफ एरे के बारे में बात करेंगे कि कितने टाइप्स के हम एरे बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा यहाँ पर देखिए वन डायमेंशन एरे बना सकते हैं। डायमेंशन के अकॉर्डिंग हम बात करने जा रहे हैं कि डायमेंशन के अकॉर्डिंग वन डायमेंशन एरे हो गया, टू डायमेंशन एरे हो गया, थ्री डायमेंशन हो गया, हो गया और हायर डायमेंशन एरे भी आप यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन हम कैसे पहचानेंगे कि वो वन डायमेंशन एरे है, टू डायमेंशन एरे है, थ्री डायमेंशन एरे या फिर हाई डायमेंशन एरे। क्लियर? तो उसके लिए देखिए मैं बात करूंगा पहले वन डायमेंशन एरे के बारे में कि वन डायमेंशन जो एरे होता है वो आपके पास कुछ इस तरह से दिखाई देता है। इसके अंदर आपका जो भी डेटा है, जैसे मैं बात करूं वन टू थ्री लिखा मैंने यहाँ पे फोर लिखा, तो ये आपको मिलता है। टू डायमेंशन एरे की बात करें तो टू डायमेंशन एरे के लिए आपके पास यहाँ पर दो ब्रैकेट बने होते हैं और यहाँ पर वन टू थ्री और फोर बात की जाती है। ओके, और उसके बाद में आपके पास फिर से क्लोज हो जाता है। थ्री डायमेंशन एरे की बात करें तो देखिए आपके पास इस तरह से तीन आपके पास यहाँ पे ब्लॉक्स बने होते हैं जिसके अंदर वन टू थ्री फोर मिला हुआ होता है, फिर आपके पास तीन वापस ऐसे ब्लॉक्स बने होते हैं। इस तरह से आप थ्री डायमेंशन एरे की बात कर सकते हैं। देखिए डायमेंशन को देखना है, ये आपको सेल्फ पहचानना है कि कितने डायमेंशन का एरे आपके पास तैयार हुआ है। आप यहाँ पर क्या करें, राइट टू लेफ्ट तक आप क्या करें, ब्लॉक्स की काउंटिंग करें। मतलब ये जो आपके पास ये बने हुए ब्लॉक्स हैं इनकी काउंटिंग करें। जैसे मैं यहाँ पे काउंट करता हूँ वन और उसके बाद टू एंड उसके बाद थ्री। इसके अंदर भी मैं क्या कर रहा हूँ, लेफ्ट टू राइट काउंट करता हूँ तो वन टू एंड थ्री मिल जाते हैं यहाँ पे ब्लॉक्स। इसका मतलब ये जो हमारा एरे क्रिएट होगा यहाँ पर, ये आपके पास क्या होगा, थ्री डायमेंशन एरे होने वाला है। हाई डायमेंशन के लिए करेंगे, पहले आप एरे को क्रिएट करेंगे और उसके बाद आप क्या करेंगे, उसका मेजर करेंगे। इसके लिए देखिए यदि आप एरे को पहचानना चाहते हैं कि वो कितने डायमेंशन का है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर ndim नाम का एक फंक्शन होता है जिसका आप क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं और उससे क्या कर सकते हैं, डायमेंशन का पता कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, वन बाय वन आपके पास एरे को क्रिएट करेंगे और एरे को क्रिएट करते हुए उसके डायमेंशन को भी हम क्या करेंगे, चेक करने वाले हैं। तो चलते हैं यहाँ पर और हम देखिए आपका जुपिटर नोटबुक में आ चुका है। यहाँ पर हमने क्या किया है, एक एरे को क्रिएट किया है और एरे को क्रिएट करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसकी डायमेंशन को चेक करेंगे पहले कि ये कितने डायमेंशन का एरे बन चुका है। तो उसके लिए मैंने क्या लगाया, यहाँ पर प्रिंट लगा दिया है। प्रिंट लगाने के बाद मैं यहाँ पे क्या दूंगा, आपका वेरिएबल का नाम जिससे आपका एरे क्रिएट हो रहा है। तो मैं लिखूंगा y डॉट, y डॉट के बाद आपको लगाना है n और लगाना है dim। Ndim लगाने के जस्ट आपके पास क्या होगा, यहाँ पर उसकी डायमेंशन पता चल जाएगी। तो यहाँ पर देखिए आपके पास क्या आ रहा है, वन डायमेंशन एरे यहाँ पर क्या हुआ है, क्रिएट हुआ है। इसी तरह से यदि आप यहाँ पर टू डायमेंशन एरे क्रिएट करते हैं, थ्री डायमेंशन एरे क्रिएट करते हैं, तो ये आपका रिजल्ट भी उसी तरह से आपको शो करेगा। अब यदि मैं यहाँ पर टू डायमेंशन एरे को क्रिएट करता हूँ, तो टू डायमेंशन एरे को क्रिएट करना है तो मैं उसके लिए क्या करूंगा, एक लिस्ट तैयार करूंगा और उस लिस्ट को क्या करूंगा, एरे के अंदर पास कराऊंगा या फिर डायरेक्टली भी पास करवा सकते हैं। तो उसके लिए देखिए पहले एक वेरिएबल बनाते हैं, वेरिएबल बना रहे हैं टू डायमेंशन एरे के लिए, तो ए आर टू नाम से मैं एक वेरिएबल बना रहा हूँ।
जिसके अंदर मैं लिखूंगा np डॉट एरे और इस एरे के अंदर मैं पास करा दूंगा डबल लिस्ट को, मतलब लिस्ट के अंदर लिस्ट को, जिसके अंदर देखिए one comma two comma three comma four दे दिया मैंने यहाँ पर। यदि आप चाहें तो इसके अंदर मल्टीपल पास करवा सकते हैं, जैसे कॉमा लगाकर मैं एक और लिस्ट पास कराता हूं, जैसे one comma two comma three comma four pass करा दिया। ओके, ये चीजें हम यहाँ पर पास करवा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको एक ध्यान रखने वाली बात यह है कि एक बार आपने जो एरे क्रिएट किया है, मतलब आपने एक जो लिस्ट क्रिएट की है, उस लिस्ट के अंदर जो भी आप डेटा दे रहे हैं, जैसे नंबर ऑफ डेटा यहाँ पे कितने फोर है, तो यदि आप टू डायमेंशन एरे के लिए जा रहे हैं और टू डायमेंशन एरे को क्रिएट कर रहे हैं, तो उस वक्त आपके पास यहाँ पे जो लिस्ट बनी है उस लिस्ट के अंदर भी नंबर ऑफ डेटा क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। यदि आपने नंबर ऑफ डेटा को सेम नहीं किया तो आपको एक एरर मिल सकती है। तो ये हमारी क्या बन गई, टू डायमेंशन एरे बन गई है। अब यदि मैं इसको प्रिंट करता हूँ ए आर टू को, टू डायमेंशन एरे को, और इसके साथ साथ इसकी डायमेंशन को चेक करूँ तो मैं लिख रहा हूँ print print A R two dot ndim, तो एनडिम लगा देते हैं यहाँ पर। और जैसे इस प्रोग्राम को रन करते हैं तो देखिए आपका टू डायमेंशन एरे बन जाता है। और ये जो एरे बना है ये एरे आपको दिखने में इस तरह से लग रहा होगा जैसे कि एक मैट्रिक्स फॉर्मेट में। और मैंने अपने पहले वाले वीडियो लेक्चर के अंदर भी बताया था, बेसिक्स numpy वीडियो लेक्चर के अंदर भी बताया था कि आपके पास जो एरे बनता है वो एरे आपको लिस्ट की तरह ही दिखाई देता है। और जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि ये जो एरे बना है ये एरे भी आपके पास क्या है, लिस्ट की तरह है। तो इस तरह से आपके पास क्या हो गया, टू डायमेंशन एरे बन गया। यदि मैं आपको जो बता रहा था कि यदि आप यहाँ पर क्या कर रहे थे, यदि एक डेटा मिस कर देते, जैसे एक में फोर डेटा दिया, एक में थ्री डेटा दिया, और जैसे ही आप यहाँ पर रन करेंगे तो आपके पास आपका जो एरे है वो एरे क्रिएट नहीं होगा, एक एरर आ जाएगी और उसको क्या करेगा, लिस्ट के अंदर कन्वर्ट करते हुए आपका जो दोनों डेटा है उनको लिस्ट में कन्वर्ट करते हुए आपको वन डायमेंशन एरे के अंदर आपको उसका रिजल्ट मिल जाएगा। लेकिन आप यदि डेटा को पूरा देते हैं तो यहाँ पर आपका टू डायमेंशन एरे बन के आ जाएगा। इसी तरह से आप यहाँ पर थ्री डायमेंशन एरे को भी क्रिएट कर सकते हैं। इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पर एक एरे थ्री नाम का एक वेरिएबल बना लेता हूँ और उसके अंदर मैं दे रहा हूँ np डॉट एरे, और इस एरे के अंदर मैं एक लिस्ट को पास करा, जिसके अंदर एक लिस्ट को पास करा रहा हूँ, उसके अंदर मैं दूसरी और उसी के अंदर मैं तीसरी लिस्ट को पास करा रहा हूँ। One comma two comma three comma four दे दिया मैंने यहाँ पर। फिर यदि मैं इसके अंदर और भी लिस्ट पास कराऊँ, जैसे मैंने one comma two comma three three comma four दे दिया यहाँ पर, ये मैंने यहाँ पर पास कराया। और इसके अंदर यदि आप चाहें और डेटा को पास कराना चाहते हैं तो और डेटा को भी पास करवा सकते हैं, जैसे one comma two comma three four, ये मैंने यहाँ पे क्या किया, पास कराया। अब यहाँ पर हम क्या करना चाहते हैं, इसको प्रिंट करना चाहते हैं तो मैं प्रिंट लिखूंगा और ए आर थ्री को पास करा दूंगा। और इसकी डायमेंशन भी मुझे चेक करनी है तो मैं उसके लिए लिखूंगा प्रिंट और प्रिंट ऑफ यहाँ पर A R three dot N dim use करूंगा।
ओके, उसके बाद मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूं तो देखिए मेरे पास, आपके पास एक थ्री बाय थ्री की मैट्रिक्स की तरह दिखने वाली एक एरे क्रिएट हो जाती है। और इसके अंदर देखिए आप डायमेंशन को भी देखेंगे तो डायमेंशन आपके पास क्या है, यहाँ पर थ्री लिखा हुआ रहा है, क्योंकि एन डिम हमें क्या बताता है, उसकी डायमेंशन को बताता है कि वो कितने का आपका एरे बना हुआ है। अब देखिए यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, आपके पास एन डायमेंशन एरे भी बना सकते हैं, मतलब मल्टी डायमेंशन एरे बनाना है आपको यहाँ पर, तो वो भी आप क्रिएट कर सकते हैं। तो यदि आप यहाँ पर एन डायमेंशन एरे को क्रिएट करना चाहते हैं तो ए आर एन लगाया मैंने यहाँ पर। उसके बाद में मैं यहाँ पे क्या दूंगा, एन पी डॉट एरे का यहाँ पे यूज करूंगा और एरे के अंदर मैं यहाँ पे क्या करूंगा, अपनी जो लिस्ट है उसे मैं पास कराऊंगा। तो यहाँ पर मैंने one comma two comma three comma four pass करा दिया। अब मैं चाहता हूं यहाँ पर कि टेन डायमेंशन एरे को क्रिएट करूं। टेन डायमेंशन एरे को क्रिएट करूं तो टेन स्क्वायर ब्रैकेट लगाने की जगह मैं यहाँ पे थोड़ा शॉर्टकट चल सकता हूं। उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, एन यहाँ पर आपके पास क्या करेंगे, डी मिन का यहाँ पे यूज करेंगे, एन डी मिन का यूज करेंगे। एन डी के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, जितने नंबर ऑफ एरे आपको क्रिएट करनी है, जैसे मैं चाहता हूँ टेन डायमेंशन एरे क्रिएट हो जाए तो ये टेन डायमेंशन एरे को क्या करेगी, क्रिएट कर देगी। अब उसके बाद में यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, प्रिंट करा रहा हूँ और प्रिंट के अंदर मैं यहाँ पे पास कराऊंगा ए आर एन को और उसके बाद मैं क्या करूंगा, इसके डायमेंशन को चेक करूंगा। तो प्रिंट के अंदर ए आर एन डॉट यहाँ पर लगाने वाले हैं आपके पास एन डिम को लगाने वाले हैं। एन डिम आपको क्या बताएगा, यहाँ पर उसकी डायमेंशन को बताएगा। और जैसे ही मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूँ तो ये मेरे पास देखिए टेन डायमेंशन एरे बन चुका है और यहाँ पर मेरे पास क्या आ चुका है, टेन भी लिखा हुआ आ चुका है कि यस ये जो बना हुआ एरे है वो टेन डायमेंशन एरे। तो इस तरह से आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर एरे को क्रिएट कर सकते हैं। बेसिकली जितनी आपको इच्छा है उतनी टाइप के आप एरे को क्रिएट कीजिए और इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, एरे को क्रिएट कर सकते हैं और उसके डायमेंशन को भी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कौन सी डायमेंशन का वो एरे है। हम बात करने वाले हैं numpy array के बारे में कि numpy array को हम फंक्शन की हेल्प से कैसे क्रिएट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमने numpy array को कैसे क्रिएट करना है ये हमने हमारे लास्ट वाले वीडियो के अंदर कवर अप किया है। यदि आपने नहीं देखा है तो आप आई बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं या फिर आप डिस्क्रिप्शन के अंदर जो लिंक दिया है उसके ऊपर जाके भी आप उसे देख सकते हैं। आज हम बात करने वाले हैं कुछ स्पेशल टाइप के numpy array के बारे में, जिसके अंदर हम कुछ स्पेशल एरे को देखेंगे, उन एरे को हम फंक्शन के हेल्प से कैसे क्रिएट कर सकते हैं, वो सारी चीजों के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए कौन कौन से हैं स्पेशल टाइप के, तो उनकी बात करें। सबसे पहले जो है आपके पास वो है एरे फिल विद जीरो। मतलब यदि आप चाहते हैं एक ऐसे एरे क्रिएट हो जिसके अंदर सारे एलिमेंट आप क्या चाहते हैं यहाँ पर जीरो हो जाए, तो वो आप यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद में है आपके पास यहाँ पर फिल्ड बिट वन। यदि आप एरे चाहते हैं जिसके अंदर आपके पास क्या हो, सारे एलिमेंट जो होते हैं आपके पास यहाँ पर, वो आप यहाँ पर वन से चाहते हैं तो वो आप यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। फिर हम यहाँ पर बात करेंगे एम्प्टी एरे के बारे में, फिर यहाँ पर बात करेंगे एक रेंज एलिमेंट के बारे में।
यदि यहाँ पर आप चाह रहे हैं सारे डायगोनल्स आपके पास यहाँ पर एक जैसे हो जाए तो उसके बारे में हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं, और क्रिएट विद आपके पास एक स्पेशल इंटरवल के साथ आप एरे को कैसे क्रिएट कर सकते हैं, वो भी आज हम यहाँ पर बात करने रहे हैं। तो ये कुल मिला के ये सारे एरेज हैं जिनके बारे में हम बात करेंगे। तो देखिए वन बाय वन सारे एरे को देखते हैं यहाँ पर। तो उसके लिए मैं चलता हूँ आपके पास जुपिटर नोटबुक के अंदर। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं किसके बारे में, जीरो एरे के बारे में कि जीरो एरे कैसे क्रिएट किया जाता है। मतलब यहाँ पर एक एरे के अंदर जितने भी एलिमेंट हैं उनको जीरो से कैसे फिल किया जा सकता है वो हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो उसके लिए मैं एक पहले हेडिंग बना लेता हूँ यहाँ पर जीरोस के नाम से कि मैं यहाँ पे आज जीरो के बारे में बात करने वाला हूँ। उसके बाद ये मैंने हेडिंग बना ली है, देन ओके एंड इसको रन करते हैं तो ये जीरो वाली हो गई है। अब देखिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, numpy को इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो मैं इंपोर्ट करता हूँ किसे, numpy को इंपोर्ट करता हूँ और उसका एक एलियास बना लेता हूँ np। देन उसके बाद में अब हम क्या करने वाले हैं, एरे को क्रिएट करने वाले हैं। तो एरे को क्रिएट करने वाले हैं तो ए आर और underscore Z E R O zero, मैं यहाँ पर एरे का एक वेरिएबल बना रहा हूँ। उसके बाद में मैं N P dot zeros function का यूज करूंगा, जिससे क्या होगा यहाँ पर आपके पास जीरो एलिमेंट से आपका जो एरे है वो बन के आ जाएगा। तो उसके लिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, जीरो जीरोस यहाँ पर देंगे और जीरोस के अंदर हमें कितने एरे चाहिए तो वो आप यहाँ पे पास करा देंगे। तो यहाँ पर आपके पास जो एरे बनेगा वो वन डायमेंशन एरे बनने वाला है। तो मैं यहाँ पे वैल्यू पास कराने वाला हूँ, तो जो भी आप वैल्यू देना चाहते हैं, जस्ट लाइक मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि आपके पास फोर वैल्यू मतलब फोर एलिमेंट का आपके पास एक एरे बन जाए जिसके अंदर सारे जीरो हो जाए, तो वो आपको मिल जाएगा। उसके बाद में आप क्या करेंगे, यहाँ पर प्रिंट करेंगे और प्रिंट किसे करना है, एरे अंडरस्कोर जीरो को। तो यहाँ पर एरे अंडरस्कोर जीरो को मैं क्या करने वाला हूँ, प्रिंट करने वाला हूँ। एंटर करता हूँ तो देखिए आपके पास यहाँ पर फोर एलिमेंट्स का एक एरे बन चुका है जिसके अंदर सारे एलिमेंट्स आप देख पाएंगे। तो सारे के सारे एलिमेंट्स आपके पास क्या है, यहाँ पर जीरो है। अब देखिए यहाँ पर मैं क्या कर सकता हूं कि यदि मुझे जीरो एलिमेंट से आपके पास वन डायमेंशन एरे नहीं टू डायमेंशन एरे चाहिए तो वो भी हम यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं, या फिर आपको मल्टी डायमेंशन एरे चाहिए तो वो भी आप यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। उसके लिए देखिए आप यहाँ पे क्या करें, एक वेरिएबल बना लें। तो मैं वेरिएबल बना रहा हूँ, ओके, जीरोस और वन के नाम से, इक्वल टू, फिर उसके बाद करूंगा एनपी डॉट किसका यूज करूंगा, जीरोस का। तो एनपी डॉट यहाँ पर जीरोस लगा रहा हूँ और जीरोस के अंदर मैं यहाँ पर डायमेंशन को पास करवा रहा हूँ। जस्ट लाइक मुझे यहाँ पर डायमेंशन पास करानी है कि मैं चाहता हूं कि आपके पास थ्री कॉमा फोर का आपके पास क्या बन जाए, एक एरे मिल जाए। तो यहाँ पर आपके पास थ्री कॉमा फोर का एक एरे तैयार हो जाएगा।
जिसके अंदर आप क्या कर सकते हैं, सारे एलिमेंट को जीरो देखेंगे। और इसको यदि मैं प्रिंट कराता हूँ, प्रिंट किसको कराएंगे यहाँ पर, एरे अंडरस्कोर जीरोज वन को प्रिंट कराएंगे और जैसे ही रन करेंगे तो ये आपके पास बन गया। अब ये दोनों थोड़ा थोड़े पास पास दिखाई दे रहे हैं, तो एक काम करते हैं यहाँ पे प्रिंट ब्लैंक दे देते हैं, तो ये थोड़े अलग अलग दिखाई देंगे। अब देखिए ये आपके पास क्या है, सिंगल डायमेंशन एरे है। ये आपके पास क्या है, आपके पास देख पाएंगे तो ये थ्री बाय फोर का, मतलब आपके पास बात करें, ये देखिए थ्री आपके पास क्या है, यहाँ पर रोज बन चुकी हैं। एंड बात करें देखिए फोर कॉलम्स का आपके पास क्या बन चुका है, एक एरे तैयार हो चुका है, जो कि आपके पास क्या है, टू डायमेंशन एक एरे है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, सारे डायमेंशन, सारे एलिमेंट्स को आप क्या कर सकते हैं, जीरो से फिल कर सकते हैं। अब बात करते हैं हमारे अगले के बारे में कि यदि हमने जीरो को फिल किया तो हम वन को भी फिल कर सकते हैं। बिल्कुल आप वन को भी फिल कर सकते हैं। तो उसके लिए आप क्या करें, यहाँ पर वंस का हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं। ओके, तो मैं वंस लिख रहा हूँ और इसको एक हेडिंग में कन्वर्ट कर रहा हूँ, देन ओके, और इसको मैं रन कर रहा हूँ। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, वंस के बारे में बात करने वाले हैं। अब उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पर एक एरे क्रिएट करेंगे। एरे को क्रिएट करने से पहले हमें एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा। तो एरे अंडरस्कोर यहाँ पे वन का यूज करूंगा कि मैं सारे एलिमेंट के अंदर वन फिल करने वाला हूँ। उसके बाद मैं एनपी डॉट यहाँ पर किसका यूज करेंगे, वंस फंक्शन का यूज करेंगे, O N E S, ones function का यूज किया। वन फंक्शन का यूज करने के बाद आपको जितने भी एलिमेंट इसको पास कराने, जैसे मैं चाहता हूँ फोर एलिमेंट का एक वन डायमेंशन एरे क्रिएट हो जाए, तो फोर एलिमेंट का वन डायमेंशन एरे क्रिएट हो जाएगा यहाँ पर। उसके बाद में आप क्या करें, प्रिंट दे दें। प्रिंट के अंदर ए आर अंडरस्कोर वन को प्रिंट कराना है और जैसे ही आप एंटर करेंगे तो देखिए आपके पास सारे एलिमेंट किससे हो जाएंगे, वन से फिल हो जाएंगे। तो आप वंस फंक्शन का यूज करते हुए आपके पास जितने भी एलिमेंट है एरे के अंदर उनको वन से फिल कर सकते हैं। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर कि अगला हमारे पास क्या है, एक एम्प्टी एरे को कैसे क्रिएट किया जा सकता है। एम्प्टी एरे को मतलब क्या बात कर रहे हैं यहाँ पर कि आपके पास जो एरे है वो आपके पास यहाँ पर एम्प्टी रहेगा, लेकिन एक डायमेंशन रहेगा, उसके अंदर कुछ वैल्यूज आएगी, ठीक है। तो वो कैसे आने वाली है जरा बात करते हैं यहाँ पर। तो उसके लिए मैं एक पहले आपके पास एक हेडिंग बनाता हूँ एम्प्टी के नाम से। एम्प्टी के नाम से मैंने क्या किया, यहाँ पर एक हेडिंग बनाया और इस हेडिंग को मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ कि ये मेरी एक हेडिंग है जिसके अंदर हम एम्प्टी एरे बनाने वाले हैं। और एम्प्टी एरे के अंदर मैं यहाँ पे क्या पास करूंगा, np डॉट एम्प्टी पास कराऊंगा। तो यहाँ पर np डॉट एम्प्टी पास करा रहा हूँ, np डॉट एम्प्टी पास कराया। और कितने एलिमेंट का चाहिए वो भी हम यहाँ पर लिख लेते हैं कि मुझे यहाँ पर फोर एलिमेंट का चाहिए। आप उसके बाद में इसको क्या करना पड़ेगा, एक वेरिएबल देना पड़ेगा। तो वेरिएबल दे देते हैं और वेरिएबल के अंदर A R underscore E M के नाम से मैंने क्या किया, एक वेरिएबल बना लिया है।
और मैं इसको क्या कराऊंगा, प्रिंट कराऊंगा। तो मैंने यहाँ पे प्रिंट कराया और प्रिंट के अंदर A R underscore E M को मैंने क्या किया, पास करवा दिया और एंटर करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास क्या हो गया, एक एम्प्टी एरे तैयार हो चुका है। लेकिन यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि सारे एलिमेंट हमारे वंस वाले एलिमेंट के जैसे ही दिखाई दे रहे हैं। देखिए इसके पीछे का रीजन क्या है कि आपके पास जो भी प्रीवियसली मेमोरी है उस प्रीवियसली मेमोरी का जो डेटा है वो एम्प्टी एरे के अंदर आ जाता है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, एक एम्प्टी एरे भी क्या कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं। अब देखिए एम्प्टी एरे के बाद में मैं चाहता हूं कि एक रेंज एरे क्रिएट हो जाए। रेंज एलिमेंट मतलब आपके पास बात करें कि आपको एक स्टार्टिंग वैल्यू से लेके एंडिंग वैल्यू तक एक एरे को क्रिएट किया जाए, तो वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो उसके लिए देखिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर अरेंज फंक्शन का यूज करेंगे। तो मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि आपके पास एक रेंज का आपके पास क्या हो, एक एरे क्रिएट हो। तो उसके लिए सबसे पहले मैं हेडिंग बना लेता हूँ इसकी कि मैं चाहता हूँ रेंज का एक आपके पास एरे क्रिएट हो जाए। तो मैंने रेंज का ले लिया है। अब उसके लिए हम क्या करेंगे, एक वेरिएबल बनाएंगे एरे अंडरस्कोर, एरे अंडरस्कोर आपके पास क्या करेंगे, आर एन के नाम से मैंने एक वेरिएबल बना लिया है। उसके बाद में हम क्या करने वाले हैं, एनपी डॉट यहाँ पर हम अरेंज फंक्शन का यूज करेंगे। तो अरेंज के लिए आप क्या लगाएंगे, ए आर अरेंज फंक्शन का आपने यहाँ पे यूज किया। अरेंज फंक्शन के अंदर आप एलिमेंट को पास करेंगे। जैसे मैंने यहाँ पे एलिमेंट को पास कराया फोर एलिमेंट, तो मैं चाहता हूँ फोर एलिमेंट क्रिएट हो जाए। तो उसके बाद में क्या होगा, आपके पास यहाँ पर एक एरे क्रिएट होगा। तो यहाँ पर A R dot A R N को पास कराऊंगा, एंटर करूंगा। तो देखिए जीरो से लेके आपके पास यहाँ पर थ्री तक का आपके पास एक रेंज, जैसे आपके पास रेंज फंक्शन काम करता है आपके पास पाइथन के अंदर, उसी तरह से अरेंज फंक्शन भी आपके पास उसी तरह के एलिमेंट आपको यहाँ पर देने वाला है। तो यहाँ पर जीरो वन टू थ्री आपके पास क्या हो चुके हैं, एलिमेंट आ चुके हैं एक कंटिन्यूसली ऑर्डर के अंदर। तो वहां पे आप क्या कर सकते हैं, अरेंज फंक्शन का यूज करते हुए एक एरे को क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद बात करें तो अगला आपके पास है यहाँ पर कि यदि आप चाहते हैं कि आपका एक ऐसा एरे क्रिएट हो जिसके अंदर डायगोनल के सारे एलिमेंट आपके पास वन से फिल हो जाए। जैसे कि आपके पास आपने आइडेंटिटी मैट्रिक्स के बारे में देखा होगा मैथमेटिक्स के अंदर, फंडामेंटल मैथमेटिक्स के अंदर मैं आइडेंटिटी मैट्रिक्स के बारे में बात करूं कि इस तरह की एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनती है जिसके अंदर डायगोनल जो एलिमेंट होते हैं वो सारे वन से फिल करने होते हैं। तो जैसे देखिए आप वन जीरो जीरो, फिर उसका जीरो वन जीरो, फिर आपका जीरो जीरो वन, ये आपके पास क्या होती है, एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स होती है फंडामेंटल मैथमेटिक्स के अंदर। यदि आप चाहते हैं कि इस तरह की, की एक एरे को क्रिएट करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो उसको क्रिएट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो उसकी जरा बात करते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या चाहता हूँ कि मेरे जो डायगोनल एलिमेंट है वो सारे किससे हो जाए, यहाँ पर वन से फिल हो जाए। तो यहाँ पर देखें तो डायगोनल एलिमेंट के लिए बात कर रहे हैं तो D I G diagonal element के लिए मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, एक हेडिंग बना लेता हूँ। तो मैं डायगोनल एलिमेंट को एक हेडिंग के रूप में ले रहा हूँ यहाँ पर और इसको रन कर देता है। तो डायगोनल एलिमेंट के बारे में बात करें अब उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, एक आपके पास वेरिएबल क्रिएट करना पड़ेगा। तो ए आर अंडरस्कोर किसकी बात कर रहे हैं, डी आई ए की बात कर रहे हैं, मतलब डायगोनल की बात कर रहे हैं यहाँ पर। तो वो हम देखेंगे एन पी डॉट मैं यहाँ पे क्या करूँगा, अब डायगोनल एलिमेंट आपको क्रिएट करना है तो उसके लिए ई वाई ई फंक्शन का आप यूज करेंगे। ई वाई ई फंक्शन के अंदर आपको एलिमेंट पास कराना है। जैसे मैंने यहाँ पे पास कराया तीन एलिमेंट का एक एरे क्रिएट होना चाहिए, तो ये आपके पास क्या होगा, थ्री बाय थ्री का एक आपके पास एक एरे क्रिएट हो जाएगा। और मैं क्या करूंगा, इसको प्रिंट कराऊंगा यहाँ पर एरे डॉट डी आई ए को पास कराऊंगा और रन करूंगा। तो देखिए थ्री बाय थ्री का एक आपके पास एरे क्रिएट हो चुका है, जो कि आपके पास क्या है, टू डायमेंशन एरे है, जिसके अंदर आप देखेंगे कि इसके जितने भी डायगोनल एलिमेंट है वो आपके पास कैसे हैं, वन है। यदि आप चाहते हैं कि अपने हिसाब से यहाँ पर एक एरे क्रिएट हो, अपने हिसाब से इन द सेंस मतलब मैं उसकी डायमेंशन को पास करना चाहूंगा। जैसे मैं चाहता हूं यहाँ पर कि मेरा जो एरे है वो थ्री बाय फाइव का एक एरे क्रिएट हो, जिसके अंदर डायगोनल एलिमेंट आपके पास कैसे हो, यहाँ पर उसके वन हो, तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो उसके लिए देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। मैं चाहता हूँ जैसे कि आपके पास यहाँ पर थ्री कॉमा फाइव का एक एरे पास हो जाए, ओके, और जैसे ही रन करूंगा मैं यहाँ पर तो देखिए आपके पास इस तरह का एक एरे क्रिएट हो गया है, जिसके अंदर आप देख पाएंगे कि थ्री कॉमा फाइव का आपके पास हुआ है और इसके अंदर डायगोनल एलिमेंट है। वैसे तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, स्क्वायर मैट्रिक्स को आप यूज करेंगे, मतलब स्क्वायर आपके पास एरे को क्रिएट करेंगे तब आपके पास पूरे के पूरे डायगोनल्स एलिमेंट होंगे वो वन मिलेंगे। लेकिन यदि आप रैंडमली क्रिएट करते हैं तो उसके अंदर जो आपके पास फर्स्ट लिखा है उसके अकॉर्डिंग आपके पास क्या होगा, आपके पास वंस आपको देखने को मिलेगा। तो इस तरह से आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इसका यूज कर सकते हैं। अगला जो हमारे पास एरे है वो एरे है कि आप एक स्पेशल इंटरवल के साथ एक एरे को क्रिएट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इसका यूज कर सकते हैं। उसके लिए आपके पास जो फंक्शन है वो फंक्शन है आपके पास यहाँ पर लाइन स्पेस फंक्शन। उस लाइन स्पेस फंक्शन का यूज करते हुए आप क्या कर सकते हैं, एक स्पेशल टाइप का आप एरे क्रिएट कर सकते हैं जिसके अंदर आपके पास एलिमेंट होंगे, जितने भी एलिमेंट होंगे वो एक स्पेस, एक स्पेस के साथ, मतलब एक पर्टिकुलर आपके पास गैप के साथ यहाँ पर एरे के एलिमेंट आएंगे। तो इसके लिए जो हमारा फंक्शन होता है वो हमारे होता है लाइन स्पेस। देखिए क्या होता है फंक्शन का नाम, एल आई एन, और यहाँ पर क्या करते हैं, स्पेस का यूज करते हैं। प्रॉपरली लाइन स्पेस नहीं होता, लेकिन लाइन, लाइन स्पेस हम इसे बोलते हैं। और उसके मैं हेडिंग बना लेता हूँ एक, तो ये मैंने हेडिंग बनाई है, इसको रन कर देते हैं, ये मेरी हेडिंग हो गई है। अब उसके बाद में ए आर अंडरस्कोर मैं यहाँ पर एल आई एन की बात कर रहा हूँ यहाँ पर, तो इस नाम से मैंने क्या किया, एक वेरिएबल बना लिया है। वेरिएबल बनाने के बाद अब हम बात करेंगे फंक्शन के बारे में। तो एन पी डॉट मैं एल आई एन और S P A C E space की बात कर रहा हूँ, जिसके अंदर मैं यहाँ पे वैल्यू पास करूंगा। मैं चाहता हूँ मेरी जो वैल्यू है वन से टेन तक पास हो जाए। और इसके अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट की बात करें तो नंबर ऑफ एलिमेंट की बात करूं तो वो चाहता हूं यहाँ पर फाइव एलिमेंट आ जाए। तो आपके पास आ जाएंगे यहाँ पर प्रिंट एक स्पेशल गैप के साथ एरे अंडरस्कोर क्या देना है आपको, लाइन देना है।
और जैसे ही प्रोग्राम को रन करेंगे तो आपके पास यहाँ पर एरे क्रिएट हो चुका है, जिसके अंदर देखिए आपके पास पहला एलिमेंट है यहाँ पर वन, दूसरा आपके पास है थ्री पॉइंट फाइव, तीसरा आपके पास फाइव पॉइंट फाइव, फिर आपके पास है सेवन पॉइंट फाइव और उसके बाद आपके पास क्या है टेन। ये सबके बीच में जो आप गैप देख पाएंगे वो सबके साथ क्या है सेम है। यदि इसको और अच्छे से देखना है तो मैं एक काम करता हूँ, जीरो से पास करते हुए रन कराता हूँ। तो अब देखिए आपके पास क्या मिला यहाँ पर जीरो, जीरो के बाद आपके पास क्या आ गया टू पॉइंट फाइव, फिर आपके पास हो गया फाइव, फिर उसके बाद फाइव के बाद सेवन पॉइंट फाइव, फिर आपके पास हो गया यहाँ पर टेन। तो इस तरह के आपके पास आ चुके हैं। और यदि मैं चाहता हूँ यहाँ पे ट्वेंटी कर दूँ, एंटर करूँ, तो अब आप यहाँ पर और अच्छे ढंग से देख पाएंगे जीरो हो गया, फाइव हो गया, टेन हो गया, फिफ्टीन और ट्वेंटी। इस तरह से आपको एलिमेंट देखते हुए मिले। यदि आप नंबर की वैल्यू यहाँ पर फोर कर देते हैं तो उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर सारे एलिमेंट के, सारे एरे के एलिमेंट आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे भी मैं क्या करता हूँ टेन पास करता हूँ, एंटर करता हूँ, तो इस तरह से आपको मिल जाएंगे। और इनके बीच का जो गैप आप देख पाएंगे तो वो सारा आपके पास क्या है कंटिन्यूसली है। इसको ट्वेंटी कर देते हैं और इसके जो एलिमेंट है वो फाइव कर देते हैं, रन करते हैं, तो ये इस तरह से आपको देखने को मिलेंगे। तो जैसा मैं यहाँ पे बताऊँ, देखिए सबसे पहले जीरोज है जिसके लिए जीरोज यूज़ करते हैं, वंस के लिए वंस यूज़ करते हैं, एम्प्टी आपको एम्प्टी यूज़ करना है, रेंज मतलब एक रेंज के अंदर आपको यहाँ पे क्या करना है, एक एरे क्रिएट करना है, तो उसके लिए अरेंज का यूज़ करेंगे। डायगोनल एलिमेंट यदि आपको वन चाहिए तो आप यहाँ पर आप ई वाई ई का यूज़ करेंगे और लाइन स्पेस का यूज़ करते हुए एक लाइन के अंदर डिफरेंट एरे आपके पास एक पर्टिकुलर गैप के साथ चाहिए तो आप इनका यूज कर सकते हैं। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ रहा होगा यहाँ पर कि किस तरह से आप numpy के फंक्शन की हेल्प से डिफरेंट डिफरेंट स्पेशल टाइप के जो एरे हैं वो कैसे क्रिएट कर सकते हैं। हम यहाँ पर numpy का एक और मजेदार टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं, जिसके अंदर हम बात करेंगे कि numpy array को रैंडम नंबर के थ्रू कैसे क्रिएट किया जा सकता है। इसके अंदर हमारे पास कौन-कौन से फंक्शंस अवेलेबल होते हैं जिनके थ्रू हम numpy array को यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। इन सभी चीजों के बारे में आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर कौन-कौन से फंक्शंस होते हैं उनके बारे में बात करें तो ये आपके पास फोर टाइप के फंक्शन होते हैं जिनके थ्रू आप एक एरे को क्रिएट कर सकते हैं रैंडमली। देखिए जिसके अंदर सबसे पहले मैं बात करूं यहाँ पर आपके पास यहाँ पर रैंड फंक्शन। अब देखिए रैंड फंक्शन आपके पास क्या करता है, रैंडमली नंबर आपका जनरेट करके देता है, बट ये जो नंबर होता है वो नंबर आपके पास जीरो और वन के बीच में होता है। मतलब यहाँ पे जनरेटेड नंबर जीरो और वन के बीच में ही आपको देखने को मिलेगा। अब इस फंक्शन को कैसे अप्लाई करते हैं, देखिए ये जो फोर फंक्शन है मैं आपको सब वन बाय वन है यहाँ पर क्लियर कराऊंगा। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे रैंड फंक्शन के बारे में कि ये जो रैंड फंक्शन है इसको कैसे अप्लाई कर सकते हैं और किस तरह से वर्क कर सकते हैं। तो उसके लिए चले जुपिटर नोटबुक के अंदर। जुपिटर नोटबुक के अंदर आ चुके हैं और देखिए आज हम यहाँ पर रैंडमली नंबर को क्रिएट करने वाले हैं। तो इसलिए मैं यहाँ पर देखिए सबसे पहले रैंडम आपके पास यहाँ पर एक हेडिंग बना लेता हूँ कि आज हम रैंडम की चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो ये मेरी रैंडम एक हेडिंग हो चुकी है।
उसके बाद में सेकंड यहाँ पे मैं बात करूँ आपके पास, तो सबसे पहले हम यहाँ पर रैंड फंक्शन को देख रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ रैंड फंक्शन के बारे में और इसको भी मैं एक हेडिंग बनाऊंगा। तो रैंडम फंक्शन के अंदर हम रैंड फंक्शन के बारे में बात करेंगे। तो ये हमारी रैंड फंक्शन आपके पास क्या हो गया, एक सब टॉपिक हो गया। तो सबसे पहले आपको इंपोर्ट numpy करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या करेंगे, इंपोर्ट numpy करेंगे। इंपोर्ट numpy एज यहाँ पर मैं एक एलियास बना लेता हूँ np। ये करने के बाद अब हम यहाँ पे बात करेंगे रैंड फंक्शन के बारे में। तो ये रैंड फंक्शन को कैसे अप्लाई करना है, तो उसके लिए सबसे पहले आपको एक वेरिएबल बनाना है जिसके अंदर आपका डेटा कलेक्ट होगा। तो आपको क्या करना है, एक वेरिएबल बनाना है। तो मैं वेर नाम से एक वेरिएबल बना लेता हूं। उसके बाद में यहाँ पर आप क्या करेंगे, numpy array को पहले कॉल करेंगे। numpy बनाना है तो numpy को कॉल करना है np। फिर उसके बाद में आपको लगाना है रैंडम, क्योंकि आप रैंडमली नंबर जनरेट कर रहे हैं तो आपको रैंडम जो मॉड्यूल होता है, वैसे तो रैंडम मॉड्यूल के ये सारे फंक्शंस होते हैं जिसके थ्रू आप रैंडमली नंबर को जनरेट करते हैं, बट आप एक numpy array को क्रिएट करने वाले हैं तो इसलिए आपको यहाँ पर क्या लगाना पड़ेगा, रैंडम लगाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर रैंडम लगाऊंगा। ओके, रैंडम लगाने के बाद अब यहाँ पर हम रैंड को लगाएंगे। अब इस रैंड के अंदर आप यहाँ पर देंगे कोई भी वैल्यू, आप यहाँ पर कुछ भी वैल्यू दे सकते हैं। जितनी आप वैल्यू देंगे उतने नंबर्स का आपका वन डायमेंशन एरे बन जाएगा, मतलब वन डी एरे आपके पास बन के तैयार हो जाएगा। अब मान लीजिए आपने यहाँ पे दिया, आपने फोर दे दिया, इसका मतलब यहाँ पर आपके पास क्या है, फोर वैल्यू का वन डायमेंशन एरे क्रिएट हो जाएगा। अब इस एरे को प्रिंट कराते हैं तो मैं यहाँ पर दे रहा हूँ प्रिंट वेर दे रहा हूँ, वेर को प्रिंट कराना है, वेर दिया और रन कराया मैंने। तो ये देखिए आपके पास एक एरे जनरेट हो गया है जिसके अंदर फोर वैल्यू है और फोर की फोर वैल्यू आपके पास क्या है, यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट है। और इसके साथ साथ ये जो वैल्यू है वो आपके पास क्या है, जीरो से वन के बीच में है सारी वैल्यू। यदि आप देखिए इस प्रोग्राम को फिर से रन कराते हैं, जैसे ये जो डेटा है मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, कॉपी करके सेव करके रख रहा हूँ ताकि अगला जो डेटा सेट आए उसको भी आप यहाँ पर देखिए कि अगला जो डेटा सेट आपके पास आएगा वो इससे डिफरेंट होने वाला है। देखिए मैं इसको रन करता हूँ तो देखिए अगला आपका जो डेटा सेट आया वो क्या है, आपके पुराने वाले डेटा सेट से क्या है, डिफरेंट है, क्योंकि यहाँ पर जो भी आपके पास एरे बनता है, आपके जो डेटा आते हैं वो सारे के सारे क्या होते हैं, रैंडम होते हैं। क्लियर? तो ये आपके पास एक आपके पास यहाँ पर फंक्शन है जिसके थ्रू आप रैंडमली डेटा सेट कर सकते हैं। लेकिन ये तो है आपके पास वन डायमेंशन। यदि आपको मल्टी डायमेंशन के ऊपर बात करनी है, जैसे यहाँ पर two dimension, three dimension, four dimension के ऊपर बात करनी है, तो उस केसेस के अंदर आपको चीजें चेंज करनी पड़ेगी। कैसे करनी पड़ेगी जरा बात करते हैं। तो उसके लिए देखिए मैं इंपोर्ट numpy वैसे ही लगा हुआ है यहाँ पर। मैं एक काम करता हूँ, वेर वन नाम से एक वेरिएबल बनाता हूँ, उसके अंदर मैं लिख रहा हूँ np डॉट रैंडम डॉट यहाँ पे लगाऊंगा रैंड और रैंड के अंदर लगा दूंगा मैं वैल्यू। जस्ट लाइक मैं टू कॉमा फाइव कर देता हूँ तो ये टू कॉमा फाइव की आपके पास क्या बनेगा, एक एरे बनेगा जिसके अंदर मैं प्रिंट करूंगा। प्रिंट किसको करूंगा, वेर वन को प्रिंट करूंगा। एंटर करता हूं तो देखिए आपके पास यहाँ पर टू कॉमा आपके पास बात करें तो फाइव का एक एरे बन चुका है जिसके अंदर सारी वैल्यू क्या है, रैंडमली जनरेट हो रही है। तो इस तरह से आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, रैंड फंक्शन का यूज करते हुए रैंडमली आप क्या कर सकते हैं, चीजों को जनरेट कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं तो यहाँ पर है रैंडन है। रैंड एन फंक्शन आपके पास जो अगला फंक्शन है ये आपके पास क्या होता है, ये भी आपको रैंडमली नंबर जनरेट करके देता है। अब देखिए इस फंक्शन के थ्रू रैंडमली जो नंबर जनरेट होते हैं वो आपके पास क्या होते हैं, जीरो के क्लोज होते हैं, क्लोज टू जीरो आपको नंबर मिलते हैं। इसके साथ साथ इसके अंदर जो नंबर मिलते हैं आपको, जैसे मैं बात करूं यहाँ पर रैंड फंक्शन की बात करूं तो रैंड फंक्शन के अंदर जीरो और वन के बीच में आपको पॉजिटिव नंबर ही सारे देखने को मिले थे, लेकिन इसके अंदर आपको नंबर पॉजिटिव एंड नेगेटिव दोनों के दोनों देखने को मिल सकते हैं और आपको नेगेटिव पॉजिटिव दोनों नंबर मिल सकते हैं इस फंक्शन का यूज करते हुए। अब इसको कैसे यूज करना है जरा, तो मैं चलता हूं जुपिटर नोटबुक में और अब हम बात करने वाले हैं किसके बारे में, मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ रैंड एन फंक्शन के बारे में और हम इस फंक्शन के बारे में बात कर रहे हैं तो इसका मैं एक हेडिंग बना लेता हूँ ताकि हम यहाँ पर काम करें। तो ये मैंने एक हेडिंग बना ली है। अब कैसे काम करना है, तो आपको पहले एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा। तो मैं वेर आपके पास टू नाम से एक वेरिएबल बना लेता हूँ। उसके बाद में आपको क्या लगाना है, एनपी डॉट रैंडम तो लगाना ही लगाना है सबसे पहले, क्योंकि आपके पास रैंडम मॉड्यूल के थ्रू आपके पास वर्क हो रहा है तो रैंडम आपको लगाना ही लगाना है। रैंडम लगाने के बाद dot R A N D rand और फिर क्या लगाना है, एन लगाना है और इस फंक्शन को अप्लाई करना है। अब इसके बाद में आपको कितने यहाँ पर वैल्यू चाहिए तो वो दे सकते हैं यहाँ पर। तो जैसे मेरे को फाइव वैल्यू चाहिए तो मैंने फाइव वैल्यू ले ली। फिर उसके बाद मैं लगा रहा हूँ प्रिंट और प्रिंट लगा रहा हूँ यहाँ पर वेर टू और मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, आपके पास इस प्रोग्राम को रन करता हूँ तो देखिए ये नंबर आपके पास यहाँ पर जनरेट हो चुके हैं और ये सारे क्या है, रैंडमली नंबर हैं। और इसके अंदर देखिए आप यहाँ पर नेगेटिव नंबर भी आपको दिखाई दे रहे हैं, इसके साथ साथ as well as positive number भी दिखाई दे रहे हैं और जो कि क्या है आपके पास क्लोज टू जीरो है, मतलब जीरो के आसपास वाले नंबर है यहाँ पर। ओके, तो वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो इस तरह से रैंड एंड फंक्शन का आप क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर अगला जो है यहाँ पर वो है रैंड एफ फंक्शन है। यहाँ पर रैंड एफ फंक्शन जो होता है ये भी आपको जनरेट करके देता है नंबर को, बट ये आपके पास क्या होता है, इस इंटरवल के अंदर काम करता है, मतलब जीरो से लगाकर वन के बीच में इंटरवल में काम करता है। वन इसके अंदर इंक्लूड नहीं है, लेकिन जीरो इसके अंदर आपके पास क्या होगा, इंक्लूड होगा आपके पास यहाँ पर। तो इस तरह के आपके पास यहाँ पर फंक्शन जनरेट करते देता है। तो अब हम देख रहे हैं यहाँ पर रैन एफ फंक्शन के बारे में बात कर रहे हैं यहाँ पर। तो मैं इसकी क्या कर रहा हूँ, एक हेडिंग बना लेता हूँ। तो इसकी एक हेडिंग तैयार कर लेते हैं। ये हमारी एक हेडिंग हो गई है।
और इसको डन करते हैं। तो देखिए ये हमारी एक हेडिंग बन चुकी है। उसके बाद में एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पर वेर थ्री के नाम से एक वेरिएबल बना लेता हूँ। उसके अंदर दूंगा np डॉट रैंडम दूंगा, उसके बाद डॉट और उसके बाद क्या देंगे यहाँ पर रैन एफ फंक्शन को कॉल करेंगे और इसके अंदर कितने डेटा सेट चाहिए वो आप लिख सकते हैं। तो जैसे मुझे यहाँ पर फोर डेटा सेट चाहिए तो मैं यहाँ पे फोर लिखूंगा और उसके बाद में मुझे प्रिंट करना है तो प्रिंट वेर थ्री दे दूंगा मैं और एंटर करता हूं। तो देखिए मुझे यहाँ पर क्या मिल रहे हैं, आपके पास नंबर देखने को मिल रहे हैं जो कि क्या है, क्लोज टू जीरो है। और देखिए ये जो नंबर है वो वन से लेस देन है। देखिए इस साइन का मतलब क्या होता है मैं आपको वो बता देता हूँ कि ये जो साइन लगा हुआ होता है इसका मतलब ये होता है कि ये जो वन है वो इंक्लूड नहीं है, बट ये जो साइन लगा हुआ है इसका मतलब होता है आपके पास कि ये जो जीरो है वो आपके पास क्या इंक्लूड है। मतलब यहाँ पे जो रेंज बनने वाली है वो जीरो को इंक्लूड करते हुए साथ में बनेगी, बट ये क्या करेगी, वन को इंक्लूड नहीं करने वाली है। तो ये कुछ इस तरह से आपके पास क्या बनेगी, एक रेंज बनेगी। इस रेंज के अंदर से रैंडमली नंबर आपके पास क्या होंगे, जनरेट होंगे और वो आपको क्या दिखाएंगे, यहाँ पर शो करेंगे। अब बात करते हैं हमारे लास्ट फंक्शन के बारे में, वो है आपके पास यहाँ पर रैंडिट फंक्शन। रैंडिट जो फंक्शन है, ये रैंडिट फंक्शन आपके पास क्या करता है, दो नंबर के बीच में जो नंबर है उनके बीच में आपको क्या देता है, रैंडम नंबर जनरेट करके देता है। देखिए इससे पहले हमने जितने फंक्शन के बारे में बात की, ये जो तीन फंक्शन के बारे में बात की है, ये क्या करते हैं, जीरो और वन के क्लोज क्लोज जो नंबर्स होते हैं उनके नंबर से रैंडम नंबर निकाल के आपको जनरेट करते हैं। बट रैंडिट जो फंक्शन है, इस रैंडिट फंक्शन के अंदर आप एक रेंज बना सकते हैं, उस रेंज के थ्रू आप उन नंबर को जनरेट कर सकते हैं। अब ये रेंज आप कैसी बना रहे हैं, किस तरह से बना रहे हैं, वो आपके ऊपर है कि आप किस तरह से रेंज बनाते हैं। इसके अंदर आपके पास क्या होता है, एक आप यहाँ पर मिनिमम वैल्यू, एक मैक्सिमम वैल्यू देकर आप उन दोनों के बीच में जो नंबर है वो यहाँ पर जनरेट कर सकते हैं। तो अब देखिए कैसे वर्क करता है। तो यहाँ पर मैं बात करूंगा किसके बारे में, रैंडिट फंक्शन के बारे में। तो, तो मैं यहाँ पर रैंडिट फंक्शन लिख लेता हूँ और इसकी एक हेडिंग बना लेता हूँ, रैंडिट बना फंक्शन बना लेता हूँ। उसके बाद में मैं बात करूँ यहाँ पर कि किस तरह से काम करना है। तो सबसे पहले आपको एक वेरिएबल बना लेता है, क्योंकि वेरिएबल के अंदर डेटा स्टोर हो जाएगा। और यहाँ पे लगाएंगे np डॉट रैंडम तो लगाना ही है आपको, तो रैंडम आपने लगाया, रैंडम डॉट अब किसका लगाएंगे, रैंडिट फंक्शन का लगाएंगे। तो रैंडिट फंक्शन का लगा दिया मैंने यहाँ पर। अब इसके अंदर क्या क्या दे सकते हैं, पहले मैं उसकी बात करूंगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पर एक मिनिमम वैल्यू दे सकते हैं, उसके बाद में एक मैक्सिमम वैल्यू दे सकते हैं, उसके बाद में आपके पास टोटल वैल्यू, टोटल आपके पास यहाँ पर वैल्यू दे सकते हैं। तो ये सारी वैल्यूज दे सकते हैं। अब देखिए ये सारी चीजें दे सकते हैं यहाँ पर, मिनिमम वैल्यू, मैक्सिमम वैल्यू और टोटल वैल्यू। मिनिमम वैल्यू मतलब आपके पास कोई एक सबसे लोएस्ट रेंज, उसके बाद सबसे हाईएस्ट रेंज, जिनके दोनों के बीच में आपको नंबर जनरेट करना है। और टोटल नंबर मतलब आपके पास कितने नंबर आपको जनरेट करने हैं वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। अब जैसे कि मैं बात करूँ यहाँ पर कि मैं चाहता हूँ कि फाइव टू यहाँ पर ट्वेंटी के बीच में नंबर जनरेट हो, और कितने नंबर जनरेट हो, तो फाइव नंबर जनरेट हो जाने चाहिए, ये मैं चाह रहा हूँ यहाँ पर। और उसके बाद में मैं प्रिंट लगाता हूँ और प्रिंट क्या करता हूँ यहाँ पर वेर फोर को प्रिंट कर देता हूँ। ओके, वेर फोर को प्रिंट कर देता हूँ और रन करता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मेरे पास क्या हो गया है, फाइव नंबर जनरेट हो गए हैं रैंडमली, जिसके अंदर देखिए फाइव है, फोर्टीन है, एट है, नाइन है और आपके पास क्या है, ट्वेल्व है। अब मैं फिर से एंटर करता हूँ तो देखिए आपके पास क्या हो गया, सिक्स हो गया, फोर इलेवन हो गया, नाइनटीन हो गया, नाइन हो गया और सेवन हो गया। इस तरह से आपके पास क्या हो गया, एक डेटा सेट बन गया है जो कि रैंडम नंबर जनरेट करता है दो रेंज के बीच में, और जितनी आप वैल्यू दे रहे हैं उतने का आप यहाँ पर डेटा गेट कर सकते हैं। तो I think I hope so clear समझ में आ रहा होगा कि आप numpy array को कैसे क्रिएट कर सकते हैं रैंडम नंबर के थ्रू। यदि आप एक फिक्स नंबर नहीं दे रहे हैं, आप चाहते हैं कि रैंडम नंबर के थ्रू देना चाहे, तो वो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा यहाँ पर कि किस तरह से आप रैंडम नंबर के थ्रू आप numpy array को क्रिएट कर सकते हैं। आज हम बात करेंगे data type in numpy array. तो डेटा टाइप क्या होता है numpy array के अंदर, वो हम बात करेंगे। देखिए हमारे पास क्या होता है, डेटा को स्टोर कराना होता है किसी वेरिएबल के अंदर, तो उस वेरिएबल का आपके पास एक टाइप आता है कि आपके अंदर उसके अंदर क्या डेटा स्टोर हुआ है। जैसे आपके पास लिस्ट स्टोर हुई है, डिक्शनरी स्टोर हुई है, स्ट्रिंग स्टोर हुई है, नंबर स्टोर हुआ है, ये सारे आपके पास क्या होते हैं, डेटा होते हैं जो कि आप क्या करते हैं एक वेरिएबल के अंदर स्टोर करवाते हैं, जिससे आपको पता चलता है कि ये इसकी क्या है, डेटा टाइप है, मतलब इसके अंदर इस टाइप का जो डेटा है वो स्टोर हुआ है। इसी तरह से आपके पास जो numpy array होता है, उस numpy array के अंदर भी आप क्या करते हैं, डेटा को स्टोर कराते हैं। अब numpy array के अंदर आप नंबर को स्टोर करवा सकते हैं, आप स्ट्रिंग को स्टोर करवा सकते हैं, आप यहाँ पर नंबर और स्ट्रिंग का कॉम्बिनेशंस भी स्टोर करवा सकते हैं। तो इस तरह के कि आपके पास जो कॉम्बिनेशंस होते हैं जो आप स्टोर करवाना चाहते हैं, इसी को हम क्या बोलते हैं, डेटा टाइप बोलते हैं। अब देखिए आप बात करें यहाँ पर कि numpy array के अंदर डेटा टाइप आपके पास कितने टाइप्स के होते हैं, तो ये पूरी एक लिस्ट है जिस लिस्ट के बारे में हम बात करेंगे। देखिए सबसे पहले आपके पास क्या है, बुलियन। बुलियंस के अंदर ट्रू एंड फॉल्स के अंदर डेटा होता है आपके पास यहाँ पर। दूसरा होता है इंटीजर। अब इंटीजर के अंदर आपके पास इंटीजर 64 का भी हो सकता है बिट का, और यहाँ पर 32 बिट्स का भी हो सकता है। इंटीजर सी भी होता है, इसके अंदर आपके पास आइडेंटिकल टू सी इंटीजर, मतलब नॉर्मली आपके पास यहाँ पर इंट 32 या 64 बिट के होते हैं। इस तरह से इंट पी होता है।
जिसके अंदर इंटीजर आपके पास जो इंडेक्स नंबर होता है उसी के साथ काम करता है। फिर इंटीजर एट होता है, एट बाइट का आपका, जिसके अंदर आपके पास कुछ रेंज का जो डेटा होता है वो आप स्टोर करा सकते हैं। इंटीजर सिक्सटीन होता है जिसके अंदर आपके पास बात करें तो इसी के अंदर भी आपके पास रेंज है जिसके अंदर माइनस के three two seven six eight two लगाकर three two seven six seven तक आपका जो डेटा है वो आप स्टोर करा सकते हैं। फिर आपके पास इंटीजर थर्टी टू हो गया, सिक्सटी फोर बिट हो गया। फिर उसके बाद में देखिए अनसाइन इंटीजर भी होता है। अनसाइन इंटीजर के अंदर जीरो से लगाकर टू ट्वेंटी फाइव तक का जो डेटा है वो आप स्टोर करा सकते हैं। इसके बाद में आपके पास अनसाइन इंटीजर सिक्सटी बिट और आपके पास थर्टी टू बिट और सिक्सटी फोर बिट आपके पास मिलता है। देन आपको इसी में आपको फ्लोट भी मिलता है। फ्लोट के अंदर आपके पास sixteen bit, thirty two bit and sixty four bit मिलता है। एंड कॉम्प्लेक्स नंबर के लिए आपके पास कॉम्प्लेक्स अंडरस्कोर के नाम से भी आपको डेटा टाइप मिलता है। एंड नेक्स्ट बात करें तो देखिए कॉम्प्लेक्स 64 आपके पास और 128 तक का आपके पास यहाँ पर मिलता है, जिसके अंदर आप यहाँ पर 64 बिट्स का और 32 बिट्स का भी आप कर सकते हैं। तो ये सारे क्या है आपका डेटा टाइप है जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, numpy array के अंदर आप डेटा को स्टोर करवा सकते हैं। अब इसके अंदर आप अलग-अलग चीजों को यूज करते हैं और अलग-अलग डेटा टाइप का आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं और उनको देख सकते हैं। अब बेसिकली हमने numpy के अंदर ये डेटा टाइप को देखा है। यदि हम यहाँ पे किसी डेटा को देते हैं तो उसकी डेटा की डेटा टाइप को कैसे पता किया जा सकता है numpy के अंदर, ये क्वेश्चन आपके दिमाग में चल रहा होगा। तो इसका जवाब मैं देने जा रहा हूँ यहाँ पर। तो उसके लिए चलते हैं जुपिटर नोटबुक के अंदर और जुपिटर नोटबुक के अंदर जरा समझते हैं यहाँ पर कि डेटा टाइप क्या है। तो मैं यहाँ पर आपके पास आज बता रहा हूँ डेटा टाइप के बारे में कि डेटा टाइप क्या है अब और इसको कैसे पता किया जा सकता है वो भी हम यहाँ पर बात करेंगे। तो इसके लिए एक हेडिंग बना लेते हैं। देन उसके बाद में मैं इंपोर्ट करता हूँ। तो मैं इंपोर्ट कर रहा हूँ किसे, numpy को। तो इंपोर्ट numpy एज मैं एलियास बना के np दे देता हूँ। ये मैंने numpy को इंपोर्ट कर दिया। अब क्या करते हैं, एक एरे क्रिएट करते हैं जिसका हम डेटा टाइप को पता करेंगे। तो एरे को क्रिएट करना है तो मैं एक वेरिएबल बना लेता हूँ। उसके बाद में एरे बनाना है तो np dot array function का यहाँ पे यूज करूंगा और इसके अंदर एरे के अंदर डेटा डाल दूंगा, जैसे one comma two comma three comma four. ये मैंने इंटीजर टाइप का डेटा यहाँ पे दिया है। अब मुझे डेटा टाइप को पता करना है तो उसके लिए मैं प्रिंट लगाऊंगा। प्रिंट के अंदर मैं क्या लगाऊंगा, सबसे पहले एक स्ट्रिंग दूंगा जिसके अंदर पता चलेगा कि मेरा डेटा टाइप क्या है। तो मैंने यहाँ पर दिया आपके पास डेटा और टाइप, डेटा टाइप दे दिया मैंने यहाँ पर कि हम यहाँ पर डेटा टाइप को पता करने वाले हैं और डेटा टाइप के अंदर डी टाइप फंक्शन को हम यहाँ यूज करेंगे। numpy के अंदर डी टाइप फंक्शन होता है जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, डेटा टाइप को पता कर सकते हैं। लेकिन वो हमें किसका डेटा टाइप पता करना है, तो वो हमें इसका वेर का डेटा टाइप पता करना है। तो यहाँ पर हम वेर देंगे, फिर वेर डॉट आपको लगाना है डी टाइप, ये लगाना है। देन आप एंटर करेंगे तो यहाँ पे आपको डेटा टाइप मिल जाएगा कि ये जो है वो इंटीजर आपके पास क्या है, 32 बिट का डेटा है। और इसके अंदर यदि मैं डेटा को बढ़ा देता हूँ, जैसे यहाँ पर देखिए वन, यहाँ पर 12 कर देते हैं, फिर उसके बाद 13, then 14, then 15 और उसके बाद फिफ्टीन और मैं एंटर करता हूँ तो आपकी भाई देखिए आपका डेटा टाइप क्या है, यहाँ पर इंटीजर 32 बिट है। तो इस तरह से हमें यह पता चलता है कि यहाँ पे इंटीजर 32 बिट है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, सेम प्रोसेस ले रहा हूँ और उसके अंदर मैं डेटा को थोड़ा सा चेंज करूंगा और इस बार मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे इंटीजर को हटा देता हूँ और इंटीजर को हटा के मैं फ्लोट वैल्यू डालता हूँ। जैसे दिया मैंने 1.0, देन उसके बाद 1 पॉइंट आपके पास 2, देन उसके बाद 1.3। डेटा देने के बाद मैं इसको रन करता हूं तो देखिए आपके पास फ्लोट सिक्सटी फोर बिट्स आपको दिखाई दे रहा है। अब यदि मैं इसको चेंज करके स्ट्रिंग डेटा डाल देता हूं तो मैं देखिए स्ट्रिंग डेटा डालने पर मेरे पास क्या डेटा टाइप बनता है, तो उस समय ये जो डेटा है वो आपका चेंज हो जाएगा। जस्ट लाइक देखिए ए डाला, देन उसके बाद एस डाल रहा है मैंने, देन उसके बाद डी डाला है, देन उसके बाद एफ डाला है, ये मैंने यहाँ पे डाल दिया। और जैसे ही मैं एंटर करता हूँ तो देखो यहाँ पे हमारे पास स्ट्रिंग का एक डेटा टाइप आ जाता है, जिसके अंदर आपके पास यहाँ पर आपके पास यहाँ पर ग्रेटर देन का साइन है, देन उसके बाद यू वन आपको दिखाई देता है। तो ये आपके पास क्या होता है, स्ट्रिंग का डेटा टाइप होता है कि आपके पास यहाँ पर स्ट्रिंग आपने दी है। अब यदि आप स्ट्रिंग दे रहे हैं और उसके बाद में मैं यहाँ पर इन दोनों का मिक्सिंग दे देता हूँ, मतलब स्ट्रिंग प्लस यहाँ पर बात करें नंबर का मिक्स डाल दिया मैंने यहाँ पर, तो उस समय आपके पास देखिए डेटा टाइप जो है वो चेंज हो जाता है और आपके पास कुछ इस तरह से डेटा टाइप आपको दिखाई देता है। जैसे ऑन करेंगे देखिए आपके पास क्या गया, यहाँ पर आपके पास ग्रेटर देन देन यू और वन वन आपको दिखाई देगा। तो ये आपके पास क्या है, डेटा टाइप को पता करने के तरीके हैं जिसके थ्रू आप यहाँ पर इसका क्या कर सकते हैं, डेटा टाइप को पता कर सकते हैं। अब देखिए यदि आपने कोई आपने एक एरे क्रिएट किया और वो एरे आपके पास इंटीजर में है और अब आप चाहते हैं कि नहीं उस एरे को मैं यहाँ पर आपके पास फ्लोट के अंदर कन्वर्ट करना चाहता हूँ या किसी और डेटा टाइप के अंदर कन्वर्ट करना चाहता हूँ, तो आप उसका डेटा टाइप को चेंज कर सकते हैं। देखिए डेटा टाइप को चेंज करने के लिए आप या तो डायरेक्टली ये जो डेटा टाइप मैंने बताए हैं वो डेटा टाइप आप दे सकते हैं, या फिर आप क्या कर सकते हैं इनके शॉर्ट को भी दे सकते हैं। अब देखिए इसके अंदर आपके पास एक लिस्ट है जिसके अंदर आपके पास क्या है, इनको चेंज करने की है, जिसके अंदर आप यहाँ पर शॉर्ट जो फॉर्म है वो भी आप दे सकते हैं। जैसे इंटीजर है तो आई देना पड़ेगा, बुलियन है तो बी देना पड़ेगा, अनसाइन इंटीजर है तो यू, देन फ्लोट के लिए एफ वगैरह, ये सारी चीजें आपको क्या करनी पड़ती है यहाँ पर देनी पड़ती है, जिसके थ्रू आपका जो डेटा टाइप है वो यहाँ पर चेंज हो जाता है। और डेटा टाइप को एज ए आप फंक्शन भी यूज कर सकते हैं, उस फंक्शन के थ्रू आप यहाँ पर डेटा टाइप भी दे सकते हैं। तो इन सभी के बारे में बात करते हैं कि ये कैसे काम करते हैं। तो देखिए उसके लिए मैं क्या करता हूँ, अब देखिए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा कि आपके पास एक आपके पास एरे है जो एक आपके पास डेटा टाइप है, और यदि आप उसे कन्वर्ट करके दूसरे डेटा टाइप के अंदर ले जाना चाहते हैं तो वो आप किस तरह से ले जा सकते हैं। तो उसके लिए देखिए मैं क्या करूंगा, एक आपके पास वेरिएबल बनाऊंगा एक्स नाम का, और उसके अंदर क्या करूंगा मैं यहाँ पर आपके पास numpy एक एरे क्रिएट करूंगा। तो उसके लिए मैं np डॉट एरे का यहाँ पे यूज कर रहा हूँ और np डॉट एरे के अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, आपके पास एक आपके पास एरे बना रहा हूँ जिसके अंदर one comma two comma three comma four मैंने ये एरे बना दिया है। अब ये एरे बनाने के बाद इस एरे को मैं चाहता हूं कि आपके पास कोई दूसरे डेटा टाइप के अंदर कन्वर्ट हो जाए। दूसरे डेटा टाइप मतलब मैं बात करूं यहाँ पर कि अभी जो है ये डेटा, जैसे मैं अभी आपको यहाँ पर बताऊंगा इसका डेटा टाइप, तो प्रिंट करते हैं इसका और डी टाइप लगाते हैं, प्रिंट डेटा टाइप, और ये लगा देता हूँ मैं फंक्शन पूरा पूरा ये लगा देता हूँ मैं यहाँ पर। और उसके बाद में मुझे x का डेटा टाइप निकालना है तो मैं x देता हूँ, और जैसे ही मैं इसको रन करता हूँ तो मुझे इंटीजर 32 दिखाता है। लेकिन मैं चाहता हूँ यहाँ पर कि इंटीजर 32 की जगह इंटीजर आपके पास 8 में कन्वर्ट हो जाए, 8 बिट के अंदर, 8 बाइट के अंदर आपके पास कन्वर्ट हो जाए या 16 बिट के अंदर कन्वर्ट हो जाए, तो वो भी मैं यहाँ पे कर सकता हूँ। कैसे करेंगे यहाँ पर, तो उसके लिए देखिए आपको ये जो है इंट 32 आपको दिखा रहा है। अब मैं यहाँ पर आपके पास क्या करूँगा, यहाँ पे मैं कॉमा लगाऊंगा, देन उसके बाद लगाऊंगा डी टाइप, मैं यहाँ लगाऊंगा डी टाइप, और डी टाइप लगाने के बाद मैं यहाँ पे लगाऊंगा np dot int eight, int eight मतलब इंटीजर 8 में कन्वर्ट करना है। और देखिए हमें यहाँ पर इंटीजर 8 में कन्वर्ट करना है तो I N T eight देना पड़ता है, तो मैं भी यहाँ पे क्या दूंगा, इंट 8 दूंगा। और जैसे ही मैं इसको रन करूंगा तो देखिए अब आपके पास क्या हो गया है, ये इंट 8 में कन्वर्ट हो चुका है, जो कि आपके पास क्या था यहाँ पर 32 बिट का है। यदि मैं इसको यहाँ से रिमूव कर दूँ इतना सा पार्ट को और मैं आपको रन दिखाऊं तो इन 32 है, और यदि मैं इसको वापस दिखाऊं मैं आपको तो ये इंट 8 के अंदर कन्वर्ट हो गया। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, आपके पास कोई डेटा है, उस डेटा की डेटा टाइप को आप क्या कर सकते हैं, चेंजेस कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे आपको एक और चीज बताऊंगा जिसके थ्रू आप यहाँ पे इसके शॉर्टकट तरीके से भी चेंज कर सकते हैं। जैसे अभी यदि मैं इसको प्रिंट करता हूँ, मतलब अभी जो मैं ये जो एरे है इस एरे को प्रिंट करता हूँ, तो देखिए मैं यहाँ पे लिखूंगा प्रिंट ऑफ एक्स करता हूँ और एंटर करता हूँ, तो मुझे इस तरह से 1 2 3 4 देखने को मिलता है। और यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि ये जो आपके पास है, ये आपके पास किस में है, आपके पास इंटीजर नंबर में है, लेकिन इसका डेटा टाइप कन्वर्ट होके मैं फ्लोट में लाना चाहूंगा, तो आप डायरेक्टली इसको फ्लोट में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब उसको फ्लोट में कैसे कन्वर्ट करना है, तो इसके लिए मैं कॉपी करूंगा एंड यहाँ पे आपको पेस्ट करके समझाता हूं मैं। और इसके लिए मैं यहाँ पर x1 का यूज़ करूंगा, यहाँ पे भी x1 use करूंगा, यहाँ पे भी x1 का यूज़ करूंगा। अब देखिए कैसे कर सकता है, तो ये जो डी टाइप है, इस डी टाइप को आप यहाँ से हटा दें, और ये जो डी टाइप के अंदर आपके पास है, इसके अंदर आप इनमें से कोई एक लिस्ट, इनमें से कोई एक लिस्ट का जो डेटा है वो आप दे सकते हैं। जैसे मुझे इंटीजर है और फ्लोट में जाना है तो मुझे एफ देना पड़ेगा, मैं यदि बूलियन में जाता हूँ बी देना पड़ेगा, देन अनसाइंड इंटीजर में जाना है तो यू देना पड़ेगा। ये सारी चीजें आपको पास करवानी पड़ेगी। तो अब ये कैसे पास करवानी है, तो आपको यहाँ पे क्या लिखना है, स्ट्रिंग के अंदर एफ पास करा देना है।
स्ट्रिंग के अंदर जैसे ही आप एफ पास कराएंगे तो ये क्या करेगा, आपका जो डेटा टाइप है उसे कन्वर्ट कर देगा। अब कैसे कन्वर्ट करता है तो देखिए यहाँ पर, तो इसको मैं एंटर करता हूँ, देन एंटर करता हूँ, तो देखिए अब आपके पास क्या हो चुका है, फ्लोट 32 बिट के अंदर आपके पास क्या हो चुका है, कन्वर्ट हो चुका है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, अपने जो वन डेटा टाइप, आपका जो कोई डेटा है उसको अदर किसी डेटा टाइप के अंदर कन्वर्ट करना है तो आप इस तरह से कन्वर्जन कर सकते हैं। अब देखिए ये जो डेटा टाइप है, इस डेटा टाइप को आज आप एज ए फंक्शन भी यूज कर सकते हैं। एज ए फंक्शन यूज करने का मतलब आपने कोई एक एरे बनाया है, उसको आप क्या कर रहे हैं, दूसरे डेटा टाइप में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, पूरा आप एक फंक्शन की तरह यहाँ पर इस डेटा टाइप को यूज कर सकते हैं। कैसे करना है तो उसको भी जरा देख लेते हैं। तो एक काम करते हैं, ये जो डेटा है मैं इसको कॉपी करता हूँ, देन यहाँ पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे मैं x2 लगाता हूँ और इसकी जो डेटा टाइप है मैं x2 कर देता हूँ, देन इसकी डेटा टाइप को x2 कर देता हूँ और यहाँ से इस पूरे जो पैरामीटर है इनको हटा देते हैं। अब एज ए फंक्शन कैसे करना है यहाँ पर, तो उसके लिए आपको यहाँ पर एज ए फंक्शन बनाना पड़ेगा। तो एक काम करते हैं, आ, मैं यहाँ पर न्यू के नाम से एक वेरिएबल बना लेता हूँ जहाँ पे मैं इस डेटा टाइप को फंक्शन की तरह यूज करूंगा। तो मुझे फंक्शन की तरह यूज करना है तो np डॉट, अब जैसे मुझे यहाँ पर क्या करना है, फ्लोट के अंदर कन्वर्ट करना है, तो मैं देखिए यहाँ पर फ्लोट 32 का यूज कर सकता हूँ, फ्लोट 16 का यूज कर सकता हूँ, और उसके बाद में यदि मुझे इंटीजर में जाना है तो मैं इंटीजर में से किसी एक चीज़ को यूज़ कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, फ्लोट का यूज़ करूँगा। तो उसके लिए यहाँ पर आपके पास फ्लोट का यूज़ कर रहा हूँ, फ्लोट 32 बिट का यूज़ कर रहा हूँ और फ्लोट 32 के अंदर मैं x2 को पास करवा देता हूँ। और जो मेरा न्यू एरे बना है मैं उसको भी प्रिंट कराऊंगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पे दे रहा हूँ प्रिंट और न्यू मैं पास करवा रहा हूँ। तो जैसे ही मैं न्यू पास कराता हूँ तो उसका डेटा टाइप मुझे मिल जाएगा। लेकिन अब मुझे उसका भी डेटा टाइप को चेक करना है कि जो मेरा नया डेटा टाइप आया है उसका डेटा टाइप क्या है। तो इसके लिए यहाँ पर एक और पैरामीटर दे देते हैं और यहाँ पे मैं न्यू का जो डेटा टाइप है उसको पास करा दूंगा कि जो न्यू का है डेटा टाइप वो आप यहाँ पर चेक करके बताएं। और जैसे ही प्रोग्राम को रन करते हैं तो देखिए, आप देखिए आपका पास पहला किस में है, इंटीजर 32 बिट में है। दूसरा आपके पास क्या है, फ्लोट आपके पास 32 बिट के अंदर आ चुका है। और उसके साथ साथ देखिए आपके पास पहला जो है वो इंटीजर फॉर्मेट के अंदर हमें दिखा रहा है और दूसरा हमें क्या दिखा रहा है, फ्लोट फॉर्मेट के अंदर दिखा रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि आपका जो इंटीजर का जो डेटा है वो फ्लोट के अंदर कन्वर्ट हो चुका है। अब देखिए यहाँ पर ये जो फ्लोट का डेटा है आप वापस इसे इंटीजर फॉर्मेट के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। आप क्या करेंगे, आप उसी तरह से इस फंक्शन को यूज करेंगे। जैसे कि एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताऊं यहाँ पर, तो ये देखिए ये मेरा फ्लोट का डेटा आ चुका है न्यू के अंदर। अब मैं एक और ले लेता हूँ न्यू वन के नाम से, तो मैं न्यू वन के नाम से ले लेता हूँ, न्यू अंडरस्कोर वन के नाम से मैं ले रहा हूँ, जिसके अंदर मैं यहाँ पर एन पी डॉट, अब देखिए यहाँ पर मैं कह सकता हूँ इंट थर्टी फोर, सिक्सटी फोर बिट या थर्टी टू बिट के अंदर काम करना है तो मुझे इंट अंडरस्कोर का यूज करना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पे दूंगा एन पी और उसके बाद आऊँगा इंट अंडरस्कोर का यूज करूंगा और जिसके अंदर मैं न्यू का जो डेटा आया है उसको पास करा दूंगा। तो जो न्यू का जो डेटा है उसको पास करूंगा तो वो क्या करेगा, न्यू के डेटा को वापस इंटीजर के अंदर कन्वर्ट कर देगा। और यदि मुझे इसको देखना है तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, प्रिंट करूंगा। किसको करूंगा, न्यू अंडरस्कोर वन को। तो न्यू अंडरस्कोर वन को मैं प्रिंट कर देता हूं, जिससे मुझे उसका वैल्यू पता चल जाए कि उसकी क्या ये है आपके पास। और इसके साथ साथ उसके डेटा टाइप को पता करना है तो यहाँ पे डेटा टाइप को चेक करने के लिए हम यहाँ पर फंक्शन का यूज कर सकते हैं और उसके लिए न्यू अंडरस्कोर वन का यहाँ पे यूज करेंगे। और जैसे ही मैं इस प्रोग्राम को आपके सामने रन करता हूँ तो अब आप देख पाएंगे यहाँ पर सबसे पहले क्या है, इंट 32 बिट के अंदर है, फिर उसके बाद आपके पास फ्लोट 32 बिट के अंदर आया, फिर वापस आपके पास क्या गया, इंट 32 बिट में आ गया। देन उसके बाद आप डेटा देखेंगे तो 1 2 3 4 है, देन वन पॉइंट, फिर two point, three point, four point चल रहा है। फिर उसके बाद वापस आपके पास जो डेटा आया है वो डेटा वापस किस में आ चुका है आपके पास, यहाँ पर आपका इस इंटीजर के फॉर्मेट में आ चुका है। तो इस तरह से आप इनका यूज कर सकते हैं। अब देखिए ये जो डेटा टाइप है, ये डेटा टाइप को हमने क्या किया है, एक दूसरे के अंदर कन्वर्ट किया है। यदि आप इसे कन्वर्ट नहीं करना चाहते, आप चाहते हैं कि आपका डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाए यहाँ पर, तो आप डायरेक्टली कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे आपके पास कोई फ्लोट का डेटा है उसका इंटीजर में कन्वर्ट करना है, या इंटीजर का डेटा है उसे फ्लोट में कन्वर्ट करना है, तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो अब वो देखिए कैसे करना है कि हम डायरेक्टली इसके ऊपर कैसे परफॉर्म कर सकते हैं। तो उसके लिए देखिए मैं एक काम करता हूँ, यहाँ से ये जो आपका डेटा है उसको लेके आता हूँ और यहाँ पे रख देता हूँ। देन अब एक अलग से वेरिएबल बना लेते हैं एक्स थ्री के नाम से। अब इसका जो यूज है मैं डायरेक्टली कैसे करूंगा, तो उसके लिए हमारे पास आता है A S type function. A S type function के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, उसके टाइप को चेंज कर सकते हैं। अब कैसे, तो उसके लिए मैं एक काम करता हूँ, एक अलग वेरिएबल बना लेता हूँ जिसके अंदर हम बात करेंगे। तो उसके लिए मैं न्यू वन के नाम से एक वेरिएबल बना रहा हूँ और न्यू अंडरस्कोर वन के नाम से मैंने वेरिएबल बनाया, जिसके अंदर मैं एक्स थ्री का जो डेटा है उसका डॉट लगाऊंगा और ए एस टाइप फंक्शन को पास कराऊंगा। ए एस टाइप फंक्शन को मैंने पास कराया और ए एस टाइप फंक्शन के अंदर मैं जिसको भी पास करा सकता हूँ, जैसे मेरे पास यहाँ पर बहुत सारे डेटा टाइप है, इनमें से मैं किसी को भी ले सकता हूँ यहाँ पर। तो मैं चाहता हूँ ये जो डेटा है वो फ्लोट के अंदर कन्वर्ट हो जाए, तो मैं यहाँ पे फ्लोट दूंगा और उसके बाद में मैं प्रिंट लगाता हूँ। और प्रिंट मुझे क्या क्या करवाना है, तो पहले मैं एक्स थ्री को प्रिंट कराऊंगा कि भाई एक्स थ्री किस तरह से दिखाई दे रहा है। उसके बाद में मैं प्रिंट कराऊंगा किसको, आपके पास न्यू अंडरस्कोर वन को। तो न्यू अंडरस्कोर वन को प्रिंट कराऊंगा और जैसे ही मैं इसके अंदर देखूंगा तो देखिए पहला जो डेटा है वो आपके पास कैसा है, इंटीजर टाइप का डेटा दिख रहा है, और दूसरा आपके पास कैसा दिख रहा है, यहाँ पर फ्लोट टाइप का डेटा दिख रहा है। तो इस तरह से आपके पास जो इंटीजर टाइप का डेटा है वो भी आपको मिल चुका है, देन आपको फ्लोट टाइप का जो डेटा है वो भी आपको मिल चुका है। तो इस तरह से आप इनका क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। तो ये आपके पास क्या है, डेटा टाइप को देखने के तरीके हैं कि किस किस तरीके से डेटा टाइप को दो देखा जा सकता है। तो आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से आपके पास जो numpy है उस numpy के अंदर जो डेटा टाइप होते हैं उसको आप किस तरह किस तरीके से देख सकते हैं, क्या-क्या लिस्ट है आपके पास यहाँ पर, और यदि आपको डेटा टाइप को कन्वर्जन करना है तो आप किस तरह से कन्वर्जन कर सकते हैं।
हम बात करने वाले हैं numpy array के शेप और Reshape के बारे में कि किसी भी numpy array को जब हम बनाते हैं तो उसकी शेप के बारे में कैसे हम उसको डिस्क्राइब कर सकते हैं कि उसकी शेप क्या होगी। शेप का मतलब मैं यहाँ पे बात करूं कि जैसे मेरे पास एक एरे है, मैं यहाँ पे एक एरे बना लेता हूँ कि ये मेरे पास क्या है, एक एरे है जिसके अंदर मैंने वन टू दे दिया यहाँ पर, और उसके बाद में मैंने फिर से यहाँ पर वन एंड टू दे दिया और इसको बंद कर दिया। तो ये हमारे पास क्या है, एक एरे है। यदि मैं इसको मैट्रिक्स फॉर्मेट के अंदर लिखूं, मैथमेटिक्स मैट्रिक्स फॉर्मेट के अंदर लिखूं इसको, तो ये वन टू एंड वन टू इस तरह से लिखा जाएगा। और इसको जब भी मैं यहाँ पे बोलता हूँ कि ये कितने आ, किस टाइप का या किस शेप का है, तो आप जनरली क्या बोलते हैं इसको टू क्रॉस टू का है, मतलब यहाँ पर टू बाई टू का मैट्रिक्स है। इसी तरह से यदि मैं numpy के अंदर एक एरे बना रहा हूँ, उस एरे की यदि मैं शेप के बारे में बात करूं तो उसके row as column, row and column के बारे में पूछा जाए तो वो आप क्या बोल पाएंगे यहाँ पर कि ये भी आपके पास क्या है, यहाँ पर टू कॉमा टू की यहाँ पर क्या है, एक एरे है। तो इसकी शेप को कैसे पता कर सकते हैं, क्या फंक्शन हो सकता है, उसके बारे में आज हम यहाँ पे बात करेंगे। और यदि वन डायमेंशन एरे है और उसको मल्टी डायमेंशन एरे के अंदर कन्वर्ट करना है तो कैसे कर सकते हैं, वो भी आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो चलते हैं जुपिटर नोटबुक के अंदर और जुपिटर नोटबुक के अंदर देखते हैं ये कैसे वर्क होता है। तो जुपिटर नोटबुक के अंदर हम आ चुके हैं और सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे शेप के बारे में कि numpy array के हम शेप को कैसे बना सकते हैं। तो इसको मैं क्या कर रहा हूँ, एज ए हेडिंग बना लेता हूँ और रन कर देता है, तो ये हेडिंग बन चुकी है हमारी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करूंगा, इंपोर्ट करूंगा यहाँ पर हमारी लाइब्रेरी को, numpy लाइब्रेरी को। तो मैंने यहाँ पर numpy लिया और उसका एक एलियस बना दिया np। उसके बाद में मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, एक एरे को क्रिएट कर रहा हूँ। अब एरे को क्रिएट करना है तो मैं क्या कर रहा हूँ, एक वेरिएबल बना लेता हूँ। उस वेरिएबल के अंदर मैं एरे को लिखूंगा। अब एरे कैसे लिखते हैं, तो सबसे पहले आप यहाँ पे लिखेंगे np डॉट एरे फंक्शन लगाएंगे जिससे आपका एरे क्रिएट होगा। इसके अंदर मैं क्या करूंगा, लिस्ट को पास कराने वाला हूं। जैसे यहाँ पर आपके पास टू क्रॉस टू का बनाने वाला हूं तो वन टू मैंने लिखा, ये एक पास हो गया। उसके बाद मैंने फिर से यहाँ पर वन कॉमा टू ले लिया, यहाँ पर ये लगा दिया मैंने। तो इस तरह से मैंने क्या किया, यहाँ पर आपके पास लिस्ट के अंदर लिस्ट पास करा दी जो कि टू डायमेंशन एरे को मुझे यहाँ पर रिप्रेजेंट करती है। अब यदि मुझे इसके अंदर रो एंड कॉलम को दिखाना है कि कितने रो है कितने कॉलम्स है, तो उसके लिए मुझे इसको शेप का जो फंक्शन है वो मुझे यहाँ पर देना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करूंगा, प्रिंट वेयर कर देता हूँ, जो कि मुझे क्या देगा, यहाँ पर आपके पास एक एरे देगा जो कि इस तरह से आपके पास है। अब यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, एक प्रिंट ब्लैंक दे देता हूँ ताकि एक स्पेस मिले मुझे यहाँ पर। और उसके बाद में अब यहाँ पर हम क्या देंगे, शेप फंक्शन को देंगे। तो मैं यहाँ पे प्रिंट लूंगा और प्रिंट के अंदर मैं वेर डॉट शेप का यहाँ पे यूज करूंगा।
वेर डॉट शेप आपको शेप देगा इसका कि इसकी शेप क्या है। तो जैसे एंटर करेंगे यहाँ पर तो देखिए ये आपके पास क्या दिखा रहा है, टू क्रॉस टू का आपके पास यहाँ पर शेप है। यदि आप यहाँ पर डेटा को बढ़ा देते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर थ्री कॉमा फोर यहाँ पर डेटा डाल दिया है और उसके बाद में मैंने थ्री कॉमा फोर यहाँ पर फिर से डेटा डाल दिया है और मैं अब इस प्रोग्राम को रन करूँ तो देखिए आपके पास यहाँ पर टू और आपको फोर दिखा रहा है। नंबर ऑफ यहाँ पर रोज की बात करें तो वो आपके पास कितनी है, टू है, एंड कॉलम की मैं बात करूँ तो वो आपके पास कितनी है, यहाँ पर फोर है, जो कि आपको यहाँ पर शो हो रहा है। इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, शेप को पता कर सकते हैं। यदि यही एरे हमारे पास मल्टी डायमेंशन एरे होता, मल्टी डायमेंशन एरे मतलब यहाँ पर मैं वेर वन के नाम से एक वेरिएबल बनाते हुए एक मल्टी डायमेंशन एरे बनाऊं, तो मल्टी डायमेंशन एरे बनाने का तरीका क्या है, एनपी डॉट यहाँ पर एरे का यूज करते हैं। उसके बाद में हम यहाँ पे क्या करते हैं, एक लिस्ट पास करा देते हैं जिसके अंदर मैं आपको फोर डेटा डाल रहा हूँ और मैं चाहता हूँ इसके एक मल्टी डायमेंशन एरे बन जाए, तो उसके लिए यहाँ पर क्या करते हैं, एन डिम का यूज करते हैं। तो एन यहाँ पर लगाना है डिम इन, और उसके बाद में आपको यहाँ पे पास कराना है कि आपको कितने डायमेंशन का आपको एरे बनाना है। तो जस्ट लाइक मैं चाहता हूँ यहाँ पर फोर डायमेंशन का एक एरे बन जाए, तो ये आपके पास क्या करेगा, फोर डायमेंशन का एक एरे बन जाएगा। उसके बाद यदि आप यहाँ पर प्रिंट करेंगे और प्रिंट करके आप क्या करेंगे, इसके वेर वन को प्रिंट करेंगे, तो आप एंटर करते हैं आपके पास यहाँ पर वेर वन को यहाँ पर प्रिंट करेंगे और जैसे ही रन करेंगे तो आपके पास यहाँ पर क्या बन गया, आपके पास फाइव डायमेंशन का एक एरे बन चुका है। यदि आपको इसका देखना है कि इसका एरे का डायमेंशन क्या है तो आप उसके लिए क्या करेंगे, प्रिंट और उसके बाद आपके पास वेर वन डॉट एन यहाँ पर डी I am लगाएंगे और एंटर करेंगे तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि ये फोर डायमेंशन का आपके पास एरे है। अब यदि मुझे यहाँ पर क्या करना है, इसकी शेप को पता करना है, तो मैं इसकी शेप को पता कर सकता हूँ। कैसे करेंगे, यहाँ पर मैं पहले थोड़ा स्पेस दे देता हूँ ब्लैंक, फिर उसके बाद देखिए प्रिंट लगाता हूँ। प्रिंट लगाने के बाद मैं यहाँ पर वेर वन डॉट यहाँ पे किसका यूज करूंगा, शेप का यूज करूंगा। तो यहाँ पे शेप लगाने के बाद आपके पास इस तरह से आपको दिखाई देती है। अब एक्चुअल में इसमें हो क्या रहा है वो मैं पहले आपको क्लियर करता हूँ। इसके अंदर देखिए आपके पास यहाँ पर नंबर ऑफ, आपके पास यहाँ पे बात करें रोज के बारे में, वो कितनी है, वन वन वन। मतलब आपके पास बात करें इस वाले ब्लॉक्स के लिए बात करूं तो इसके अंदर आपके पास क्या है, नंबर ऑफ रोज कितनी है, वन है। फिर उसके बाद अगले ब्लॉक्स के अंदर बात करें तो उसके अंदर भी नंबर ऑफ रोज वन है। उसके बाद अगले वाले बॉक्स की बात करें तो उसके अंदर भी नंबर ऑफ रोज कितनी है, वन है। तो इस तरह से तीन नंबर ऑफ रोज क्या है आपके पास, वन है। उसके बाद में हमारे पास नंबर ऑफ कॉलम की बात करें फाइनली, तो नंबर ऑफ कॉलम आपके पास कितना आ रहे हैं, one two and three and four. तो फोर आपके पास कॉलम आ रहे हैं। इस वजह से आपके पास यहाँ पे जो इसका रिजल्ट है वो आपको कुछ इस तरह से देखने को मिला। तो I think clear हो गया होगा कि आपके पास यहाँ पर शेप का कैसे यूज करते हैं।
अब हम बात करेंगे यहाँ पर NumPy के अंदर हम रीशेप कैसे कर सकते हैं। यदि हमारे पास वन डायमेंशन एक एरे बना हुआ है तो उसको मल्टी डायमेंशन एरे के अंदर कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर मल्टी डायमेंशन कोई एरे बना हुआ है उसे वन डायमेंशन एरे के अंदर कैसे कन्वर्ट किया जा सकता है। उसके लिए हम क्या करते हैं, रीशेप फंक्शन का यहाँ पे यूज करते हैं। तो अभी मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, रीशेप के बारे में बात कर रहा हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे एक हेडिंग लगा देते हैं रीशेप के बारे में, तो रीशेप लगा देते हैं यहाँ पर हेडिंग। तो यहाँ पर मुझे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले वन डायमेंशन एरे को एक क्रिएट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले वन डायमेंशन एक एरे को क्रिएट करते हैं। तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक वेरिएबल बना रहा हूँ और देखिए वेरिएबल बनाने के बाद अब मैं क्या करूँगा, एरे बनाऊंगा। तो उसके लिए मैं np डॉट यहाँ पर एरे का यूज करूंगा और इस एरे के अंदर मैं यहाँ पर क्या करूंगा, वन डायमेंशन आपके पास एरे क्रिएट करने के लिए लिस्ट को पास कराऊंगा। तो one comma two comma three comma four comma five six ये मैंने डाल दिया है यहाँ पर एलिमेंट। अब मुझे क्या करना है, रीशेप करना है। तो रीशेप करने के लिए सबसे पहले मुझे एक वेरिएबल की जरूरत पड़ेगी। तो मैंने x नाम से एक वेरिएबल बना लिया है। इसके अंदर मैं वेर टू को वेर टू को पास कराएंगे और उसके बाद में रीशेप फंक्शन को देंगे। तो यहाँ पर रीशेप फंक्शन को आपको देना है और रीशेप फंक्शन के अंदर आपको वैल्यू पास करवानी है। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपके पास वैल्यू जाएगी कि आपको कितनी नंबर ऑफ रोज चाहिए और उस रोज के अंदर कितने नंबर ऑफ एलिमेंट चाहिए वो आपको देना है। जैसे मैं चाहता हूं यहां पर कि नंबर ऑफ रोज आपके पास कितनी हो जाए, यहां पर थ्री हो जाए, और नंबर ऑफ यहां पर कॉलम, नंबर ऑफ कॉलम मतलब कितने एक, एक रो के अंदर कितने एलिमेंट चाहिए, तो मैं चाहता हूं टू बन जाए। तो इस तरह से मैं इनको दे रहा हूं और उसके बाद में मैं इसको क्या करता हूं, प्रिंट करता हूं और प्रिंट किसको करना है, एक्स को करना है और एंटर करते हैं। तो इस तरह से देखिए आपके पास क्या बन चुका है, एक एरे बन चुका है जो कि वन डायमेंशन एरे था। यदि आप वन डायमेंशन एरे को देखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको प्रिंट ऑफ यहाँ पर वेर टू को देना पड़ेगा और यहाँ पर मैं करता हूँ एक स्पेस दे देता हूँ ताकि मुझे पता चले। तो मैंने प्रिंट किया, यहाँ पर ब्लैंक एंटर किया, तो ये आपके पास वन डायमेंशन एरे है और उसके नीचे आपके पास क्या है, यहाँ पर आपके पास टू डायमेंशन एरे है। और यदि आपको डायमेंशन को चेक करना है तो उसको भी देख लेते हैं यहाँ पर कि हमारा जो क्रिएट हुआ हुआ जो एरे है, जो नया एरे आया है, क्या वो वाकई में आपके पास टू डायमेंशन है। तो उसके लिए क्या देंगे यहाँ पर वेर टू डॉट यहाँ पर आपको क्या देना है, एनडिम देना है। एनडिम देंगे तो एनडिम से क्या होगा, उसकी डायमेंशन पता चलेगी। तो ये हमारे पास किसका आएगा, यहाँ पर वेर टू का आएगा। और इसी तरह से मैं इसके अंदर दूंगा और इसके अंदर क्या देंगे हम, यहाँ पर एक्स को देंगे, तो एक्स का एनडिम हमें मिल जाएगा। अब मैं क्या करता हूँ, इस प्रोग्राम को रन करता हूँ, एंटर करता हूँ, तो देखिए यहाँ पर हमारे पास क्या दिखा रहा है, वन डायमेंशन एरे बता रहा है। ये जो एरे बना है ये वन डायमेंशन एरे है और इसके नीचे जो बना हुआ है ये आपका इसका टू डायमेंशन है। और हमें यहाँ पर पता भी चल रहा है कि यहाँ पर देखिए नंबर ऑफ ब्रैकेट्स की बात करें तो वो आपके पास कितने हैं, टू है। इस वजह से हम बोल सकते हैं कि ये आपके पास क्या है, एक टू डायमेंशन है।
अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर क्या है, नंबर ऑफ रोज आप कितनी बनाना चाहते हैं, उसके बाद एक रो के अंदर कितने नंबर ऑफ एलिमेंट डालना चाहेंगे वो आपको रखना है फिक्स। यदि यही चीज आप अलग कर देते हैं, जैसे यहाँ पर नंबर ऑफ रोज के अंदर आपके पास कितने एलिमेंट डालना है वो आउट ऑफ द रेंज हो जाते हैं, तो उस कंडीशन के अंदर आपको एक एरर पास होगी। वो एरर बोलेगी कि यहाँ पर आप जो डेटा दे रहे हैं उतने डेटा आपके पास इसके अंदर नहीं है। जैसे मैं इसको हटा के तीन कर देता हूँ, मतलब मैं बोला हूँ कि तीन नंबर ऑफ यहाँ पर रोज बन जानी चाहिए और उसके अंदर तीन तीन एलिमेंट चले जाएंगे चाहिए, जबकि यहाँ पर वो सफिशिएंट नहीं है, क्योंकि देखिए यदि मेरे को तीन तीन एलिमेंट डालने हैं तो तीन एक में चले गए, तीन एक में चले गए, तो बाकी का जो एक और रो बनेगी वो आपके ब्लैंक नहीं बनेगी, क्योंकि देखिए numpy के अंदर कभी भी ब्लैंक आपके पास एक रो नहीं बनती है। आपके पास नंबर ऑफ एलिमेंट्स क्या होने चाहिए, सभी के अंदर बराबर होने चाहिए, इस चीज का हमें ध्यान रखना है। तो यदि मैं यहाँ पर अब इस कंडीशन पे रन करता हूँ प्रोग्राम को, तो एक एरर मुझे पास मिलती है जिसके अंदर आपको बोला गया है कि आपके पास यहाँ पर सिक्स साइज की एलिमेंट है, सिक्स आपके पास उसके अंदर आपके पास एलिमेंट है, उसको आप रीशेप नहीं कर सकते हैं। तो अब यदि मुझे इस कंडीशन के अंदर इसको रीशेप करवाना ही है तो मुझे नंबर ऑफ यहाँ पर एलिमेंट, मतलब बात करें नंबर ऑफ डेटा को यहाँ पर बढ़ाना पड़ेगा। तो उसके लिए देखिए जैसे मैं यहाँ पर वन टू थ्री को ऐड कर देता हूँ, one comma two, one comma two comma three को ऐड कर देता हूँ और अब प्रोग्राम को रन करता हूँ, तो यहाँ पर मेरे पास एक टू डायमेंशन एरे बन चुका है जिसके अंदर नंबर ऑफ रोज कितनी है, थ्री है। नंबर ऑफ यहाँ पर बात करें कॉलम की भी बात कर ली जाए तो वो भी आपके पास कितना है, थ्री है, मतलब एक रो के अंदर आपके पास तीन डेटा यहाँ पर आ चुका है। तो इस तरह से आप यहाँ पर बना सकते हैं, जिसके अंदर हमने क्या देखा यहाँ पर कि कोई भी वन डायमेंशन एरे को आप टू डायमेंशन एरे के अंदर कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। अब यदि मुझे यहाँ पर थ्री डायमेंशन एरे के अंदर कन्वर्ट करना होता तो मैं क्या करता, तो उस केसेस के अंदर देखिए मैं इसको पूरे को कॉपी कर लेता हूँ और अपने इसके अंदर ले चलते हैं और वेरिएबल का नाम चेंज कर देते हैं, इसका थ्री कर देते हैं और इसका मैं यहाँ पर एक्स वन कर देता हूँ। और इसके अंदर बात करें देखिए वेर टू के अंदर बात करते हैं यहाँ पर, तो ये वेर टू आपकी जगह वेर थ्री हो जाएगा, इसकी जगह बात करें वेर थ्री कर देते हैं और यहाँ पर हम वेर थ्री के बारे में बात कर रहे हैं। अब इस केसेस के अंदर आपको तीन चीजें पास करानी है। सबसे पहले आपके पास यहाँ पर थ्री डायमेंशन एरे बनने वाला है, तो थ्री डायमेंशन एरे के लिए तीन ब्लॉक्स बनेंगे, तो आप तीनों ब्लॉक्स के अंदर कितना कितना क्या रखना चाहते हैं वो आपको डिसाइड करना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले नंबर ऑफ रोज देने की कितनी नंबर ऑफ रोज आप बनाना चाहेंगे, फिर उसके अंदर आपके पास कितनी नंबर ऑफ रोज उसके अंदर और देना चाहेंगे वो देना है, और एक रो में कितने एलिमेंट देने हैं वो आपको डिसाइड करना है। क्लियर? यदि मैं आपको थ्री डायमेंशन एरे के बारे में थोड़ा यहाँ पे बताऊं तो वो आपके पास कुछ इस तरह से बनता है, जैसे आपके पास ये बन गया, इसके अंदर आपके पास एक और बनेगा, फिर इसके अंदर एक और बनेगा, और इसके अंदर डेटा जैसे वन टू थ्री दिया आपने और ये आपने कुछ इस तरह से, तो ये नंबर ऑफ आपके पास ब्रैकेट्स जो होते हैं वो कितने होते हैं, थ्री होते हैं।
तो जस्ट लाइक यहाँ पर बात करें तो इसके लिए मैं यहाँ पर डेटा पास करा देता हूँ कि आपके पास सबसे पहले आपके पास टू आपके पास रो बन जानी चाहिए, वन एंड टू। उसके बाद में आपके पास यहाँ पर एक में थ्री एलिमेंट हो जाना चाहिए, उसके बाद एक में टू हो जाना चाहिए, थ्री हो जाना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर मुझे क्या करना पड़ेगा, डेटा सेट को थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर सेवन एट नाइन उसके बाद टेन और उसके बाद इलेवन और यहाँ पर ट्वेल्व, ये मैंने डेटा दिया है। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, एक्स वन कर देता हूँ और इसके बाद एक्स वन करके इसको रन करते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपके पास यहाँ पर थ्री डायमेंशन एक एरे बन जाता है, जिसके अंदर देखिए आपके पास यहाँ पर सबसे पहले नंबर ऑफ रोज की बात करें तो यहाँ पर आपके पास कितनी बन गई, टू टू की नंबर ऑफ रो बन गई है। और उसके बाद में आपके पास थ्री और उसके अंदर ब्लॉक्स बन चुके हैं कुछ इस तरह से। और यदि आप ब्रैकेट को काउंट करेंगे तो ये भी आपके पास कितने हैं, थ्री है। तो इस तरह से आप यहाँ पर इनका यूज कर सकते हैं। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ रहा होगा कि किस तरह से आप इनका यूज कर सकते हैं। अब जैसे मान लेते हैं कि ये हमारे पास एक एरे बन चुका है जो कि क्या है, थ्री डायमेंशन एरे है। ओके, अब मैं इस थ्री डायमेंशन एरे से वापस वन डायमेंशन एरे के अंदर मैं मूव ऑन करना चाहता हूँ, तो मैं किस तरह से करूंगा उसके लिए बात करते हैं। तो उसके लिए देखिए मैं इसको पास कर देता हूँ। पास करने के बाद अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, देखिए ये हमारा वन डायमेंशन एरे बना हुआ है और उसके बाद में ये हमारे पास लास्ट में थ्री डायमेंशन एरे दे रहा है, ठीक है, इसको थ्री डायमेंशन एरे दे रहा है। अब इस थ्री डायमेंशन एरे को मैं वापस रीशेप करना चाहूंगा, तो उसके लिए पहले मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे प्रिंट दूंगा और अब मुझे यहाँ पर वन डायमेंशन एरे के अंदर कन्वर्ट करना है। तो उसके लिए मैं पहले एक वेरिएबल बनाता हूँ वन नाम से, क्योंकि वन डायमेंशन के लिए वन नाम से मैंने एक वेरिएबल बनाया है। अब इसके अंदर हम क्या करेंगे कि एक्स वन को रीशेप करेंगे। तो मैं क्या कर रहा हूँ, एक्स वन को वापस रीशेप कर रहा हूँ। तो एक्स वन को रीशेप करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, एक्स वन डॉट रीशेप का यूज करना पड़ेगा। अब इस रीशेप के अंदर यदि मैं इसके अंदर माइनस वन पास करा देता हूँ तो ये क्या करेगा, इसको वन डायमेंशन एरे के अंदर कन्वर्ट कर देगा। अब मैं यहाँ पर देखिए प्रिंट आपके पास क्या करूंगा, वन करूंगा और इसके साथ साथ इसकी डायमेंशन को भी चेक करेंगे यहाँ पर कि प्रिंट आपके पास वन की डायमेंशन क्या आ रही है, वन डॉट यहाँ पर एन डिम का यूज करेंगे। और जैसे ही मैं क्या कर रहा हूँ, इस प्रोग्राम को रन करता हूँ तो देखिए आपके पास पहले क्या है, यहाँ पर एक वन डायमेंशन एरे बना हुआ है जो कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कि ये मैंने वन डायमेंशन एरे को बनाने का एक कोड लिखा है। उसके बाद में मैंने क्या किया है, उसको यहाँ पर थ्री डायमेंशन के अंदर कन्वर्ट किया, तो ये मेरा थ्री डायमेंशन है एरे बन चुका है। और उसके बाद में मैंने वापस रीशेप किया और रीशेप करने के बाद देखिए ये मेरे पास एक वन डायमेंशन एरे के अंदर कन्वर्ट हो चुका है। तो वन डायमेंशन एरे के अंदर कन्वर्ट करना किसी भी डायमेंशन के थ्रू, तो आप क्या करेंगे, रीशेप के अंदर आप माइनस वन को पास करवा देंगे और जैसे ही आप यहाँ पर माइनस वन को पास करवाते हैं तो आपको क्या मिलता है, यहाँ पर आपको वन डायमेंशन एरे मिल जाता है यदि एन डायमेंशन एरे तो, तो आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से हम यहाँ पर शेप और रीशेप का यूज करते हैं।
एरे के अंदर हम अर्थमेटिक ऑपरेशन को कैसे अप्लाई कर सकते हैं और अर्थमेटिक ऑपरेशन को लगाते हुए हम कैसे एरे को चेंज कर सकते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। देखिए, अर्थमेटिक ऑपरेशन के अंदर मैं बात करूँ, यहाँ पर सबसे पहले आपके पास क्या आता है, एडिशन आता है, आपके पास subtraction, addition, subtraction, multiplication, divide, modulus, power और रेसिप्रोकल। ऐसे आपके पास क्या आते हैं, अर्थमेटिक ऑपरेशन आते हैं। इन अर्थमेटिक ऑपरेशन को आप डायरेक्टली भी परफॉर्म कर सकते हैं और इसके साथ साथ आप चाहें तो इससे रिलेटेड फंक्शंस को भी यूज कर सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों के बारे में आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि किस तरह से अर्थमेटिक ऑपरेशन को परफॉर्म किया जाता है। तो उसके लिए चलें जुपिटर नोटबुक के अंदर और इनको थोड़ा प्रैक्टिकली समझते हैं कि किस तरह से आप दो एरे को एड ऑन कर सकते हैं। इसके अंदर देखिए, मैं सबसे पहले आपको वन डायमेंशनल एरे के बारे में बताऊंगा कि वन डायमेंशन एरे के अंदर ये सारी चीजें कैसे परफॉर्म होती है और उसके बाद में मैं आपको यहाँ पर टू डायमेंशन एरे के अंदर कैसे परफॉर्म किया जा सकता है इसके बारे में भी आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो चलें यहाँ पर जुपिटर नोटबुक के अंदर और सबसे पहले हम यहाँ पर एक हेडिंग बना लेते हैं, फिर उसके बाद वन डायमेंशन एरे के बारे में यहाँ पर बात करेंगे, फिर उसके बाद टू डायमेंशन एरे के बारे में बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं एक हेडिंग बना लेता हूँ अर्थमेटिक, और अर्थमेटिक ऑपरेशन को हेडिंग बनाने के लिए इसको सेलेक्ट करना है, हेडिंग के ऊपर क्लिक करना है, देन ओके, और इसको रन कर दीजिए। तो ये आपका हेडिंग बन गई और इसके अंदर वन डायमेंशन एरे के ऊपर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम क्या करेंगे, numpy को इंपोर्ट करने वाले हैं। तो उसके लिए मैं इंपोर्ट numpy लिखूंगा और उसका एक एलियास बना लूंगा np। ये मैंने इंपोर्ट numpy लिख दिया है। अब उसके बाद में मुझे एक एरे बनाना पड़ेगा जिसको मुझे ऐड करना है। तो मैं एक वेरिएबल बना लेता हूँ, उस वेरिएबल में मैं np dot array को यूज़ करूँगा, np dot array function को यूज़ करूँगा जो कि मेरे पास एक एरे क्रिएट करेगा और उसके अंदर मैं लिस्ट के थ्रू वैल्यू पास कराऊंगा one comma two comma three comma four. अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, इसका एक एडिशन करना है। तो मैं यहाँ पर वेर ऐड नाम का एक वेरिएबल बना लेता हूँ जिसके अंदर इनका एडिशन का जो भी रिजल्ट होगा वो मुझे देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, वेर प्लस और यहाँ पर आपके पास थ्री से मैं चाहता हूँ इसको थ्री से ऐड ऑन कर लूँ, तो ये क्या करेगा, वेर प्लस थ्री ऐड कर देगा। उसके बाद में मैं प्रिंट करूंगा और प्रिंट किसको करूंगा, यहाँ पर वेर ऐड को मैं प्रिंट करने वाला हूँ। और जैसे ही प्रोग्राम को रन करता हूँ तो देखिए मेरा जो आउटपुट मुझे दिखाई दे रहा है उसके अंदर क्या हो रखा है, ये जो सारे नंबर है वो क्या हो चुके हैं, थ्री से ऐड हो चुके हैं। जैसे देखिए यहाँ पर वन को थ्री से ऐड करूंगा तो फोर हो रहा है, टू को थ्री से ऐड करूंगा फाइव हो गया, थ्री और थ्री आपका सिक्स हो गया और फोर और थ्री आपके पास कितना हो गया, सेवन हो गया। तो इस तरह से आपको यहाँ पे आउटपुट मिल रहा है। अभी हमने यहाँ पे क्या किया, सिंगल नंबर के साथ मैंने क्या किया, एडिशन को परफॉर्म किया है। यदि मैं यहाँ पर दो एरे को एक साथ ऐड कर लूँ, जैसे ये मेरा एरे है, इस एरे को ही मैं क्या कर रहा हूँ, दो के साथ ऐड करना चाहूंगा, तो ये मैंने लगाया यहाँ पर, इसको बना लिया मैंने एरे वन और एक बना लेता हूँ यहाँ पर एरे टू और उसके लिए मैं यहाँ पर एक और लगा लेता हूँ वेरिएबल टू और वेरिएबल टू के अंदर मैं लगा रहा हूँ np डॉट एरे फंक्शन और इस एरे फंक्शन के अंदर मैं और वैल्यू पास करा देता हूँ, जैसे one comma two comma three comma four, same value मैंने क्या की है, पास करवा दी है। अब मैं यहाँ पर ऐड करने जा रहा हूँ और ऐड के अंदर किसको कर रहे हैं, वेर वन को और वेर टू को ऐड कर देते हैं। अब इनका जो भी आउटपुट होगा वो मुझे क्या दिखेगा, वेर ऐड के अंदर मिलेगा और वेर ऐड के अंदर इन दोनों का आउटपुट मिलेगा। और इसके अंदर होगा क्या, ये वन वन से ऐड हो जाएगा, टू टू से ऐड होगा, थ्री थ्री से ऐड होगा और फोर फोर से ऐड होगा। और जब हम इसका रिजल्ट देखेंगे तो वन वन से ऐड होने के बाद टू बन गया है, टू टू को ऐड होने के बाद फोर, थ्री थ्री को ऐड होने के बाद आपके पास सिक्स एंड फोर फोर को ऐड होने के बाद आपके पास क्या बन गया, यहाँ पर एट बन चुका है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर एडिशन को परफॉर्म कर सकते हैं। अब यहाँ पर यदि मैं सब्ट्रैक्शन लगाता हूँ तो देखिए मुझे सब्ट्रैक्शन का रिजल्ट मिल जाएगा। इसी तरीके से मैं यहाँ पर एक काम करते हैं, इसको लगा लेते हैं और मैं इसको कॉपी करता हूँ और नीचे लगा लेता हूँ पेस्ट करके और यहाँ पे मैं सब्ट्रैक्शन लगाता हूँ तो मुझे सब्ट्रैक्शन का रिजल्ट मिल जाएगा। सेम मैं यहाँ पे क्या करूँगा, आपके पास मल्टीप्लाई लगाता हूँ तो मुझे यहाँ पे क्या करेगा, मल्टीप्लाई का रिजल्ट मिल जाएगा। थ्री को वन से मल्टीप्लाई किया थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन एंड थ्री फोर जा ट्वेल्व। इसी प्रकार से मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, डिवाइड भी कर सकता हूँ। तो मैंने डिवाइड लगाया और रन किया तो मेरे पास डिवाइड का जो भी आंसर है वो मुझे यहाँ पर देखने को मिल गया। तो इस तरह से आप यहाँ पर रिजल्ट को देख सकते हैं। अब यदि आप यहाँ पर मॉडुलस को लगा लेते हैं तो मुझे मॉडुलस भी देखने को मिल जाएगा। जैसे एंटर करता हूँ तो ये देखिए मुझे मॉडुलस मिल चुका है। देखिए मॉडुलस क्या होता है उसके बारे में मैं थोड़ा इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ आपको। जस्ट मैं यहाँ पे आपको बताऊं कि यदि आप किसी दो नंबर को डिवाइड करते हैं तो देखिए आपके पास, जैसे कि मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, फाइव के अंदर डिवाइड कर रहा हूँ यहाँ पे टू का, तो इसके अंदर कैसे डिवाइड होता है, तो ये टू यहाँ पे आता है, फाइव यहाँ पे आता है, टू टू जो आपके पास क्या होता है फोर हो जाता है और पीछे आपके पास क्या रह जाता है वन। ये वन आपके पास क्या है, रिमाइंडर है और ये आपके पास क्या है, क्वेश्चन है। तो आपके पास मॉडुलस क्या होता है, मॉडुलस आपके पास आपके जो रिमाइंडर होता है उसे आपको दिखाता है, जो भी आपके पास पीछे रह गया वो आपको दिखाता है। तो इस तरह से आप मॉडुलस का भी आप क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे मॉडुलस यूज किया तो थ्री के अंदर वन का डिवाइड करूंगा तो पीछे मुझे यहाँ पर क्या मिलेगा, वन ही मिलेगा। थ्री के अंदर टू का डिवाइड करूंगा टू मिलेगा और थ्री के अंदर थ्री का डिवाइड करूंगा जीरो मिलेगा और थ्री के अंदर फोर का डिवाइड करने जाऊंगा तो पीछे आपके पास वन देखने को मिलेगा। तो इस तरह से आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, मॉडुलस को भी परफॉर्म कर सकते हैं। अब ये जितने भी मैंने यहाँ पे आपके पास एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लाई, डिवाइड किए हैं, ये आपके पास क्या किए हैं, वन डायमेंशन के साथ किए हैं। इसके साथ साथ मैंने क्या किया, दो वन डायमेंशन एरे को एक साथ जोड़ा। अब देखिए दो वन डायमेंशन एरे के अंदर आपके पास क्या होता है, मैं आपको एक बार फिर से क्लियर करूं तो वन टू थ्री और फोर, जैसे ये एक आपके पास एरे हो गया, एक दूसरा आपके पास एरे है जिसके अंदर भी आपके पास वन टू थ्री और फोर है आपके पास। तो ये क्या करता है आपके पास, ये जो है आपके पास ये जो कॉलम है, इस कॉलम को ऐड करते हुए आपके पास यहाँ पे क्या बना देता है, आपके पास यहाँ पर टू बना देता है। फिर ये इन दोनों को ऐड करता है और इन दोनों को ऐड करते हुए आपके पास क्या बनाएगा, फोर बनाएगा। फिर ये इन दोनों को ऐड करते हुए आपके पास क्या बनाएगा, यहाँ पर सिक्स बनाएगा। इन दोनों को ऐड करता हुआ आपके पास क्या बनाएगा, यहाँ पर आपके पास यहाँ पर एट बना देगा। तो इस तरह से आपके पास क्या होगा, आपका जो रिजल्ट है वो आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से आपके पास वन डायमेंशन एरे जो है वो आपके पास परफॉर्म होता है। अब यहाँ पर आपके पास इन सभी चीजों का यूज नहीं करते हुए आप फंक्शन का भी अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैंने लिखा N P dot add A comma B, इस तरह से भी आप क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। देखिए ये हमारे पास एक ऐड का है, इसी के बीच में मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे एक सेल ऐड कर देता हूँ और सेल ऐड करने के बाद देखिए मैं इसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ। अब मैंने यहाँ पे क्या किया, दोनों एरे को ले लिया है। दोनों एरे के बाद में मैं ये वाली चीज नहीं कर रहा, इसकी जगह मैं numpy आपके पास फंक्शन को यूज कर रहा हूँ। तो उसके लिए मैं करूंगा np dot add function का यूज करूंगा और ऐड के अंदर मैं यहाँ पे var one comma var two को पास करवा दूंगा, var one और var two को पास करा दूंगा, जो दोनों को क्या करेगा, ऐड करके आपको दे देगा। और जैसे ही आप यहाँ पर एंटर करेंगे तो देखिए आपका जो ऐड का रिजल्ट है वो आपको देखने को मिल गया। तो यहाँ पे भी आपके पास वही रिजल्ट है जो यहाँ पे रिजल्ट है। अब जैसे कि मैंने यहाँ पे क्या किया, आपके पास थ्री से ऐड किया, तो थ्री से ऐड करने पर आपका जो रिजल्ट है वो ये मिला आपको यहाँ पर। तो इसी तरह से ये जो वेर वन और वेर टू दिया है, इस वेर टू की जगह आप यहाँ पर थ्री को पास कराएंगे और रन करेंगे तो देखिए आपके पास वही एडिशन आपको मिल जाएगा। वेर वन के साथ थ्री को ऐड कर सकते हैं। तो आप चाहें उनकी जगह आप इन फंक्शन को भी यूज कर सकते हैं। जैसे ऐड के लिए आप क्या कर सकते हैं, ऐड फंक्शन को यूज कर सकते हैं, सब्ट्रैक्शन के लिए सब्ट्रैक्ट फंक्शन को यूज कर सकते हैं, मल्टीप्लाई फंक्शन को यूज कर सकते हैं, divide, mod and power and reciprocal function को यूज कर सकते हैं। अब ये रेसिप्रोकल फंक्शन क्या है आपके पास बात करें तो उसके लिए अंदर क्या होता है कि आपके पास वन से आप क्या कर सकते हैं, किसी नंबर को डिवाइड करते हैं। वन से किसी नंबर को डिवाइड करना मतलब आपका जो नंबर है उसको यहाँ पर रिवर्स करना होता है। तो जब भी आप ऐसा करते हैं तो उसको आप बोलते हैं रेसिप्रोकल, और रेसिप्रोकल फंक्शन का यूज करते हुए भी आप रिजल्ट निकाल सकते हैं। अब ये तो हो गया हमारे पास वन डायमेंशन एरे के ऊपर बात की हमने ये पूरी कि वन डायमेंशन एरे के अंदर ऐसा काम हुआ। यदि हमारा काम टू डायमेंशन एरे के लिए बन गया, हम बात कर रहे हैं यहाँ पर आपके पास टू डी एरे के बारे में बात कर रहे हैं, तो टू डी एरे के अंदर आपके पास ये वर्क कैसे होगा तो उसके लिए बात करूं तो इसको पहले मैं एक क्या करता हूं, हेडिंग बना लेता हूं, क्योंकि अब हम टू डी एरे के बारे में बात कर रहे हैं। तो देखिए टू डी एरे के अंदर जैसे वन डायमेंशन एरे के अंदर काम हो रहा है उसी तरीके से आप टू डी एरे के साथ भी काम कर सकते हैं। तो उसके लिए देखिए पहले मैं क्या करता हूँ, आपके पास इनको कॉपी करता हूँ और यहाँ पेस्ट कर देता हूँ, क्योंकि मुझे एक वेरिएबल बनाना है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, आपके पास इसका नाम थोड़ा चेंज कर दूंगा। यहाँ पर वेर टू डी एरे है आपके पास यहाँ पर, तो टू वन इसको बना देता हूँ और इसके अंदर टू डायमेंशन एरे मुझे क्रिएट करना है, तो यहाँ पे मुझे एक स्क्वायर ब्रैकेट लगाना पड़ेगा।
कॉमा, और फिर मैं एक और डेटा सेट पास कर देता हूँ one comma two comma three comma four, okay. उसके बाद मैं इसको वापस क्लोज कर देता हूँ। तो ये आपके पास क्या बन गया, एक टू डायमेंशन एरे बन चुका है। और मैं इसको कॉपी करता हूँ और पेस्ट कर देता हूँ और इसको टू टू कर देता हूँ और यहाँ पे वेर टू वन और इसका एडिशन कर दूंगा किससे, वेर टू टू से, और उसका जो रिजल्ट है वो वेर एड टू में डाल दूंगा और उसके बाद उसका प्रिंट भी करवा देंगे। तो इससे क्या होगा कि आपके पास दोनों एरे एक साथ ऐड हो जाएंगे। अब ये कैसे परफॉर्म होंगे उसको जरा यहाँ पर समझते हैं। तो जब भी आप टू डायमेंशन एरे की बात कर रहे हैं तो उसके अंदर जैसे आपने लिखा है यहाँ पर आपके पास वन टू थ्री, मैं अभी तीन डायमेंशन तीन एरे के सेट के बारे में बात कर रहा हूँ, वन टू एंड थ्री ऐसे आपने लिखा और ये आपके पास टू डायमेंशन एक एरे बन गया। और आपके पास दूसरा टू डायमेंशन एरे है जिसके अंदर आपने लिखा वन टू थ्री और ये आपके पास फिर से हो गया वन टू थ्री और फिर आपने ये कर दिया। अब जब भी आप यहाँ पे क्या करते हैं, प्लस करते हैं, प्लस करते हैं तो उस समय क्या होता है, ये जो वन है इस वन के साथ ऐड होता है और आपका एक आपका एक नया एरे क्रिएट होता है, टू डायमेंशन एरे क्रिएट हो जाएगा जिसके अंदर आपको एडिशन मिल जाएगा। तो वन और वन ऐड होकर आपके पास यहाँ पे क्या मिलेगा, टू मिलेगा। फिर ये जो टू है ये इस वाले टू से ऐड होगा और आपके पास क्या बन जाएगा, यहाँ पर आपके पास फोर बन जाएगा। फिर उसके बाद ये जो थ्री है इस थ्री से ऐड होगा और आपके पास क्या बन जाएगा, आपके पास थ्री बन जाएगा। इसको आप कुछ इस तरह से समझ सकते हैं कि आपके पास एक ब्लॉक बना हुआ है कुछ इस तरह से और इसके अंदर आपके पास छोटे छोटे बॉक्सेस बने हुए हैं और ये जो बॉक्सेस है इस तरह के आपके पास एक दूसरा एक और बॉक्स बना हुआ है जिसके अंदर हम बात करेंगे इस तरह से और बॉक्सेस बने हुए हैं। इसके अंदर आपके पास one two three and one two three बना हुआ है, इसको one two three and one two three इसके अंदर भी पड़ा है। अब फिर क्या होता है, आपके पास ये जो वन है इस वन के साथ ऐड होता है, ये जो टू है इस टू के साथ ऐड होगा, ये जो थ्री है इस थ्री के साथ ऐड होगा। इस तरह से ऐड होके आपके पास एक नया बॉक्स क्रिएट होता है, उस नए बॉक्स के अंदर आपका जो डेटा है वो आपके पास आ जाता है। तो अब जरा देखिए इसको परफॉर्म करके देखते हैं कि किस तरह का आपके पास एक एरे बनता है। तो एक काम करते हैं, पहले मैं क्या करता हूँ, ये जो एरे सेट है इनको भी प्रिंट करा देता हूँ। तो मैं यहाँ पे यूज करूंगा प्रिंट, मैं यूज करूंगा वेर टू वन का यहाँ पर, फिर उसके बाद मैं एक प्रिंट ब्लैंक दे दूंगा, एक का गैप चाहिए मुझे यहाँ पर, फिर मैं दूंगा प्रिंट और प्रिंट के बाद में मैं यहाँ पे दूंगा वेर टू टू का और उसके बाद मैं फिर से एक गैप देना चाहूँगा तो प्रिंट ब्लैंक दे देता हूँ और उसके बाद में जो भी मेरा रिजल्ट होगा वो मुझे रिजल्ट यहाँ पर चाहिए और मैं इसको परफॉर्म करता हूँ तो देखिए ये आपके पास आ चुका है। इसके अंदर देखिए वन टू थ्री फोर आपको दिख रहा है, वन टू थ्री फोर आपको दिख रहा है, फिर ये वन टू थ्री फोर दिख रहा है, फिर वन टू थ्री फोर बना है, मतलब टू आपके पास यहाँ पर टू डायमेंशन एक एरे क्रिएट हो चुकी है।
फिर इसका रिजल्ट आप देखेंगे तो देखिए टू फोर सिक्स एट दिख रहा है और नीचे भी आपका टू फोर सिक्स एट दिख रहा है। अब यदि मैं यहाँ पे प्लस की जगह मल्टीप्लाई का साइन लगा दूं और रिजल्ट देखूं तो देखिए आपका रिजल्ट भी उसी तरीके से मिलेगा। तो इस तरह से आपके पास क्या हुआ, एक टू डायमेंशन एरे क्रिएट हुआ है जिसके अंदर आपके पास सारे एलिमेंट एक दूसरे एलिमेंट के साथ क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहे हैं, जैसा कि मैंने आपको यहाँ पर समझाया। इस तरह से आपके पास क्या होते हैं, टू डायमेंशन एरे के अंदर भी आप अर्थमेटिक ऑपरेशन को परफॉर्म कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर मैं एक और आपके पास डेटा को समझा देता हूँ यहाँ पर रेसिप्रोकल को। तो आप क्या करेंगे, इसको कॉपी करेंगे और यहाँ पे आप पेस्ट कर दीजिए, और आप चाहते हैं रेसिप्रोकल हो जाए आपके लिए, तो उसके लिए मैं यहाँ पे यूज करूंगा np डॉट रेसिप्रोकल का यूज करूंगा। हमारा जो रेसिप्रोकल फंक्शन है, ये रहा हमारा रेसिप्रोकल फंक्शन है, रेसिप्रोकल को। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, रेसिप्रोकल लिखेंगे। रेसिप्रोकल लिखने के बाद यहाँ पे हम किसको पास कराएंगे, वेर को पास करा देंगे, और जैसे ही वेर को पास करेंगे, एंटर करेंगे, तो ये आपके पास क्या बन गया, एक रेसिप्रोकल आपको दिखाई दे गया। बेसिक्स अर्थमेटिक फंक्शन के बारे में बात करने वाले हैं जो कि numpy के अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आपके पास एक numpy array है, उसमें से आप किसी numpy array में मैक्सिमम कैसे निकाल सकते हैं, मिनिमम कैसे निकाल सकते हैं, मैक्सिमम या मिनिमम की पोजीशन को कैसे निकाल सकते हैं। इसके साथ साथ स्क्वायर रूट हो गया, साइन और कॉस की वैल्यू हो गई, और आपके पास बात करें कम सम के बारे में कैसे निकाल सकते हैं। तो ये कम सम कम्युनिटी सम है, ये कैसे परफॉर्म होता है, तो ये सारी चीजों के बारे में आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो जरा चलते हैं आपके पास जुपिटर नोटबुक के अंदर, और जुपिटर नोटबुक के अंदर हम बात करते हैं यहाँ पर आपके पास बेसिक्स अर्थमेटिक फंक्शन के बारे में। तो उसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, आपके पास सबसे पहले इंपोर्ट कर लेता हूँ किसको, numpy को इंपोर्ट किया, उसका एक एलियास बना लिया np, एंड then मैं यहाँ पे क्या करूँगा, वन डायमेंशन एक एरे क्रिएट करूंगा। तो वन डायमेंशन एरे क्रिएट करना है तो मैं यहाँ पर वेर नाम से एक वेरिएबल बनाता हूँ, जहाँ पे मैं एक बेसिक्स numpy array को क्रिएट कर रहा हूँ। तो np डॉट एरे फंक्शन का यूज करेंगे, और यहाँ पर मैं क्या दूंगा, वैल्यू दूंगा, और जैसे one comma two comma three comma four comma five comma three comma आपके पास टू, ये मैंने डाल दिए। अब मैं चाहता हूँ इसमें से आपके पास क्या मिले, मुझे मैक्सिमम और मिनिमम प्रिंट हो जाए, तो वो मैं यहाँ पे प्रिंट कर सकता हूँ। कैसे करेंगे यहाँ पर, तो उसके लिए मैं लगाऊंगा प्रिंट, और प्रिंट लगाने के बाद देखिए मैक्सिमम के लिए आप क्या लगाएंगे, np dot minimum, np dot max, ये फंक्शन को आपको अप्लाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं डायरेक्टली प्रिंट दे रहा हूँ, जिसके अंदर np डॉट मैं मिन को दूंगा, और मिन के अंदर मैं क्या करूंगा, वेर को पास करा दूंगा। तो ये आपको क्या देगा, मिनिमम देगा। तो इसके लिए यहाँ पर एक मैसेज भी दे देते हैं। तो मैसेज कैसे देना है आपको यहाँ पर, तो इसके अंदर आपको देना है मिन, मतलब हम मिनिमम की बात कर रहे हैं, तो ये मिनिमम आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवा देगा। अब मुझे क्या करना है, मैक्सिमम भी प्रिंट करवाना है, तो मैं इसको कॉपी करके वापस यहाँ पे पेस्ट करते हुए यहाँ पे लिख दूंगा मैक्स, और जिसके अंदर हम बात करेंगे किसके बारे में, मैक्स के बारे में, तो ये मैंने लिख दिया मैक्स, और जैसे ही एंटर करता हूँ तो मुझे मिन और मैक्स दोनों मिल जाते हैं। जैसे देखिए मिनिमम आपके पास क्या है, वन है, एंड द मैक्सिमम की बात करें तो मैक्सिमम आपके पास कितना है, फाइव है, तो जो हमको यहाँ पर देखने को मिल चुका है।
और इसके अंदर आप क्या क्या चीजें परफॉर्म कर सकते हैं, मिन और मैक्स की वैल्यू, आपके जो पोजीशन है वो परफॉर्म कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पर ए आर जी मिन का यूज करना पड़ेगा। ए आर जी मिन आपके पास मिन की पोजीशन बताएगा और ए आर जी मैक्स आपको मैक्स की पोजीशन बताने वाला है। तो यहाँ पर इसके जस्ट पास में मैं इसकी पोजीशन भी पूछ लूंगा कि इसकी पोजीशन क्या है, आप मुझे इसकी पोजीशन को भी आप बताइए। तो उसके लिए मैं यहाँ पे दूंगा N P dot A R G arguments of min, और किसका मिन चाहिए तो वो मैंने दे दिया वी आर का। तो वी ए आर मतलब वेरिएबल का आप मुझे दे दीजिए यहाँ पर। और इसी तरीके से एन पी डॉट यहाँ पर मैक्स, और मैक्स से पहले आप क्या लगाएंगे, ए आर जी का यूज़ करेंगे। और उसके बाद में आपको देना है वेर, वेर का आपको निकालना है। एंटर करते हैं तो देखिए आपके पास इनका इंडेक्स नंबर आ चुका है। जस्ट लाइक वन आपके पास कहाँ है, इंडेक्स नंबर जीरो पे है तो मुझे मिल चुका है। देन आपके पास फाइव कहाँ है, फोर पे है तो वो मुझे मिल चुका है। अच्छा एक काम करते हैं, इसकी पोजीशन चेंज कर देते हैं, इसकी टू कर देता हूँ एंड देन इसकी वन कर देता हूँ एंड इसकी थ्री एंड रन करते हैं तो देखिए आपके पास इसकी पोजीशन भी चेंज हो चुकी है। तो इसके इंडेक्स नंबर आपको यहाँ पर देखने को मिल गए। इस तरह से आप यहाँ पर मैक्सिमम और मिनिमम को निकाल सकते हैं। यदि आप यहाँ पर टू डायमेंशन एरे के ऊपर बात कर रहे हैं तो टू डायमेंशन एरे के अंदर आप क्या कर सकते हैं, एक्सिस के अलोंग भी आप इसे वर्क करवा सकते हैं। कैसे करना है तो उसके लिए मैं वेर वन नाम से एक वेरिएबल बनाता हूँ जिसके अंदर टू डायमेंशन एरे बनाऊंगा। तो एनपी डॉट एरे का यूज करते हुए मैं एक टू डायमेंशन एरे क्रिएट कर रहा हूँ जिसके अंदर देखिए वन कॉमा टू कॉमा थ्री मैंने दिया। अच्छा एक काम करते हैं, इसको थोड़ा चेंज करते हैं, टू कॉमा वन कॉमा थ्री दे दिया मैंने यहाँ पर। एंड देन उसके बाद मैं एक और एरे बना, कॉमा लगाते हुए एक और पास कर देता हूँ लिस्ट को, जिसके अंदर नाइन कॉमा फाइव कॉमा सिक्स ये मैंने पास कराया है। अब उसके बाद में मैं चाहता हूँ इसके मैक्सिमम के बारे में कि इसका मैक्सिमम मिल जाए, तो मैं मैक्सिमम को निकाल सकता हूँ। उसके लिए मैं पे लगाऊंगा प्रिंट। प्रिंट लगाने के बाद अब मैं यहाँ पे क्या दूंगा, आपके पास आपको एक्सेस के अलोंग आपको चाहिए तो आप एक्सेस के अलोंग लेके आ सकते हैं। उसके लिए आपको क्या देना है, एनपी डॉट आपको क्या देना है, वेर देना है, और वेर के अंदर ही आपको क्या करना है, एक्सेस पास करानी है। तो मैं एनपी डॉट यहाँ पे मिन निकाल रहा हूँ, मतलब मिनिमम क्या है, मिनिमम निकाल रहा हूँ और मिनिमम फंक्शन दे रहा हूँ। और मिनिमम फंक्शन के अंदर मैं यहाँ पे दो आर्ग्यूमेंट पास करूंगा। पहले तो मैं वेर वन पास कराऊंगा, दूसरा यहाँ पर मैं इसकी एक्सेस पास कराऊंगा। तो एक्सेस के अंदर बात करें तो यहाँ पर दो एक्सेस होती है, उसके बारे में पहले बात कर लेते हैं। एक्सेस की बात करें तो देखिए एक्सेस के अंदर मैं बात करूं तो आपके पास एक होती है एक्सेस जीरो, देन आपके पास होती है एक्सेस वन। एक्सेस जीरो जो होती है वो आपके पास क्या करती है, कॉलम के अकॉर्डिंग आपके पास काम करती है। देन एक्सेस वन की बात करें तो ये आपके पास क्या करती है, रो के अलोंग आपके पास क्या करती है, काम करती है। यदि आपको रो के अलोंग चाहिए तो एक्सेस वन आपको पास करानी पड़ेगी, कॉलम के अलोंग चाहिए तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर एक्सेस जीरो को पास कराएंगे। तो यहाँ पर मैं कह रहा हूँ एक्सेस दे देता हूँ, एक्सेस, और एक्सेस को आपकी जो इच्छा है वो ले सकते हैं। तो अभी मैं बात करूंगा किसके बारे में, रो के अलोंग की बात करना चाहता हूँ। तो रो के लिए मुझे यहाँ पर वन पास करना पड़ेगा, देन एंटर करता हूँ तो मुझे देखिए वन एंड फाइव दोनों मिल चुका है। देखिए पहली जो है आपके पास यहाँ पर रो है, उस पहली रो के अंदर आपके पास वन आपके पास है सबसे मैक्स।
और दूसरी रो के अंदर बात करें तो आपके पास क्या है, नाइन आपके पास मैक्स है। और यही चीज यदि मैं जीरो के साथ परफॉर्म करूं तो आपके पास देखिए टू वन एंड थ्री मिल चुका है। टू एंड वन थ्री कैसे मिला है, तो ये आपके पास कुछ इस तरह से परफॉर्म हुआ है। जस्ट लाइक बात करें यहाँ पर तो आपके पास क्या है, टू वन थ्री है, तो ये टू वन थ्री आ चुका है। दूसरा आपके पास बात करें तो दूसरा आपके पास क्या है, नाइन फाइव सिक्स है, तो ये नाइन फाइव एंड सिक्स आ चुका है। यदि आप बात कर रहे थे किसके अलोंग, रो के अलोंग, तो ये इस रो और इस रो के अंदर बात कर रहा था। इस रो के अंदर आपके पास जो मिनिमम है, मिनिमम की बात करें तो मिनिमम आपको वन मिल रहा था एंड मैक्स मिनिमम की बात करें इसके अंदर तो वो मुझे क्या मिला था, यहाँ पर फाइव मिला था। लेकिन जब आप यहाँ पे इसके कॉलम के अलोंग बात करते हैं तो कॉलम के अलोंग क्या होता है, इन दोनों में से देखा जाता है। तो इन दोनों में से आपके पास टू मिला, इन दोनों में से बात की तो आपके पास वन मिला एंड इन दोनों में से किया तो आपके पास क्या मिला, थ्री मिला। तो इस तरह से आपके पास कॉलम के अलोंग आपका आंसर मिला। देखिए आपके पास यहाँ पे भी टू वन थ्री आपको देखने को मिल गया। तो इस तरह से जब आपके पास टू डायमेंशन हो तो टू डायमेंशन में से आपको कैसे मिन और मैक्स निकालना है तो वो आप इस तरह से आप निकाल सकते हैं। यदि आप चाहें तो इसकी पोजीशन निकालना है तो एनपी डॉट आर्ग्यूमेंट देंगे, वेर देंगे और फिर आपका इसका आर्ग्यूमेंट भी आपको मिल जाएगा, मतलब पोजीशन कौन सी है, इंडेक्स नंबर, वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब नेक्स्ट यहाँ पर बात करें कि हमारे पास जो अगला फंक्शन है एस क्यू आर टी, उसका कैसे यूज कर सकते हैं, तो आप डायरेक्टली इसके अंदर यूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर प्रिंट करूंगा और प्रिंट करके मैं यहाँ लिखूंगा S Q S Q R T लिखूंगा, क्योंकि हम यहाँ पे स्क्वायर रूट से रिलेटेड बात कर रहे हैं। तो उसके लिए मैं लगाऊंगा N P dot S Q R T. Square root, square root के अंदर हम क्या पास कराएंगे, वेयर को पास कर देंगे। और जैसे ही मैं रन करूंगा तो देखिए मुझे इसका स्क्वायर रूट मिल चुका है आपके पास, कि आपका जो स्क्वायर रूट है वो कुछ इस तरह से आपके पास है। तो आपके पास एक एक पर्टिकुलर आपका जो एलिमेंट है उसका स्क्वायर रूट मिल चुका है, मतलब थ्री का जो स्क्वायर रूट है वो आपके पास क्या है वन पॉइंट थ्री सेवन आपके पास मिल चुका है। देन टू का स्क्वायर रूट की बात करेंगे तो आपके पास वन पॉइंट फोर वन फोर है। देन वन का स्क्वायर रूट आपके पास वन ही होता है। देन फोर का स्क्वायर रूट आपके पास कितना टू है। देन उसके बाद बात करें आपके पास देखिए आपके पास वो फाइव का स्क्वायर रूट है वो आपको मिल चुका है। देन उसके बाद मिल चुका है। तो इस तरह से आपके पास क्या मिला है यहाँ पर आपको स्क्वायर रूट भी आपको देखने को मिल गया। तो ये स्क्वायर रूट आपके पास आ चुका है जिसका आप देख पा रहे हैं। और यदि इसको और अच्छे ढंग से देखना है तो आप यहाँ पे क्या करें, फोर पास करा दें, यहाँ पे भी फोर पास करा दें एंड ये फाइव रहने देते हैं, इसकी जगह ये चलो ये थ्री रहने देते हैं, देन एंटर करते हैं। तो ये देखिए आपका इस तरह से स्क्वायर रूट मिल चुका है। तो इस तरह से आप स्क्वायर रूट भी आप पता कर सकते हैं। देन आपके पास हो गई साइन एंड कॉस की वैल्यू, तो आप इस तरह से साइन एंड कॉस की वैल्यू को भी पता कर सकते हैं एक पर्टिकुलर एरे के लिए। उसके लिए मैं काम करता हूँ, अलग से आपको समझाता हूँ यहाँ पर। तो वेर टू नाम से एक वेरिएबल बनाता हूँ जिसके अंदर मैं N P dot array function का यूज़ करूँगा और एक एरे बना देता हूँ जिसके अंदर मुझे यहाँ पर साइन की वैल्यू निकालनी है। तो मुझे वन कॉमा टू कॉमा थ्री के ऊपर आपको साइन की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ पे मैं प्रिंट दूंगा, प्रिंट के अंदर एन पी डॉट यहाँ पर साइन की वैल्यू निकालनी है तो मैं साइन फंक्शन को पास कराऊंगा एंड साइन फंक्शन को पास कराते हुए मैं यहाँ पे क्या करूंगा, आपके पास वेर टू को पास करा दूंगा। तो ये क्या करेगा, वेर टू के अंदर जो भी आपने वैल्यू दी है उसका साइन वैल्यू आपको निकाल के दे देगी कि ये साइन वैल्यू इनकी क्या है, ये है। अब इसी तरह से आप क्या कर सकते हैं, कॉस वैल्यू को भी निकाल सकते हैं। तो कॉस वैल्यू के लिए बात करें तो देखिए प्रिंट प्रिंट के अंदर np डॉट आप क्या करेंगे, कॉस का यूज करेंगे और कॉस के अंदर वेर टू आप पास करा देंगे और जैसे ही रन करेंगे तो आपके पास क्या होगी, यहाँ पर कॉस की वैल्यू भी आपको मिल चुकी है। अब देखिए नेक्स्ट आपके पास है यहाँ पे कम्युलेटिव सम। ये कम्युलेटिव सम कैसे वर्क करता है तो पहले इसको समझते हैं और फिर इसको परफॉर्म करके देखेंगे कि कम्युलेटिव सम कैसे वर्क करता है। जैसे कि मान लेते हैं कि आपके पास एक एरे है, तो मैं एक काम करता हूँ x is equal to आपके पास बताता हूँ ये एरे कुछ इस तरह से वन टू एंड आपके पास थ्री, ये आपके पास कुछ एरे है। अब इन एरे के अंदर यदि आप कम्युलेटिव सम को लगाते हैं, कम सम को लगाते हैं, तो कम सम में होता क्या है कि आपकी जो फर्स्ट वैल्यू है वो एज इट इज आएगी, देन उन दोनों के बाद इन दोनों का जो एडिशन होगा, इन दोनों का एडिशन आपके पास क्या होगा, थ्री होगा, तो वो थ्री आएगा। फिर उसके बाद ये जो थ्री है, इस थ्री के साथ इस थ्री का आपके पास जो सम है वो आपको मिलेगा, तो वो आपके पास कितना आने वाला है, यहाँ पर सिक्स आने वाला है। तो कुछ इस तरह से आपके पास क्या होगा, यहाँ पर आपको सम देखने को मिलेगा। अब जरा देखिए यहाँ पर मैं परफॉर्म करता हूँ इसी के अंदर, तो मैं लगाऊंगा प्रिंट, और प्रिंट लगाने के बाद np डॉट कम सम की बात करें, कम सम के अंदर मैं यहाँ पे वेर टू को पास करवा रहा हूँ और एंटर करता हूँ, तो देखिए आपके पास कम सम मिल चुका है, जिसके अंदर देखिए वन थ्री एंड आपके पास क्या मिला है, सिक्स आपको मिल चुका है। और जैसा मैंने आपको बताया वन थ्री सिक्स है। अब देखिए यदि हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर, यदि वैल्यू को और ज़्यादा इंक्रीज करते हुए देखें, जैसे मैं यहाँ पे one two three and then four use करूँ, तो पहला आपके आर्ग्यूमेंट ऐसे कैसे आएगा, देन इन दोनों का ऐड हो जाएगा, देन आपके पास क्या आएगा, यहाँ पर थ्री आएगा, देन इन दोनों का ऐड होगा, मतलब इन दोनों का आपको ऐड करना है। ऐड करते वक्त क्या करना है, आपके पास यहाँ पर आपके पास सिक्स होगा, सिक्स प्लस फोर करेंगे तो आपके पास क्या आएगा, टेन आएगा। तो इस तरह से आपके पास एक आपके पास कम सम की जो वैल्यू है वो मिल जाएगी। कम सम का मतलब क्या होता है कि लगातार आप आगे से आगे आगे से आगे जो टर्म है उनको प्रीवियस वाली टर्म के साथ क्या करना है, आपको ऐड करते हुए चलना है, तो वो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर कम सम मिल जाएगा। देखिए कम सम का यूज कहाँ पे होता है, तो जब भी हम यहाँ पर हम जब स्टैटिक्स की बात करते हैं, स्टैटिक्स के अंदर मीडियन निकालना होता है तो हमें कम सम की जरूरत पड़ती है, तो वहां पे भी हम यहाँ पर इस तरह से कम सम को डायरेक्टली फंक्शन के थ्रू हेल्प से निकाल सकते हैं। तो देखिए कुछ इस तरह से आपके पास क्या निकलता है, कम सम आपके पास वैल्यू निकल जाती है। तो आई थिंक क्लियर हो रहा होगा यहाँ पर कि किस तरह से आप अर्थमेटिक के जो फंक्शंस हैं उनको आप कैसे यूज कर सकते हैं। NumPy के अंदर ब्रॉडकास्टिंग क्या होती है और जब भी हम यहाँ पर एरे के अंदर अर्थमेटिक ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं तो ये ब्रॉडकास्टिंग क्यों आती है। तो देखिए पहले मैं आपको बताऊंगा ब्रॉडकास्टिंग कब आती है और इसे रिजॉल्व कैसे करना है और इसके क्या-क्या मेथड है रिजॉल्व करने के, वो हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो उसके लिए मैं पहले आपको जुपिटर नोटबुक में ले चलता हूँ और जुपिटर नोटबुक के अंदर मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा कि ब्रॉडकास्टिंग कब आपको यहाँ पर दिखाई देती है। तो चले जुपिटर नोटबुक के अंदर, देखिए जुपिटर नोटबुक के अंदर आ चुके हैं हम यहाँ पर। इसके अंदर मैं पहले आपके पास इंपोर्ट कर देता हूँ numpy को और उसका एक एलियास बना लेते हैं np। अब उसके बाद में हम क्या करेंगे, दो एरे क्रिएट करेंगे जिनको हमें एडिशन करना है। तो मैं सबसे पहले यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, वेर के वन के नाम से एक वेरिएबल बना रहा हूँ जिसके अंदर मैं np डॉट एरे का यूज़ करूंगा और np डॉट एरे के अंदर one two three four three four तक मैं यहाँ पर एक एरे बना लेता हूँ। फिर मैं वेर टू का यूज़ करता हूँ, जिसके अंदर मैं np डॉट फिर से एरे का यूज़ करता हूँ और यहाँ पर वन कॉमा टू कॉमा थ्री ही पास कराता हूँ। इसके बाद में मैं प्रिंट लगाता हूँ और प्रिंट के अंदर वेर वन और प्लस करते हैं किसको, वेर टू को। तो मैं वेर टू को यहाँ पे क्या करना चाहूँगा, प्लस करना चाहूँगा। दोनों को एडिशन करते हैं और देखिए एडिशन जैसे ही हम परफॉर्म करते हैं तो यहाँ पे हमें एक एरर मिल जाती है। अब देखिए एरर क्या मिल रही है यहाँ पर कि operand can not be a broadcast together with the shape. यहाँ पे लिखा है फोर एंड then बाद लिखा है थ्री। इसका मतलब ये जो आप परफॉर्म कर रहे हैं, ये जो ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं, ये यहाँ पर फॉलो नहीं होगा क्योंकि ब्रॉडकास्ट को ये आपके पास यहाँ पर सेटिस्फाई नहीं करता है। अब देखिए आपको जब भी आपके पास ब्रॉडकास्टिंग की एरर आ जाती है तो उस वक्त क्या करना है, देखिए इसके लिए मैं आपको फिर से यहाँ पर बता देता हूँ कि यहाँ पर मैंने क्या किया है कि थ्री आपके पास वन डायमेंशन का एक एरे बनाया है, लेकिन उसके अंदर थ्री एलिमेंट लिए हैं, और दूसरा मैंने यहाँ पे क्या किया है, वन डायमेंशन का एक एरे बनाया है जिसके अंदर मैंने फोर एलिमेंट लिए हैं। तो यहाँ पर इन दोनों को एडिशन करना पॉसिबल नहीं है, रीजन के एलिमेंट आपके पास क्या है, बराबर नहीं है। यदि मैं यहाँ पे क्या करूँ, एलिमेंट को बराबर कर दूं और एंटर करता हूँ तो यहाँ पर मेरा जो एडिशन है वो परफॉर्म हो जाता है, मेरी जो ब्रॉडकास्ट की जो एरर होती है वो यहाँ पर नहीं आती है। तो बेसिकली ये ब्रॉडकास्टिंग होती क्या है और ये एरर क्यों आती है, तो देखिए यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, एक एरे ले रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पर वी नाम से एक वेरिएबल बना रहा है और इसके अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, एक एरे ले रहा हूँ जिसके अंदर वन टू एंड थ्री, ये हमारे पास क्या एक लिस्ट है, लेकिन यदि मैं इसके यहाँ पे कॉमे का हटा दूंगा तो ये मेरे पास क्या बन जाएगा, एक एरे बन जाएगा। इसी तरह से मैं क्या कर रहा हूँ, एक और एरे बना रहा हूँ जिसके अंदर मैं ले रहा हूँ वी वन, और वी वन के अंदर मैं कुछ इस तरह से एरे बना रहा हूँ, वन टू एंड थ्री। तो ये भी हमारे पास क्या है, एरे है। अब देखिए मैंने आपको पहले ही बताया था, हमारा जो फर्स्ट वीडियो लेक्चर था जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि जो हमारा एरे होता है वो एरे लुक लाइक आपके पास कैसा दिखता है, मैट्रिक्स जैसा दिखता है। आप इसे मैट्रिक्स की तरह कंपैरिजन कर सकते हैं। अब जब आप इसे मैट्रिक्स की तरह हम कंपैरिजन कर सकते हैं तो इस एरे की मैं बात करूं आपके पास डायमेंशन से रिलेटेड, तो इसके अंदर नंबर ऑफ रो वन है और नंबर ऑफ कॉलम आपके पास कितने हैं, थ्री है। तो इसे आप क्या बोलेंगे, वन क्रॉस थ्री का आपके पास क्या है, एक एरे है। यदि मैं इसकी बात करूं तो ये आपके पास क्या है, ये आपके पास है थ्री क्रॉस वन का आपके पास क्या है, एक एरे है। तो दोनों के बीच में बहुत ज्यादा डिफरेंस है। अब देखिए ब्रॉडकास्ट मेथड क्या कहता है कि जब भी आप इन दोनों एरे के बीच में कोई ऑपरेशन परफॉर्म करने जाएं, जैसे एडिशन ऑपरेशन आप परफॉर्म करने जा रहे हैं, तो एडिशन परफॉर्म करने से पहले आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना होता है। और वो क्या चीजें हैं, तो उसके अंदर देखिए पहला रूल ये होता है कि दोनों चीजों को ऐड कर रहे हैं तो दोनों की जो डायमेंशन होती है सेम होनी चाहिए। ये हमारा पहला रूल है। मैं इसके अंदर बात करूं तो हमने यहाँ पे क्या किया था, मैंने इसके अंदर से ये फोर हटाया था, फोर हटाने के बाद मैंने इसको रन किया था।
तो रन करते वक्त देखिए यहाँ पर आपके पास दोनों एडिशन नहीं हो रहे हैं, क्योंकि इसके अंदर आप देखेंगे तो इसके अंदर एलिमेंट कितने हैं, थ्री एलिमेंट है, और इसके अंदर आपके पास क्या है, फोर एलिमेंट है, जो कि आपको यहाँ पे बता रहा है। देखिए स्वीप आपके पास क्या है, थ्री और फोर है, तो इस वजह से ये दोनों एडिशन नहीं हो रहे हैं। पहली चीज आपके पास क्या होनी चाहिए, डायमेंशन सेम होनी चाहिए। यदि आपकी दोनों डायमेंशन सेम नहीं है, दोनों डायमेंशन अलग अलग है, जैसे यहाँ पर वन और थ्री लिखा है या थ्री क्रॉस वन लिखा है यहाँ पर, तो इस केसेस के अंदर आपको क्या करना चाहिए, दोनों डायमेंशन को कंपेयर करना चाहिए। कंपेयर कैसे करना है, तो देखिए ये आपके पास है वन क्रॉस थ्री है और दूसरा आपके पास क्या है, थ्री क्रॉस वन है। इन दोनों को कंपेयर करना है आपको कहां से, राइट हैंड साइड की तरफ से। मतलब आपको क्या करना है, यहां से इसको कंपेयर करते हुए चलना है। कंपेयर करते वक्त दोनों को कंपेयर करने पर आपको ये देखना है कि दोनों के व्यास कम से कम एक होना चाहिए, मतलब दोनों में से किसी एक के पास आपके पास क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। जैसे थ्री और वन के अंदर मैं बात करूँ तो वन आपके पास है, तो ये आपके पास एप्लीकेबल होगा। यदि मैं इन दोनों के बीच में परफॉर्म करने की कोशिश करूं तो इन दोनों के बीच में भी आपके पास परफॉर्म होगा, क्योंकि आपके पास इन दोनों में आपके पास क्या है, आपके पास वन वैल्यू है। तो आपके पास दूसरा रूल क्या कह रहा है कि इन दोनों के अंदर, इन दोनों में से किसी एक के पास आपके पास क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए, तो ये ऑपरेशन परफॉर्म हो जाएगा। तो देखिए आपने क्या किया, इन दोनों को कंपेयर किया तो इसमें से एक वन इसमें है, और इन दोनों को कंपेयर किया तो एक वन आपके पास क्या है, इसमें है। तो इसका मतलब ये आपके पास परफॉर्म होगा, और जब ये परफॉर्म होगा तो आपके पास इन दोनों का जो एडिशन है वो भी आपके पास हो जाएगा। और इसके साथ साथ आप कोई और चीजें परफॉर्म करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पर होगा। तो ब्रॉडकास्टिंग रूल के दो इंपॉर्टेंट रूल है कि आपके पास पहले तो डायमेंशन सेम होनी चाहिए, दूसरी यदि डायमेंशन आपके पास डिफरेंट डिफरेंट है तो दोनों केसेस में आपके पास क्या होना चाहिए, आपके पास किसी एक के पास वैल्यू सेम होनी चाहिए। तो अब यदि मैं इसके साथ ऑपरेशन परफॉर्म करने की कोशिश करूं इस वाले मैट्रिक्स के साथ, तो ये परफॉर्मेंस हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, देखिए ये मेरी एक एरे बनी हुई है जिसके अंदर वन टू थ्री मैंने लिया, ले लिया है यहाँ पर। और यदि मैं इसकी शेप की पता करूँ तो यहाँ पर मैं इसकी शेप भी देख सकता हूँ। उसके लिए मैं प्रिंट लगाऊंगा, प्रिंट लगा के मैं यहाँ पर वेयर वन डॉट यहाँ पर शेप करूंगा। तो देखिए यहाँ पर मुझे क्या दिखा रहा है, इसकी शेप दिखा रहा है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, आपके पास ये जो शेप दिखा रहा है थ्री कॉमा, इसका मतलब आप यही मानिए वन क्रॉस थ्री का आपके पास क्या है, एक एरे है। अब उसके बाद में मैं एक और एरे क्रिएट कर रहा हूं जिसे मैं यहाँ पर वेल टू नाम दूंगा, और वेल टू के अनुसार मैं एनपी डॉट एक एरे क्रिएट करूंगा जो कि मेरे पास क्या होगा, थ्री क्रॉस वन का होने वाला है। अब जब मुझे थ्री क्रॉस वन का एरे बनाना है तो उसके लिए आपके पास यहाँ पर की बात करें तो आपके पास ऐसे थ्री एलिमेंट्स होने चाहिए और उसके बाद आपके पास एक सिंगल लाइन के अंदर का डेटा होना चाहिए। तो इसके लिए आप यहाँ पर क्या करेंगे, टू डायमेंशन एरे का भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो एरे बना रहा हूँ, तो एरे के अंदर मैंने यहाँ पर टू डायमेंशन एरे बनाया जिसके अंदर देखिए मैंने वन लिया है, देन कॉमा, उसके बाद मैंने टू लिया है, देन कॉमा, उसके बाद मैंने थ्री लिया है। और यदि मैं इसको प्रिंट कराता हूँ, यहाँ पर मैं कर रहा हूँ प्रिंट करा रहा हूँ और प्रिंट ऑफ क्या करा रहा हूँ, वेर टू करवाता हूँ, तो देखिए तो यहाँ पे एक छोटी सी एरर आ गई है।
आ, इस एरर को यहाँ से सॉल्व कर देंगे एंड रन करें तो देखिए आपके पास कुछ इस तरह से आपके पास आ गया है। अच्छा देखिए ये दोनों का एडिशन भी आपको दिखा दिया, तो मैं अभी एडिशन इसको नहीं दिखाऊंगा, केवल आपको इस तरह से प्रिंट करके दिखाऊंगा। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, देखिए इसकी भी आपके पास शेप निकालूंगा। तो इसकी शेप की बात करें तो डॉट शेप की बात कर लेते हैं यहाँ पर और एंटर करते हैं तो देखिए आपके पास यहाँ हो गया थ्री क्रॉस वन का आपके पास हो गया। और यदि इन दोनों को प्रिंटिंग करके देखें कि कैसा दिखाई देता है तो प्रिंट ब्लैंक देते हुए फिर मैं दूंगा प्रिंट, और प्रिंट किसका लूंगा यहाँ पर वेर वन दूंगा। तो प्रिंट वेर वन दूंगा तो ये वेर वन आपके पास प्रिंट हो चुका है। इसके बाद में मुझे एक और प्रिंट देना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पर प्रिंट ब्लैंक दे दूंगा ताकि एक स्पेस मिले मुझे यहाँ पर। तो ये स्पेस आपको मिल चुका है। फिर आपको इसकी शेप दिखाई दे रही है। फिर उसके बाद बात करें प्रिंट, और प्रिंट के अंदर ब्लैंक, और ये दोनों काम आपके पास अलग अलग है तो मैं दोनों काम को अलग अलग कर देता हूँ कि ये मेरा काम अलग है। और उसके बाद में मैं यहाँ पर प्रिंट वेर टू कर देता हूँ। तो ये आपके पास दोनों शेप और उसके साथ साथ बात करें दोनों जो एरे है वो आपको दिखाई देंगे। अब इन दोनों को जब मैंने एरे को कंपेयर किया तो मुझे यहाँ पर क्या देखने को मिला कि ये जो वन है ये थ्री से मैच करता है और ये जो थ्री है ये क्या कर रहा है वन से भी क्या कर रहा है मैच कर रहा है। तो इसका मतलब इन दोनों में से आपके पास दोनों कंटेंट में से एक के पास वन है, और जब एक के पास वन है इसका मतलब आपके पास क्या होगा, ये सेटिस्फाई करेगा। अब इससे जो बनने वाला जो नया एरे होगा वो क्या होगा, इनमें से जो मैक्सिमम आएगा वो इसका क्या कहलाएगा, एरे कहलाएगा। मैक्सिमम मतलब इन दोनों में से कौन सा मैक्सिमम है, वन एंड थ्री में से तो थ्री है, और दूसरे वन एंड थ्री में से कौन सा मैक्सिमम है, थ्री है। मतलब देखिए मैं पहले इसकी बात करूंगा यहाँ पर फर्स्ट नंबर की, तो फर्स्ट में से जो मैक्सिमम है वो कितना है, थ्री है। दूसरे में से मैक्सिमम की बात करें वो भी थ्री है। तो यहाँ पर थ्री क्रॉस थ्री का आपके पास क्या बनेगा, एक नया मैट्रिक्स बनने वाला है। तो मैं इन दोनों के बीच में एडिशन परफॉर्म करता हूँ। तो एडिशन परफॉर्म करने से पहले मैं यहाँ पे देता हूँ प्रिंट ब्लैंक, और यहाँ पे आप एडिशन परफॉर्म करते हैं तो प्रिंट करता हूँ, और प्रिंट के अंदर मैं क्या करूँगा, आपके पास वेर वन प्लस वेर टू को यहाँ पे क्या करूँगा, दोनों को एडिशन करूंगा। और जैसे ऐड करता हूँ तो देखिए आपके पास एक नया एरे क्रिएट हो जाता है, जहां पे आपके पास क्या होगा, थ्री क्रॉस थ्री का आपके पास एडिशन हो गया। अब ये एडिशन हुआ कैसे है, तो इसमें क्या हो रहा है आपके पास कि ये जो वन है, इस वन के साथ ये जो वन है ये ऐड हुआ है। मतलब जरा कुछ देखें इस तरह से, ये आपके पास एक एरे है जिसके अंदर वन टू थ्री का आपने यूज किया है। दूसरा एक और एरे है जिसके अंदर आपने वन टू थ्री का यहाँ पे यूज किया है। अब जो नया एरे हो रहा है वो क्या कर रहा है, इन दोनों का एडिशन कर रहा है, और इन दोनों का एडिशन करके आपके पास क्या बना रहा है, टू बना रहा है। फिर वो क्या कर रहा है, इन दोनों का भी एडिशन कर रहा है तो यहाँ पे थ्री आ रहा है। इन दोनों का एडिशन करके वो क्या आ रहा है, फोर आ रहा है। उसके बाद नेक्स्ट वो क्या कर रहा है, फिर इस वापस वन से इस टू को एडिशन कर रहा है तो यहाँ पे थ्री, then two and to आपके पास फोर, और थ्री एंड टू आपके पास हो गया यहाँ पर फाइव। फिर आपके पास थ्री और वन आपके पास हो गया यहाँ पर फोर, थ्री और टू आपके पास हो गया यहाँ पर फाइव, एंड थ्री एंड थ्री आपके पास हो गया सिक्स। तो ये आपके पास कुछ इस तरह से एरे क्या हो रहा है, परफॉर्म हो रहा है। यदि आप इसका आउटपुट भी देखेंगे तो आपके पास कुछ इस तरह से आपके पास क्या है, आउटपुट आपको दिखाई देगा। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ रहा होगा कि ब्रॉडकास्टिंग कैसे हो रही है।
अब देखिए यहाँ पर हम जब यहाँ पर सेम डायमेंशन के ऊपर बात करते हैं, सेम डायमेंशन के ऊपर बात करने का मतलब मैं आपको बताऊं यहाँ पर कि जैसे वन टू एंड थ्री की बात कर रहे हैं और मैं यहाँ पर यदि नंबर ऑफ वैल्यूज बढ़ा देता हूँ, जैसे वन टू थ्री एंड फोर की बात करते हैं, तो जब आप अब इनके बीच में कंपैरिजन करते हैं तो ये क्या है, वन क्रॉस थ्री का आपके पास एक आपके पास एरे है, दूसरा आपके पास क्या है, वन क्रॉस फोर का आपके पास एरे है। अब यदि इन दोनों के बीच में कंपेयर करें तो कंपेयर करने पर देखिए ये थ्री है और ये क्या है आपके पास फोर है, तो ये डेटा या तो सेम होगा तब ये वर्क करेगा, या इन दोनों डेटा में से कोई एक वन होना चाहिए तब ये क्या करेगा, काम करेगा। लेकिन यहां पर हम देख रहे हैं कि दोनों के दोनों जो डेटा है वो आपके पास क्या है, डिफरेंट डिफरेंट है, एक में थ्री है और एक में फोर है। इस वजह से यहाँ पर इन दोनों का जो एडिशन है वो नहीं हो पा रहा है और यहाँ पे हमें ब्रॉडकास्ट की जो एरर है वो देखने को मिल रही है। मतलब यदि ये यहाँ पर थ्री होता, यदि ये यहाँ पर थ्री होता तो इस वक्त हमारा ये ब्रॉडकास्ट है वो परफॉर्म हो चुका होता। अभी यहाँ पर थ्री नहीं होने की वजह से ये परफॉर्म नहीं कर रहा है। अब यदि आप चाहें तो यहाँ पर टू क्रॉस वन के ऊपर भी आप परफॉर्म कर सकते हैं, जैसे टू क्रॉस वन किया और इस तरफ भी आपने टू क्रॉस वन किया तो यहाँ पे परफॉर्मेंस हो जाएगी। यदि आपने टू क्रॉस वन और यहाँ पर मैं बात करूं तो टू क्रॉस थ्री के साथ यदि आप परफॉर्म करना चाहते हैं तो इस वक्त भी आपके पास परफॉर्मेंस हो जाएगी। अब आपको कैसे करनी है जरा देखते हैं यहाँ पर। तो मुझे एक टू क्रॉस वन का बनाना है और एक टू क्रॉस थ्री का मुझे यहाँ पर एक एरे बनाना है, तो मैं उसको बना लेता हूँ। तो उसके लिए मैं यूज़ करूंगा एक वेरिएबल का, तो मैंने एक्स नाम से एक वेरिएबल बना लिया है जिसके अंदर मैं क्या करूंगा, यहाँ पर आपके पास टू क्रॉस वन और आपके पास आपके पास टू क्रॉस थ्री का एक एरे बनाऊंगा। तो देखिए मुझे टू क्रॉस वन और टू क्रॉस थ्री का एरे बनाना है, तो देखिए थ्री क्रॉस वन का तो आपके पास बना हुआ ही है और आपको टू क्रॉस वन का बनाना है, तो आप क्या करेंगे, नंबर ऑफ एलिमेंट को टू कर देंगे। तो उसके लिए यहाँ पर मैं यूज कर रहा हूँ एनपी डॉट एरे फंक्शन को, और एरे फंक्शन के अंदर मैं यहाँ पर आपके पास क्या करूंगा, टू डायमेंशन एक एरे बनाऊंगा, तभी तो मेरे पास टू क्रॉस वन का एक एरे बनेगा। तो टू क्रॉस वन का एक एरे बनाने के लिए मैं यहाँ पर क्या करूँगा, वन का यूज करूंगा, देन कॉमा, देन यहाँ पर क्या करूंगा, टू का यूज करूंगा। एंड उसके बाद में इसकी शेप देख लेते हैं, तो प्रिंट करते हैं यहाँ पर इसकी शेप को, तो एक्स डॉट यहाँ पर शेप का यूज करेंगे, शेप का यूज करेंगे और जैसे ही परफॉर्म करते हैं तो देखिए टू क्रॉस वन का आपके पास एरे बन चुका है। अब इसके बाद में मुझे बनाना है टू क्रॉस थ्री का, तो टू क्रॉस थ्री का बनाना है तो मैं वाई यूज करूंगा और उसके लिए मैं एनपी डॉट एरे का यूज करूंगा और मुझे टू को रखना ही है तो मुझे यहाँ पर आपके पास आपके टू डायमेंशन के ऊपर बात करनी पड़ेगी। देन आपके पास थ्री एलिमेंट होने चाहिए, टू क्रॉस थ्री चाहिए, तो वन आपके पास आया, कब आपने वन एलिमेंट को दिया। लेकिन यदि आप यहाँ पर थ्री एलिमेंट को देंगे तो आपके पास क्या बन जाएगा, यहाँ पर टू क्रॉस थ्री का बन जाएगा। तो one comma two comma three दे देता हूँ एंड देन कॉमा, उसके बाद मैं यूज करूंगा आपके पास फिर से one comma two comma three and then उसके बाद मैं इसको प्रिंट करते हैं, प्रिंट करते हैं किसको, वाई डॉट यहाँ पर शेप को प्रिंट करते हैं, देन एंड करते हैं तो टू क्रॉस थ्री का आपका बन चुका है। अब यदि इन दोनों के बीच में एडिशन परफॉर्म किया जाए तो प्रिंट में क्या लिखेंगे आप यहाँ पर, एक्स plus y, x plus y करेंगे, एंटर करेंगे तो देखिए आपका परफॉर्मेंस हो चुका है। यहाँ पे जो मैक्सिमम आपका जो एरे बना है उसकी बात करें तो आपने यहाँ पे क्या किया, टू क्रॉस आपके पास वन का एक एरे है। मैं आपको फिर से क्लियर करूं तो देखिए टू क्रॉस वन आपका ऐसे करें, एक टू क्रॉस थ्री का एरे है। तो हम क्या करते हैं, आपके पास राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड तरफ मूव करते हैं। तो इसके अंदर मैंने दोनों एरे को कंपेयर किया, कंपेयर करने पर क्या मिला हमें, यहाँ पर एक को वन मिल गया यहाँ पर, तो एक वन मिल गया तो मेरा काम हो जाता है। और इसमें से जो मैक्सिमम नंबर निकल के आया वो कितना है, थ्री है। अब देखिए दूसरे को मैं कंपेयर करने चलता हूं तो दूसरे को कंपेयर करता हूं तो दूसरे को कंपेयर करने पर देखिए दोनों के दोनों क्या है, टू टू है। तो टू टू होने की वजह से ये क्या हो गया, दोनों चीजें सेम हो गई है। तो सेम हो गई तो इसमें से मुझे क्या मिला, मैक्सिमम टू मिला। तो मेरे पास टू क्रॉस थ्री का आपके पास क्या बन गया, एक एरे निकल के आएगा। तो I think I hope so clear समझ में आ चुका होगा कि ब्रॉडकास्ट रूल कैसे वर्क करता है। मैं आज बात करने वाला हूं numpy array के Indexing और Slicing के बारे में कि Indexing और Slicing को कैसे किया जाता है। ये सारी चीजें आज हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं numpy array की Indexing के बारे में कि numpy array की Indexing कैसे की जाती है। NumPy array के अंदर मैं बात करूं आपको वन डायमेंशन एरे बनता है, टू डायमेंशन एरे बनता है, थ्री डायमेंशन एरे बनता है। तो इनमें सबकी Indexing को किस तरह से देखा जा सकता है, ये सारी चीजों के बारे में आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पर एक वन डायमेंशन एरे का एग्जांपल लेके बताता हूँ कि ये हमारा आपके पास क्या है, वन डायमेंशन एरे है, जिसके अंदर आपके पास वन टू थ्री एंड फोर ये एलिमेंट मैंने डाल रखे हैं। अब इसके अंदर यदि मैं इसकी Indexing की बात करूं, Indexing आपके पास कुछ इस तरह से रहती है, जिसके अंदर इसकी Indexing आपके पास रहेगी जीरो, वन, टू और थ्री आपके पास इसकी Indexing रहने वाली है। यदि हम बात करें क्या इसकी नेगेटिव Indexing भी रहने वाली है जैसे लिस्ट के अंदर होती है, तो बिल्कुल आप इसकी नेगेटिव Indexing को भी देख सकते हैं। इसके अंदर आपके पास बात करें नेगेटिव इंडेक्स के अंदर minus one, minus two, minus three and minus four, इस तरह से आपके पास इसकी नेगेटिव Indexing भी रहती है। अब यदि हमारे पास टू डायमेंशन एरे बन जाए तो टू डायमेंशन एरे के अंदर Indexing कैसे की जाती है, जैसे कि मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, एक टू डायमेंशन एरे बता रहा हूँ। यहाँ पर वन एंड टू बनाया मैंने यहाँ पर एक एरे, फिर उसके अंदर फिर से मैंने वन एंड टू बनाया है। तो और मैं चाहता हूँ इसके अंदर आपके पास ये जो टू डायमेंशन एरे है इसकी Indexing कैसे की जाए। तो देखिए इसकी Indexing आपके पास कुछ इस तरह से रहती है। मैं यदि आपको दिखाऊं तो सबसे पहले इसकी Indexing आपके पास जीरो रहेगी, मतलब ये जो आपके पास एक आपके पास जो रो बनी हुई है इस पूरी रो की Indexing आपके पास जीरो रहने वाली है। उसके बाद इसके अगला जो रो है उसकी जो Indexing की बात करें तो उसकी Indexing आपके पास वन रहने वाली है। अब नेक्स्ट मैं बात करूं कि एक रो के अंदर यदि मैं Indexing की बात करूं तो एक रो के अंदर Indexing के अंदर बात करें तो इसकी Indexing आपका जीरो रहेगी और इसकी Indexing आपके पास क्या रहती है, यहाँ पर वन रहती है। इस तरह से आप यहाँ पर टू डायमेंशन जो एरे है उसकी Indexing देख सकते हैं। यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर आप वन डायमेंशन एरे की Indexing कुछ इस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं।
अब यदि हम बात करें यहाँ पर कि थ्री डायमेंशन एरे की Indexing कैसे रहेगी, तो पहले मैं एक आपको एक थ्री डायमेंशन एरे का एक एग्जांपल देता हूँ, उससे आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक आपके पास एक बॉक्स बनाएंगे जिसके अंदर अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पर आपका एक और बॉक्स बनाऊंगा। तो यहाँ पर मैं एक और बॉक्स बना लेता हूँ। अब इसके अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, एक और बॉक्स बना लेता हूँ जिसके अंदर मैं आपके एलिमेंट डाल देता हूँ, जैसे वन आपके पास टू, ये मैंने एक एलिमेंट डाले हैं। और भी हम एलिमेंट को डाल सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पर देखिए वन, फिर उसके बाद टू एलिमेंट को यहाँ पर डाल रहा हूँ। फिर उसके बाद मैं इस वाले बॉक्स को मैं क्लोज कर देता हूँ। अब मैं क्या कर रहा हूँ, एक और यहाँ पर एक बॉक्स बना लेता हूँ और उसके बाद में मैं फिर से उसके अंदर वन एंड टू को यहाँ पे पास ऑन कर सकते हैं, फिर उसके बाद वन एंड टू को यहाँ पर पास ऑन कर सकते हैं। और उसके बाद में मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको क्लोज करना पड़ेगा और फिर मुझे एक बार फिर से इसको क्लोज करना पड़ेगा क्योंकि मुझे एक थ्री डायमेंशन एरे बनाना है। तो इस तरह से आपके पास एक थ्री डायमेंशन एरे बन चुका है। अब इस थ्री डायमेंशन एरे के अंदर बात करें कि इसकी Indexing आपके पास किस तरह से रहेगी, तो इसकी Indexing के लिए आपके पास सबसे पहले इसके लिए बात करेंगे, ये जो आपके पास बन रहा है, ये आपके पास ये जो ब्रैकेट बन रहा है, ये आप देख पा रहे हैं, ये आपके पास यहाँ से स्टार्ट होके यहाँ क्लोज हो रहा है और इसके साथ साथ ये जो ब्रैकेट है यहाँ से स्टार्ट होके आपके पास यहाँ पे क्लोज हो रहा है। इसके अंदर बात करें तो ये जो रो है ये आपके पास जीरो के लिए बनेगा और ये आपके पास क्या बनेगा, वन के लिए बनेगा। उसके बाद नेक्स्ट फिर से बात करते हैं यहाँ पर, तो नेक्स्ट के अंदर देखिए यहाँ पर आपके पास देखिए वन एंड आपके पास यहाँ पर टू और बन रहे हैं, इसके अंदर छोटे छोटे और ब्लॉक्स बन रहे हैं। इसके अंदर भी आपके पास यहाँ पर टू छोटे छोटे और ब्लॉक्स यहाँ पर बन रहे हैं। तो उसकी Indexing की बात करें तो आपके पास यहाँ पर जीरो एंड then आपके पास यहाँ पर बात करें तो इसकी वन रहने वाली है। अब एक रो की बात करें, एक पर्टिकुलर रो की बात करते हैं, तो उस पर्टिकुलर रो के अंदर आपके पास इसकी जो Indexing है वो आपके पास बात करें तो जीरो एंड then उसकी बात करें तो आपके पास वन रहने वाली है। तो कुछ इस तरह से आपके पास जो थ्री डायमेंशन एरे जो होता है उसकी Indexing रहने वाली है। अब देखिए इसकी प्रैक्टिकली हम करके देखते हैं कि किस तरह से आपके पास यहाँ पर थ्री डायमेंशन एरे को हम यहाँ पर Indexing देख सकते हैं। तो चलते हैं जुपिटर नोटबुक के अंदर और जुपिटर नोटबुक के अंदर जरा इसको समझते हैं कि किस तरह से होने वाला है। तो जुपिटर नोटबुक के अंदर हम आ चुके हैं और इसको यहाँ पर देख रहे हैं Indexing के बारे में। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे हेडिंग बना लेता हूँ Indexing के लिए। हेडिंग के ऊपर जाएंगे, then मैं ओके करूंगा। ये हमारी Indexing की आपके पास क्या बन चुकी है, एक हेडिंग बन चुकी है। अब Indexing की हेडिंग बनने के बाद अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले numpy लाइब्रेरी है उसको कॉल करेंगे, then उसके बाद में हम इसके ऊपर वर्क करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं numpy लाइब्रेरी को कॉल करूंगा, तो उसके लिए मुझे यहाँ पर इंपोर्ट फंक्शन का यूज करना है, इंपोर्ट यहाँ पर numpy को यूज करना है और numpy का एक एलियास बनाना है जिसके अंदर हमें np का यूज करेंगे, क्योंकि बार बार हम numpy का यूज नहीं करने वाले। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले मैं Indexing की बात करूं तो आपके पास वन डायमेंशन Indexing के बारे में समझाऊंगा। तो इस तरह के मुझे वन डायमेंशन एरे को एक क्रिएट करना पड़ेगा। तो वन डायमेंशन एरे को क्रिएट करते हैं तो उसके लिए एक वेरिएबल लेते हैं और वेरिएबल लेने के बाद यहाँ पर np dot एरे का यूज करेंगे जो कि एक numpy array बनाएगा और इसके अंदर मैं लिस्ट को पास कराता हूँ। उसके बाद हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि इसकी Indexing को कैसे देख सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट, और प्रिंट करके मुझे यहाँ पर 8 नंबर जो एलिमेंट है उसको यहाँ पर निकालना है, मतलब मुझे 8 नंबर एलिमेंट को गैस करना है। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, उसके Indexing का यूज करूंगा। जस्ट, अ, मैंने आपको यहाँ पे बताया कि इसकी जो Indexing है वो आपके पास कुछ इस तरह से रहती है। जैसे यदि मैं 9 की Indexing की बात करूँ तो ये रहेगी 0, फिर उसके बाद 8 की Indexing आपके पास 1, 7 की Indexing की बात करें 2 एंड 6 की Indexing आपके पास 3 रहने वाली है। और यदि मुझे 8 नंबर एलिमेंट को गेट करना है तो मैं उसकी Indexing के थ्रू गेट करूंगा। तो उसके लिए मुझे यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, आपको सबसे पहले यहाँ पे एक वेरिएबल जो आपका वेर नाम का वेरिएबल बना है उसको देना है। Indexing के लिए आपको यहाँ पर ब्रैकेट लगाना है, then आपके पास 8 को गेट करना है तो आपको 1 पास कराना है। और जैसे ही आप यहाँ पर रन करेंगे तो आपको देखिए यहाँ पर 8 को गेट कर पाएंगे। तो इस तरह से आपके पास क्या कर रहे हैं, इसकी Indexing दे रहे हैं। यदि मैं बात करूँ इसके नेगेटिव Indexing के बारे में तो आप नेगेटिव Indexing को भी पास करवा सकते हैं। तो जैसे यहाँ पर बात करते हैं इसकी नेगेटिव Indexing के बारे में, तो नेगेटिव Indexing आपके पास कुछ इस तरह से रहने वाली है। यहाँ पर बात करें तो इसके अंदर माइनस वन रहेगी एंड then यहाँ पर बात करते हैं माइनस टू एंड उसके बाद में माइनस का थ्री एंड यहाँ पर माइनस का जो फोर है ये आपकी Indexing रहने वाली है और ये कुछ इस तरह से आपके पास यहाँ पर सेट हो जाएगी। अब यदि मुझे 8 को गेट करना है वापस तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर प्रिंट लगाऊंगा। प्रिंट लगाने के बाद मैं यहाँ वेरिएबल को दूंगा, वेरिएबल के बाद उसकी Indexing दूंगा। जैसे 8 की Indexing की बात करें तो माइनस थ्री है और जैसे ही मैं प्रेस करता हूं तो देखिए यहाँ पर मेरे पास क्या आ चुका है, 8 को हम यहाँ पर गेट कर पा रहे हैं। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, numpy array के अंदर Indexing को यूज कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि numpy array के अंदर यदि टू डायमेंशन एरे होगा तो हम कैसे वर्क करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर हम क्या करें, एक टू डायमेंशन एरे को क्रिएट करते हैं। तो मैं var1 नाम से एक वेरिएबल बना रहा हूँ जिसके अंदर मैं np डॉट एरे जो फंक्शन है उसको कॉल करूंगा और उसके अंदर एक टू डायमेंशन एरे बनाऊंगा। तो मैं सबसे पहले एक ब्रैकेट, फिर उसके बाद एक और ब्रैकेट जिसके अंदर 1 2 3 4 देते हैं। एक काम करते हैं, इस बार एलिमेंट को थोड़ा चेंज करते हैं। इस बार 9 8, 7 दिया मैंने यहाँ पर, ये आपके पास एक एलिमेंट हो गया। उसके बाद फिर से आपको एक और ब्रैकेट के अंदर आपको पास ऑन कराना है। किसको पास कराते हैं, यहाँ पर 4 5 6 को पास करा देते हैं। तो ये आपके पास क्या हो गया, एक एरे क्रिएट हो चुका है। यदि इस एरे को मुझे प्रिंट करना है तो सबसे पहले मैं एरे को प्रिंट कराता हूँ। तो उसके लिए मैं वेर आपके पास 1 को यहाँ पर प्रिंट कराऊंगा और ये मुझे वेर 1 दिख रहा है। और इसकी डायमेंशन को भी चेक कर लेते हैं। तो मैं प्रिंट करूंगा, प्रिंट करने के बाद मैं वेर 1 दूंगा डॉट एन डिम फंक्शन को यहाँ पे लगाऊंगा, एंटर करूंगा तो उसकी डायमेंशन मुझे क्या दिखा रही है, 2 दिखा रही है। अब यहाँ पर मुझे इस 8 को गेट करना है तो 8 को गेट करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, तो उसके लिए देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, सबसे पहले मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे थोड़ा स्पेस दे देता हूँ ताकि मुझे एक स्पेस दिखा दे। फिर उसके बाद देखिए प्रिंट दिया और मैं यहाँ पे यूज करूंगा, मुझे गेट करना है 8 को, तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या दूंगा, सबसे पहले वेर वेर वन को दूंगा और वेर वन के बाद मैं इस तरह के आपका स्क्वायर ब्रैकेट बनाऊंगा। स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर सबसे पहले मुझे यहाँ पर क्या देना है, आपके पास इस रो का आपका एड्रेस। जैसे ये आपके पास क्या है, टू डायमेंशन एरे है, तो टू डायमेंशन एरे के अंदर मैंने आपको बताया कि पहले आपको क्या देना है, इसका एड्रेस देना है, आपको कौन सी नंबर ऑफ रो के अंदर जाना है। तो नंबर ऑफ रो आपके पास कितनी है, जीरो है, तो आपके पास नंबर ऑफ रो आप देंगे यहाँ पर जीरो। उसके बाद कॉमा, उसके बाद नंबर ऑफ रोज के अंदर हम अंदर जाने के बाद नंबर ऑफ एलिमेंट कौन सा है, जैसे यहाँ पर जीरो एंड वन आपके पास एलिमेंट है, तो उस तरह से हम यहाँ पर बात करेंगे तो नंबर ऑफ एलिमेंट आपके पास कौन सा है, वन है, तो आप वो वन देंगे। उसके बाद जैसे आप एंटर करेंगे तो देखिए आपके पास एट गेट हो गया। और यदि आप यहाँ पर इसको वन की जगह टू कर देते हैं, एंटर करते हैं, तो आपका सेवन आ जाता है। तो इस तरह से आप यहाँ पर टू डायमेंशन जो एरे बनी हुई है उस टू डायमेंशन एरे के अंदर से आप क्या कर सकते हैं, वैल्यू को गेट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर यदि हमारे पास थ्री डायमेंशन एरे है तब हम यहाँ पर क्या करेंगे, तो उसके लिए सबसे पहले मुझे यहाँ पर एक थ्री डायमेंशन एरे को क्रिएट करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर वेर टू के नाम से एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ जिसके अंदर थ्री डायमेंशन एरे को क्रिएट करूंगा। तो np डॉट यहाँ पर एरे फंक्शन का यूज करेंगे और एरे फंक्शन के अंदर हम थ्री डायमेंशन एरे को क्रिएट करेंगे। पहले एक ब्लॉक्स लगाना है, उसके बाद एक और ब्लॉक्स लगाना है, क्योंकि हम इस तरह के आपको एक क्रिएट करना चाहते हैं। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, पहले ब्लॉक्स, दूसरा ब्लॉक्स, उसके बाद तीसरे ब्लॉक्स के अंदर आपको देना है वन कॉमा टू प्लस लिटरली हमको ये देना है। उसके बाद में इसी के अंदर यदि मैं और पास ऑन कराना चाहता हूँ तो वो भी मैं यहाँ पे करा सकता हूँ। अभी मेरे पास थ्री डायमेंशन एरे तैयार हो रहा है। ओके, तो देखिए आपने क्या किया है, यहाँ पर सबसे पहले एक बॉक्स लगाया, उसके बाद आपको एक दूसरा बॉक्स लगाना है और दूसरे ब्लॉक्स के अंदर आप यदि और मल्टीपल ब्लॉक्स लगाना चाहते हैं तो वो भी आप लगा सकते हैं। तो अभी हम यहाँ पर आपके पास यहाँ पर ब्लॉक्स लगा रहे हैं, तो एक और ब्लॉक्स लगाते हैं वन कॉमा टू, ये आपके पास बन गया। एक्चुअल में वैसे तो ये आपके पास थ्री डायमेंशन एरे है, तो थ्री डायमेंशन एरे को आप यहाँ पर डायरेक्टली इस तरह से यूज कर सकते हैं। तो यदि मैं इसको प्रिंट कराता हूँ, जैसे यहाँ पर मैं प्रिंट कराऊँ और प्रिंट कराने के बाद मैं यहाँ पर वेर टू को प्रिंट कराऊंगा और उसके बाद में यहाँ पर इसकी डायमेंशन को चेक करूंगा। तो प्रिंट यहाँ पे क्या करूंगा, वेर टू की डायमेंशन, तो वेर टू डॉट एन डिम का यहाँ पे यूज करूंगा और एंटर करूंगा। तो देखिए आपका ये थ्री डायमेंशन एक एरे क्रिएट हो चुका है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। अब मान लीजिए यहाँ पर मैं कर रहा हूँ डेटा को चेंज करता हूँ, फिर उसके बाद मुझे कोई डेटा गेट करना है तो मैं उसको गेट करूंगा। तो जैसे मैंने यहाँ पर सिक्स दिया और इसको हटा के मुझे सेवन दे दिया।
अब ये मैं इसको रन करूंगा तो मेरे पास कुछ इस तरह का आपके पास एक एरे बन जाएगा। अब इस एरे में से मुझे सेवन नंबर एरे को गेट करना है या सिक्स नंबर एरे को गेट करना है, तो मैं कैसे गेट करूंगा? तो उसके लिए देखिए सबसे पहले यहाँ पर मैं कर रहा हूँ एक स्पेस दे देता हूँ, फिर उसके बाद में मैं प्रिंट दूंगा और प्रिंट देने के बाद में हम यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पे वेरिएबल का नाम लिखेंगे, तो जो कि हमारे पास वेर टू, उसके बाद आपको राउंड ब्रैकेट पास कराना है और उसके बाद अब आपको नंबर वाइज नंबर चलना है। सबसे पहले आपके पास क्या आएगा, यहाँ पर आपके पास ये जो आपका एरे सेट चल रहा है इस एरे सेट के अंदर जाना है। तो ये एरे सेट कौन से नंबर पे है, आपके पास जीरो नंबर पे है, तो आपको देना जीरो कॉमा, उसके बाद आपके पास, इसके बाद आपके पास दो अंदर छोटे छोटे और एरे बने हुए हैं जिसके अंदर आपके पास वन कॉमा टू है और सिक्स कॉमा सेवन है, तो उस तक पहुंचना है आपको। तो जैसे मुझे यहाँ पर क्या करना है, सेवन को गेट करना है, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसके अंदर वन को पास कराना पड़ेगा, क्योंकि ये आपके पास क्या है जीरो नंबर पे है और ये आपके पास क्या है वन नंबर पे है। यदि मैं इसको आपको प्रैक्टिकली दिखाऊं यहाँ पर किस तरह से होगा ये, तो ये आपके पास कुछ इस तरह से बना हुआ है। जस्ट हम बात करें यहाँ पर तो देखिए सबसे पहले आपके पास ये ब्रैकेट है, उसके बाद एक और ब्रैकेट है और उसके बाद आपके पास वन और यहाँ पर टू है, वन एंड टू है, और उसके बाद नीचे भी आपके पास क्या है, आपके पास सिक्स और सेवन है यहाँ पर, ओके। और उसके बाद में आपके पास यहाँ पर एक और ब्रैकेट है और एक और ब्रैकेट है। ये आपके पास कुछ इस तरह से है जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। अब मुझे यहाँ पर इस सेवन तक पहुंचना है, तो सेवन तक पहुंचने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, इस वाले एरे का आपको कोड देखना है। तो इस वाले एरे का आपके पास यहाँ पे Indexing की बात करें तो ये जीरो है, क्योंकि इसके अंदर आप मल्टीपल एरे नहीं है, तो ये आपके पास कितना है, जीरो है। उसके बाद में आपने यहाँ पर जैसे इसका नाम है आपके पास यहाँ पर वेर टू है, तो यहाँ पर आपके पास आ गया वेर टू, और इसके अंदर आपने क्या दिया, यहाँ पर जीरो दिया, जो कि आपके पास क्या है, इस वाले ब्रैकेट को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब उसके बाद में आपके पास इसके अंदर भी आपके पास दो मल्टीपल एरे है, और उसके लिए बात करें तो ये जीरो नंबर पर है और ये जो है वो आपके पास कितने नंबर पे है, वन नंबर पे है। तो आपको कहाँ जाना है, वन नंबर के अंदर मूव करना है। तो ये आप क्या कर पाएंगे, इस वाले एरे के अंदर पहुंच पाएंगे। और इस वाले एरे के अंदर भी आपके पास क्या है, सिक्स नंबर और सेवन नंबर दो है आपके पास यहाँ पर। तो आपको कहाँ पे चलना है, सेवन नंबर पे चलना है। तो ये आपके पास किसमें है, वन पे है, तो यहाँ पे आपको वन देना पड़ेगा। तो इस तरह से आपके पास एक एड्रेस मिल जाएगा, उस एड्रेस के थ्रू आप क्या पहुंच पाएंगे, यहाँ पर सेवन नंबर तक गेट कर पाएंगे। तो जैसे आप यहाँ पर वन देते हैं और एंटर करते हैं तो देखिए आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं, सेवन को गेट कर रहे हैं। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, अपने जो एरे है उस एरे की Indexing को दे सकते हैं। तो I think clear समझ में आ रहा होगा यहाँ पर कि किस तरह से एरे की Indexing को दिया जाता है। अब हम बात करते हैं एरे के यहाँ पर Slicing के बारे में बात करते हैं कि एरे की Slicing कैसे करनी है।
तो देखिए स्लाइसिंग के लिए सबसे पहले मैं आपको एक एरे बताता हूँ यहाँ पर कि ये हमारा एक एरे है। तो ये हमारा एक एरे सेट है जिसके अंदर वन टू थ्री फोर और फाइव आपके पास डेटा है। अब आप चाहते हैं इसकी स्लाइसिंग करना। स्लाइसिंग करने का मतलब यहाँ पर यह है कि आप इस एरे में से कोई एक पर्टिकुलर डेटा सेट को ही लेना चाहते हैं। जैसे मैं चाहता हूँ यहाँ पर टू से लगाकर फोर तक का जो भी डेटा है वो मुझे मिल जाए, तो इसे हम बोलते हैं एरे की स्लाइसिंग। अब देखिए स्लाइसिंग कैसे करनी है तो उसकी जरा बात करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम इसके इंडेक्स नंबर की बात करते हैं कि इंडेक्स नंबर हमें क्या क्या दे रखा है। तो इसका इंडेक्स नंबर आपके पास होगा जीरो, एंड मैं आपको लिख देता हूँ, आपके पास इसको इंडेक्स नंबर से बोल रहे हैं जीरो वन टू थ्री और फोर, ये आपके पास क्या है, इसके इंडेक्स नंबर है। अब आपको क्या करना है, आपको इसकी स्लाइसिंग करनी है। तो सबसे पहले ये जो एरे है वो एरे किसके अंदर सेट है, तो मैंने बोला यहाँ पर ये आपके पास एक्स एक वेरिएबल है, उस वेरिएबल के अंदर ये एरे सेट है। तो आप क्या लिखेंगे, एक्स लिखेंगे और एक्स के बाद आप यहाँ पर आप इस तरह से ब्रैकेट लगा देंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पे वैल्यू पास करवानी होती है। अब आपको यहाँ पर वैल्यू कैसे पास करानी है, तो सबसे पहले आपके पास आएगी यहाँ पर स्टार्ट वैल्यू, जो भी आपको स्टार्टिंग देना है उसका स्टार्टिंग का इंडेक्स नंबर देना पड़ेगा। फिर उसके बाद में आपके पास आएगा कॉलन, फिर उसके बाद आएगा स्टॉप। अब देखिए जो भी आप स्टॉप वैल्यू दे रहे हैं, जैसी जैसे मैं मानता हूं यहाँ पर कि मैं यहाँ पर टू से लगाकर फोर को गेट करना है मुझे, तो मुझे स्टार्टिंग वैल्यू यहाँ पर वन देनी पड़ेगी और स्टॉप वैल्यू मुझे क्या देनी पड़ेगी, फोर देनी पड़ेगी। तब जाके मुझे यहाँ पर क्या मिलेगा, यहाँ पर स्टॉपिंग पॉइंट मिलेगा। मतलब आपका स्टार्ट और स्टॉप देना है आपको यहाँ पर। और उसके बाद में आपके पास आएगा यहाँ पर स्टेप, मतलब आप यहाँ पर कितने स्टेप के साथ यहाँ पर जंप करवाना चाहते हैं। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, स्लाइसिंग के पैरामीटर दे सकते हैं, जिससे आप क्या कर सकते हैं, इसकी स्लाइसिंग कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपका जो एरे है, इस एरे के अंदर आप यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट वे से आप इसकी स्लाइसिंग कर सकते हैं। तो वो सारी यहाँ पर हम बात करेंगे। इसके साथ साथ टू डी एरे होता है, जब हमारे पास टू डायमेंशन एरे होता है तो टू डायमेंशन एरे की हम स्लाइसिंग कैसे कर सकते हैं वो भी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो देखिए ये स्टार्ट स्टॉप और स्टेप जो है इसको वन बाय वन समझते हैं यहाँ पर। तो फिर बात करते हैं स्लाइसिंग के बारे में। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक हेडिंग बना लेता हूँ स्लाइसिंग के नाम से। तो मैंने यहाँ पर क्या की है, हेडिंग बना दी है। इसके लिए यहाँ पर जाएंगे, हेडिंग के ऊपर क्लिक करेंगे, देन ओके, और मैं इसको रन कर देता हूँ। तो ये हमारी हेडिंग बन चुकी है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, वन डायमेंशन एक एरे को क्रिएट करेंगे। तो देखिए वन डायमेंशन एरे को क्रिएट करना है तो उसके लिए मुझे इंपोर्ट लगाना पड़ेगा। इंपोर्ट क्या करना है, numpy करना है, और इसका एक एलियास बना लेता हूं जिसका नाम मैं रखूंगा एनपी। उसके बाद में हम यहाँ पर एक एरे को क्रिएट करेंगे। तो एरे को क्रिएट करना है तो उसके लिए मैं वेरिएबल बना लेता हूँ। वेरिएबल बनाने के बाद उसके बाद में हम लिखेंगे none np dot array array, और इस एरे के अंदर मैं एक लिस्ट पास कराऊंगा जिसके अंदर मैं डेटा सेट को देने वाला हूँ तो ये मैंने डेटा दे दिया। अब उसके बाद में हम इस डेटा को प्रिंट कराएंगे, तो मैं लिख देता हूँ प्रिंट कि मुझे यहाँ पर वन डायमेंशन एरे मिला तो है, मिला कि नहीं मिला। तो एंटर करते ही देखिए यहाँ पर मेरा एक वन डायमेंशन एरे क्रिएट हो चुका है। अब उसके बाद में एक प्रिंट ब्लैंक दे देते हैं ताकि एक स्पेस मिले मुझे, तो ये मुझे एक स्पेस देता है, मतलब दो लाइनों के बीच में मुझे स्पेस देने के लिए काम आएगा। अब इसके बाद में हम यहाँ पर क्या करना चाहते हैं, मैं चाहता हूँ यहाँ पर टू से लगाकर जो फाइव तक का जो डेटा है वो मुझे गेट करना है। तो देखिए टू से लेकर फाइव तक का जो डेटा है वो आपको गेट करना है, तो उसके लिए पहले आपको इंडेक्स नंबर पता होने चाहिए। तो इंडेक्स नंबर लिख देते हैं zero comma one comma two comma three comma four five six. तो ये मैंने इसके क्या लिख दिया, इंडेक्स नंबर लिख दिए। अब इसके बाद में स्लाइसिंग की बात करूं मैं यहाँ पर, तो देखिए स्लाइसिंग के अंदर आपके पास स्टार्ट, स्टॉप और स्टेप पॉइंट आते हैं। तो देखिए स्टार्टिंग पॉइंट आपको कहाँ देनी है, स्टैंड आपके पास यहाँ पर एंड पॉइंट कहाँ देना है, मतलब स्टॉप पॉइंट कहाँ देना है, और उसके बाद स्टेप कैसे देना है वो यहाँ पर बात करेंगे। तो उसके लिए देखिए आपको लगाना है आपका पहले वेरिएबल का नाम। तो मैं यहाँ पर क्या चाह रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि आपका जो डेटा है वो टू टू आपके पास कहाँ तक, फाइव तक का जो डेटा है वो आपको मिल जाए। उसके बाद के लिए हम बात कर रहे हैं, तो इसके लिए पहले आपको लगाना है वेर, उसके बाद आपको यहाँ पर देना है स्टार्टिंग पॉइंट। स्टार्टिंग पॉइंट आपके पास कौन सा है, जैसे मेरे को टू से करना है तो उसका इंडेक्स वैल्यू कितना है, वन है, वो देना है। फाइव तक गेट करना है तो उसकी इंडेक्स वैल्यू फोर है, लेकिन आपको क्या देनी है, फाइव देनी है, क्योंकि आपका जो स्टॉप पॉइंट है वो स्टॉप पॉइंट आपको यदि वहां पे रोकना है तो उससे प्लस वन आपको देना पड़ेगा, ताकि वो एन माइनस वन वैल्यू तक क्या करे, रन करे। तो ये आपको देना है, और जैसे ही आप यहाँ पर रन करेंगे तो देखिए टू से लगाकर मेरा फाइव तक का जो भी डेटा है वो मिल चुका है। यदि मैं यहाँ पर फाइव का इंडेक्स नंबर दे देता, फाइव का इंडेक्स नंबर फोर है, यदि मैं फोर दे देता तो फिर ये क्या करता, फोर का डेटा देता। मतलब ये क्या करता है, एन प्लस वैल्यू का इंडेक्स नंबर आपको देना होता है, या फिर एन माइनस वैल्यू तक आपको यहाँ पर लाके देता है। इसका मतलब ये होता है। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ रहा होगा कि किस तरह से आप यहाँ पर डेटा गेट कर सकते हैं। तो मुझे four two five, two two five चाहिए, तो इसके लिए मुझे यहाँ इंडेक्स नंबर फाइव देना पड़ेगा। तो इस तरह से आप यहाँ पर ला सकते हैं। अब यदि मैं यहाँ पर चाह रहा हूँ कि मुझे यहाँ पर स्लाइसिंग करनी है, स्लाइसिंग मैं चाहता हूँ टू से लगाकर एंड तक की जितनी है वो सारी स्लाइसिंग हो जाए। मतलब मैं स्टार्टिंग से नहीं करना चाहता, मैं चाहता हूँ टू नंबर से स्टार्ट हो और सेवन नंबर तक का जितना भी डेटा है वो मैं लेके आ जाऊँ। तो उसके लिए आपको स्टार्टिंग पॉइंट देना पड़ेगा और एंडिंग पॉइंट देने की जरूरत नहीं है, मतलब स्टार्ट देना है आपको, स्टॉप देने की जरूरत नहीं है। तो देखिए यहाँ पर मैं क्या करना चाहता हूँ, टू टू एंड तक की बात करूँ यहाँ पर कि भाई मुझे टू से लेके एंड तक चाहिए डेटा, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, तो उसके लिए आपको सबसे पहले आपको वेर लगाना है। वेर लगाने के बाद आपको ये ब्रेसेस लगाना है। उसके बाद में आपको देखिए टू का इंडेक्स नंबर कितना है, वन देना है, कॉर्नर लगा के छोड़ देना है, बस यही आपको काम करना है। तो ये क्या करेगा, आपका स्टार्ट से लगाकर एंड तक का जितना भी है डेटा उसको आपको लाके दे देगा। तो ये देखिए आपके पास क्या हो गया, यहाँ पर टू टू एंड के अंदर मैं बात करूं तो देखिए टू से लगाकर सेवन तक का जितना भी डेटा है वो आपको यहाँ पर मिल चुका है। अब यदि मैं चाह रहा हूं यहाँ पर वन से लगाकर फाइव तक का डेटा मुझे मिल जाए, यदि मैं चाह रहा हूँ वन से लगाकर फाइव तक का डेटा मिल जाए तो मुझे यहाँ पर वन की स्टार्टिंग आपके पास इंडेक्स नंबर देने की जरूरत नहीं है। इसकी जगह भी मैं यहाँ पर एक अल्टरनेटिव लगा सकता हूँ। जैसे यहाँ पर मैं बात करूँ कि प्रिंट लगाया और उसके बाद में start point two, start point two कहाँ तक जाना है मुझे, फाइव तक जाना है। तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, उसके लिए सबसे पहले आपको लगाना है वेयर, वेयर लगाना है, फिर आपको ये ब्रैकेट लगाने हैं और उसके बाद में आपको कॉलन लगाना है और फाइव का इंडेक्स नंबर क्या है, फोर है, तो अब उसका इंडेक्स नंबर चेंज करके मुझे क्या देना पड़ेगा, फाइव देना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे फाइव दे देता हूँ। देखिए इंडेक्स नंबर और नंबर के अंदर कंफ्यूज ना होए, इसकी जगह यदि आप चाहें तो नंबर को चेंज भी कर सकते हैं। जैसे मैं चाहता हूँ नाइन और उसके बाद में इस नंबर को चेंज कर देता हूँ एट, एट के बाद यहाँ पर सेवन, सेवन के बाद में सिक्स, सिक्स के बाद यहाँ पर फाइव, फाइव के बाद मैं दे रहा हूँ फोर, फोर के बाद यहाँ पर दे रहा हूँ थ्री। तो जैसे ही आप यहाँ पर देंगे, एंटर करेंगे, तो ये आपके पास देखिए स्टार्ट टू आपके पास क्या हो चुका है यहाँ पर फाइव नंबर, फाइव नंबर मतलब क्या हो गया आपके पास, यहाँ तक का जो डेटा है वो आपको मिल चुका है, क्योंकि आपने उसका इंडेक्स नंबर फोर नहीं दिया है, आपने उसका इंडेक्स नंबर क्या दिया है, फाइव दे दिया, मतलब फाइव वन प्लस करते हुए दिया है। तो वन प्लस करते हुए देने पर आपके पास वो जो वैल्यू है उस तरह से आपको मिल जाएगी। और जैसे ही रन करेंगे तो आपके पास इस तरह से आपको डेटा मिल जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं nine eight seven six five और यहाँ पर भी nine eight seven six five तक का डेटा आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपने स्टार्ट दिया, स्टॉप दिया और यहाँ पर स्टार्ट टू एंड देखा, एंड टू आपने कहा देखा, अपने पास यहाँ पर स्टॉप पॉइंट देखा। अब बात करते हैं स्टेप के बारे में कि स्टेप कैसे दे सकते हैं। जैसे मैं चाह रहा हूं यहाँ पर कि मेरा जो डेटा है वो डेटा एक एक जंप करते हुए मिले, जैसे नाइन सेवन फाइव उसके बाद थ्री, इस तरह से डेटा मुझे जो है वो जंप करते हुए मिले, तो उसके लिए मुझे क्या देना पड़ेगा, यहाँ पर आपके पास स्टॉप पॉइंट भी देना पड़ेगा। तो अब हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, स्टॉप पॉइंट के बारे में। तो प्रिंट कर देते हैं, प्रिंट में क्या लिखूंगा, यहाँ पर स्टॉप पॉइंट के बारे में बात कर रहे हैं कि यहाँ पर यदि मैं स्टॉप पॉइंट दूं तो क्या होगा। तो स्टॉप पॉइंट आपको किस तरह से देना है, जैसे सबसे पहले आपको लगाना है वेयर और उसके बाद इस तरह से ब्रैकेट लगाना है। अब देखिए आप स्टार्ट टू एंडिंग पॉइंट तक जाना चाहते हैं, start point to ending point तक जाना चाहते हैं, लेकिन एक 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 जंप करते हुए जाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि स्टार्टिंग का इंडेक्स नंबर और एंडिंग का इंडेक्स नंबर नहीं देना चाहते हैं, तो उसके लिए आप क्या लगाएंगे, आप डबल कॉलन आपको लगाना है। डबल कॉलन लगाने के बाद में यहाँ पर देखिए आपको कोई भी वैल्यू पास नहीं करवानी है। अब देखिए डबल कॉलन लगाने के बाद में आपको कितने का स्टेप चाहिए, तो देखिए नॉर्मली तो आपके पास वन वन का स्टेप है, जैसे आपके पास नाइन से एट जाना है तो वन का स्टेप है, फिर एट से सेवन जाना है तो वन का स्टेप है। यदि आपको एक एक जंप करते जाना है तो यहाँ पे आपको टू पास कराना पड़ेगा। जैसे ही आप यहाँ पर टू पास करा के रन करते हैं तो देखिए आपके पास डेटा आपके पास आ चुका है, जिसके अंदर क्या है नाइन सेवन फाइव एंड थ्री, मतलब आपका जो डेटा है वो आपके पास क्या हुआ, एक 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 स्टेप करते हुए मिला। अब यदि यहाँ पर को आप कोई वैल्यू पास करा देते हैं, जैसे मैं यहाँ पर वन दे देता हूँ, और उसके बाद मैं मैं यहाँ पर आपका इंडेक्स नंबर फाइव दे देता हूँ। तो ये क्या करेगा आपके पास यहाँ पर वन टू फोर नंबर इंडेक्स तक का जो डेटा है उसके अंदर आपको एक एक जंप करते हुए मिलेगा। जैसे मैं इसको रन करता हूँ तो देखिए इसके अंदर आपको एट मिला, जैसे वन पे आपके पास क्या है एट है, फिर इसने टू को जंप किया और उसके बाद आपके पास क्या आया यहाँ पर सिक्स वाला यहाँ पर डेटा है जिसका इंडेक्स नंबर क्या है थ्री है। फिर इसके बाद आपको यहाँ पर कहाँ तक चलना था, फाइव तक चलना था, तो ये फाइव का डेटा इंक्लूड नहीं है तो फोर तक चलना था, तो फोर वैसे भी उसका पार्टीशन नहीं है। यदि यहाँ पर मैं सिक्स कर देता था तो उसके बाद में आपका जो फोर वाला जो डेटा है, जो फाइव नंबर पे जो इंडेक्स नंबर पे जो डेटा है वो भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, वन डायमेंशन आपके पास एरे है उसकी आप यहाँ पर स्लाइसिंग कर सकते हैं। अब देखिए स्लाइसिंग आपको अलग-अलग मेथड के थ्रू मैंने बताई है जिसके थ्रू आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। अब यदि हमारे पास टू डायमेंशन एरे आ जाए तो टू डायमेंशन एरे की आप स्लाइसिंग कैसे कर सकते हैं, तो उसके बारे में जरा देखते हैं। तो देखिए मैं टू डायमेंशन, देखिए जरा मैं यहाँ पर टू डायमेंशन एरे के बारे में बात करूं तो टू डायमेंशन एरे आपके पास किस तरह से होता है। जैसे मैंने यहाँ पर एक टू डायमेंशन एरे बना रहा हूं जिसके अंदर मैं दो डेटा सेट को लूंगा। जैसे ये एक लिया जिसके अंदर मैंने दिया यहाँ पर नाइन एट, आ, उसके बाद में आपके पास आ गया। उसके लिए सबसे पहले आपका ये जो रो है इस रो का इंडेक्स नंबर आपको देना पड़ेगा। जैसे मैं इस रो का इंडेक्स नंबर की बात करूं तो ये जीरो है, इस रो के इंडेक्स नंबर की बात करूं तो ये क्या है आपके पास वन है। तो आपको क्या लिखना है आपका, जैसे ये मान लेते हैं ये आपके पास एक्स के अंदर आपके पास है, आपके पास एक्स के अंदर ये आपके पास एरे बना हुआ है, तो आप एक्स लिखेंगे, उसके बाद इस तरह से ब्रैकेट लगाएंगे। देन उसके बाद में आपको इंडेक्स नंबर पास कराना है, पहले किस रो के अंदर जाना चाहते हैं। जैसे मैं चाह रहा हूं आपके पास इस रो के अंदर जाना है तो इसके अंदर आपने लगाया जीरो, फिर कॉमा, उसके बाद में आपको यहाँ पर देना है इनका इंडेक्स नंबर। तो इनका इंडेक्स नंबर क्या होगा यहाँ पर, तो जीरो वन टू एंड थ्री। तो आपको क्या देना है यहाँ पर, तो आपको लगाना है वन कॉलन आप लगा सकते हैं। फिर उसके बाद आप यहाँ पर इसे बंद कर देंगे तो इस तरह से आपके पास ये जो डेटा है एट सेवन सिक्स वाला जो डेटा है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ रहा होगा यहाँ पर किस तरह से करना है। तो इसको जरा यहाँ पर एक प्रैक्टिकली देख लेते हैं कि किस तरह से आप इसकी स्लाइसिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, आपके पास एक टू डायमेंशन एरे को क्रिएट करता हूँ। तो उसके लिए एक वेर वन नाम से मैं एक वेरिएबल बना रहा हूँ जिसके अंदर मैं np डॉट एरे फंक्शन को यूज करूंगा और उसके अंदर फिर मैं क्या करूंगा, आपके पास एक लिस्ट पास कराऊंगा और लिस्ट के अंदर मल्टीपल डेटा पास कराएंगे, जैसे one comma two comma three comma four comma five ये मैंने दिया है आपके पास। फिर उसके बाद कॉमा लगाते हुए फिर से मैं एक लिस्ट पास कराऊंगा जिसके अंदर nine comma eight comma seven comma six और देखिए आपके पास फाइव डेटा है तो सिक्स के बाद आपको फाइव देना पड़ेगा। एंड नेक्स्ट बात करें एक और यहाँ पर पास करवा देते हैं कि जैसे आपके पास इलेवन हो गया, ट्वेल्व हो गया, थर्टीन, फोर्टीन एंड फिफ्टीन, ये डेटा सेट मैंने पास करा है। उसके बाद यदि हम देख रहे हैं कि ये एरे आपके पास टू डायमेंशन है या नहीं बना है तो उसके लिए आप क्या करेंगे, प्रिंट करेंगे और प्रिंट किसको करना है, आपको वेर वन को करना है। और जैसे आप एंटर करेंगे तो देखिए आपका टू डायमेंशन एक एरे तैयार हो चुका है।
अब जैसे कि मुझे यहाँ पर क्या करना है, इस nine eight seven six five में से चलना है और इसमें से एट टू आपके पास फाइव तक का जो डेटा है वो मुझे चाहिए। तो उसमें से आप यहाँ पर इसको गेट कर सकते हैं। कैसे करने वाले हैं, तो आपको पहले मैं एक प्रिंट ब्लैंक दे देता हूँ। उसके बाद में मैं चाह रहा हूँ यहाँ पर आपके पास प्रिंट करते हुए यहाँ पर आपके पास एट टू एट टू आपके पास कहाँ तक, फाइव तक का जो डेटा है वो मुझे गेट करना है, तो वो मुझे यहाँ पर चाहिए। के लिए मैंने लिख दिया यहाँ पर एक स्ट्रिंग। स्ट्रिंग के बाद में आपको यहाँ देना है वेर वन और इस तरह से ब्रैकेट लगाने हैं। उसके बाद में आपको पहले उस वैल्यू, उसके इंडेक्स नंबर पे पहुंचना है। तो उसका इंडेक्स नंबर क्या है यहाँ पर वन है। मतलब मैं इस ब्रैकेट के इंडेक्स नंबर की बात करूं तो इसका इंडेक्स नंबर क्या है, इस रो के अंदर बात करूं तो इसका इंडेक्स नंबर क्या है आपके पास वन है। तो वहां तक आपको पहुंचना है। उसके बाद में आपको क्या देना है, वैल्यू देनी है कि कहां से कहां तक जाना है। तो देखिए इस रो के अंदर पहुंचने के बाद नाइन का इंडेक्स नंबर क्या आ जाएगा यहाँ पर आपके पास, यहाँ हो जाएगा zero, then one, then two, then three, then four. तो यहाँ पर आपके पास क्या है इंडेक्स नंबर, एट का इंडेक्स नंबर आपके पास वन है, तो मैंने वन दिया, देन कॉलन दे दिया। और फिर मैं क्या करता हूँ, इस प्रोग्राम को रन करता हूँ। तो देखिए आपके पास क्या आ रहा है यहाँ पर एट सेवन सिक्स और फाइव आपके पास आ चुका है। एट सेवन सिक्स और फाइव आपको मिल चुका है। यदि यही चीज मैं इसको चेंज कर देता, जैसे मैं टू दे देता तो टू देने पर क्या होता, ट्वेल्व से लगाकर थर्ड फिफ्टीन तक का जो डेटा है वो आपको मिल जाता। तो जैसे करेंगे यहाँ पर देखिए ट्वेल्व से लगाकर फिफ्टीन तक का जो डेटा है वो आपको यहाँ पर मिल गया है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, अपना जो डेटा है वो आप यहाँ पर गेट कर सकते हैं स्लाइसिंग मेथड के थ्रू। तो ये हमने यहाँ पर देखा वन डायमेंशन एरे के अंदर कैसे काम होता है, टू डायमेंशन एरे के अंदर कैसे काम होता है, थ्री डायमेंशन एरे के अंदर आपके पास क्या होगा, यहाँ पर आपके पास कॉमा लगाते हुए यहाँ पर आपके पास सबसे पहले आपके पास फर्स्ट इंडेक्स नंबर देना है, देन उसके बाद सेकंड इंडेक्स देना है, फिर उसके बाद वैल्यू के अंदर जाते हुए आपको काम करना है। इस तरह से आप यहाँ पर थ्री डायमेंशन एरे के अंदर भी वर्क कर सकते हैं, कॉमा कॉमा लगाते हुए काम करना है। तो I think I hope so clear समझ में आ गया होगा कि किस तरह से आप यहाँ पर स्लाइसिंग कर सकते हैं और इसके साथ साथ कैसे आप यहाँ पर Indexing का यूज कर सकते हैं। आज हम बात करने वाले हैं इटरेशन प्रोसेस के बारे में कि NumPy के अंदर इटरेशन कैसे किया जा सकता है और इसके डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन के बारे में भी हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो पहले हम यहाँ पर नॉर्मली समझते हैं कि इटरेशन प्रोसेस होता क्या है, फिर इसके कुछ फंक्शन के बारे में भी हम बात करेंगे, उसको बहुत ही ज्यादा डीपली देखने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर बात करते हैं कि हमारे पास एक एरे क्रिएट है। जैसे मैं एक एरे बना लेता हूँ जिसके अंदर मैं डेटा रख रहा हूँ यहाँ पर nine eight seven six five four and three, और उस एरे का नाम मैंने यहाँ पर एक्स रख रखा है। अब मैं इस एरे के बारे में बात करता हूं कि इस एरे को मुझे इटरेट करना है। इटरेट करने का मतलब यहाँ पर होता है कि आप किसी भी एरे को या लिस्ट को आप क्या करते हैं, ब्रेक करते हैं। एक एक एलिमेंट को क्या करते हैं, अलग अलग करते हुए आप यहाँ पर स्टडी करते हैं। अब उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, तो उसके लिए आपको फॉर लूप की जरूरत पड़ती है। उस फॉर लूप का यूज करते हुए आप उसे इटरेट कर सकते हैं।
अब कैसे करना है, तो मैं यहाँ पे लगाऊंगा फोर, उसके बाद आई इन। अब यहाँ पर आपको क्या दे सकते हैं, रेंज फंक्शन का यूज करते हुए Indexing का यूज कर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली उस वेरिएबल को दे सकते हैं जिस वेरिएबल के अंदर आपका डेटा है। जैसे मैंने यहाँ पर एक एक्स वेरिएबल बना रखा है जिसके अंदर ये एरे है, तो मैं यहाँ पे एक्स को पास लगाऊंगा, देन कॉलन लगाना है। कॉलन लगाने के बाद यहाँ पे आपको एक इंडेंटेशन मिलेगा। ये एक इंडेंटेशन गैप होने के बाद आप यहाँ पर प्रिंट लगाना है और प्रिंट के अंदर आपको आई पास कराना है। अब जैसे ही आप इसका आउटपुट देखेंगे तो आउटपुट आपको मिलेगा यहाँ पर nine eight seven six five four और उसके बाद थ्री मिल जाएगा। तो इस तरह से आपका जो डेटा है वो सारा क्या हो चुका है, अलग-अलग हो चुका है। तो इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, इटरेशन प्रोसेस बोलते हैं। अब इस इटरेशन प्रोसेस को हम यहाँ पर परफॉर्म करते हैं, तो उसके लिए चलते हैं जुपिटर नोटबुक के अंदर, जहां पे हम वन डायमेंशन एरे और टू डायमेंशन एरे के अंदर इटरेशन कैसे कर सकते हैं उसको यहाँ पर समझेंगे। तो देखिए आपको इटरेशन करना है, तो इटरेशन करने से पहले मैं यहाँ पे क्या बनाऊंगा, एक हेडिंग बनाऊंगा। तो यहाँ पर हम हेडिंग बना लेता हूँ इटरेशन की। तो इटरेशन की मैंने यहाँ पर हेडिंग बना रहे हैं, इसके बजाय रहे हैं हेडिंग के ऊपर क्लिक करेंगे, देन ओके. तो ये मेरी इटरेशन के क्या बन गई, हेडिंग बन चुकी है। अब उसके बाद सबसे पहले एक एरे क्रिएट करना है। एरे क्रिएट करने से पहले हमें numpy को कॉल करना पड़ेगा, मतलब इंपोर्ट कराना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं लगाऊंगा इंपोर्ट numpy as np। ये मैंने यहाँ पे क्या किया, हमारी जो फाइल है उसको इंपोर्ट किया। अब इसके अंदर वन डायमेंशन एरे को देते हैं। तो वन डायमेंशन एरे बनाना है तो उसके लिए मैं एक वेरिएबल बना लेता हूँ वेर नाम से। उसके अंदर मैं np डॉट एरे का यहाँ पे यूज करूंगा और इस एरे के अंदर मैं अपनी यहाँ पे क्या करूंगा, लिस्ट पास करा दूंगा, जिसके अंदर नाइन कॉमा एट कॉमा आपके पास बात करें सिक्स कॉमा फाइव कॉमा फोर, ये मैंने डेटा डाल दिया। अब मुझे इसको इटरेट कराना है। इटरेट कराने के लिए आप क्या करेंगे, फोर लूप का आपको यूज करना है। तो फोर, फिर उसके बाद आई इन और उसके बाद आपको वेर देना है। वेर मतलब आपके पास यहाँ पर जिस वेरिएबल के अंदर आपने ये डेटा रख रखा है। तो उससे पहले मैं एक बार क्या करता हूँ, प्रिंट करा देता हूँ। प्रिंट किसको कर रहा है, यहाँ पर वेर को करवा देता है कि प्रिंट वेर का आउटपुट मुझे क्या देखने को मिलेगा, और उसके बाद प्रिंट ब्लैंक भी दे देंगे। अब आपने वेर दिया है, वेर के बाद आपको एंटर करना है। एंटर देने पर यहाँ पे आपको एक इंडेंटेशन आपको मिल जाएगा, उस इंडेंटेशन आपको देना जरूरी है। उसके बाद आपको देना है प्रिंट, और प्रिंट के अंदर आई को पास कराना है। जैसे प्रिंट आई पास करेंगे और एंटर करेंगे तो देखिए आपके पास जो डेटा है वो यहाँ पर अलग-अलग हो चुका है, आपका इटरेट हो चुका है डेटा, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो इस तरह से आप क्या कर रहे हैं, डेटा को इटरेट कर रहे हैं। अब मान लीजिए यहाँ पर आपके पास क्या है, वन डायमेंशन एरे नहीं होगी, टू डायमेंशन एरे है, तो उस वक्त आपको क्या करना है, तो एक एग्जाम्पल लेके देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपको वेर लगाना है। वेर लगाने के बाद एनपी डॉट एरे आप यहाँ पर क्रिएट करेंगे, जिसके अंदर टू डायमेंशन एरे बनाने वाले हैं।
तो ये आपके पास टू डायमेंशन एरे बन चुका है, जिसके अंदर वन टू थ्री फोर डाला मैंने यहाँ पर, एक और बना देते हैं जिसके अंदर वन टू थ्री फोर डाल दिया मैंने यहाँ पर, और इस तरह से हमारे पास यहाँ पर एक टू डायमेंशन एरे क्रिएट हो चुका है। यदि मैं इसको देखना चाहूँगा तो प्रिंट यहाँ पर वेयर कर दूंगा। देखिए वेयर नाम से मैंने पहले बना रखा है तो वेयर वन कर देता हूँ उसको, और फिर से मैं यहाँ पर वेयर वन कर देता हूँ और एंटर करता हूँ। तो इस तरह से आपके पास यहाँ पर एक टू डायमेंशन एरे आपके पास तैयार है। अब ये जो टू डायमेंशन एरे है मुझे इसको क्या करना है, इटरेट करना है। तो पहले उसके लिए मैं एक गैप देना चाहूंगा, तो मैंने यहाँ पर एक गैप दे दिया है, ये आपके पास आ चुका है। फिर उसके बाद मैं दूंगा फोर, फिर उसके बाद जे इन और क्या दे रहा हूँ यहाँ पर वेयर वन दे देता हूँ। वेयर वन देने के बाद मैंने कॉलन दिया, फिर मैंने एक एंटर दिया ताकि एक इंडेंटेशन मिले मुझे यहाँ पर। इंडेंटेशन मिलने के बाद मैं यहाँ पे दूंगा प्रिंट और प्रिंट ऑफ जे दे देता हूँ, और जैसे ही रन करता हूँ तो देखिए मेरे पास यहाँ पर आपके पास क्या हो रहा है, इटरेशन हो चुका है। तो यहाँ पर इटरेशन आपके पास क्या हुआ है, दोनों का यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट हुआ है, मतलब आपके पास एक रो और दूसरी रो का इटरेशन हुआ है। लेकिन यदि आप चाहते हैं यहाँ पर कि वैल्यू का आपके पास इटरेशन हो, मतलब एक आपके पास वन टू थ्री फोर लिखा है, फिर उसके बाद वन टू थ्री फोर लिखा है, यहाँ पर रो नहीं आने चाहिए, तो फिर उस केसेस के अंदर आपको इटरेशन के अंदर इटरेशन प्रोसेस लगाना पड़ेगा। इटरेशन के अंदर इटरेशन प्रोसेस कैसे लगाना है तो उसकी जरा देख लेते हैं यहाँ पर। तो मैंने यहाँ पर क्या दिया, पहले प्रिंट ब्लैंक दिया, उसके बाद मैंने दिया यहाँ पर फोर, और यहाँ पर एक वैल्यू ले लेते हैं के इन, आपके पास किसका लेंगे, वेयर वन ले लेंगे, और उसके बाद कॉलन देते हुए एंटर करूंगा। फिर उसके बाद मैं फिर से एक फोर लूप लगाऊंगा जहां पे मैं लिखूंगा एल इन और आपके पास किसका देंगे, के देंगे, मतलब जो के का जो डेटा आया है आप उसे क्या कीजिए, इटरेट कीजिए। ये देने के बाद फिर उसके अंदर मैं दूंगा प्रिंट, और प्रिंट क्या दूंगा, एल दूंगा। तो अब इस केसेस के अंदर आप देखेंगे तो ओके एक एरर आ चुकी है कैपिटल और स्मॉल केस के अंदर। तो अब देखिए इस केसेस के अंदर आपके पास क्या आ चुका है, यहाँ पर डेटा आपका इटरेट हो चुका है, जिसके अंदर आपके पास क्या हुआ, देखिए यहाँ पर वन टू थ्री फोर आपके पास आ गया है, फिर उसके बाद वन टू थ्री फोर आपके पास फिर से आ चुका है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, अपनी वैल्यू को यहाँ पर इटरेट कर सकते हैं। अब देखिए आपको टू डायमेंशन एरे के लिए आपको इटरेट करना है, तो आप क्या कर रहे थे यहाँ पर दो बार आपने फोर लूप लगाया। यदि यही केसेस में यहाँ पर थ्री डायमेंशन के लिए बात करूं तो थ्री डायमेंशन के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तीन बार आपको यहाँ पे क्या लगाना पड़ेगा, फोर लूप का यूज करना पड़ेगा। तो जैसे मैं यहाँ पे वेर थ्री के नाम से एक वेरिएबल बनाते हुए उसके अंदर थ्री डायमेंशन एरे देता हूँ, एन पी डॉट, और उसके बाद में हम क्या यूज करेंगे, यहाँ पर एरे का यूज करेंगे ताकि एक एरे बन जाए। और इस एरे के अंदर मैं थ्री डायमेंशन एरे बनाना जा रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने तीन डायमेंशन एरे बना लिया है, जिसके अंदर वन कॉमा टू कॉमा थ्री यहाँ पर पास करा दिया, फिर कॉमा लगाते हुए फिर one comma two comma three comma four लगा दिया है। ये मैंने क्या किया, आपके पास यहाँ पर एक थ्री डायमेंशन एरे बना दिया है। और यदि आपको इसको चेक करना है तो आप क्या करेंगे, फिर से प्रिंट करेंगे, और प्रिंट किसको करना है यहाँ पर, तो प्रिंट ऑफ यहाँ पर वेर थ्री को करना है, जो कि आपका पास थ्री डायमेंशन एरे देगा। अब यहाँ पर देखिए वन टू एंड थ्री आपको थ्री दिखा रहा है। यदि आपको इसकी डायमेंशन चेक करनी है तो प्रिंट लगाना है, और प्रिंट लगाने के बाद वेर थ्री डॉट एन डिम का आप यहाँ पे यूज करेंगे, और जैसे यूज करेंगे तो आपको बता देगा कि ये कितने डायमेंशन आपके पास एरे है। और उसके बाद यदि आपको इटरेट करना है तो आपको प्रिंट यहाँ पे क्या देना है, फोर लूप देना है। तो मैं यहाँ पे यूज करूंगा फोर आई एन और किसका यूज करेंगे, वेर थ्री का यूज करेंगे। अब ये एक बार आपने लगाया, फिर उसके बाद इस आई के अंदर भी आपको अंदर चलना है, क्योंकि देखिए आपका तीन डायमेंशन है। देखिए दो डायमेंशन के लिए आपने यहाँ पर क्या किया, दो फोर लूप का यूज किया, तो थ्री डायमेंशन के लिए थ्री आपका फोर लूप का यूज करना पड़ेगा। तो उसके लिए फोर आपको लगाना है जे इन, आपके पास किसका लगाएंगे, आई लगाएंगे, और उसके बाद फिर से कॉलन, फिर उसके बाद एक और फोर लूप का यूज करना है जिसके अंदर फोर के एन आपको क्या लगाना है, जे लगाना है और आपको लगाना है। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, प्रिंट करना है, उसके बाद आपको प्रिंट करना है और प्रिंट क्या करना है, के करना है। और फिर आप यहाँ पर जैसे ही आप एंटर करते हैं तो यहाँ से देखिए आपके पास यहाँ पर डेटा आपके पास आ चुका है one two three four and one two three four. यदि आप यहाँ पर डेटा चैट चेंज कर देते हैं, जैसे मैं यहाँ पे देना चाहूँगा आपके पास डेटा सेट nine comma eight comma seven comma six ये मैंने दिया यहाँ पर, और फिर वन टू थ्री फोर दिया, एंटर करते हैं तो देखिए आपके पास नाइन एट सेवन सिक्स और उसके बाद वन टू थ्री फोर, इस तरह से आपके पास क्या हो चुका है, इटरेट हो चुका है। आप क्या करेंगे, जितने डायमेंशन का आपके पास एरे है उतने आप क्या लगाएंगे, यहाँ पर फोर लूप लगाएंगे, तो आपका क्या होगा, यहाँ पर जो आपके पास एरे है वो आपका इटरेट हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। अब देखिए ये जो आपके पास इटरेशन है, ये इटरेशन आप क्या कर रहे हैं, फोर लूप की हेल्प से कर रहे हैं, जिसके अंदर आपको अलग अलग फोर लूप लगाते हुए आप क्या कर पा रहे हैं, उसको इटरेट कर पा रहे हैं। लेकिन यदि आप यहाँ पर बार बार फोर लूप नहीं लगाते हुए आप चाहते हैं एक ही बार में आपके पास यहाँ पर इटरेट हो जाए, तो उसके लिए आप यहाँ पर फंक्शन का यूज कर सकते हैं। वो फंक्शन क्या है यहाँ पर बात करते हैं, तो वो फंक्शन है आपके पास एन, आपके पास D I T E R, N deter आपके पास एक फंक्शन है जिसका आपको यूज करना है। और जैसे ही आप इसका यूज करते हैं तो आपके पास जो इटरेशन है वो इटरेशन आपको बार बार फॉर लूप लगाते हुए नहीं करने की जगह आप इसका यूज कर सकते हैं। अब इसको यूज कैसे करना है और किस तरह से परफॉर्म करना है तो उसको जरा यहाँ पर समझते हैं। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपका वही आपको प्रोसेस करना है। जैसे ये हमारे पास क्या एक थ्री डायमेंशन एरे है आपके पास, तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और वापस एक पेस्ट करते हुए थ्री डायमेंशन एरे ले लेता हूँ। और उसके बाद में आपको क्या करना है, फोर आपको लगाना है for loop, for I in. अब उसके बाद में आपको देना है एनपी डॉट आपके पास इटरेटर फंक्शन, तो आपको एनपी डॉट अब आपको क्या देना है, N iterator function. N iterator function दिया। एन इटरेटर फंक्शन देने के बाद आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आपका जो भी वेरिएबल है उसका नाम देना है। तो जैसे मैंने वेर थ्री दिया है यहाँ पर, और वेर थ्री देने के बाद अब आप क्या करें, इसको प्रिंट कर दें। तो प्रिंट ऑफ यहाँ पे क्या देंगे, आई देंगे। और जैसे ही एंटर करेंगे तो देखिए आपके पास यहाँ पर आपका जो डेटा है वो आपके पास क्या हो चुका है, इटरेट हो चुका है। अब देखिए इसके अंदर क्या होता है, आपके पास बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं उन पैरामीटर्स के अंदर आप उन पैरामीटर की वैल्यू पास कराते हुए ये जो आपका इटरेशन हुआ है, इस इटरेशन को आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। जैसे अभी आपने क्या किया है, यहाँ पर नंबर को इटरेट किया है, लेकिन यदि आप चाहते हैं कि ये जो इटरेशन है ये इटरेशन हो लेकिन आपका जो डेटा सेट है उसको चेंज कर दिया जाए, तो आप उसे चेंज कर सकते हैं। जैसे कि आप इसका डेटा टाइप को चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर परफॉर्म कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए सबसे पहले यहाँ पर आपके पास क्या लगाएं, यहाँ पर एक फ्लैग लगाएं जिसके अंदर आपके पास जो भी इटरेट हुआ डेटा है, जिसे आप डेटा टाइप को चेंज करना चाहते हैं, वो आप क्या कर सकें, स्टोर कर सकें। तो उसके लिए आपको यहाँ पे एक पैरामीटर देना है जिसका नाम है फ्लैग्स, और फ्लैग्स के बाद में आपको यहाँ पे देना है बफर। बफर क्या करता है, एक आपको एक्स्ट्रा स्पेस क्रिएट करके देता है जहां पे ये जो इटरेट हुआ डेटा है वो आप स्टोर कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको देना है बफर, बफर देना है, और बफर देने के बाद में आपको देना है आपका ऑपरेटर टाइप, किस टाइप का डेटा टाइप का अंदर जाना है। तो अंडरस्कोर डी टाइप का यहाँ पे यूज करूंगा, डी टाइप्स, और डी टाइप्स के अंदर वैल्यू पास करा दूंगा आपके पास कैपिटल एस। ये क्या करेगा, आपके पास स्ट्रिंग के अंदर आपको कन्वर्ट कर देगा। और जैसे ही आप इसे रन करेंगे तो रन करते ही देखिए आपका पास यहाँ पे क्या हो चुका है, आपका स्ट्रिंग का जो डेटा है वो आपके पास आ चुका है। और ये क्या कर रखा है, आपके पास बफर के अंदर जाके क्या हो चुका है, स्टोर हो चुका है। इस तरह से भी आप क्या कर सकते हैं, इटरेट कर सकते हैं। यदि आप ये सब नहीं करना चाहते हैं तो आप इसे हटाकर डायरेक्टली भी आप क्या कर सकते हैं, इटरेट करवा सकते हैं। तो एक प्रोसेस आपके पास है कि जिसे आप यहाँ पर एंड डीटर का यूज करते हुए आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आपके पास इटरेशन कर सकते हैं। अब देखिए इटरेशन करने के बाद आपके पास क्या होता है कि कभी-कभी आप इटरेशन कर रहे हैं, जैसे बहुत ही लार्ज वैल्यू का आप इटरेशन कर रहे हैं जिसके अंदर बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ डेटा है, तो उस वक्त आपको यहाँ पर नहीं पता होगा कि कौन सा डेटा किस Indexing के साथ है। तो यदि आप चाहते हैं कि आपका जो डेटा है, जैसे मैं यहाँ पे इन डेटा के इटरेशन की बात करूं तो ये डेटा का इटरेशन क्या है, 0 नंबर पे है, ये 1 नंबर इंडेक्स है, फिर 2, देन 3, देन आपके पास 4 है, फिर उसके बाद 5 है, देन आपके पास 6 है। इस तरह से आपके पास क्या है, यहाँ पर इसकी Indexing कर रखी है। यदि मैं चाहता हूं यहाँ पर कि आपकी जो Indexing है वो भी यहाँ पर साथ साथ दिखाई दे, तो उसके लिए आपको एक फंक्शन की जरूरत पड़ेगी। जैसे एंड ईटर क्या करता है, एक साथ आपके पास जो वैल्यू है उनको इटरेट करता है, उसी तरह से आप चाहते हैं यहाँ पर कि Indexing के साथ आपका इटरेशन हो तो वो भी आप यहाँ पर प्रोवाइड करवा सकते हैं। कैसे करना है आपको उसके लिए, तो उसके लिए आपको लगाना है आपके पास एन डी न्यूमरेटेड फंक्शन, और न्यूमरेटेड फंक्शन के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, आपका जो इटरेशन है उस इटरेशन के साथ आप क्या कर सकते हैं, Indexing नंबर ले सकते हैं। जस्ट यहाँ पर इसको प्रैक्टिकली समझते हैं थोड़ा। तो मैं क्या कर रहा हूँ, उसी को यहाँ पर इसी को मैं क्या कर रहा हूँ, कॉपी कर रहा हूँ और कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करते हैं और फिर उसके बाद फिर से समझते हैं यहाँ पर कि ये जो इटरेशन है, इस इटरेशन के अंदर ये जो एंड ईटर है इसको हटाकर अब यहाँ पे क्या देंगे, हम यहाँ पर न्यूमरेटेड फंक्शन देंगे, तो एनडी न्यूमरेटर दूंगा। अब एनडी न्यूमरेटर आपके पास क्या है, दो डेटा को देता है। जैसे एक आपके पास इंडेक्स वैल्यू हो गई है, दूसरी आपके पास क्या हो गई है, आपका डेटा। तो देखिए इंडेक्स के लिए मैंने यहाँ पर आई रख रखा है और उसके बाद कॉमा लगाते हुए डेटा के लिए मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, डी का यूज कर रहा हूँ। तो इस तरह से मुझे इंडेक्सिंग वैल्यू भी मिलेगी और इसके साथ साथ डेटा भी मिलेगा। तो कॉमा लगाते हुए मैं डी भी रखूंगा यहाँ पर। तो इस तरह से मुझे इंडेक्सिंग और डेटा दोनों मिलने वाला है। और जैसे इस प्रोग्राम को रन करते हैं तो देखिए आपके पास यहाँ पे उसकी इंडेक्स वैल्यू भी मिल चुकी है। जैसे आपके पास यहाँ पर देखेंगे तो ये आपके पास क्या है, आपके पास वन के, जीरो के अंदर पड़ा है नाइन, देन एट, फिर उसके बाद टू, देन उसके बाद थ्री पे पड़ा है। लेकिन इससे पहले आपके पास जो इसकी इंडेक्सिंग है वो क्या है, जीरो जीरो है। तो ये आप क्या कर रहे हैं, थ्री डायमेंशन के लिए यूज कर रहे हैं, तो थ्री डायमेंशन के अनुसार ही आपके पास क्या हो रही है, इंडेक्सिंग हो रही है। जैसे इसकी इंडेक्सिंग की बात करें तो ये आपके पास क्या है, वन पे है, सेकंड नंबर पे वन पे है, देन उसके बाद जीरो, देन आपके पास वन वन, उसके बाद वन टू, then one three. इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, इंडेक्स नंबर भी आप इटरेशन के अंदर लेके आ सकते हैं, ताकि आपको पता हो सके कि यहाँ पर आप जो डेटा दे रहे हैं उस डेटा के इंडेक्स नंबर क्या है, ताकि आपके पास यदि लार्ज डेटा हो तो उस लार्ज डेटा में से उस डेटा को Search करना बहुत ज़्यादा आसान होता है। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ रहा होगा यहाँ पर आपके पास किस तरह से किस चीज़ों को यूज करना है। एनडी न्यूमरेटर जो फंक्शन है, ये जो फंक्शन है इसके अंदर आप क्या करते हैं, इंडेक्स वैल्यू को भी साथ साथ गेट करते हैं। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा किस तरह से करना है इटरेशन मेथड का यूज। आज हम बात करने वाले हैं कॉपी और व्यू के बीच में बेसिक डिफरेंस के बारे में और इसे numpy के अंदर कैसे यूज किया जा सकता है, ये सारी चीज़ों के बारे में आज हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो पहले हम बात कर लेते हैं कॉपी और व्यू कैसे काम करता है। देखिए कॉपी और व्यू दोनों क्या करते हैं, कॉपी करने के लिए काम आते हैं। दोनों चीज़ें क्या करते हैं, कॉपी करते हैं, बट इनके बीच में बेसिक डिफरेंस क्या है उसके बारे में भी समझेंगे। तो इससे पहले हम इसको प्रैक्टिकली देख लेते हैं कि प्रैक्टिकली किस तरह से परफॉर्म किए जा सकते हैं। तो चले यहाँ पर जुपिटर नोटबुक के अंदर और कॉपी और व्यू को देखते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक हेडिंग बना लेता हूँ कॉपी वर्सेस व्यू। इसके बाद में हम इंपोर्ट numpy कर रहे हैं, तो इंपोर्ट numpy कर रहा हूँ एज एलियास बना के np इसका नाम दे रहा हूँ। ओके, उसके बाद में हम एक एरे बना लेते हैं जिसके अंदर हम क्या करेंगे, उसकी कॉपी बनाएंगे। तो उसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, वेर नाम से एक वेरिएबल बना रहा हूँ और वेरिएबल के अंदर मैं np डॉट एरे फंक्शन लगाते हुए एक एरे को क्रिएट करेंगे यहाँ पर। तो ये मेरा एक एरे क्रिएट हो चुका है। अब इसके बाद में मुझे इसकी कॉपी बनानी है और इसके साथ साथ उसकी कॉपी को भी देखना है। तो कॉपी बनानी है तो उसके लिए मैं यहाँ पे सीओ का यूज़ करूँगा कॉपी के लिए। और कॉपी के लिए देखिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये जो वेर है इस वेर को लगाएंगे और वेर फिर उसके बाद लगाएंगे डॉट और कॉपी फंक्शन को अप्लाई करेंगे। कॉपी फंक्शन क्या करता है, आपके कॉपी करने का काम करता है। अब देखिए यदि मैं इसको प्रिंट करता हूँ, प्रिंट किसको करना है, पहले प्रिंट वेर को करते हैं कि वेर के अंदर जो डेटा है वो क्या मिला है।
तो मैं यहाँ पे दूंगा वेर और वेर को यहाँ पर प्रिंट कराऊंगा और यहाँ पे मैं वेर को प्रिंट करा देता हूँ। उसके बाद में मैं प्रिंट कराऊंगा किसको, कॉपी को। तो मैं यहाँ पे कॉपी को प्रिंट कराऊंगा कि मेरा जो कॉपी का जो डेटा है वो कैसा दिखाई देता है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे सीओ का यूज़ करूँगा और इस प्रोग्राम को क्या करूँगा, रन करूँगा। तो देखिए मेरा जो दोनों डेटा है वो आपके पास मिल चुका है, दोनों की जो कॉपी है वो मुझे यहाँ पर मिल चुकी है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर व्यू को समझेंगे कि व्यू जो है वो किस तरह से परफॉर्म किया जाता है और किस तरह से काम करता है। हूँ यहाँ पे जो व्यू आया है, जो आपका नया कॉपी होकर डेटा आया है, वो मैं यहाँ पे प्रिंट कराऊंगा। तो व्यू होके आपके पास जो डेटा आया है उसको हम vi के जरिए यहाँ पे क्या करेंगे, पास करेंगे। और जैसे ही रन करेंगे तो देखिए आपके पास यहाँ पे डेटा आ चुका है 98765 और इसी तरह से आपके पास यहाँ पे डेटा आ चुका है। देखिए दोनों जो फंक्शन है यदि सेम वर्क कर रहे हैं तो बेसिक डिफरेंस क्या है, तो जरा उनको भी समझ लेते हैं कि बेसिक डिफरेंस क्या है। तो देखिए व्यू और कॉपी के अंदर बेसिक डिफरेंस ये होता है, सबसे पहला डिफरेंस है कि कॉपी का जो डेटा होता है वो उसका खुद का डेटा होता है, वो आपके पास क्या करता है, एक नई लोकेशन के ऊपर आपके पास क्या करता है, आपके पास कॉपी करता है, एक नया एरे क्रिएट करता है उसी के जैसा का जैसा। ये आपका डिफरेंस है। सेकंड बात करें, व्यू के अंदर उसका खुद का डेटा नहीं होता है, वो अपनी ओरिजिनल जगह पर ही क्या करता है, डेटा को कॉपी करता है। सबसे बेसिक्स और सबसे इंपॉर्टेंट डिफरेंस क्या है, वो ये है कि यदि आप कॉपी के अंदर किसी डेटा को चेंज करते हैं, मतलब आपने ओरिजिनल डेटा को चेंज किया तो उससे कॉपी हुआ हुआ जो डेटा है उसके अंदर कोई भी डिफरेंस नहीं मिलेगा, ये कॉपी के अंदर होता है। लेकिन जब आपने व्यू के अंदर ओरिजिनल डेटा के अंदर चेंजेस किया तो उससे आपके पास जो कॉपी हुआ हुआ जो डेटा आपको मिलेगा उसके अंदर भी क्या होगा, चेंज हो जाएगा। और यदि आप कॉपी हुए डेटा के अंदर चेंजेस करेंगे तो आपके पास जो ओरिजिनल डेटा है उसके अंदर भी क्या होगा, यहाँ पर चेंजेस हो जाएगा। तो ये हमारे पास एक बेसिक डिफरेंस है व्यू और कॉपी के अंदर। इसको जरा परफॉर्म करके देखते हैं कि किस तरह से वर्क करता है। तो इसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, देखिए यहाँ पे मैं डेटा को चेंजेस करता हूँ। डेटा को चेंजेस करने का मतलब क्या हुआ, देखिए मैं यहाँ पे वेर दूंगा और वेर का जो इंडेक्स है, जैसे मैं चाहता हूँ ये जो टू है इस टू की जगह फोर्टी आपके पास आ जाए, तो मुझे यहाँ पर इसका इंडेक्स नंबर देना पड़ेगा। तो इसका इंडेक्स नंबर आपके पास क्या है, यहाँ पर वन है। देखिए जीरो वन जीरो पे आपके पास क्या है, वन है, और यहाँ पर वन पे क्या है, टू है। तो मैंने वन इंडेक्स नंबर दिया और इसकी जगह मैंने फोर्टी डेटा को सेट कर दिया। और अब मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूँ तो देखिए आपके पास जो ओरिजिनल डेटा है उसके अंदर आपके पास क्या हुआ है, चेंजेस हुआ है, लेकिन जो कॉपी हुआ हुआ डेटा है उसके अंदर कोई भी चेंजेस आपको देखने को नहीं मिला है। अब यही चीजें हम परफॉर्म करते हैं किसके अंदर, व्यू के अंदर। तो मैं व्यू के अंदर भी यही चीज परफॉर्म करूंगा। मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, एक्स के जा रहा हूँ और एक्स के अंदर जो एट है, एट पे आपके पास क्या है, इंडेक्स नंबर वन है, उसके अंदर जाऊंगा और उसके अंदर क्या करूंगा, 40 डेटा डाल दूंगा। और जैसे ही इसको रन करता हूं तो देखिए आपके पास यहाँ पर, यहाँ पे दोनों जगह क्या हो चुका है, डेटा चेंजेस हो चुका है। इसका मतलब आपने क्या किया, आपने सिर्फ ओरिजिनल डेटा को चेंज किया है, तो आपका जो व्यू का डेटा है वो भी क्या हो चुका है, यहाँ पर चेंज हो चुका है। तो ये एक बेसिक डिफरेंस है। अब देखिए इसका यूज कहाँ पे किसका करना है। यदि आपको एक डेटा बना हुआ है और उस डेटा सेट की एक कॉपी बनानी है और कॉपी आपके पास ओरिजिनल डेटा सेट से यदि अलग रखनी है आपको और उसके साथ कोई चीजें चेंजेस नहीं करनी है और आप चाहते हैं कि कॉपी के अंदर कोई डेटा मैं चेंज करूं और आपका ओरिजिनल डेटा के साथ कोई भी डिफरेंस नहीं आए, तो उसके वक्त आपको क्या करना है, कॉपी का यूज करना है। और यदि आप ऐसी कॉपी बना रहे हैं जिसके अंदर आप कोई ओरिजिनल कॉपी के साथ चेंजेस कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि उसकी डुप्लीकेट कॉपी के अंदर भी वही चीजें चेंजेस हो, तब आप क्या कर सकते हैं, व्यू का यूज कर सकते हैं। तो ये इनका बेसिक डिफरेंस है और ये अलग-अलग जगह यूज आने का एक बेसिक डिफरेंस है कि आपके कब आपके पास कॉपी यूज होगा और कब आपके पास व्यू यूज होगा। तो I think I hope so clear समझ में आ चुका होगा कि कॉपी आपके पास कैसे काम करता है और व्यू आपके पास किस तरह से काम करता है। आज हम बात करेंगे कि numpy array में हम दो, आपके पास दो या दो से ज्यादा जो एरे होते हैं उनको आपस में ज्वाइन करके एक नया एरे कैसे क्रिएट कर सकते हैं और उसके अंदर कौन-कौन से फंक्शंस अप्लाई होते हैं, इन सभी चीजों के बारे में बात करेंगे। इसके साथ-साथ एरे को स्प्लिट कैसे करते हैं वो भी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर बात करें सबसे पहले ज्वाइन के बारे में कि ज्वाइन होता क्या है। तो जब भी आपको दो या दो से ज्यादा एरे होते हैं उनको आपको ज्वाइन करना पड़ता है, मतलब आपको मर्ज करके एक नया एरे बनाना है आपको यहाँ पर, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको एक चीज का ध्यान रखना पड़ेगा ज्वाइन करते वक्त कि नंबर ऑफ जो एलिमेंट्स होते हैं, मतलब आप जितने भी नंबर ऑफ डेटा उसके अंदर दे रहे हैं वो आपके पास क्या होना चाहिए, बराबर होने चाहिए। यदि नंबर ऑफ एलिमेंट्स आपके पास बराबर नहीं है तो वो एरे आपके पास ज्वाइंट नहीं होंगे। इस चीज का आपको बहुत ही स्पेशली ध्यान रखना है, क्योंकि जो नया एरे आपके पास बनने वाला है वो नया एरे आपके पास दोनों का मर्ज होकर एक नया एरे बनेगा और वो जो एरे है उसके अंदर एलिमेंट्स आपके पास बराबर होने चाहिए। I think clear समझ में आ रहा होगा यहाँ पर। और देखिए इसके साथ साथ यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, एरे को उसके एक्सेस के अलोंग भी मर्ज कर सकते हैं। तो इसको जरा प्रैक्टिकली समझते हैं कि, कि, किस तरह से परफॉर्म होगा। तो उसके लिए चलते हैं यहाँ पर जुपिटर नोटबुक के अंदर और इसको जरा समझते हैं। तो आज हम यहाँ पे क्या बात करने वाले हैं, जॉइन एरे के बारे में बात करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पर जॉइन एरे दूंगा। तो मैंने यहाँ पर जॉइन एरे मैंने हेडिंग डाल दी है। अब देखिए जॉइन एरे कैसे करना है, तो एक काम करते हैं, यहाँ पर सबसे पहले वन डायमेंशन एरे को ज्वाइन करते हैं और एक वन डायमेंशन एरे बनाते हैं नया, जिसके अंदर क्या होगा, सारे एलिमेंट आपके पास क्या होंगे, ज्वाइन होते हुए मिलेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले मुझे इंपोर्ट numpy करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर इंपोर्ट numpy कर देता हूँ और उसका एक एलियास बना देता हूँ np। उसके बाद में मैं यहाँ पे क्या करूंगा, दो एरे क्रिएट करूंगा जिनको मर्ज करके मुझे ज्वाइन करके एक नया एरे बनाना है। तो उसके लिए मैं कॉन्क्रीट फंक्शन का यूज करूंगा। कॉन्क्रीट फंक्शन के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, दो एरे को मर्ज करके एक नया एरे आप क्या कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं।
तो उसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, एक वेरिएबल बना रहा हूँ जिसके अंदर मैं एरे क्रिएट करूंगा np dot array function के थ्रू, और एक वन डायमेंशन एरे बना लेते हैं। ये मेरा वन डायमेंशन एरे बन चुका है। उसके बाद में मैं एक और एरे बनाऊंगा, तो उसके लिए मैं np dot array function का यूज करूंगा और उसके अंदर डेटा दूंगा nine comma eight comma seven comma six. अब देखिए यहाँ पर मैं इन दोनों को मर्ज करते हुए एक नया एरे क्रिएट करना चाहूंगा। तो उस नए एरे को कैसे क्रिएट कर सकते हैं, तो उसके लिए आप कॉन्केट फंक्शन का यूज करेंगे। तो कॉन्केट फंक्शन का यूज करना है तो उसके लिए मैं एक अलग वेरिएबल बनाता हूँ जो कि एक नया एरे बनेगा आपके पास। और कॉन्केट फंक्शन कैसे लगाना है, np डॉट कॉन्केट, क्योंकि numpy का आपके पास कॉन्केट फंक्शन है, तो np डॉट कॉन्केट का यूज करना है, कॉन्केट का यूज करना है और कॉन्केट के अंदर आपको वेर कॉमा वेर वन को पास करवा देना है। तो ये क्या करेगा, दोनों के जो आपके पास मर्ज हुआ हुआ डेटा है वो आपको दे देगा। उसके बाद आपके पास क्या होगा, प्रिंट कराते हैं किसको, ए आर को, मतलब नए आपके पास एरे को प्रिंट कराते हैं। और जैसे ही मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स इस तरह से आपके पास क्या होगा, यहाँ पर एरे मर्ज हो चुका है। दोनों वन डायमेंशन एरे आपके पास क्या हो चुके हैं, मर्ज होके मुझे मिल चुके हैं। अब जरा बात करते हैं कि यदि यही चीज हम टू डायमेंशन एरे के साथ परफॉर्म करें, ये तो वन डायमेंशन एरे हो गया, यदि हम टू डायमेंशन एरे के साथ परफॉर्म करें तो किस तरह से मर्ज होगा। तो देखिए टू डायमेंशन एरे के अंदर आपके पास यहाँ पर क्या होती है, एक्सिस होती है। ये देखिए एक्सिस जीरो दे रखी है, एक्सिस वन देख रही है। तो आप इस एक्सिस के अलोंग क्या करा सकते हैं, इनको मर्ज करवा सकते हैं। कैसे करवाना है तो उसको जरा समझते हैं। तो इन सभी चीजों को मैं यहाँ पे लेके पेश कर देता हूँ ताकि मेरे को चीजें लिखने में आसानी हो। तो ये मैंने यहाँ पे क्या किया, एक वेरिएबल बना देता हूँ और इस वेरिएबल का नाम कुछ नया रख लेते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इस वेरिएबल का नाम चेंज करके यहाँ पे वी आर कर देता हूँ, केवल वी आर कर रहा हूँ और इसका वी आर वन कर रहा हूँ। और यहाँ पर मैं कर रहा हूँ आपके पास टू डायमेंशन एक एरे बना रहा हूँ। तो देखिए ये मेरा टू डायमेंशन एरे तैयार हो चुका है यहाँ पर, जिसके अंदर वन टू एंड उसके बाद आपके पास हो गया थ्री फोर, ये आपके पास एक टू डायमेंशन एरे बन चुका है। और इसी तरीके से मैं इसका भी यहाँ पर टू डायमेंशन एरे बनाने जा रहा हूँ। तो ये मेरा एक टू डायमेंशन एरे बन चुका है और यदि मैं इसको प्रिंट कराऊं तो ये मेरे को टू डायमेंशन एरे दिखाएगा। अभी मैं इसको कॉन्क्रीट नहीं करता हूँ, इस कॉन्क्रीट को हटा देता हूँ और प्रिंट मैं एक बार क्या कर रहा हूँ, वी आर कर देता हूँ ताकि मैं आपको शो करूँ कि यस ये मेरा टू डायमेंशन एरे बन चुका है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। अब इसके बाद में मुझे क्या करना है, इन दोनों को कॉन्केट करके एक नया एरे बनाना है। लेकिन नया एरे बनाना है वो किस एक्सिस के अलोंग बनाना है वो मुझे डिसाइड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है, वी आर को पास करा दिया है और वी आर वन को भी पास करा दिया कि variable one and variable two. अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, एक्सिस पास करानी है कि मुझे किस एक्सिस के अलोंग आपके पास मर्ज करना है। जैसे यदि मैं एक्सिस वन देता हूं तो एक्सिस वन के अंदर मेरा क्या होगा, कॉन्क्रीट होकर एक नया आपके पास एरे बन जाएगा। एक्सिस जीरो दूंगा तो जीरो के अलोंग मेरे पास क्या होगा, यहाँ पर उसके अलोंग कॉन्क्रीट होकर एक नया आपके पास एरे बन जाएगा। तो यहाँ पर मैं एक नया एरे बनाने जा रहा हूं तो उसका नाम दे देता हूं एरे अंडरस्कोर न्यू दे देता हूँ। ये मैंने एक नया एरे दिया है और इसके अंदर मैं एक्सेस को पास करवा दूंगा कि मुझे किस एक्सेस का अलोंग कराना है। तो मैं यहाँ पे एक्सेस दूंगा और एक्सेस इज इक्वल टू अभी मैं यहाँ पे क्या दे रहा हूँ, वन दे रहा हूँ। तो ये मेरा नया एरे बन के आ चुका है आपके पास। अब यदि इसका मर्ज हुआ हुआ एरे मुझे देखना है तो ये मेरा प्रिंट आ गया। देन मैं प्रिंट ऑफ ब्लैंक दे देता हूँ। देन मैं फिर से आपके पास यहाँ पर print of V R one pass करा देता हूँ। देन उसके बाद में मैं प्रिंट ऑफ यहाँ पे फिर से ब्लैंक देता हूँ। देन मैं फिर से प्रिंट ऑफ यहाँ पे क्या दूंगा, आपके पास एरे न्यू दूंगा। एरे अंडरस्कोर न्यू को मैं यहाँ पे क्या करूंगा, पास करूंगा। तो जो नया एरे कॉन्केट होकर आएगा वो मुझे यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और जैसे ही मैं परफॉर्म करता हूँ इसको तो देखिए यहाँ पर वी आर, वी आर मतलब जो मेरा ये वाला जो एरे है वो आ चुका है, जिसके अंदर आप ये देख पा रहे हैं। देन मेरे पास आ गया we are one. We are one मतलब ये जो आपके पास ये जो दूसरा एरे क्रिएट हुआ है वो आपको मिल चुका है। देन आपने एक नया एरे क्रिएट किया है जो कि एक्सिस वन के अलोंग आपके पास क्या हुआ है, मर्ज हुआ है। तो देखिए ये एक्सिस अलोंग, एक्सिस वन के अलोंग मर्ज हुआ है। और एक्सिस वन आपको क्या बोलती है यहाँ पर कि ये जो है इस तरफ, मतलब आप क्या कर रहे हैं, रो साइड से आप क्या कर रहे हैं, उसे मर्ज कर रहे हैं। तो देखिए इसमें रो साइड से उसने क्या किया है, यहाँ पर एक नया मर्ज करके डेटा दे दिया गया है यहाँ पर। तो इस तरह से आप क्या कर रहे हैं, एक्सिस वन के अलोंग यहाँ पर मर्ज कर रहे हैं। यदि यही आप एक्सिस जीरो देते हैं या एंटर करते हैं तो ये देखिए एक्सिस जीरो के अलोंग आपके पास क्या हो चुका है, यहाँ पर मर्ज हो चुका है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो इस तरह से भी आप क्या कर सकते हैं, दो एरे को कॉन्केट करके एक नया एरे को क्या कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, एक और फंक्शन होता है जिसका नाम है स्टैक फंक्शन। स्टैक फंक्शन के थ्रू भी आप क्या कर सकते हैं, इन्हें मर्ज कर सकते हैं और मर्ज करके आप एक नया एरे क्रिएट कर सकते हैं। अब देखिए उसके लिए क्या करना है, तो मैं इसी को वापस कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पर, और यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, नए एरे बना देता हूँ। तो array underscore one, array underscore one इसका नाम दे दिया है और एरे वेर अंडरस्कोर यहाँ पर मैं इसका टू नाम दे देता हूँ। और देखिए मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, स्टैक फंक्शन का यूज कर रहा हूँ। स्टैक फंक्शन क्या करता है, आपके पास एरे को मर्ज करने का काम करता है, लेकिन वो एक्सेस के अलोंग काम करता है कि किस एक्सेस के अलोंग आपको मर्ज करवाना है। जस्ट देखिए मैंने यहाँ पर वी आर अंडरस्कोर वन को यूज किया है और यहाँ पर numpy के मैं स्टैक फंक्शन को यूज करूंगा। तो यहाँ पर मैं स्टैक फंक्शन दे रहा हूँ और स्टैक फंक्शन में V R underscore one and V R underscore two का यूज करूंगा, मतलब अंडरस्कोर वन अंडरस्कोर टू का जो डेटा है वो मुझे मिल जाना चाहिए। और उसके बाद मैं एरे अंडरस्कोर यहाँ पे किसका यूज कर रहा हूँ, न्यू का। तो एक काम करते हैं, ए अंडरस्कोर न्यू का यूज कर लेते हैं, क्योंकि आपके पास पहले से आपने ए आर अंडरस्कोर न्यू का यूज कर रखा है, तो मैं यहाँ पे ए अंडरस्कोर न्यू का यूज कर रहा हूँ। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर उस एक्सिस को पास करना पड़ेगा जिस एक्सिस के अलोंग मुझे इसको मर्ज करना है। तो मैं यहाँ पे एक्सिस दे देता हूँ और एक्सिस इक्वल टू जो भी आपको देनी है, जीरो या वन, वन या जीरो के अलोंग आपको करवाना है वो आप दे सकते हैं। और फिर ए अंडरस्कोर मैं न्यू को पास करवाता हूँ यहाँ पर। तो ये क्या करेगा, जो भी आपका वन डायमेंशन एरे है उसके एक्सिस वन के अलोंग क्या करेगा, मर्ज करेगा। और देखिए यहाँ पर आपका एक टू डायमेंशन एरे आपको इस तरह से मिल जाएगा, जिसके अंदर आपके पास देखिए सारे जो एरे है वो आपके पास ऐड हो चुके हैं। जैसे कि वन टू थ्री फोर एक नया और यहाँ पर सेवन एट नाइन सिक्स यहाँ पर आपको मिल चुका है। अब देखिए ये जो स्टैक फंक्शन है, इस स्टैक फंक्शन के अंदर भी आपके पास तीन नए और डिफरेंट स्टैक फंक्शन मिलते हैं। और तीन नए एक्सेस डिफरेंस फंक्शन क्या है, एक आपके पास वर्टिकली है, दूसरा आप हॉरिजॉन्टली है, तीसरा आप यहाँ पर डायमेंशनली आप यहाँ पर अलग यहाँ पर मर्ज करना चाहते हैं तो वो भी आपके पास फंक्शन अवेलेबल है। तो उसके लिए देखिए आपके पास ये जो एक्सेस है, ये एक्सेस आपको लिखने की जरूरत नहीं है, इस एक्सेस के अलावा भी आप यहाँ पर काम कर सकते हैं। तो ये मेरा पुराना वाला जो डेटा है उसको मैं यहीं पे रिप्लेस करके आपको बता रहा हूँ यहाँ पर कि यदि मैं यहाँ पर एच डालता हूँ, मतलब आपके पास क्या है, यहाँ पर रो के अलोंग आप क्या कर रहे हैं, यहाँ पर इसे मर्ज कर रहे हैं। तो जैसे ही आप यहाँ पर इसे रन करते हैं तो देखिए रो के अलोंग आपके पास क्या हो चुका है, मर्ज हो चुका है। देन उसके बाद में यदि आप वी देते हैं, मतलब आपके पास क्या है, यहाँ पर कॉलम के अलोंग आपको मर्ज करना है, तो ये कॉलम के अलोंग आप इसे क्या कर सकते हैं, मर्ज करके एक नया डेटा आप लेके आ सकते हैं। देन उसके बाद में मैं बात करूं यहाँ पर कि आपको यदि हाइट के अलोंग मर्ज करना है तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, डी को पास करेंगे और एंटर करेंगे, तो ये आपके पास क्या हो गया, पूरी हाइट के अलोंग आपके पास क्या हो गया, ऐड हो चुका है। तो इस तरह से देखिए आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं, अपना जो दो एरे हैं उन दो एरे को यूज करें। अब देखिए मैं काम करता हूँ, पहले आपको स्टैक लगा के दिखाता हूँ कि ये स्टैक कैसे प्रिंट होगा। तो ये आपका स्टैक आ चुका है और यहीं पे मैं आपको दूसरे और भी पास करके बताता हूँ, स्टैक न्यू वन, और जिसके अंदर हम बात करेंगे यहाँ पर किसके बारे में, आपके पास हॉरिजॉन्टल के बारे में कि आपके पास किस तरह से आप रो के अलोंग यहाँ पर काम कर सकते हैं। तो ये जो काम करता है ये रो के अलोंग काम करता है, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि ये रो के अलोंग काम कर रहा है। देन उसके बाद में आपके पास जो अगला है वो आपके पास कैसे काम कर रहा है, यहाँ पर आपके पास कॉलम के अलोंग काम कर रहा है और वो है आपके पास वर्टिकल। और इसके आगे लिख देता हूँ कि ये आपके पास किसके अलोंग कर रहा है, कॉलम के अलोंग यहाँ पे काम कर रहा है। एंड देन मैं नेक्स्ट बात करूं आपके पास कि यदि आपको हाइट के अलोंग काम कराना है तो आप हाइट के अलोंग भी काम करवा सकते हैं। और हाइट के अलोंग काम कराने के लिए यहाँ पे आपको डी पास करवाना होता है, तो यहाँ पे मैं डी को पास करवा देता हूँ एंड देन मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ हाइट के अलोंग। तो और यदि मैं इसके सभी को प्रिंट करके देखूँ कि ये किस तरह से दिखाई देते हैं, तो इस तरह देखिए मैंने न्यू को पास करवाया अभी मैंने यहाँ पर, एंड देन मैं यहाँ पे न्यू एंड देन फिर न्यू एंड देन फिर न्यू एंड इसके आगे देखिए new one then new two and new three, इन तीनों को मैंने क्या किया, पास कराया। एंड देन मैं मर्ज करता हूँ तो देखिए आपके पास कुछ इस तरह से मर्ज हो जाते हैं। अब मुझे इसके बीच में गैप देना है तो मैं प्रिंट ब्लैंक का यहाँ पे यूज करूंगा, जिसके थ्रू आपके पास क्या होगा, एक ब्रेक आपको मिल जाएगा। ये आपके पास क्या हो रहा है, इस तरह से आपके स्टैक फंक्शन को यूज करते हुए भी आप यहाँ पर मर्ज कर पा रहे हैं। तो ये पहला आपके पास क्या है, नॉर्मली स्टैक्स है, जिसके अंदर आपने क्या किया, एक्सेस का अलोंग किया। अब यदि आप एक्सेस को चेंज कर देते हैं, जैसे मैं एक्सेस जीरो कर देता हूँ, एंटर करता हूँ, तो ये एक्सेस जीरो के अलोंग आपके पास क्या होगा, ऐड हो जाएगा। तो एक्सेस जीरो और वी स्टैक्स आपके पास सेम काम करेगा। देन आपके पास यहाँ पर आपके पास एच स्टैक्स एंड यहाँ पर डी स्टैक्स, ये आपके पास क्या करेगा, एच स्टैक्स आपके पास यहाँ पर क्या करेगा, रो के अलोंग ऐड करेगा।
देन आपके पास डी स्टैक क्या करता है, हाइट के अलोंग आपके पास क्या करता है, एड ऑन करता है। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ रहा होगा कि किस तरह से आप यहाँ पर एरे को ज्वाइन कर सकते हैं। अब नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि यदि हमें एरे को स्प्लिट करना हो, स्प्लिट करना हो मतलब हमारे पास कोई एरे बना हुआ है, उस एरे को स्प्लिट करके हमें तोड़ना है, तो वो किस तरह से आप स्प्लिट कर सकते हैं उसको समझते हैं। तो उसके लिए आप स्प्लिट फंक्शन को यूज करेंगे। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, आपके पास एक नई पाइथन की फाइल को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ जुपिटर नोटबुक के अंदर, जहाँ पे हम क्या बात करेंगे, स्प्लिट एरे के बारे में बात करेंगे। तो इसको एक हेडिंग बना लेते हैं। अब उसके बाद में स्प्लिट एरे के अंदर हम क्या करेंगे, स्प्लिट एरे फंक्शन को यूज करेंगे। इसमें भी आप वन डायमेंशन एरे को अलग स्प्लिट कर सकते हैं, टू डायमेंशन एरे को भी आप क्या कर सकते हैं, अलग से स्प्लिट कर सकते हैं। देखिए पहले हम बात करेंगे वन डायमेंशन एरे को कैसे स्प्लिट करते हैं। तो उसके लिए पहले मेरे को यहाँ पर एरे बनाना होगा। इंपोर्ट कर लेता हूँ आपके पास यहाँ पर numpy को। तो numpy को मैंने क्या क्या इंपोर्ट किया है, उसका एक एलियस बना लिया है np। देन उसके बाद अब हम क्या करेंगे, एक आपके पास वन डायमेंशन एरे बनाएंगे। तो मैं यहाँ पे एक वन डायमेंशन एरे बनाता हूँ। तो उसके लिए वेयर का यूज करूंगा और वेयर के अंदर मैं वन डायमेंशन एरे बनाऊंगा। तो np डॉट एरे फंक्शन का यूज किया है, जहां पे वन डायमेंशन एरे बनाने जा रहा हूँ। ये मैंने यहाँ पर सिक्स एलिमेंट दिए हैं। ओके, अब उसके बाद में मुझे एरे को क्या करना है, स्प्लिट करना है। इस आपके पास जो एरे बन चुका है इसको अलग अलग स्प्लिट करना है और कितने पार्टीशन में करना है वो मुझे यहाँ पर देना पड़ेगा। तो पहले मैं क्या करूंगा, यहाँ पर प्रिंट करूंगा, किसको, वेयर को प्रिंट करूंगा कि मेरा जो वेयर आपके पास यहाँ पर वन डायमेंशन एरे आया है वो कैसा दिखाई दे रहा है। तो जैसे इस प्रोग्राम को रन करते हैं तो ये हमारे पास वन डायमेंशन एरे आ चुका है। अब मुझे यहाँ पर स्प्लिट हुआ हुआ एक न्यू एरे चाहिए। तो न्यू एरे चाहिए तो मैंने ए आर के नाम से एक वेरिएबल बनाया है जहां पे मैं न्यू एरे लाऊंगा लेकिन स्प्लिट हुआ हुआ होगा। तो उसके लिए मैं एनपी डॉट अब क्या करूंगा, यहाँ पर आपके पास एरे स्प्लिट फंक्शन का यूज करूंगा। तो एरे अंडरस्कोर स्प्लिट फंक्शन का यूज करना है और इसके अंदर आपको पास कराना है वेयर, और उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्प्लिट के टाइम लिखना है कि कितने टाइम तक आपको स्प्लिट कराना है, मतलब नंबर ऑफ एरे कितने बनने चाहिए वो आप पास करवा सकते हैं। जस्ट लाइक मैं लिखता हूँ यहाँ पर कि थ्री एरे आपके पास बन जाना चाहिए, तो आप थ्री एरे लिख सकते हैं। फिर उसके बाद मैं करता हूँ प्रिंट, और प्रिंट क्या करूंगा, यहाँ पर एरे को प्रिंट करूंगा, आ, लेकिन इसके बीच में मैं गैप दे देता हूँ यहाँ पर प्रिंट ब्लैंक के थ्रू। तो ये क्या आएगा, आपके पास एक गैप आ जाएगा। देन आप इसे रन करेंगे तो आपके पास देखिए तीन एरे आपके पास बन चुके हैं, जिसके अंदर देखिए आपके पास यहाँ पर एरे वन बन चुका है, then array two and array three, आपके पास तीन एरे आपके पास अलग अलग हो चुके हैं जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। क्लियर? तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, एरे को आप स्प्लिट भी कर सकते हैं। ये आपके पास क्या है, एक नई आपके पास क्या है, ये लिस्ट बन के आई है। यदि आप इसको चेक करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर प्रिंट लगाइए प्रिंट लगाने के बाद आप यहाँ पर टाइप फंक्शन को यूज करना है और टाइप ऑफ एरे को यूज करना है। तो आपके पास यहाँ पर देखिए क्या आ रहा है, लिस्ट लिखी हुई आ गई, मतलब आपके पास जो नया आपके पास ये जो डेटा टाइप आया है ये कैसे टाइप का है, लिस्ट टाइप का आपके पास है। तो अब आपके पास लिस्ट टाइप का और आप चाहते हैं कि नहीं मुझे इसमें से सिंगल सिंगल एरे को ही चाहिए, तो आप इसमें से सिंगल सिंगल एरे को लेके आ सकते हैं। कैसे लाएंगे, तो उसके लिए देखिए मैं दूंगा प्रिंट और प्रिंट करके बाद में ए आर और उसके बाद में मैं पास करूंगा इसके इंडेक्स नंबर। जैसे मैं यहाँ पर पास कराता हूँ जीरो इंडेक्स नंबर और एंटर करता हूँ तो देखिए मुझे यहाँ पर केवल और केवल ये वाला जो डेटा है वो मुझे देखने को मिला है। इसी तरह से आपके पास कोई और भी डेटा लेना है तो वो आप यहाँ पर गेट कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि कैसे हम यहाँ पर टू डायमेंशन एरे के ऊपर काम कर सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर वेर वन के नाम से वेरिएबल बना लेता हूँ और यहाँ पे भी वेर वन दे देता हूँ। बाकी चीजें आपके पास कॉमन रहेगी, ए आर वन का आप यूज कर सकते हैं, यहाँ पे भी ए आर वन का यहाँ पे यूज कर सकते हैं। अब इसके बाद में आपको क्या करना है, एक टू डायमेंशन एरे बनाना है, तो मैं इसी का ही एक टू डायमेंशन एरे बना लेता हूँ। ये मेरा आपके पास हो गया, यहाँ पर आपके पास टू डायमेंशन एरे, ये एक एरे बन चुका है। उसके बाद ये आपके पास एक एरे बन चुका है। देन उसके बाद बात करूँ ये भी आपके पास क्या बन चुका है, एक एरे बन चुका है। तो ये कंप्लीटली एक टू डायमेंशन एरे बन चुका है। और यदि मैं चाहता हूँ इसको तीन पार्टीशन के अंदर आपके पास एरे को स्प्लिट कर दिया जाए तो ये तीन पार्टीशन के अंदर आपके पास स्प्लिट हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो ये आपके पास एक फिर से लिस्ट बन चुकी है जिसके अंदर देखिए ये एरे आपके पास एक अलग स्प्लिट हो गया है, ये एरे आपके पास एक अलग स्प्लिट हो गया और ये वाला जो एरे है वो आपके पास एक अलग से स्प्लिट हो चुका है। तो इस तरह से आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, टू डायमेंशन एरे को भी आप क्या कर सकते हैं, स्प्लिट भी कर सकते हैं। अब यदि इस टू डायमेंशन एरे के अंदर यदि आप चाहते हैं किसी एक्सिस के अलोंग को स्प्लिट कराना तो आप उसके एक्सिस के अलोंग भी स्प्लिट करवा सकते हैं। अब एक्सिस के अलोंग कैसे स्प्लिट कराना है तो उसको भी देख लेते हैं यहाँ पर कि किस तरह से आप एक्सिस के अलोंग प्रिंट स्प्लिट करा सकते हैं। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या दूंगा, एक्सिस को पास कराऊंगा। तो मैं एक्सिस को पास करा रहा हूँ, एक्सिस आपके पास यहाँ पर वन के थ्रू पास कर सकता हूँ या जीरो के थ्रू आपको जो भी करना है वो करवा सकते हैं। एंड देन इसको यहाँ पर ए आर टू दे देता हूँ और उसके बाद में मैं प्रिंट ऑफ ब्लैंक दूंगा ताकि मुझे एक नया अलग मिले। एंड देन प्रिंट ऑफ यहाँ पर ए आर टू को पास करवाऊंगा। देन एंटर करता हूँ तो देखिए आपके पास यहाँ पर एक्सिस के लॉन्ग आपके पास क्या हो चुका है, यहाँ पर एक एरे स्प्लिट हो चुका है। यहाँ पे उसकी शेप है एंड उसके साथ साथ उसकी डेटा टाइप भी लिखी हुई है। यहाँ पे सारी चीजें मुझे प्रोवाइडेड है, यहाँ पर एरे के बारे में भी बताया गया है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, स्प्लिट भी कर सकते हैं। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ रहा होगा यहाँ पर कि किस तरह से आपको स्प्लिट का यूज करना है और स्प्लिट फंक्शन की यूज करते हुए आपका जो एरे है उस एरे को कैसे आपको अलग-अलग करना है। आई थिंक क्लियर समझ में आ चुका होगा कि स्प्लिट फंक्शन कैसे वर्क करता है एंड ज्वाइन फंक्शन के अंदर कॉन्क्रीट और स्टैक फंक्शन कैसे यूज करता है।
आज हम बात करेंगे यहाँ पर Search के बारे में, शॉर्ट के बारे में, फिल्टर के बारे में कि ये प्रोसेस को कैसे कैसे फॉलो किया जा सकता है। देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा Search कैसे करते हैं। मतलब आपके पास एक numpy array है बहुत बड़ा, उस एरे में यदि आपको क्या करना है, Search करना है। Search करने का मतलब आपके पास कोई एक एलिमेंट है, उसको Search करना है कि वो कहाँ पे किस पोजीशन पे है, उसका इंडेक्स नंबर क्या क्या है, तो वो आप यहाँ पर Search कर सकते हैं। अब ये चाहे आपके पास वन डायमेंशन अरे हो या टू डायमेंशन अरे हो या थ्री डायमेंशन अरे हो, उस सारे प्रोसेस के अंदर आप इसे Search कर सकते हैं। अब देखिए Search करने के लिए आपको यहाँ पे वेयर कीवर्ड का यूज करना पड़ेगा, वेयर का यूज करना पड़ेगा। वेयर आपको क्या करेगा, Search करके आपको दे देगा। अब ये कैसे होता है तो वो जरा देखते हैं यहाँ पर जुपिटर नोटबुक के अंदर। तो हम चले जुपिटर नोटबुक के अंदर। जुपिटर नोटबुक के अंदर हम आ चुके हैं और यहाँ पे आज हम बात करेंगे सर्चिंग के बारे में कि सर्चिंग कैसे की जा सकती है। तो पहले मैं एक हेडिंग बना देता हूँ, इसको मैं एक हेडिंग बना लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, इसको एक हेडिंग बना ली है। अब उसके बाद में अब हम बात करेंगे कि Search कैसे करना है आपको यहाँ पर, कि आपको कोई एक एरे है, उस एरे के अंदर कोई एलिमेंट बनाया है आपने और उसको Search करना है। तो उसके लिए आपको सबसे पहले एक एरे बनाना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं इंपोर्ट करता हूँ numpy को, numpy as a np मैंने क्या किया, इंपोर्ट कर दिया है। उसके बाद में एक एरे क्रिएट करते हैं। एरे क्रिएट करने के लिए एक वेरिएबल का यूज़ करेंगे और वेरिएबल के अंदर np dot array function का यहाँ पे यूज़ करेंगे। और एरे फंक्शन के अंदर मैं एक एरे क्रिएट करूंगा, जैसे कि यहाँ पर one comma two comma three comma four और उसके बाद फिर टू, फिर फाइव, फिर टू, फिर five and seven and six and seven, ये मैं डाल देता हूँ यहाँ पर एक एरे के अंदर एलिमेंट। अब मैंने एरे के अंदर एलिमेंट डाल दिए हैं। अब मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि इसमें से सर्चिंग करना है कि आपके पास फोर कहाँ कहाँ पर है या टू कहाँ पे है, फाइव कहाँ पर है, तो आप डायरेक्टली Search कर सकते हैं। कैसे करेंगे, तो सबसे पहले आपको एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा जहां पे आपको एक लिस्ट मिलने वाली है जिसके अंदर आपको बताया जाएगा कि आप जो एलिमेंट Search कर रहे हैं वो कौन-कौन से इंडेक्स नंबर पे है। तो उसके लिए मैं एक्स नाम से एक वेरिएबल बना लेता हूं और वेरिएबल बनाने के बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर फंक्शन लगाएंगे np dot where function. तो मैं यहाँ पर वेयर फंक्शन लगाऊंगा और वेयर फंक्शन के अंदर अब मुझे क्या Search करना है वो पास करना है। जैसे मैं यहाँ पर वेरिएबल के अंदर Search करना चाहता हूँ कि variable equal to equal to आपके पास यहाँ पर क्या हो कि जैसे आपके पास टू एलिमेंट है, टू है वो बार बार रिपीट हो रहा है, तो ये जो टू है वो कहाँ कहाँ पर है, तो वो सारा जो डेटा है वो एक्स के अंदर स्टोर हो जाएगा, जो भी उसका इंडेक्स नंबर है वो स्टोर हो जाएगा। उसके बाद में आप क्या करें, प्रिंट ऑफ एक्स कर दें। प्रिंट ऑफ एक्स करते ही देखिए आपके पास यहाँ पे मिल जाएगा कि ये आपके पास जो एरे है इस एरे के अंदर टू कौन कौन सी पोजीशन पे है। तो देखिए सबसे पहले जो टू है वो वन नंबर पोजीशन पे है, तो ये देखिए वन नंबर पोजीशन पे है। इसका इंडेक्स नंबर के बारे में बात करूं तो इसको मैं एज ए कमेंट बता रहा हूं आपको इंडेक्स नंबर को कि इंडेक्स नंबर इसका क्या क्या है। तो इंडेक्स नंबर आपके पास zero, then comma one, then comma two, then comma three, comma four, five, six and seven, eight, nine, ये कुछ इस तरह से इंडेक्स नंबर है। अब देखिए टू आपके पास वन नंबर इंडेक्स नंबर पे क्या पड़ा है, यहाँ पर टू है। देन आपके पास बात करें देखिए फोर नंबर इंडेक्स नंबर पर है एंड उसके बाद बात करें आपके पास यहाँ पर सिक्स नंबर इंडेक्स नंबर पे आपके पास डेटा है। तो इस तरह से आप यहाँ पर वेयर कीवर्ड का यूज करते हुए आप चीजों को क्या कर सकते हैं, Search कर सकते हैं। अब यदि हमने यहाँ पे क्या लगाया, इक्वल टू इक्वल टू लगाया, यदि आपको कुछ और लगाना है, कुछ और आपके पास आर्ग्यूमेंट पास करवाना है तो वो भी आप कर सकते हैं। जैसे मैं चाहता हूँ कि वेयर डिवाइडेड बाय आपके पास टू, वेयर डिवाइडेड बाय टू करेंगे और तब आपके पास यहाँ पर equal to equal to, where divide by two करने के बाद इक्वल टू इक्वल टू आपके पास जीरो कब कब आता है, वो वाली पोजीशन अब हमें यहाँ पे सर्चिंग के अंदर चाहिए। तो एक काम करते हैं, उसके लिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा डेटा चेंज कर देता हूँ। जैसे मैंने फोर दिया और उसके बाद ये फाइव के अंदर नहीं आएगा, थ्री के अंदर नहीं आएगा, एंड then five और सिक्स और सेवन ये मैंने दिया। देन मैं यहाँ पर एंटर करता हूँ तो देखिए यहाँ पर मुझे एक एम्प्टी एरे मिली है। तो इसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे पहले मैं वेयर का पार्ट लूंगा और उसके अंदर डिवाइड बाय टू करूंगा एंड देन एंटर करता हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास एक एम्प्टी एरे आपको पास देखने को मिलती है। इसके पीछे का रीजन क्या है कि जब भी आप यहाँ पर टू से डिवाइड करेंगे तो आपको रिमाइंडर के अंदर आपको कुछ वैल्यू मिलती है, ना कि आपके पास यहाँ पर equal to equal to zero मिलता है डिवाइड के अंदर। क्योंकि देखिए जब भी आप यहाँ पर फोर से टू से डिवाइड करेंगे तो टू वन टू आएगा, देन आपका जीरो तो नहीं आने वाला है। तो एक काम करते हैं, इसकी जगह मैं यहाँ पे मॉडुलस का साइन लगा के एंटर करता हूँ तो मुझे यहाँ पर वैल्यू मिल जाएगी कौन कौन से टाइम पे आपको जीरो मिलने वाला है। जैसे मैं मॉडुलस लगाता हूँ कि modulus of the two is equal to remainder आपके पास जीरो कब आएगा, तो वो आपके पास आएगा यहाँ पर फोर के ऊपर, देन टू के ऊपर आएगा, देन उसके बाद थ्री के ऊपर नहीं आने वाला है, देन उसके बाद वापस फोर के ऊपर आने वाला है। इस तरह से आपको यहाँ पर चीजें मिल जाती है। तो I think I hope so clear समझ में आ रहा होगा कि वेयर कीवर्ड का आप कैसे यूज कर सकते हैं। अब देखिए नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पर तो आपके पास है Search सॉर्ट एरे। तो Search सॉर्ट एरे के अंदर क्या होता है कि आप कोई सॉर्टेड एरे दे रहे हैं, उस सॉर्टेड एरे के अंदर आपके पास कोई वैल्यू है, वो आपको उसके अंदर क्या करनी है, इंसर्ट करानी है। जैसे आपने क्या किया, एक आपके लिए एक एरे बनाया, उस एरे के अंदर यदि आपको कोई वैल्यू इंसर्ट करानी है और आपके पास वो जो एरे है वो सॉर्टेड है, तो वो क्या करेगा, उस एरे के अंदर वो पोजीशन आपको बताएगा, वो इंडेक्स नंबर आपको बताएगा यहाँ पर कि उस वाली पोजीशन के ऊपर वो एलिमेंट आप यहाँ पर प्लेस करवा सकते हैं। तो उसमें आपका क्या करेगा, Search सॉर्ट एरे का यहाँ पर यूज किया जाता है। यहाँ पर आपके पास जो वर्क होता है वो बाइनरी Search काम करता है। अब ये कैसे परफॉर्म होता है Search सॉर्ट एरे, तो उसको जरा समझते हैं यहाँ पर। तो उसके लिए देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, एक वेरिएबल की तरह यहाँ पे इसका यूज कर रहा हूँ और इन सभी चीज़ों का यूज कर रहे हैं हम यहाँ पर, और एक वेरिएबल बना लेता हूँ वेर वन के नाम से, और यहाँ पे एक्स वन बना लेता हूँ जिसके अंदर हम Search सॉर्ट एरे की बात करेंगे। और देखिए एरे जो है वो आपके पास शॉर्ट होना चाहिए, जैसे यहाँ पर one comma two comma three comma four डाल देता हूँ और उसके बाद में मैं यहाँ पर comma six comma seven comma eight डाल देता हूँ। ये मैंने यहाँ पर डेटा दिया है। अब यहाँ पर मैं चाह रहा हूँ कि मेरा जो डेटा मैंने जो दिया है यहाँ पर, इसके अंदर आपके पास क्या हो, शॉर्टेड हो जाए आपके पास।
तो ये सॉर्टेड कैसे होगा, जैसे पहले मैं इसको सेट कर देता हूँ, ये आपके पास इंडेक्स नंबर भी आ चुका है और इसके अंदर यदि मैं कोई एलिमेंट डाल रहा हूँ तो वो एलिमेंट कहाँ पे सॉर्टेड होगा वो हम बात करेंगे। तो उसके लिए देखिए एनपी डॉट यहाँ पे लगाऊंगा Search सॉर्ट फंक्शन। तो Search सॉर्ट फंक्शन लगा रहे हैं, Search सॉर्ट फंक्शन लगा दिया मैंने यहाँ पर। अब Search सॉर्ट फंक्शन के अंदर आपको देना है सबसे पहले आपका वेरिएबल का नाम कि आप कौन से वेरिएबल की बात कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ वेर वन की बात कर रहा हूँ कि वेर वन के अंदर यदि मैं प्लेस करवाना चाहूँ, किसको प्लेस करवाना चाहूँ, मैं वेर वन के अंदर फाइव को प्लेस करवाना चाहता हूँ, तो ये मुझे क्या बताएगा, उसकी पोजीशन बताएगा कि ये कहाँ पर आपके पास सेट हो जाएगा। तो ये मैंने दिया एंड then एंटर करता हूँ तो देखिए क्या लिखा रहा है यहाँ पर फोर नंबर पोजीशन है, वहां पे आपके पास क्या होगा, आपके पास फाइव प्लेस हो जाएगा। और जैसे कि हम यहाँ पर दिख भी रहा है कि आपका देखिए वन टू थ्री फोर आपके पास थ्री एलिमेंट्स आ चुके हैं यहाँ पर, देन सिक्स सेवन एट दे रखा है। तो आप क्या करेंगे, सिक्स और फोर के बीच में आप क्या करेंगे, फाइव को प्लेस करवाएंगे। तो यहाँ पर सिक्स और फाइव के ऊपर बीच में फाइव को प्लेस करवाएंगे तो तब आपके पास उसका जो इंडेक्स नंबर है वो क्या हो जाएगा, यहाँ पर फोर हो जाएगा। तो बेसिकली होता क्या है इसके अंदर Search सॉर्ट एरे के अंदर कि आपके पास कोई सॉर्टेड एरे है, जैसे ये वन टू थ्री एंड आप करें यहाँ पर फोर हो गया, देन उसके बाद आपके पास यहाँ पर सेवन एट और नाइन हो गया। और अब आप इसके अंदर कोई चीजें प्लेस करवाना चाहते हैं, जैसे कि मैं चाह रहा हूं यहाँ पर कि आपके पास फाइव को प्लेस करवा दें, तो वो क्या करता है, इस जगह के अंदर आपके पास क्या करता है, प्लेसमेंट दे देता है। अब देखिए इसके अंदर आप एक और पैरामीटर दे सकते हैं, जैसे ये क्या कर रहा है यहाँ पर लेफ्ट टू राइट साइड्स की तरफ मूव कर रहा है, लेफ्ट टू राइट साइड के अंदर जा रहा है और वो क्या कर रहा है, उसका प्लेसमेंट बता रहा है कि आप इस प्लेस की जगह आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इसको रख सकते हैं। लेकिन यदि आप चाहें तो आप क्या कर सकते हैं, राइट टू लेफ्ट की तरफ भी इसको मूवमेंट दे सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको एक पैरामीटर पास करवाना है और वो क्या है, साइड पैरामीटर। तो आप यहां देंगे साइड पैरामीटर और साइड की जो वैल्यू है वो आप दे देंगे राइट साइड। तो R I G S T right side में दे देता हूं और राइट साइड से एंटर करता हूं तब भी ये क्या आ रहा है आपके पास फोर नंबर पे आ रहा है। देखिए जीरो वन टू एंड आपके पास जीरो वन टू एंड उसके बाद आपके पास अगला जो नंबर है वो आपको मिल जाएगा। यदि इसके अंदर मैं एलिमेंट बढ़ा देता हूँ, जैसे मैंने नाइन बढ़ाया, देन उसके बाद यहाँ पर टेन कर दिया, देन मैं एंटर करता हूँ तो ये क्या करेगा, राइट साइड से सर्चिंग करना स्टार्ट कर देगा। आई थिंक क्लियर हो रहा होगा यहाँ पर कि किस तरह से हो रहा है। अब यदि आप चाहें तो यहाँ पर आप प्रॉपरली पूरी एक लिस्ट भी पास करवा सकते हैं। जैसे मैं पास करना चाहूंगा कि मैं फाइव को प्लेस करवाना चाहूंगा, देन सिक्स को प्लेस करना चाहूंगा, देन सेवन को प्लेस करना चाहूंगा। ये दिया मैंने और एंटर करता हूं तो देखिए फाइव सिक्स सेवन की जो पोजीशन है कहाँ कहाँ प्लेसमेंट होगी वो आपको मिल जाती है। जैसे फाइव की पोजीशन आपके पास क्या है, फोर नंबर है, then five number, then six number. तो यहाँ से मैं चाहूँ तो इन डेटा को यहाँ पर मिस कर सकता हूँ कि जैसे मैंने ये डेटा हटा दिया है यहाँ से।
और उसके बाद रन करूं तो अब देखिए उनकी पोजीशन आपको बता दी है कि वो कौन सी पोजीशन के ऊपर शिफ्ट हो जाएंगे। तो ये 4 4 एंड 4, 4 4 4 मतलब क्या होगा, पहले 5 नंबर जाएगा 4 के ऊपर, देन उसके बाद आपके पास यहाँ पर 6 नंबर, देन 7 नंबर, ये सारे 4 4 प्लेसमेंट पे जाएंगे। तो जो आपके पास 9 और 10 जो है वो पीछे की तरफ आपके पास क्या करेंगे, शिफ्ट होते हुए चले जाएंगे। तो इस तरह से आपका जो डेटा है वो क्या होगा, यहाँ पर प्लेस हो जाएगा। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ रहा होगा कि आपको किस तरह से डेटा को आपके पास एक एरे के अंदर प्लेस करना है, तो उसका इंडेक्स नंबर क्या होगा वो आप कैसे पता कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर सॉर्टेड एरे के बारे में कि आपके पास कोई एरे है या फिर कोई अल्फाबेटिक है, उसको आपको यहाँ पर शॉर्ट करना है। शॉर्ट करने का मतलब यहाँ पर क्या है, असेंडिंग ऑर्डर के अंदर आपको लेके आना है। तो आप क्या कर सकते हैं, सॉर्ट एरे का यहाँ पर यूज कर सकते हैं। अब इसके अंदर चाहे अल्फाबेट्स हो या फिर चाहे न्यूमेरिकल हो, आप इन दोनों को आप क्या कर सकते हैं, शॉर्ट कर सकते हैं। अब देखिए कैसे करेंगे, तो उसके लिए आपके पास आता है शॉर्ट फंक्शन। तो मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ किसके बारे में, शॉर्ट के बारे में बात कर रहा हूँ। तो इसकी एक हेडिंग बना लेता हूँ पहले कि ये हमारे क्या क्या है, शॉर्ट के बारे में बात कर रहे हैं हम यहाँ पर। एंड देन यहाँ पर बात करें कि कैसे वर्क होगा, तो पहले मैं क्या करूँगा, एक एरे बनाऊंगा और रैंडमली एक एरे बनाऊंगा। तो ये मेरा एक एरे पहले से बना हुआ है जिसमें क्या है, सारी चीज़ें क्या है, रैंडमली है। तो इसको लेके मैं यहाँ पे रख लेता हूँ। एंड देन उसका इंडेक्स नंबर भी आपके पास सेट है और इसके अंदर काफ़ी डेटा रिपीट हो रहा है तो उन डेटा को हटा देते हैं। जैसे ये 4 आ गया, देन उसके बाद यहाँ पे 12 कर देता हूँ, ये 5 रहने देते हैं और इसको 22 कर देते हैं, इसको 52 कर देते हैं, देन 6 7 8 आपके पास चल रहा है। अब आपके पास सॉर्टेड एरे कैसे वर्क करता है, तो पहले इसका नाम क्या करेंगे, यहाँ पर चेंज करेंगे, वेर अंडरस्कोर मैं यहाँ पे 1 कर देता हूँ इसका नाम। अब उसके बाद एक सॉर्टेड एरे बनाना है, तो सॉर्टेड एरे बनाने के लिए आपके पास एक वेरिएबल होना चाहिए जहां पे आप उसको शॉर्ट कर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली भी शॉर्ट कर सकते हैं। कैसे करेंगे, यहाँ पर मैं प्रिंट करूंगा, प्रिंट के बाद में मैं चाहता हूँ वेर वन शॉर्ट हो जाए, तो उसके लिए मैं यूज करूंगा np डॉट शॉर्ट फंक्शन का, और शॉर्ट फंक्शन के थ्रू आप उस एरे को क्या कर सकते हैं, शॉर्ट कर सकते हैं। देन इसके अंदर क्या पास कराएंगे, यहाँ पर वेर अंडरस्कोर वन को पास करवा देंगे यहाँ पर। तो वेर अंडरस्कोर वन को पास करते ही एंटर करते ही आपके पास देखिए सारा जो एरे है वो शॉर्टेड हो चुका है। देखिए 1 2 3 then 4 then 5 6 7 8 9 10 11 10 एंड 52 ये आपको मिल चुका है। तो I think I hope so clear समझ में आ रहा होगा यहाँ पर। अब यहाँ पर आप चाहें तो आप अल्फाबेटिक भी दे सकते हैं, अल्फाबेट्स भी दे सकते हैं। तो अल्फाबेट के लिए बात करें यहाँ पर कि यदि मैं कोई यहाँ पर स्ट्रिंग को पास करवा दूं तो क्या इसे ये शॉर्ट कर पाएगा, तो बिल्कुल आप इसे शॉर्ट कर पाएंगे। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, स्ट्रिंग को एक लिस्ट के अंदर पास कराऊंगा। तो ये हमारी लिस्ट है जिसके अंदर मैंने ए दिया है, देन उसके बाद एस दिया है, और एस को मैं स्मॉल केस में कर देता हूँ।
देन उसके बाद मैंने डी दिया है, देन उसके बाद में मैंने एफ दिया है। और अब मैं चाहता हूँ ये एरे जो है वो आपके पास क्या हो, यहाँ पर शॉर्ट हो जाए, तो ये क्या करेगा, इसको शॉर्ट कर देगा। देखिए ए डी फिर उसके बाद F and then by S, इस तरह से आपके पास क्या हो गया, शॉर्ट हो गया। अकॉर्डिंग टू यहाँ पर क्या हो रखा है, यहाँ पर अल्फाबेटिक ऑर्डर है, ए से लेकर जेड तक है, तो उस तरह से आप क्या कर सकते हैं, शॉर्ट कर सकते हैं। अब आप चाहें तो आप टू डी एरे को भी यहाँ पर क्या कर सकते हैं, शॉर्ट कर सकते हैं। देखिए टू डी एरे को यदि आपको शॉर्ट करना है तो कैसे करेंगे, तो उसके लिए आपको एक टू डी एरे बनाना पड़ेगा। तो मैं एक टू डी एरे क्रिएट कर देता हूँ कि ये मेरे पास क्या है, टू डी एरे है, जिसके अंदर ये एलिमेंट है आपके पास। आ, ये मेरा एक टू डी एरे तैयार हो चुका है इस तरह से, एंड देन अब मैं यहाँ से इसे हटा देता हूँ। तो इस तरह से मेरा क्या क्या हो गया, एक टू डी एरे तैयार हो चुका है। एंड देन मैं इसके अंदर रन करता हूँ तो देखिए मेरा टू डी एरे भी आपके पास क्या हो गया, शॉर्ट हो गया। पहले में क्या है, फोर टू थ्री है, तो इसने टू थ्री फोर को किया है। देन उसके बाद वन ट्वेल्व एंड फाइव है, तो वन फाइव ट्वेल्व कर दिया है। Then twenty two fifty two and six है, तो six twenty two and fifty two आपके पास इस तरह से हो चुका है। तो इस तरह से टू डी एरे को भी आप क्या कर सकते हैं, शॉर्ट कर सकते हैं। देन हमारा जो अगला फंक्शन है उसके बारे में बात करें तो अगला फंक्शन है फिल्टर फंक्शन। देखिए फिल्टर फंक्शन क्या होता है कि जैसे आपके पास एक एरे है, उस एरे में से आप चाहते हैं एक पर्टिकुलर आइटम को ही आप क्या चाह रहे हैं, गेट करना चाहते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, फिल्टर का यूज कर सकते हैं। अब देखिए आप ये सोच रहे होंगे कि हम फिल्टर का क्यों यूज करें, जबकि हमारे पास यहाँ पर Indexing है, तो हम Indexing से भी तो एरे गेट कर सकते हैं, या फिर Slicing का भी यूज करके भी हम क्या कर सकते हैं कि एरे गेट कर सकते हैं जो हमें चाहिए। तो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा कि आप उनका यूज कर सकते हैं, बट फिल्टर एरे का आप यूज करेंगे तो उस समय क्या होगा कि आपके पास एक नया एरे क्रिएट होगा जिसके अंदर आपके पास क्या होंगे, सारे फिल्टर आइटम मिले होंगे जो आपको यहाँ पर चाहिए। क्लियर? तो यहाँ पे एक नया एरे क्रिएट करने को देखने को मिल जाता है। अब देखिए कैसे करते हैं जो कि आपके पास फिल्टर होगा, तो उसके लिए बात करते हैं। तो मैं यहाँ पे किसकी बात कर रहा हूँ, फिल्टर एरे की बात कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ पर फिल्टर एरे की बात करूंगा, जिसके अंदर मैं फिल्टर सारी चीज़ों को फिल्टर करूंगा कि मुझे कौन सी चाहिए और कौन सी नहीं चाहिए। तो उसके लिए सबसे पहले मैं एक एरे क्रिएट करूंगा और जिसके अंदर मुझे डेटा चाहिए वो मैं यहाँ पे लूंगा। जैसे कि मैं ऐसी एरे की बात कर लेता हूँ कि मुझे इस एरे के बारे में बात करनी है और इस एरे का नाम मैं थोड़ा चेंज करके थ्री कर देता हूँ। अब यहाँ से जो जो एलिमेंट मुझे चाहिए मेरे को उनको फिल्टर करना पड़ेगा। तो फिल्टर करने के लिए मुझे ट्रू एंड फॉल्स की जरूरत पड़ेगी कि मैं कौन सी चीजें चाहिए तो उनको मैं ट्रू दूंगा और जो चीजें नहीं चाहिए उसके लिए मैं क्या करूंगा, फॉल्स पास कराऊंगा। तो मैं क्या करूंगा, एक ऐसा एरे बनाऊंगा जिसके अंदर मैं सारी चीजें ट्रू एंड फॉल्स के अंदर दूंगा। उससे क्या होगा, मुझे जो एरे चाहिए वो मिल जाएगा। तो एक वेरिएबल बना लेता हूँ, तो y नाम से मैंने यहाँ पर एरे बना दिया। एक काम करते हैं, फिल्टर के लिए f नाम से एक वेरिएबल बनाते हैं कि ये मेरा फिल्टर एरे है। फिल्टर के लिए एक लिस्ट पास करा देते हैं जिसके अंदर आप देखिए मुझे a चाहिए तो उसकी जगह मैं यहाँ पे ट्रू दूंगा, एंड मुझे यहाँ पर s नहीं चाहिए तो मैं यहाँ पर फॉल्स दूंगा। ये मैंने फॉल्स दे दिया है। देन मुझे s d नहीं चाहिए तो मैं उसके लिए भी क्या दूंगा, यहाँ पर फॉल्स दूंगा। तो ये मैंने फॉल्स दिया है। देन मुझे एफ चाहिए तो मैं यहाँ पे क्या दूंगा, ट्रू दूंगा। तो इस तरह से मैंने क्या किया, ये सारी चीजें पास करवा दी है। तो ये अब आपके पास क्या करेगा, फिल्टर एरे में आपको देगा। अब फिल्टर एरे आपको देगा यहाँ पर, तो किस तरह से दे रहा है जरा उसके लिए देखते हैं। मैं एक नया एरे क्रिएट कर रहा हूँ, तो उसके लिए मैं यहाँ पर न्यू अंडरस्कोर ए का यूज करूंगा, एक नया वेरिएबल बनाऊंगा जिसके अंदर एक नया एरे क्रिएट होगा। अब वो एरे कैसे क्रिएट होगा, तो उसके लिए मैं यहाँ पर वेर जो हमारा वेरिएबल है जिसके अंदर आपके पास यहाँ पर वेर थ्री के अंदर आपने एक एरे क्रिएट किया है, जो आपको डेटा चाहिए उसके अंदर मैं क्या करूंगा, एफ को पास करवा दूंगा। तो इसमें से क्या होगा कि जो ट्रू है वो पार्ट आपको मिल जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पर प्रिंट करेंगे। प्रिंट किसको करेंगे, न्यू एरे को करेंगे। तो यहाँ पे न्यू अंडरस्कोर ए को मैं क्या करूंगा, पास करा दूंगा। और जैसे इस प्रोग्राम को रन करता हूँ तो देखिए मुझे ए मिल रहा है और एफ मिल रहा है। जैसा कि देखिए मैंने यहाँ पे ट्रू किस किस में दिया है, ए में दिया है और उसके साथ साथ एफ में दिया है, तो वही डेटा मुझे मिल रहा है। जो फॉल्स का डेटा है वो मुझे यहाँ पर नहीं मिल रहा है। तो इस तरह से आपके पास एक एरे क्रिएट होता है और उस एरे के अंदर मैं बात करूँ यहाँ पर तो वो क्या होगा, फिल्टर एरे होगा। यदि आप यहाँ पर प्रिंट करते हैं, यस मैं करता हूँ print and then type of यहाँ पर न्यू अंडरस्कोर ए की बात करूँ, एंटर करने पर देखिए यहाँ पर मुझे क्या मिल रहा है, एरे मिल रहा है, जिसके अंदर लिखा है class numpy dot N D array आपको यहाँ पर देखने को मिला है। तो इस तरह से आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, एक नया एरे क्रिएट कर रहे हैं जो कि आपको चाहिए। तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि Search फंक्शन कैसे काम करता है, Search विद सॉर्ट कैसे काम करता है, आपका सॉर्ट कैसे काम कर रहा है और फिल्टर एरे कैसे काम करता है। ये आपको चीजें आज के इस फंक्शन के अंदर हमने क्लियर की है। आज हम बात करने वाले हैं numpy array के कुछ फंक्शंस के बारे में। तो देखिए वो फंक्शन क्या क्या है जरा उसको देख लेते हैं एक बार। तो पहला आपके पास है सफल, दूसरा यूनिक, तीसरा resize, then flatten and revolve आपके पास फंक्शन है, जिनके बारे में हम वन बाय वन बात करने वाले हैं। देखिए पहले बात कर लेते हैं सफल फंक्शन के बारे में कि सफल फंक्शन कैसे काम करता है और क्या होता है। तो जस्ट आपके पास प्लेइंग कार्ड आपने सभी ने देखे होंगे। तो प्लेइंग कार्ड के अंदर क्या होता है, कार्ड एक फिक्स अरेंजमेंट के अंदर होते हैं। यदि आप क्या करना चाहते हैं, उसके अरेंजमेंट को चेंज करना चाहते हैं तो आप कार्ड को क्या करते हैं, सफल करते हैं। उसी तरह से आपके पास कोई numpy array है और numpy array के अंदर आपका डेटा है और आप उस डेटा को सफल करना चाहते हैं तो आप उसे क्या कर सकते हैं, सफल कर सकते हैं। आप देखिए सफल कैसे कर सकते हैं, क्या प्रोग्रामिंग होती है इसकी, तो उसको जरा यहाँ पर समझते हैं। तो चलें यहाँ पर जुपिटर नोटबुक के अंदर और समझते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे करूँगा, इंपोर्ट करूंगा किसे, numpy को यहाँ पर इंपोर्ट कर रहा हूँ, numpy को इंपोर्ट कर रहा हूँ एलियास बनाते हुए np के हिसाब से। एंड देन उसके बाद एक एरे को क्रिएट करते हैं। तो एक वेरिएबल बना लेते हैं, वेरिएबल के थ्रू मैं क्या कर रहा हूँ, एक एरे क्रिएट कर रहा हूँ। तो मैंने एक एरे बनाया है और एरे क्या होगा आपके पास, np डॉट एरे होगा। तो np डॉट एरे फंक्शन को यूज करेंगे, जिसके अंदर मैं एक अरेंजमेंट के साथ आपके पास क्या दे रहा हूँ, डेटा भेज रहा हूँ।
अब डेटा देने के बाद मैं चाहता हूँ इसका सफल हो जाए, तो सफल करने के लिए मैं इसको np डॉट रैंडम जो हमारा मॉड्यूल है उस रैंडम मॉड्यूल का सफल फंक्शन को यहाँ पे करूँगा, यूज करूँगा। तो यहाँ पे रैंडम डॉट यहाँ पर सफल फंक्शन को यहाँ पे यूज करते हैं और सफल फंक्शन को यूज करने के बाद यहाँ पे आप क्या देंगे, वेयर को पास कराएंगे कि मुझे किसका सफल करना है, तो उसको पास करा देंगे। फिर उसके बाद आप क्या देंगे, प्रिंट देंगे और प्रिंट के अंदर वेयर को पास करवा देंगे। तो देखिए ये जो आपके पास अरेंजमेंट के साथ डेटा है 1 2 3 4 5 आपके पास एक अरेंजमेंट का डेटा है, ये आपके पास क्या होगा, यहाँ पर इस अरेंजमेंट को छोड़ देगा तो और किसी और अरेंजमेंट में चला जाएगा। तो जैसे यहाँ पर एंटर करेंगे तो देखिए आपके पास क्या आ गया, 1 4 3 2 5 आपको मिल गया। अब यदि आप एक बार फिर से इसको रन करते हैं तो देन आपके पास देखिए डेटा सेट फिर से क्या हो चुका है, चेंज हो चुका है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, डेटा को क्या कर सकते हैं, सफल कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करें तो अगला है यूनिक। यूनिक आपके पास क्या करता है, यदि आपके पास कोई डेटा सेट है, उस डेटा सेट के अंदर यदि आपके पास कोई रिपीटेशन वैल्यू है, मतलब एक ही डेटा आपके पास बार बार रिपीट कर रहा है कहीं ना कहीं जाके, तो उनमें से कोई यूनिक डेटा आपको चाहिए तो आप क्या करेंगे, यूनिक का यूज करेंगे। और इसके साथ साथ इसके अंदर और भी पैरामीटर होते हैं जिसके थ्रू आप उसके इंडेक्स नंबर को पता कर सकते हैं, जो यूनिक डेटा है उनको इंडेक्स नंबर, देन उसकी काउंटिंग के बारे में भी आप यहाँ पर पता कर सकते हैं। तो वो कैसे आएगा जरा देखें। तो उसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, आपके पास एक एरे बना लेता हूँ जिसके अंदर मैं क्या करूँगा, आपके पास आपके पास बार बार रिपीटेड हुआ हुआ डेटा यहाँ पर पास कराऊंगा। तो सबसे पहले एक वेरिएबल बना लेता हूँ, वेर वन के नाम से मैंने एक वेरिएबल बनाया, उसके अंदर मैंने np dot array function use किया है और एरे फंक्शन के अंदर मैं यहाँ पे क्या दूंगा, एक लिस्ट दूंगा जिसके अंदर देखिए one comma two comma three comma four comma two comma five comma two comma six comma seven, ये दे दिया मैंने यहाँ पर सेवन, ये डेटा दिया मैंने यहाँ पर। अब मैं चाहता हूँ इसमें से यूनिक डेटा है वो मुझे मिल जाए, बाकी रिपीटेशन हुआ डेटा मुझे नहीं मिले, तो उसके लिए मैं यूनिक फंक्शन का यूज़ करूंगा। अब यूनिक फंक्शन का यूज़ कैसे करना है, तो सबसे पहले मैं लगाऊंगा np डॉट। अब देखिए यूनिक फंक्शन का जो डेटा आया है वो मैं क्या करूंगा, एक वेरिएबल के अंदर स्टोर करा देता हूँ x is equal to, और उसके अंदर दूंगा यूनिक फंक्शन। तो यूनिक फंक्शन दिया, यूनिक फंक्शन के अंदर मैं पास कराऊंगा यहाँ पे वेर वन को, और वेर वन को पास कराने के बाद मैं इसको क्या करूंगा, प्रिंट कर दूंगा, प्रिंट ऑफ एक्स कर दूंगा। तो यहाँ से मेरे पास यूनिक जो डेटा है उसकी एक लिस्ट मिल जाएगी जिसके अंदर आप देख रहे हैं 1 2 3 4 5 6 7, ये मेरा डेटा है। इसके अंदर मैंने बार बार 2 को रिपीट किया है तो वो 2 वाला जो डेटा है वो मुझे नहीं देखने को मिला। अब मैं चाहता हूँ इसका जो इंडेक्स नंबर है वो मुझे मिल जाए, तो इसका इंडेक्स नंबर आप यहाँ से गेट कर सकते हैं। कैसे करेंगे, तो उसके लिए आपको यहाँ पे लगाना है रिटर्न इंडेक्स को ट्रू करना पड़ेगा, मतलब इसके अंदर पैरामीटर होते हैं उनको आपको देना पड़ेगा। तो आपको देना है R E T U R N return underscore इंडेक्स, रिटर्न अंडरस्कोर इंडेक्स को पास कराएंगे और इसको आप क्या करेंगे, यहाँ पर ट्रू कर देंगे। जैसे एंटर करेंगे तो इसके अंदर आपके पास क्या होगा, इसका इंडेक्स नंबर मिल जाएगा कि ये जो डेटा है वो कहाँ कहाँ है। जैसे मैं बात करूँ, देखिए आपका जो वन है वो वन कहाँ है, जीरो नंबर पोजीशन पे, टू कहाँ पर है, इस तरह से आपका सारे डेटा की आपके पास क्या मिल जाएगा, लिस्ट मिल चुकी है। देन इसके अंदर यदि आप काउंटिंग भी चाहते हैं कि इसकी काउंटिंग मुझे मिल जाए तो रिटर्न काउंट देना पड़ेगा आपको यहाँ पर। तो उसके लिए मैं दूंगा R E T U R N return underscore count का यूज़ करूंगा, काउंट्स का यूज़ कर रहा हूँ और काउंट्स की वैल्यू को क्या कर रहा हूँ यहाँ पर ट्रू कर देता हूँ। और जैसे ही आप एंटर करेंगे तो आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, इसकी काउंटिंग भी मिल जाएगी। जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं कि इसकी काउंटिंग दे रहे हैं वन है, देन आपके टू की काउंटिंग कितनी फोर है, बाकी सबकी जो डेटा सेट है उसकी काउंटिंग कितनी है आपके पास वन वन है। तो यहाँ पे आपको मिला उसकी काउंटिंग भी देखने को मिल गई है। तो इस तरह से आप यहाँ पर यूनिक फंक्शन का यूज कर सकते हैं। अगला आपके पास है रीसाइज फंक्शन। रीसाइज फंक्शन के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, आपका कोई एरे है उस एरे को रीसाइज कर सकते हैं, मतलब साइज उसकी चेंजेस कर सकते हैं। जस्ट यहाँ पे बात करूँ, एक एरे बना हुआ है ये हमारे पास। uh, मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, वेर टू के नाम से एक एरे बना लेता हूँ जिसके अंदर मैं यूज़ करूँगा np डॉट एरे फंक्शन को, और एरे फंक्शन के अंदर मैं क्या दूंगा, यहाँ पर एक एरे लिस्ट दे देता हूँ जिसके अंदर one comma two comma three comma four comma five comma six दे देता हूँ। ये मैंने यहाँ पे पास किया। अब मैं चाहता हूँ इसकी साइज आपके पास क्या हो गया, चेंज हो जाए, चेंज होकर आपके पास एक नया एरे बन जाए, तो उसको मैं वाई के अंदर स्टोर कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, वाई के अंदर स्टोर कर लिया, जिसके अंदर मैं दूंगा np डॉट रीसाइज फंक्शन दूंगा, क्योंकि numpy का फंक्शन है तो रीसाइज मुझे np का यूज करना पड़ा। और फिर मैं यहाँ पे करूंगा रीसाइज फंक्शन, रीसाइज फंक्शन दिया। रीसाइज फंक्शन के अंदर सबसे पहले आपके पास आएगा वेरिएबल कि किसका आपको रीसाइज करना है और किस शेप के अंदर रीसाइज करना है वो आपको देना है। तो फिर आपको रो एंड कॉलम भी पास करवाने पड़ेंगे। तो मैं चाहता हूँ दो रो बन जाए और एक रो के अंदर आपके पास कितने डेटा हो जाए, यहाँ पर थ्री डेटा हो जाए। तो आपके पास यहाँ से क्या होगा, रीसाइज हो जाएगा। देन यहाँ पे मैं प्रिंट करता हूँ वाई को और एंटर करता हूँ तो मेरा जो डेटा है वो आपके पास क्या हो चुका है, रीसाइज हो चुका है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। यहाँ पे जो आपके पास एलिमेंट आपके पास है उन यहाँ पर आपके पास जो वन डायमेंशन एरे है उससे आपके पास क्या बन गया, एक टू डायमेंशन एरे बन चुका है और उसके अंदर नंबर ऑफ रोज आपके पास कितनी है, टू है, नंबर ऑफ कॉलम आपके पास कितना है, थ्री है। इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, इसे रीसाइज कर सकते हैं। अब मैं चाहता हूँ दो दो के आपके पास तीन ब्लॉक बन जाए तो आप दो दो के तीन ब्लॉक्स बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे, तो नंबर ऑफ रोज को कितनी बनाएंगे आप यहाँ पर थ्री कर दीजिए और नंबर ऑफ कॉलम को आप यदि टू कर देंगे तो इस तरह से आपके पास बन जाएगा। तो देखिए आपके पास यहाँ पर one and then two then three आपके पास यहाँ पर आपके पास रो हो गई है एंड टू कॉलम्स आपके पास प्रेजेंट हो गए। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, इसे रीसाइज कर सकते हैं।
नेक्स्ट हम बात करें तो अगला आपके पास है फेल्टन एंड रिवेल। देखिए फेल्टन और रिवेल जो दोनों फंक्शन है ये आपके पास क्या करता है, जो भी आपका टू डायमेंशन एरे है उसको वन डायमेंशन एरे के अंदर कन्वर्ट करने का काम करता है। अब ये जो कन्वर्जन है, ये कन्वर्जन आपके पास क्या होता है, आप अपने एक ऑर्डर के साथ कन्वर्जन करा सकते हैं। ऑर्डर इन द सेंस मैं बात करूं यहाँ पर तो ये आपके पास कुछ ऑर्डर होते हैं, ऑर्डर आपके ऑप्शनली हैं, यदि आप देंगे तो भी काम करेगा, नहीं देंगे तभी काम करेगा। अब इन ऑर्डर के अंदर आप क्या कर सकते हैं, इन ऑर्डर को पास करा सकते हैं, जैसे सी एफ ए के, इनमें से कोई भी एक पैरामीटर को पास करवा सकते हैं। जैसे सी का मीनिंग क्या होता है कि आपके पास जो फेल्टन रो है वो मेजर सी स्टाइल ऑर्डर के अंदर हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर फेल्टन स्टाइल के अंदर चाहिए तो एफ आपको पास कराना पड़ेगा। इस तरह से ए एंड के कर सकते हैं। और जो बाय डिफॉल्ट होता है वो सी ऑर्डर होता है आपके पास। देखते हैं किस तरह से करता है आपके पास ऑर्डर चेंज। तो आपके पास देखिए यहाँ पर मैं कर रहा हूँ एक टू डायमेंशन एरे बना लेता हूँ। तो ये मेरे पास रेडी मिंट टू डायमेंशन एक एरे बना हुआ है, जैसा आप यहाँ देख पा रहे हैं। तो ये मेरा एक बना हुआ टू डायमेंशन एरे है जो कि किस में है, वाई के अंदर है। अब मैं इसके अंदर क्या लगाऊंगा, फेल्टन आपके पास यहाँ पर जो फंक्शन है वो अप्लाई करूंगा। तो फेल्टन फंक्शन को अप्लाई करते हैं, तो उसके लिए मैं लगा रहा हूँ प्रिंट लगा रहा हूँ। प्रिंट लगाने के बाद मैं लगाऊंगा वाई डॉट यहाँ पे फेल्टन लगाऊंगा, फेल्टन लगा देते हैं यहाँ पर फेल्टन, एंड फेल्टन लगाने के बाद हम इसको एज इट इज छोड़ देंगे एंड एंटर करेंगे तो आपके पास यहाँ पर देखिए आपका वन डायमेंशन एरे के अंदर कन्वर्ट हो गया। यदि आपको देखना ही है कि वाई का जो आउटपुट है वो क्या दिखाई दे रहा है तो मैं प्रिंट ऑफ वाई करता हूँ। तो देखिए आपके पास एक टू डायमेंशन एरे है और उसके नीचे आपके पास क्या है, एक वन डायमेंशन एरे है। जस्ट लाइक मैं प्रिंट ऑफ ब्लैंक दे देता हूँ एंड एंटर करता हूँ, देन एंटर करता हूँ। देखिए आपके पास एक टू डायमेंशन एरे है और नीचे आपके पास क्या है, एक वन डायमेंशन एरे है। अब यदि आप इसके अंदर ऑर्डर पास करवाते हैं, जैसे बाय डिफॉल्ट, जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पर बाय डिफॉल्ट आपके पास क्या है, सी है। यदि आप इसे चेंज करना चाहेंगे तो आप इसका चेंज कर सकते हैं। कैसे करेंगे, तो उसके लिए आपको यहाँ पर पैरामीटर पास कराना पड़ेगा ऑर्डर। तो मैं ऑर्डर पैरामीटर पास कराऊंगा और ऑर्डर के अंदर मैं जैसे कि एफ देना चाहूँगा, जैसे कि देखिए आप यहाँ कैपिटल एफ भी है तो कैपिटल एफ दूंगा और एंटर करूंगा तो ये आपका जो ऑर्डर है वो चेंज हो चुका है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, अपना ऑर्डर भी चेंज कर सकते हैं। और इसके अंदर देखिए हुआ क्या है, ये 135 आपके पास आया है, फिर इसके बाद 246 आपके पास आया है। जबकि यहाँ पर हम सी का यूज करते हैं तो वो क्या करता है, ये 1 2 3 4 और 5 6 के ऑर्डर में देता है। लेकिन जैसे ही हम यहाँ पर इसका फेल्टन कर देते हैं तो आपके पास क्या होता है, देखिए 1 3 आपके पास 5 देन 2 4 6 आपके पास ऑर्डर के अंदर आ चुका है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, इसे चेंज कर सकते हैं। अब मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे एक सिंटैक्स दे देता हूँ कि हमने इसमें क्या किया है, फेल्टन का यूज़ किया है। तो ये हमने यहाँ पे फेल्टन का यूज़ किया है, तो मैंने ये लगा दिया है कि ये मेरे पास क्या है, फेल्टन ऑर्डर है।
देन आपके पास यहाँ पे यूज किया है। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट आपके पास रिवेल के बारे में कि रिवेल कैसे काम करता है। तो प्रिंट ऑफ मैं यहाँ पे दूंगा रिवेल, तो उसके लिए R A V E L revel का यूज़ कर रहा हूँ, तो मैंने रिवेल पास करा दिया है। देन कॉमा लगाते हुए मैं यहाँ पे दूंगा N P dot revel function, तो N P dot revel function दूंगा और रिवेल के अंदर मैं क्या पास करूंगा, पैरामीटर ऑफ वाई पास करा दूंगा। और जैसे एंटर करता हूं तो देखिए आपके पास रिवेल आ चुका है, जिसके अंदर देखिए वापस आपके पास 1 2 3 4 5 6 के अंदर ऑर्डर में आ चुका है। देन यहाँ पे भी आप ऑर्डर को पास करा सकते हैं, उसके लिए आप कॉमा लगाइए एंड जो order is equal to F दे रखा है यही ऑर्डर को आप क्या करें, अप्लाई कीजिए। तो order is equal to F pass कराएंगे और एंटर करेंगे तो देखिए आपके पास वही 1 3 4 5 then 2 4 6 आ चुका है। इसी तरह से आप ऑर्डर यहाँ पर ए और के का भी यूज कर सकते हैं। जैसे यदि मैं यहाँ पे ए का यूज करता हूँ, ऑर्डर ऑफ ए एंटर करता हूँ तो देखिए आपके पास क्या आ गया, 1 2 3 then 4 5 6 आपके पास आ चुका है ऑर्डर ऑफ ए। और यहाँ पर बात करें तो ऑर्डर ऑफ के का भी आप यूज कर सकते हैं। तो ये आपके पास क्या हो गया, आपके पास फंक्शन हो गया जिसके अंदर आपने क्या किया, टू डायमेंशन जो एरे है इन दोनों की बात करें यहाँ पर तो ये दोनों ने क्या किया, आपके पास जो टू डायमेंशन एरे है उसको सिंगल डायमेंशन एरे के अंदर कन्वर्ट करना है, लेकिन उसके अंदर आप ऑर्डर देते हुए कन्वर्ट करा रहे हैं कि आपको किस टाइप का करना है। और रीसाइज क्या कर रहा है कि आपका सिंगल डायमेंशन एरे है उसको यहाँ पर टू डायमेंशन के अंदर चेंजेस करना है तो वो आप यहाँ पर चेंजेस कर सकते हैं। यूनिक आपके पास एक यूनिक वैल्यू को दे रहा है और सफल आपके पास क्या कर रहा है, डेटा सेट को सफल कराने का काम कर रहा है। यदि आपके पास एक फिक्स अरेंजमेंट में है तो आप उसे सफल करवा सकते हैं। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ रहा होगा आपको यहाँ पर कि कौन-कौन से फंक्शंस हैं जिनका आप क्या कर सकते हैं यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो I think I hope so clear समझ में आ चुका होगा। आज हम बात करेंगे numpy फंक्शन के बारे में और इसके अंदर हम बात करने वाले हैं इंसर्ट और डिलीट फंक्शन के बारे में कि किसी डेटा को कैसे इंसर्ट किया जाता है और किसी डेटा को कैसे डिलीट किया जाता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इंसर्ट के बारे में बात करेंगे कि डेटा को कैसे इंसर्ट करते हैं। तो उसके लिए चलते हैं आपके पास जुपिटर नोटबुक के अंदर और जुपिटर नोटबुक के अंदर इंसर्ट को समझते हैं। तो इंसर्ट को समझने से पहले मैं एक हेडिंग बना लेता हूँ। तो ये मैंने यहाँ पर क्या किया, इंसर्ट की हेडिंग बना ली। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले मैं इंपोर्ट करता हूँ, I M P import numpy और इसका एक एलियास बना लेते हैं एनपी एंड देन एक एरे क्रिएट कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर वेर नाम से एक वेरिएबल बना, तो डायरेक्टली मैं np डॉट एरे फंक्शन का यूज करते हुए एक एरे बना लेता हूँ और उसके अंदर मैं लिस्ट पास कराऊंगा 1 2 3 4 और ये हमारी एक आपके पास एरे तैयार हो चुका है। इसको प्रिंट करेंगे तो मैं प्रिंट करना चाहूँगा और प्रिंट किसको करूँगा, वेर को एंटर करता हूँ तो ये हमारी क्या हो गई है, एक एरे तैयार हो चुकी है। यदि हम इसकी डेटा टाइप को चेक करना चाहेंगे तो ये क्या बताएगा, एरे बताएगा। तो प्रिंट आपके पास क्या करेंगे यहाँ पर वेर डॉट डी टाइप हम एंटर करेंगे तो इसकी डेटा टाइप भी हमें मिल जाएगी। और यदि मैं इसको टाइप फंक्शन के थ्रू चेक करूं तो टाइप ऑफ वेर की बात करें तो ये भी हमारे पास क्या है, numpy array है।
अब मैं चाहता हूँ इसके अंदर कोई डेटा इंसर्ट हो जाए। डेटा इंसर्ट करने का मतलब ये फोर है, फोर के बाद में मुझे डेटा इंसर्ट करवाना है, जैसे कि फाइव सिक्स सेवन एट ऐसा कुछ इंसर्ट कराना है, तो मैं बेसिकली इंसर्ट करवा सकता हूँ। कैसे करवा सकते हैं, तो उसके लिए आपको लगाना पड़ेगा इंसर्ट फंक्शन। अब इंसर्ट फंक्शन आपको कहाँ लगाना है, तो मैंने प्रिंट एक बार वेर दे दिया है, उसके बाद मैं यहाँ पे लगाऊंगा np डॉट इंसर्ट फंक्शन को अप्लाई करूंगा और nc डॉट इंसर्ट फंक्शन को अप्लाई किया। अब इंसर्ट फंक्शन के अंदर आपके पास तीन पैरामीटर जाते हैं। पहला पैरामीटर आपके पास होता है जिसके अंदर आपके पास जाती है आपके एरे का नाम जिसको आपको इंसर्ट करवाना है, और सेकंड चीज जाती है आपके पास वो पोजीशन जिस पोजीशन के ऊपर आपको इंसर्ट कराना है। थर्ड चीज जाती है आपके पास यहाँ पर आपकी वैल्यू कि आप कितनी वैल्यू पर इंसर्ट कराना चाहते हैं। जस्ट लाइक मैं बात करना चाहूँ यहाँ पर कि मुझे यहाँ पर क्या करना है, वेर के अंदर डेटा इंसर्ट कराना है और वेर के अंदर डेटा इंसर्ट कराने के बाद पोजीशन कौन सी करवानी है, तो उसके लिए मुझे देना पड़ेगा इंडेक्स नंबर। तो ये जीरो हो गया, देन वन हो गया, और उसके बाद टू पे मैं करवाना चाहूंगा तो मैंने टू दे दिया है। अब वैल्यू कितनी करवानी है, तो मैं चाह रहा हूं यहाँ पर कि ये फोर्टी इंसर्ट कर ले, तो ये क्या करेगा, फोर्टी को इंसर्ट कर देगा। इंसर्ट करने के बाद मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक वेरिएबल we variable बना लेता हूँ एक नया, और फिर मैं प्रिंट ऑफ यहाँ पे दे दूंगा we, print of we दूंगा और एंटर करूंगा तो देखिए आपके पास क्या आ चुका है, एक एरे तैयार हो चुका है जो कि इसकी पोजिशनल नंबर आप देख पाएंगे टू के ऊपर फोर्टी आ चुका है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, डेटा को इंसर्ट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे क्या दी, उसकी पोजीशन दी और पोजीशन के हिसाब से आपके पास क्या डेटा इंसर्ट किया। अब आप चाहें तो इस पोजीशन को मल्टीपल पोजीशन के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। जस्ट लाइक बात करना चाहूँ यहाँ पर कि ये जो है ये टू नंबर पे एंड उसके बाद यहाँ पर three and then four and five, मतलब मैं यहाँ पर टू एंड फोर नंबर पे मैं क्या कर रहा हूँ, डेटा इंसर्ट करना चाहता हूँ फोर्टी को, तो ये क्या करेगा, टू एंड आपके पास फोर नंबर पे क्या करेगा, डेटा को इंसर्ट करा देगा और कुछ इस तरह से आपके पास दिखाई देगा। ये देखिए न्यू एरे है, इसके अंदर आपके पास देखिए आपका जो टू नंबर आपके पास इंडेक्स नंबर है वहां पे and then four number index number है वहां पे भी आपके पास क्या हो चुका है, डेटा इंसर्ट हो चुका है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, मल्टीपल डेटा को क्या कर सकते हैं, इंसर्ट कर सकते हैं। अब देखिए यदि मैं यहाँ पे आपके पास कोई डेसिमल वैल्यू को देना चाहूंगा, जैसे फ्लोट वैल्यू को देना चाहूंगा, तो ये उसे क्या करेगा, आपके पास फ्लोट वैल्यू को नहीं असाइन करेगा, केवल और केवल क्या करेगा, इंटीजर वैल्यू को असाइन करेगा। देन एंटर करता हूं तो देखिए मुझे यहाँ पर क्या मिल रहा है, फोर मिल रहा है, देन यहाँ पे फोर मिल रहा है। इसको और अच्छे ढंग से समझने के लिए मैं एक काम करता हूँ, सिक्स पॉइंट फाइव देता हूँ। तो देखिए मुझे यहाँ पे भी क्या मिल रहा है, सिक्स, और यहाँ पे भी क्या मिल रहा है, सिक्स मिल रहा है। तो जब भी आप डेटा इंसर्ट कर रहे हैं और इंसर्ट करते वक्त यदि आप फ्लोट वैल्यू को देना चाहते हैं तो वो ये फ्लोट वैल्यू को एक्सेप्ट नहीं करता है। आपका जो डेटा है वो क्या करता है, इंटीजर वैल्यू के अंदर ही क्या करता है, एक्सेप्ट करता है। अब देखिए यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, टू डायमेंशन एरे के साथ भी यहाँ पे वर्क कर सकते हैं। तो टू डायमेंशन एरे के साथ कैसे वर्क करना है, तो उसके लिए मैं एक वेरिएबल बनाते हुए टू डायमेंशन एक एरे क्रिएट कर देता हूँ। वेर वन के नाम से मैंने क्या किया, एक टू डायमेंशन एरे क्रिएट कर रहा हूँ। N P dot एरे का यूज़ कर रहे हैं और उसके अंदर मैं लिस्ट के अंदर लिस्ट पास करा रहा हूँ। ये मैंने पास कराई, देन कॉमा सेपरेटेड, देन उसके बाद फिर से मैंने ये पास करा दी। अब मैं चाह रहा हूँ यहाँ पर वैल्यू पास करवाना, तो वैल्यू करवा सकता हूँ। और उसको कैसे करना है तो एक काम करते हैं, मैं यही चीज़ें वापस कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ एंड देन मैं यहाँ पे we one का यूज़ करूँगा और यहाँ पे भी we one का यूज़ करूँगा। अब मुझे क्या करना है, वेर वन के अंदर आपका जो डेटा है वो ट्रांसफर करना है, तो वेर वन के अंदर हम डेटा ट्रांसफर कर रहे हैं। उसके बाद में मुझे यहाँ पे क्या देना पड़ेगा, आपके पास डेटा की पोजीशन, कि मुझे पोजीशन कैसी देनी है। तो मैं जैसे पोजीशन देना चाहता हूँ कि इसकी जो पोजीशन है वो आपके पास 2 नंबर पोजीशन है और डेटा आपके पास क्या है यहाँ पर 6 है, ये मैंने दिया है यहाँ पर। अब देखिए आपके पास क्या होता है कि डेटा जब आप यहाँ देते हैं तो आपको यहाँ पर दोनों के अंदर इंसर्ट कराना है या सिंगल के अंदर इंसर्ट कराना है, ये चीज। दूसरी चीज आपके पास क्या करती है, एक्सिस के ऊपर डिपेंड करती है कि आप किस एक्सिस के अलोंग आप क्या करना चाहते हैं, डेटा को इंसर्ट करना चाहते हैं। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, वैल्यू दे रहा हूँ और वैल्यू देने के बाद अब मैं क्या करना चाहूंगा, यहाँ पर एक्सेस दूंगा कि कौन सी एक्सेस के अलोंग काम होना चाहिए। तो उसके लिए मैं यहाँ पर एक्सेस का यूज करूंगा और एक्सेस इज इक्वल टू सबसे पहले मैं आपको जीरो देके बताता हूँ कि जीरो के अंदर काम कैसे होता है। तो देखिए आपके पास एक नई, आपके पास क्या बन चुकी है, एक रो बन चुकी है जिसके अंदर आपके पास यहाँ पर वो 666 आ चुका है। तो इस तरह से नई रो के अंदर आपके पास क्या हो रहा है, आपके पास 666 ऐड हो जाता है। और यदि यही चीज आप 1 के साथ अप्लाई करेंगे तो एक नया कॉलम एक्सेस हो जाएगा जहां पे आपका देखिए इंडेक्स नंबर 2, तो इंडेक्स नंबर 2 कहाँ पे आएगा, देखिए 1, ये 0, देन आपके पास 1 एंड उसके बाद उसका अगला इंडेक्स नंबर 2 होगा। तो ये क्या करेगा, कॉलम के अकॉर्डिंग आपके पास वर्क करेगा। तो इस तरह से आप एक्सेस पास कराते हुए भी वर्क कर सकते हैं। और यदि आप चाहते हैं कि यहाँ पर मल्टीपल डेटा अंदर चला जाए तो आप मल्टीपल डेटा को दे सकते हैं। तो उसके लिए आपको एक लिस्ट पास करनी पड़ेगी, जैसे कि मैं दे रहा हूँ यहाँ पर आ, एक काम करते हैं 22 एंड 23, दो डेटा मैं यहाँ पे पास करा रहा हूँ। तो मुझे यहाँ पर देखिए आपका जो डेटा है वो अंदर चला जा चुका है, जिसके अंदर देखिए twenty twenty two and twenty three आपके पास पहुंच चुका है। और यदि यही चीज मैं एक्सेस 0 के साथ करता तो मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ता, 3 डेटा पास कराना पड़ता और 3 डेटा आने के बाद देखिए ये आपके पास क्या हो रहा है, इंसर्ट हो रहा है। तो इस तरह से आप यहाँ पर न्यू डेटा भी इंसर्ट करा सकते हैं, आप चाहें तो सिंगल डेटा को भी क्या कर सकते हैं, इंसर्ट करा सकते हैं। तो इस तरह से ये जो 2 डायमेंशन होता है, इस 2 डायमेंशन के अंदर आप डेटा को क्या कर सकते हैं, इंसर्ट करा सकते हैं। अब देखिए मैं थोड़ा सा आपको याद दिलाना चाहूंगा, जब हम लिस्ट के बारे में बात कर रहे थे और लिस्ट के फंक्शन के बारे में बात कर रहे थे, तो लिस्ट के फंक्शन के अंदर हमने इंसर्ट फंक्शन को भी देखा था और इसके साथ साथ डेटा को इंसर्ट कराने के लिए अपेंड फंक्शन का भी यूज किया था। अपेंड फंक्शन क्या करता है, आपका जो भी डेटा होता है वो क्या करता है, पीछे की तरफ ले जाके क्या कर देता है, अपेंड कर देता है, मतलब पीछे की तरफ जाके क्या करता है, एड ऑन कर लेता है। तो आप यहाँ पे जब हम numpy के अंदर हम बात कर रहे हैं तो numpy में भी आपके पास क्या होता है, इंसर्ट फंक्शन के साथ साथ अपेंड फंक्शन भी होता है। तो आप अपेंड फंक्शन के थ्रू भी क्या कर सकते हैं, डेटा को इंसर्ट करवा सकते हैं। अब देखिए अपेंड फंक्शन के थ्रू डेटा को कैसे इंसर्ट कराना है तो उसको देख लेते हैं।
तो मैं यहीं पे बताऊंगा आपको, ये इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ और इंसर्ट नहीं करवा रहा अब मैं यहाँ पे। और अब क्या कर रहा हूँ, अपेंड का यूज करूंगा और अपेंड के थ्रू क्या करूंगा, डेटा को इंसर्ट अंदर कराऊंगा। तो उसके लिए मैं एक पहले वेरिएबल बना लेता हूँ और यहाँ पे एक्स नाम से मैंने एक क्या किया है, वेरिएबल बना लिया है, जिसके अंदर np dot append function का यूज करूंगा। और अब इस अपेंड फंक्शन के अंदर मैं यहाँ पर देने वाला हूँ आपकी वैल्यू, और इसके साथ साथ मैं दूंगा यहाँ पर अपने numpy वेरिएबल का नाम। तो numpy वेरिएबल का नाम है vr, और उसके बाद वैल्यू को इंसर्ट कराना है, कितनी करवानी है, तो जस्ट लाइक मैं 6.5 को इंसर्ट कराने की चाह रहा हूँ यहाँ पर। और उसके बाद देखिए प्रिंट करा देते हैं x को, देन एंटर करता हूँ तो देखिए आपके पास यहाँ पर क्या हो रहा है, 6.5 को इंसर्ट कर रहा है और आपकी जो भी आपके लास्ट वाली पोजीशन है वहां पे जाके क्या करता है, इंसर्ट करता है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, इसका यूज कर सकते हैं। अब देखिए ये तो हो गया हमारा अपेंड फंक्शन जिसके अंदर हमने वन डायमेंशन के अंदर देखा था। अब मैं क्या कर सकता हूँ, इसको टू डायमेंशन के अंदर भी अप्लाई कर सकता हूँ। तो देखिए टू डायमेंशन के अंदर मैं v1 की जगह मैं दूसरा एक और v1 बना रहा हूँ, जिसके अंदर मैं क्या करने वाला हूँ, आपके पास अपेंड फंक्शन का यूज करूंगा। तो उसके लिए मैं np dot append का यूज करूंगा और अपेंड के अंदर सबसे पहले मैं दूंगा वेरिएबल का नाम। तो वेरिएबल का नाम दिया, देन उसके बाद मेरा जो डेटा मुझे क्या ट्रांसफर करना है, तो अब इसके अंदर क्या करूंगा, मैं अपना डेटा दूंगा। जस्ट लाइक uh, मैं देता हूँ forty five comma forty four, ये दो डेटा दिया है यहाँ पर। और उसके बाद देखिए मुझे देना है एक्सेस जीरो या एक्सेस वन, वो मुझे ट्रांसफर कराना है। तो एक काम करते हैं कि मैं यहाँ पर 23 भी डाल देता हूँ, तीन डेटा डाल देते हैं। और उसके बाद में मैं एक्सेस is equal to zero दे रहा हूँ, क्योंकि मुझे जब एक्सेस जीरो पे काम करना होगा तो उस समय मुझे तीन डेटा की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। तो इस तरह से देखिए 45, 23 और ये आपके पास आ चुका है। एक्सेस जीरो के अलॉन्ग आपके पास इस तरह से कर सकते हैं। और यदि आप यहाँ पर एक्सेस वन देंगे तब भी आपके पास क्या करेगा, ये वर्क करेगा। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ रहा होगा कि आप यहाँ पर डेटा को किस तरह से इंसर्ट कर सकते हैं। अब इसी तरह से आप क्या कर सकते हैं, डेटा को डिलीट भी कर सकते हैं। जैसे आपके पास कोई एक एरे बना हुआ है, उस एरे में से एक पर्टिकुलर डेटा को आपको डिलीट करना है तो वो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो अब हम बात करेंगे किसके बारे में, डिलीट के बारे में बात करते हैं। तो उसके लिए मुझे एक एरे चाहिएगा, तो ये रहा हमारा एरे, तो इसको मैं लेता हूँ, यहाँ पे कॉपी कर देता हूँ एंड एरे हमारा तैयार है। और ये जो नीचे वाला पार्ट है मैं इसे हटा देता हूँ और इसको नाम मैं वेर वन दे देता हूँ, इसका नाम भी वेर वन दे देता हूँ। अब मुझे डिलीट करना है तो डिलीट के लिए मैं डी का यूज़ करूंगा और उसके लिए मैं np डॉट डिलीट आपके पास फंक्शन का यूज करूंगा। और डिलीट फंक्शन के अंदर सबसे पहले मैं दूंगा वेरिएबल का नाम, तो ये हमारा वेर वन वेरिएबल का नाम हो गया। फिर मुझे देना है अपनी पोजीशन, मतलब इंडेक्स नंबर की मुझे कौन से नंबर को डिलीट करना है। जस्ट लाइक मैं थ्री को डिलीट करना चाहूंगा तो थ्री को डिलीट करने से पहले मुझे उसका इंडेक्स नंबर पता होना चाहिए। तो थ्री का इंडेक्स नंबर यहाँ पे क्या है, टू है, तो मुझे वो इंडेक्स नंबर आपको यहाँ पे पास करवाना है। इंडेक्स नंबर पास कराने के बाद, और अब मैं प्रिंट कराऊंगा इसको, प्रिंट ऑफ मैं दे रहा हूँ डी, कि मतलब मेरा जो डी के अंदर जो डेटा है वो क्या है, और एंटर करता हूँ तो देखिए आपके पास इंडेक्स नंबर टू का जो डेटा है वो डिलीट हो चुका है, आप यहाँ पर देख पाएंगे। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, डेटा को क्या कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। तो I think clear समझ में आ रहा होगा यहाँ पर कि इंसर्ट फंक्शन और डिलीट फंक्शन का यूज numpy array के अंदर कैसे किया जा सकता है। तो आज हम बात करेंगे मैट्रिक्स के बारे में कि मैट्रिक्स क्या होती है और इसको कैसे यूज किया जाता है और किस तरह से हम numpy के अंदर मैट्रिक्स को क्रिएट कर सकते हैं और डिफरेंस क्या क्या है, ये सारी चीजें देखेंगे। देखिए मैं पहले आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा मैट्रिक्स का जो यूज है वो फंडामेंटल मैथमेटिक्स के अंदर से स्टार्ट होता है क्लास इलेवेंथ के अंदर, जहां पे आप मैट्रिक्स को देखते हैं। और मैट्रिक्स का यूज इसलिए किया जाता है क्योंकि आप लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा को इजीली आप क्या कर सकते हैं, उसके साथ ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं और उसका जो आउटपुट है वो आप देख सकते हैं। और बेसिकली आप एक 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 डेटा को देखने की जगह आप एक साथ बहुत सारे डेटा के साथ आप काम कर रहे हैं तो आप मैट्रिक्स को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं। अब मैट्रिक्स दिखती कैसी है और किस तरह से काम करती है तो उसके बारे में भी जरा बात कर लेते हैं यहाँ पर। तो मैट्रिक्स आपके पास कुछ इस तरह से दिखाई देती है जिसके अंदर आप अपने जो डेटा है वो देते हैं। अब जैसे कि मैं बात करूँ यहाँ पर कुछ डेटा फिल करता हूँ, जैसे one two three and then मैंने दिया four five six seven eight और नाइन। आप एरे के जरिए भी इसे क्रिएट कर पाएंगे। एरे के जरिए क्रिएट करने का मतलब क्या है, आप इसे वन टू एंड थ्री, उसके बाद देने के बाद फिर से आप यहाँ पर फोर फाइव सिक्स, उसके बाद आप यहाँ पर सेवन एट और नाइन, इस तरह से भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो ये हमारा क्या है, मैट्रिक्स का पार्ट है। और इधर हम बात करें तो ये हमारे पास क्या है, एक एरे है। अब इस एरे के अंदर और मैट्रिक्स के अंदर काफी सिमिलरिटी है। जैसे हम इसके अंदर इसको हम रो से डिफाइन करते हैं और ये हमारे पास क्या होता है, कॉलम्स होते हैं। और इसके अंदर भी हम रो और कॉलम से बात करते हैं। और देखिए इस करें कि इसको कैसे पढ़ा जाता है, तो इसको पढ़ने का तरीका बहुत ज्यादा आसान है। इसके अंदर क्या बोलते हैं, number of rows into number of column. मतलब आप क्या करते हैं, थ्री इंटू थ्री मैट्रिक्स बोलते हैं। इसके अंदर number of row and number into column चलता है। इसके अंदर भी सेम आपके पास यदि इसके शेप के बारे में बात करेंगे तो वो भी आपको number of row into number of column देता है, जो कि आपको दिखाई देता है। तो दोनों में सिमिलरिटी होती है। देखिए बेसिक जो डिफरेंस होता है numpy array और मैट्रिक्स के अंदर, तो वो आपको मल्टीप्लिकेशन के अंदर दिखाई देगा। मल्टीप्लिकेशन के अंदर इसलिए दिखाई देता है क्योंकि आप जब मल्टीप्लिकेशन करते हैं एरे का, यदि मैं एरे का सिंपल सा मल्टीप्लिकेशन करूं किसी और दूसरे एरे के साथ, तो उस समय क्या होता है कि आपका जो डेटा होता है वो वन बाय वन मल्टीप्लाई होता है। लेकिन जब आप मैट्रिक्स का यूज करते हैं तो मैट्रिक्स के अंदर चीजें अलग हो जाती है, थोड़े से रूल्स अलग हो जाते हैं और उसके अंदर आपको मल्टीप्लाई करने की जगह आप वहां पे क्या करते हैं, डॉट का यूज करते हैं। अब देखिए आपको मैट्रिक्स कैसे क्रिएट करनी है numpy के अंदर, उसकी जरा बात करते हैं और उसके बाद हम इसके बारे में और भी चीजों के बारे में देखेंगे। तो मैं सबसे पहले आपको यहाँ पर मैट्रिक्स को कैसे क्रिएट किया जाता है वो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो इधर चलते हैं, फिर उसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, आज हम यहाँ पर मैट्रिक्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो मैट्रिक्स की एक हेडिंग बना लेता हूँ। ये मेरी मैट्रिक्स को लिखा दिया है मैंने और इसको ओके किया।
then heading then okay. तो इस तरह से हमारे मैट्रिक्स की एक हेडिंग बन चुकी है। देन अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर मैट्रिक्स को क्रिएट करेंगे। तो मैट्रिक्स को क्रिएट करने के लिए भी हमें numpy की जरूरत पड़ने वाली है। तो उसके लिए मैं इंपोर्ट करूंगा किसे, numpy को इंपोर्ट करने वाला हूँ, उसका एक एलियास बना लेते हैं np। देन मुझे मैट्रिक्स को क्रिएट करना है तो सबसे पहले एक वेरिएबल की जरूरत पड़ेगी, तो वेर नाम से एक वेरिएबल ले लेता हूँ और उसके बाद np डॉट मैट्रिक्स फंक्शन का यूज करूंगा। अब मैट्रिक्स फंक्शन के अंदर क्या दे सकते हैं, आप अपना डेटा दे सकते हैं जिस डेटा से आप मैट्रिक्स बनाना चाहते हैं। तो मैं चाहता हूँ लिस्ट के थ्रू मैट्रिक्स बनाऊं, तो लिस्ट के थ्रू मैट्रिक्स बना लेते हैं। जैसे वन कॉमा टू कॉमा थ्री दे दिया, फिर उसके बाद कॉमा, फिर उसके बाद फिर से वन कॉमा टू कॉमा आपके पास थ्री दे दिया, ये मैंने दिया। देन मैं प्रिंट करना चाहूँगा, प्रिंट ऑफ यहाँ पे वेयर करवा देता हूँ और एंटर करता हूँ। तो ये मेरी एक मैट्रिक्स तैयार हो चुकी है। अभी देखिए हमने एक एरे क्रिएट किया था और एक मैट्रिक्स क्रिएट कर रहे हैं, तो दोनों के बीच में कैसे डिफरेंस पता चलेगा, क्योंकि हमारा जो एरे होता है वो भी इस तरह से दिखाई देता है और मैट्रिक्स जो है वो भी इस तरह से दिखाई दे रही है। तो उसको देख लेते हैं। तो उसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, एक अलग से वेरिएबल बनाते हुए तो np डॉट array function का यूज कर रहे हैं, जहां पे मैं एरे बना रहा हूँ और मैं दोनों के अंदर क्या कर रहा हूँ, डेटा सेम ही रख रहा हूँ ताकि आपको दोनों के बीच में डिफरेंस थोड़ा अच्छा क्लियर दिखाई दे। और फिर मैं उसके बाद में दूंगा प्रिंट और प्रिंट के अंदर दूंगा वेर वन और एंटर करूंगा तो देखिए दोनों का जो डेटा है मुझे सेम दिखाई दे रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसकी डेटा टाइप को चेक करेंगे कि एक्चुअल में अब इसकी डेटा टाइप क्या हुई है। तो डेटा टाइप को चेक करना है तो मैं प्रिंट टाइप फंक्शन का यूज करूंगा और टाइप फंक्शन के अंदर वेर दे देता हूं। तो ये हमें क्या देगा, वेर का आपको टाइप दे देगा। और सेम टू सेम मैं इसी प्रोसेस को इसके साथ भी अप्लाई करूंगा जहां पे मैंने एरे क्रिएट किया है और ये मैं एंटर करता हूं। तो देखिए आपके पास क्या हो रहा है, यहाँ पर जब हम यहाँ पर टाइप चेक कर रहे हैं मैट्रिक्स के अंदर, तब हमें क्या दिख रहा है, numpy मैट्रिक्स यहाँ पे इसकी क्लास दिखाई दे रही है। लेकिन जब हम एरे के ऊपर बात करते हैं तो एरे के अंदर मुझे एनडी एरे दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि दोनों को देखने में तो हमें सेम लगता है, लेकिन जो इसकी इंटरनल क्लास जो होती है वो दोनों की क्या है, बहुत ज्यादा डिफरेंस है। इसलिए हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि एक मैट्रिक्स आपके पास है और एक आपके पास यहाँ पर एरे है। अब देखिए इनके बीच में क्या डिफरेंस है, वो सारे डिफरेंस को वन बाय वन हम यहाँ पर देखते हुए चलेंगे और कैसे यहाँ पर उन डिफरेंस को समझ सकते हैं वो देखेंगे। तो सबसे पहले देखिए मैं बात करूंगा इनके कैलकुलेशन के बारे में। एक हमने यहाँ पर मैट्रिक्स देखी, एक हमने आपके पास एरे देखा, दोनों की जो परफॉर्मेंस है सेम है, दोनों numpy के फंक्शंस है और numpy के फंक्शन के ऊपर वर्क करते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा इनके एडिशन के ऊपर। तो एडिशन के अंदर आपको इनके अंदर कोई भी डिफरेंस नहीं दिखाएगा, क्योंकि जब आप यहाँ पर इसके अर्थमेटिक परफॉर्मेंस पे जाते हैं तो अर्थमेटिक परफॉर्मेंस के अंदर जब आप एडिशन करते हैं, जस्ट मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा कि ये हमारे पास क्या है, मैट्रिक्स है जिसके अंदर one two and three, then four five and six and seven eight और नाइन मैंने यहाँ लिया है।
और एक मेरी दूसरी मैट्रिक्स है जिसके अंदर भी मैंने one two three and four five six seven eight और नाइन लिया है। तो जब हम इन दोनों के बीच में क्या करते हैं, एडिशन परफॉर्म करते हैं, तो सेम टू सेम जैसे आपके पास बेसिक्स एडिशन होता है एरे का, उसी तरह से होता है कि वन वन से ऐड होकर आपके पास बनेगा टू, टू टू से ऐड हो गया फोर, थ्री थ्री से ऐड होकर सिक्स बनेगा। तो इस तरह से ये एडिशन परफॉर्म करते हैं, सेम परफॉर्म करते हैं। सब्ट्रैक्शन की बात करेंगे, सब्ट्रैक्शन भी सेम परफॉर्म करेंगे। लेकिन जब हम बात करते हैं मल्टीप्लिकेशन की, तो मल्टीप्लिकेशन के अंदर एरे आपके पास इस तरह से परफॉर्मेंस नहीं होता कि ये वन वन से मल्टीप्लाई होके आपको वन दे दे, ये यहाँ पे परफॉर्म नहीं होता है। यहाँ पे आपके पास डॉट फंक्शन का यूज किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे आप जब भी मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन की बात करते हैं तो इसके अंदर डॉट मल्टीप्लिकेशन होता है, जिसे हम यहाँ पर समझेंगे। लेकिन इससे पहले मैं कुछ अर्थमेटिक ऑपरेशन भी परफॉर्म करके बता देता हूँ। एक और मैट्रिक्स को क्रिएट कर रहा हूँ, और ये मैंने कॉपी किया एंड देन पेस्ट करके वी आर टू के नाम से मैंने एक और मैट्रिक्स क्रिएट की है। देन उसके बाद में मैं यहाँ पे करूंगा इनका एडिशन करूंगा। एडिशन करूंगा तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, प्रिंट ऑफ मैं ब्लैंक दे देता हूं ताकि मुझे एडिशन दिखाई दे। फिर मैं प्रिंट ऑफ क्या दूंगा यहाँ पर, वेयर प्लस वेयर टू दे देता हूँ, देन एंटर करता हूँ। तो देखिए मुझे इनका एडिशन सेम दिखाई दे रहा है। जैसे वन वन को ऐड करके आपके पास क्या बनेगा, टू बनेगा। एंड देखिए टू टू को ऐड करके फोर, टू टू को ऐड करके आपके पास क्या बनेगा यहाँ पे फोर, देन थ्री थ्री को ऐड करके सिक्स बनेगा, और इस तरह से आपका एडिशन भी हो जाएगा। देन यदि आप सब्ट्रैक्शन की बात करते हैं तो सारे मैट्रिक्स के कॉलम आपके पास क्या हो जाएंगे, जीरो से फिल हो जाएंगे। अब बात करते हैं मल्टीप्लिकेशन की। यदि आप सिंपल सिंगल मल्टीप्लिकेशन को अप्लाई करते हैं, एंटर करते हैं, तो यहाँ पर मैट्रिक्स के अंदर आपको एक एरर मिल जाती है। बोला है शेप आपके पास सेम नहीं हो रही है, तो इस वजह से आप यहाँ पर मल्टीप्लाई नहीं कर पा रहे हैं। तो अब इस केसेस के अंदर हम कैसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो एक काम करते हैं, पहले मैं इनके शेप को सेम करता हूं। तो मैं एक काम करता हूँ, डेटा को थोड़ा कम करता हूँ। ये मेरा डेटा यहाँ पे हटा दिया मैंने, उसके बाद ये डेटा भी हटा दिया और यहाँ पे टू रखता हूँ, देन एंटर करता हूँ। तो देखिए आप यहाँ पर मल्टीप्लाई देखेंगे तो आपके पास क्या आ रहा है, थ्री और सिक्स आपके पास आ रहा है। तो देखिए डॉट फंक्शन को समझते हैं किस तरह से वर्क करता है। तो इससे पहले मैं ये सारा हटा देता हूँ एंड मैट्रिक्स के बारे में थोड़ा और क्लियर करते हैं कि क्या बेसिक डिफरेंस है। तो देखिए आपके पास ये एक मैट्रिक्स है जिसके अंदर one two and three, then four five and six ये आपके पास डेटा पड़ा है। देन उसके बाद आप फिर से यहाँ पर ले लें तो यहाँ पर सिक्स के बाद सेवन एट और नाइन ये आपके पास कुछ डेटा है। इसको आप क्या करना चाहते हैं, मल्टीप्लाई करवाना चाहते हैं दूसरी मैट्रिक्स के साथ, और ये आपने दिया one two three and then four five and six, उसके बाद सेवन एट और नाइन, ये आपके पास डेटा है। देन जब आप इसका यूज करते हैं दोनों मल्टीप्लिकेशन का, तो दोनों के मल्टीप्लिकेशन के अंदर यदि मैं बात करता किसके अंदर, एरे के अंदर मैं बात करता, तो एरे के अंदर क्या होता है, यहाँ पर इस वन से वन को मल्टीप्लाई होता एंड आपका रिजल्ट क्या मिलता, वन मिलता। देन टू टू से मल्टीप्लाई होकर फोर मिलता, देन थ्री थ्री से मल्टीप्लाई होकर सिक्स मिलता, और ये कुछ तरह से आपके पास यहाँ पर डेटा फिल हो जाता और इस तरह से आपके पास मल्टीप्लाई हो जाता।
लेकिन अब हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, मैट्रिक्स के बारे में बात कर रहे हैं। तो मैट्रिक्स के अंदर एक्चुअल में मल्टीप्लिकेशन इस तरह से नहीं होता है। मैट्रिक्स के अंदर मल्टीप्लिकेशन देखने के लिए one two and three and four में कुछ इस तरह से एक छोटा सा मैट्रिक्स बनाऊंगा और उसके बाद हम इसे देखेंगे फिर से वन टू थ्री एंड फोर। इसके अंदर क्या होता है कि आपके पास ये जो आप देख रहे हैं रो, ये कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होके एक आपके पास एक अलग से ब्लॉक बनाती है। जस्ट ये देखिए क्या होता है, इस वन से इस वन को मल्टीप्लाई होता है तो one into one then plus sign लगते हुए two into three, two into three आपके पास हो गया यहाँ पर सिक्स हो जाता है। यदि मैं इसको और अच्छा ढंग से लिखूं तो टू इंटू थ्री आपको मिलता है। देन फिर से ये रो और ये जो कॉलम है ये मल्टीप्लाई होते हैं आपस में और ये बनाते हैं two into one then plus sign के साथ यहाँ पर फोर इंटू टू बनाते हैं। देन उसके बाद अगला बात करें तो ये जो आपके पास रो है वो इस रो के साथ मल्टीप्लाई होती है, तो ये आपके पास बनाते हैं थ्री इंटू वन प्लस उसके साथ बनाते हैं फोर इंटू थ्री, ये हो गया फोर इंटू थ्री। देन वापस इसके और इसके साथ मल्टीप्लाई होता है तो ये क्या बनाता है three into two then plus sign के साथ यहाँ पर फोर इंटू फोर बनाते हैं। तो इस तरह से ये क्या बनता है आपके पास एक नई मैट्रिक्स क्रिएट होती है आपके पास कुछ इस तरह से, जिसके अंदर आपके देखिए one into one one and three into two हो गया सिक्स, सिक्स और वन हो गया आपका seven, then four into eight, four into two eight, eight और टू एंड हो गया, हो गया आपका टेन। देन आपके पास ये देखिए यहाँ पर फोर थ्री जा हो गया आपके पास ट्वेल्व, ट्वेल्व और थ्री की बात करेंगे तो आपके पास हो जाएगा यहाँ पर फिफ्टीन। देन उसके बाद फोर फोर जा सिक्सटीन और थ्री टू जा सिक्स, ये फोर फोर जा सिक्सटीन और थ्री टू जा सिक्स हो गया आपके पास यहाँ पर, तो ये आपके पास हो गया ट्वेंटी टू। तो इस तरह से आपके पास क्या होता है, डेटा आपके पास बनता है और इस तरह से आपके पास एक मल्टीप्लिकेशन मिलता है। और ये आपके पास क्या करता है, मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन कहलाता है। और इस मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन को हम डॉट मल्टीप्लिकेशन बोलते हैं। और इस डॉट मल्टीप्लिकेशन का यूज कैसे करते हैं कि जैसे भी आपके पास मैट्रिक्स है, उस मैट्रिक्स का दूसरे मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई करना है तो उसके लिए आप लगाते हैं डॉट फंक्शन। और डॉट फंक्शन का यूज करते हुए आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं। इसको जरा प्रैक्टिकली देख, अब डॉट का कैसे यूज करना है तो प्रिंट ऑफ लगाना है आपको यहाँ पर। प्रिंट लगाने के बाद अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर आपका जो पहला वेरिएबल है वो वेर वन दिया आपने और इसके साथ डॉट को परफॉर्म करना चाहते हैं तो आपको लगाना है डॉट और उसके बाद डॉट फंक्शन को लगाना है और डॉट फंक्शन के अंदर आपको क्या देना है, वेर टू पास कर देना है। और जैसे ही एंटर करेंगे तो ये आपके पास डेटा आ जाएगा। तो इस तरह से आप डॉट को भी परफॉर्म करवा सकते हैं। तो दोनों चीजें हैं आपके पास यहाँ पर कि आप किस तरह से परफॉर्म कर सकते हैं। देखिए मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन के लिए आपके पास चीजें क्या होनी चाहिए, आपके पास ब्रॉडकास्ट के अंदर आनी चाहिए, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। यदि चीजें ब्रॉडकास्ट के अंदर नहीं आ रही है तो यहाँ पे क्या होगा, मल्टीप्लिकेशन नहीं होगा। जैसे कि आपने पहले भी देखा एक एरर आ गई थी, तो वो चीजें आपको यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखते हुए चलना पड़ेगा। और ब्रॉडकास्ट क्या होता है तो इसका आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मिल जाएगा, जिसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, ब्रॉडकास्ट देख सकते हैं। numpy की जो सीरीज थी, हमने numpy की सीरीज के अंदर सबसे पहले आपको ब्रॉडकास्ट के बारे में ही समझा था कि ब्रॉडकास्ट क्या होता है, तो आप वहां पे जाके देख सकते हैं इसे। तो ये हमारे पास क्या हो गया, मल्टीप्लिकेशन हो गया। अब देखिए इसका जो मल्टीप्लिकेशन है आपके पास अलग आया है, और जब मैं इसका मल्टीप्लिकेशन करता हूँ देखिएगा यहाँ पर दो आपके पास एरे का मल्टीप्लिकेशन कर रहा हूँ यहाँ पर, तो ये दो एरे का मल्टीप्लिकेशन किस तरह से होता है, जैसे मैं var one into var one कर देता हूँ, दोनों का डेटा सेम ही रख रहे हैं तो var one into var one कर देते हैं और एंटर करते हैं। तो देखिए ये var one into var one हो चुका है यहाँ पर, और वन वन से मल्टीप्लाई हुआ है, देन टू टू से मल्टीप्लाई हुआ है और थ्री थ्री से मल्टीप्लाई होकर डेटा मिला है। लेकिन जब आप यहाँ पर देखेंगे थ्री का मल्टीप्लाई आपके पास इस तरह से हुआ जिस तरह से मैंने आपको प्रोसेस बताया है, और इसके अंदर आपका मल्टीप्लाई आपके पास डॉट प्रोडक्ट के थ्रू होता है, और डॉट प्रोडक्ट जैसा कि मैंने आपको समझाया इस तरह से आपके पास परफॉर्म किया जाता है। तो ये आपके पास बेसिक डिफरेंस है मैट्रिक्स और एरे के बीच में, कि जब भी आप यहाँ पर इसके अंदर मल्टीप्लाई अर्थमेटिक ऑपरेशन का परफॉर्म देखने जा रहे हैं तो आपको इस तरह से डिफरेंस दिखाई देने लगता है। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ रहा होगा यहाँ पर कि किस तरह से हम यहाँ पर मैट्रिक्स को देख सकते हैं। मैट्रिक्स और एरे के अंदर बेसिकली क्या डिफरेंस है, आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा। आज हम बात करेंगे मैट्रिक्स के कुछ फंक्शंस के बारे में कि मैट्रिक्स के अंदर कौन-कौन से आप डायरेक्टली फंक्शंस को अप्लाई कर सकते हैं और अपने प्रोग्राम को फास्ट बना सकते हैं। तो जरा यहाँ पर बात करें तो ये हमारे कुछ फंक्शन है जिनके बारे में बात करेंगे जो मैट्रिक्स से रिलेटेड है। सबसे पहले आपके पास आता है ट्रांसपोज, उसके बाद आता है आपके पास swipe axis, inverse, then power and determinant के ऊपर बात करेंगे। देखिए सबसे पहले बात करता हूँ ट्रांसपोज के बारे में कि ट्रांसपोज होता क्या है। जस्ट आपने एक मैट्रिक्स बनाई, जैसे कि मैं बात करता हूँ ये हमारे पास एक मैट्रिक्स है जिसके अंदर मैंने दिया one two and three four five and six, ये दिया मैंने यहाँ पर। ये हमारे पास मैट्रिक्स ऑफ ए है और ये मैट्रिक्स ऑफ ए है, इसको मैं ट्रांसपोज करना चाहता हूँ तो इसे हम ए टी से शो करते हैं। और जो ट्रांसपोज हुई जो मैट्रिक्स होती है हमारी वो कुछ इस तरह से होती है जिसके अंदर हम वन टू एंड देन आपके पास थ्री एंड फाइव, उसके बाद यहाँ पर फोर एंड सिक्स, इस तरह से हम इसे देखते हैं। तो इसमें क्या होता है कि जो मैट्रिक्स होती है वो मैट्रिक्स अपनी एक्सिस को चेंज कर लेती है और वो कुछ आपको इस तरह से दिखती है। तो ये हमारे पास कहलाती है ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स। तो इसको कैसे परफॉर्म करते हैं तो जरा उसको देख लेते हैं कि हम इसको कैसे परफॉर्म किया जा सकता है। तो उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे एक मैट्रिक्स को क्रिएट करना पड़ेगा। तो मैं इंपोर्ट करता हूँ, इंपोर्ट numpy सबसे पहले, और उसके बाद इसका अलियास बना के एनपी रख देता हूँ। देन हम एक मैट्रिक्स बनाएंगे। मैट्रिक्स बनाने के लिए हम यहाँ पर एक वेरिएबल का यूज कर रहे हैं और वेरिएबल के अंदर हम यहाँ पे np डॉट मैट्रिक्स फंक्शन का यूज करेंगे और इसके अंदर मैं अपना जो डेटा है वो देने वाला हूँ। जैसे one comma two comma three दिया मैंने यहाँ पर, देन कॉमा लगाते हुए फिर मैं यहाँ पे आपके पास four comma five comma six pass करा रहा हूँ। ये मैंने क्या दी, अपनी मैट्रिक्स दी, और यदि मैं इसको प्रिंट करवा के देखूं तो ये कुछ आपके पास प्रिंट ऑफ वेयर देंगे तो ये हमारी मैट्रिक्स इस तरह दिखेगी। लेकिन अब मैं इसके अंदर ट्रांसपोज को अप्लाई कर सकता हूँ। देखिए ट्रांसपोज को कैसे अप्लाई करना है तो उसको जरा देखते हैं। तो ये हमारी नॉर्मल मैट्रिक्स है जो कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, और यदि मैं यहाँ पे प्रिंट ब्लैंक देखिए ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स के बारे में बात करूँ तो उसके लिए मैं प्रिंट फंक्शन का सबसे पहले यूज करूंगा, और प्रिंट फंक्शन का यूज करने के बाद मैं उसी के अंदर लगाऊंगा np dot transpose, np dot transpose function का यूज करूंगा। तो np dot transpose function का यूज करने के बाद इसके अंदर मैं पास कर दूंगा वेयर को, और वेयर लगाने के बाद ये मुझे यहाँ पर एक ट्रांसपोज मैट्रिक्स आपको दिखाई देगी। जैसा कि मैंने आपको बताया था, ये देखिए आपके पास 1 2 3 4 5 6 इस तरह से है, तो आप इस तरह से कन्वर्ट कर सकते हैं। इसका ओवर इंटरचेंज भी करता है, मतलब वाइस वर्सा है ये आपके पास। देखिए 1 2 3 आपके पास इस तरह है, तो इस बार आपके पास 1 2 3 ऊपर से नीचे आ गया, देन 4 5 6 यहाँ पर है तो 4 5 6 आपके पास इस तरह से आ गया। तो इस तरह से आप ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स का यूज कर सकते हैं। अब देखिए ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स फंक्शन का आप यहाँ पे यूज नहीं करना चाहें, जैसे कि मैं चाहता हूँ इस फंक्शन का मैं यूज ना करूँ और इसकी जगह कोई शॉर्टकट तरीका मैं बताना चाहूंगा जिसके थ्रू भी आप क्या कर सकते हैं, ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। अब कैसे करना है तो उसके लिए आपको देना है अपने वेरिएबल का नाम जिसके अंदर आपने मैट्रिक्स बनाई है। तो मैट्रिक्स लगाने के बाद डॉट आपको कैपिटल टी अप्लाई करना है, और जैसे ही कैपिटल टी अप्लाई करेंगे तो ये भी आपके पास क्या कराएगी, ट्रांसपोर्ट ऑफ मैट्रिक्स कराने वाली है। इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, मैट्रिक्स का ट्रांसपोज कर सकते हैं, मतलब एक दूसरे के अंदर चेंज कर सकते हैं। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर स्वाइप एक्सेस के बारे में कि स्वाइप एक्सेस काम कैसे करता है। जैसे आपका ट्रांसपोज काम करता है उसी तरह से आप यहाँ पर स्वाइप एक्सेस को भी काम में ले सकते हैं। स्वाइप एक्सेस भी आपके पास क्या करेगा, आपका जो डेटा है उसको यहाँ पर रो को कॉलम में और कॉलम को रो के अंदर कन्वर्ट कर देगा। अब इसे कैसे परफॉर्म करना है तो जरा देखते हैं। तो ये हमारा ट्रांसपोज है, ट्रांसपोज के नीचे ही मैं प्रिंट ऑफ ब्लैंक लगा रहा हूँ, और प्रिंट ऑफ ब्लैंक लगाने के बाद अब मैं यहाँ पे बात करूंगा किसके बारे में, स्वाइप एक्सेस के बारे में। तो उसके लिए मैं यहाँ पर दूंगा प्रिंट फंक्शन, प्रिंट फंक्शन के बाद np डॉट स्वाइप एक्सेस का यहाँ पे फंक्शन अप्लाई करेंगे। उसके बाद मैंने दिया यहाँ पे वेर, वेर मतलब हमारा जो वेरिएबल बना हुआ है यहाँ पर, देन कॉमा लगाते हुए मैं यहाँ पे जीरो को, मतलब जो हमारी जीरो एक्सेस है उसको कन्वर्ट करना चाहूंगा वन एक्सेस के अंदर, एंड देन एंटर करता हूँ तो आपके पास देखिए कुछ इस तरह से आपके पास कन्वर्ट हो जाता है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, स्वाइप एक्सेस एक्सेस का यूज कर सकते हैं, जिसके लिए आप क्या करेंगे, डेटा को क्या कर रहे हैं, स्वाइप करने के लिए काम आ रहा है। इसको और अच्छे ढंग से देखने के लिए हम यहाँ पे करेंगे एक स्क्वायर मैट्रिक्स बनाएंगे, और स्क्वायर मैट्रिक्स बनाता हूँ तो उसके लिए मैं वेर टू का यूज करूंगा, और वेर टू के अंदर मैं np डॉट मैट्रिक्स फंक्शन का यूज करते हुए एक स्क्वायर मैट्रिक्स बनाऊंगा, और ये मेरा वन कॉमा टू एक मैट्रिक्स हो गई, देन उसके बाद आपके पास थ्री कॉमा फोर एक मैट्रिक्स हो गई, और उसके बाद मैं स्वाइप एक्सेस का यूज़ करना चाहूँगा तो यहाँ पे स्वाइप एक्सेस यूज़ करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं चाहता हूँ वेयर टू प्रिंट हो जाए, तो प्रिंट ऑफ यहाँ पे दूंगा वेयर टू, और उसके बाद में मैं दूंगा प्रिंट ऑफ ब्लैंक, जिससे मुझे एक गैप मिले, एंड देन उसके बाद वेयर टू को पास करवा देंगे।
और उसके बाद मैं एंटर करता हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि वन थ्री एंड टू फोर है, तो ये वन थ्री आपके पास इस तरफ आ गया एंड टू फोर आपके पास इस तरफ आ गया। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, अपनी मैट्रिक्स को स्वाइप कर सकते हैं। तो स्वाइप एक्सेस के थ्रू आप स्वाइप का यूज कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे अगला इनवर्स मैट्रिक्स के बारे में कि इनवर्स मैट्रिक्स क्या होता है। तो देखिए इनवर्स मैट्रिक्स को हम रिप्रेजेंट करते हैं ए की पावर माइनस वन से। ये हमारे पास क्या होता है, एक इनवर्स मैट्रिक्स होता है। अब इनवर्स मैट्रिक्स काम में कैसे लिया जाता है, किस तरह से आपके पास होता है, तो इसको जरा समझते हैं। तो इसके लिए मैं टू बाय टू मैट्रिक्स का यूज करूंगा यहाँ पर। तो देखिए टू बाय टू मैट्रिक्स के अंदर one two and then three and four का यूज करता हूँ। तो ये इसके अंदर हम इनवर्स मैट्रिक्स को कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इन दोनों का डिटरमिनेंट निकालते हैं। तो उसके लिए क्या करेंगे, वन इंटू फोर का यूज करेंगे, देन माइनस साइन के साथ यहाँ पर थ्री इंटू टू का यूज करेंगे। और उसके बाद में आपको क्या करना है, इन दोनों को आपस में क्या करना है, स्वाइप करना है। स्वाइप करने का मतलब फोर यहाँ चला जाएगा, वन यहाँ चला जाएगा, देन इन जगह minus two and minus three apply कर देना है। तो देन फाइनली आपके पास जो मैट्रिक्स बनेगी वो कुछ इस तरह से बनेगी, जैसे कि यहाँ पर फोर इंटू वन किया तो आपके पास फोर हो गया, एंड थ्री इंटू टू किया तो सिक्स हो गया। फोर माइनस सिक्स करेंगे तो आपके पास बन जाएगा माइनस का टू, और उसके बाद आपके पास बनेगा माइनस का फोर, माइनस का टू, माइनस का थ्री एंड देन वन, ये बनेगा। तो ये जो ओवरऑल जो मैट्रिक्स बनेगी इसे हम बोलते हैं इनवर्स मैट्रिक्स। अब इनवर्स मैट्रिक्स को कैसे परफॉर्म करना है तो उसको जरा देखते हैं। तो ये हमारे आपके पास मैट्रिक्स क्रिएट है, इसको ही हम क्या करेंगे, इनवर्स के अंदर कन्वर्ट करेंगे। तो इसके लिए मैं वेर थ्री का यूज करूंगा, ये हमारी मैट्रिक्स बन चुकी है और इसको मैं प्रिंट करवा देता हूँ बेसिकली कि प्रिंट ऑफ वेर थ्री मुझे कैसे दिखाई देगी। उसके बाद मैं प्रिंट ऑफ यहाँ पे ब्लैंक का यूज करूंगा जो कि मुझे गैप दिखाई देगा। देन उसके बाद हम बात करेंगे इनवर्स मैट्रिक्स के बारे में। तो उसके लिए मैं प्रिंट ऑफ इनवर्स मैट्रिक्स के लिए मैं दूंगा एनपी डॉट, इसके लिए हमारे पास फंक्शन होता है लैंग एंड इनवर्स फंक्शन, तो उसके लिए दे रहा हूं lang dot I N V, I N V, ये हमने यहाँ पे फंक्शन पास आउट किया। देन उसके बाद मैं वेर थ्री को ट्रांसफर करूंगा, तो यहाँ से मुझे क्या मिलेगा, इन्वर्ट मैट्रिक्स मिलने वाला है। देन एंटर करता हूँ तो ये मेरी इनवर्स मैट्रिक्स आपके पास तैयार हो चुकी है। यदि हम बात करें तो ये माइनस का टू को जब आप यहाँ पे फोर से डिवाइड करेंगे तो आपके पास यहाँ पर माइनस का टू बन जाएगा, एंड देन टू से टू से डिवाइड करेंगे तो माइनस का प्लस का वन बन जाएगा, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो इस तरह से आप क्या निकाल सकते हैं, इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स आप यहाँ पर निकाल सकते हैं फंक्शन के थ्रू। तो ये आपके पास क्या करेगा, मैट्रिक्स को इनवर्स करने के लिए काम आता है। तो अगला है हमारे पास power of matrix. Power of matrix मतलब आपके पास यहाँ पर मैट्रिक्स की पावर देनी है, कितनी पावर की है। तो देखिए पावर ऑफ मैट्रिक्स के लिए अंदर क्या होता है कि आपकी जो मैट्रिक्स है, जैसे मैं बोलता हूँ ए मैट्रिक्स है, इसका स्क्वायर करना है, इसका स्क्वायर करना है, इसका मतलब क्या करना है, ए इंटू ए करना है। अब ए इंटू ए करने के लिए आप बेसिक्स कैलकुलेशन का यूज नहीं करते हैं, बेसिक्स मल्टीप्लिकेशन का यूज नहीं करते हैं। यहाँ पे जो आपके पास लगता है वो डॉट लगता है, मतलब आप यहाँ पे डॉट मल्टीप्लिकेशन करते हैं। अब ये डॉट मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, तो डॉट मल्टीप्लिकेशन के लिए हमारी जो लास्ट वीडियो थी जहां पे हमने मैट्रिक्स के बारे में बताया था कि मैट्रिक्स क्या होती है और मैट्रिक्स के अंदर अर्थमेटिक ऑपरेशन को कैसे परफॉर्म किया जा सकता है। वहां पे हमने बेसिक्स डिफरेंस बताया था कि मैट्रिक्स और एरे के अंदर क्या होता है। तब हमने डॉट के बारे में बात की थी कि डॉट कैसे यूज किया जाता है। यदि वो आपने नहीं देखा है तो लास्ट वाले वीडियो के अंदर देखिए, जहां पे हमने डॉट कैलकुलेशन बताई थी। अब ये तो हमारी स्क्वायर की हो गई जहां पे हमने बेसिकली सिंपल सा काम कर लिया, लेकिन यदि यही पावर हमें बहुत ज्यादा अमाउंट में करनी होती है तो हम क्या करते हैं, उसके लिए हम यहाँ पर फंक्शन लगाते हैं। और फंक्शन क्या लगाते हैं, लैंगिंग मैट्रिक्स पावर, मतलब हम पावर करते हैं तो पावर फंक्शन लगाते हैं। अब इसको कैसे अप्लाई करना है और किस तरह से करना है तो उसको जरा समझते हैं। तो उसके लिए देखिए हमारा जो फंक्शन होता है, मैं आपको क्लियर करूं पहले यहाँ पर फंक्शन के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें। जैसे फंक्शन का बात करूं तो अलांग आपके पास यहाँ पर फंक्शन होता है अलांग डॉट, मैं लगाऊंगा यहाँ पर matrix function then underscore power, ये हमारा फंक्शन है। इस फंक्शन के अंदर सबसे पहले आपके पास आएगा वेरिएबल, मतलब हमारा जो भी वेरिएबल है वो देंगे। देन उसके बाद आपके पास आएगा एक एन पैरामीटर। एन पैरामीटर क्या होता है, पावर को दिखाता है। अब इस एन की वैल्यू आपके पास कुछ भी हो सकती है, जैसे एन की वैल्यू आपके पास थ्री टाइप्स की हो सकती है, जिसमें आपके पास n is equal to zero हो सकता है, n is equal to zero हो गया, एन इज लेस देन आपके पास जीरो हो सकता है, and then n is greater than आपका जीरो हो सकता है। तो ये तीन कंडीशन बनती है एन की। और इसके अंदर बात करें तो n is equal to zero, ये तीन कंडीशन बन गई आपकी। अब इन तीनों कंडीशन में से कौन सी कंडीशन कैसे काम करती है तो उसको जरा समझते हैं। तो मैं बात करूंगा n is equal to zero के बारे में। सबसे पहले n is equal to zero के अंदर क्या होता है, आपको मिलती है यहाँ पर आइडेंटिटी मैट्रिक्स। आइडेंटिटी मैट्रिक्स मतलब मैं यहाँ पे मैट्रिक्स के बारे में बात करूं तो मैट्रिक्स आपके पास जिसके अंदर डायगोनल एलिमेंट आपके पास क्या हो, वन से फिल हो। जैसे ये हमारे पास क्या है, एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स है। अब हम बात करते हैं कि n is equal to greater than आपके पास जीरो है, ग्रेटर देन जीरो आपने जो भी पावर दी, जैसे आपने वन टू थ्री फोर कुछ भी दी, तो इस समय आपके पास क्या होगा, यहाँ पर वो पावर अप्लाई हो जाएगी और उनके बीच में आपके पास क्या होगा, मल्टीप्लिकेशन ऑपरेशन परफॉर्म होगा। देन अब हम बात करेंगे n is less than zero, n की वैल्यू जीरो से लेस देन है। देन इस समय आपके पास क्या होता है कि आपकी जो मैट्रिक्स है उसका जो इनवर्स है इनटू अब पावर मल्टीप्लाई हो जाता है। अब इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स क्या होती है अभी हमने बताया, एंड देन पावर कितनी होती है वो भी हमने बताया। तो वो यहाँ पर होके परफॉर्मेंस होके आपको आउटपुट देखने को मिलता है। तीनों के बारे में बात करते हैं यहाँ पर कि तीनों कैसे परफॉर्म करती है। मैं तीनों को वन बाय वन तरीके से समझा रहा हूँ यहाँ पर। तो उसके लिए पहले एक मैट्रिक्स तैयार कर लेते हैं। तो ये रही हमारी मैट्रिक्स तैयार ही है यहाँ पर ऑलरेडी। एंड देन मैं बात करूँ फोर ऑफ मैट्रिक्स, ये हमारी मैट्रिक्स आ चुकी है। देन अब मैं पहले इस मैट्रिक्स को प्रिंट कराऊंगा कि मैंने मैट्रिक्स को प्रिंट कराया, प्रिंट ऑफ यहाँ पे दूंगा वेर फोर, ये हमारा वेर फोर आ चुका है जिसे हम प्रिंट करा चुके हैं। देन प्रिंट ऑफ मैं यहाँ दूंगा ब्लैंक। अब मैं बात करूंगा किसके बारे में, पावर के बारे में। तो पावर के बारे में बात करना है तो उसके लिए मैं दूंगा प्रिंट एंड प्रिंट ऑफ यहाँ पे दूंगा एनपी dot lang dot matrix underscore power function का यूज करेंगे। अब इस पावर फंक्शन के अंदर मैं वेर फोर दे देता हूँ। देन अब मुझे पावर कितनी निकालनी है, तो मैंने बोला पावर टू निकालनी है, तो ये क्या करेगा, टू टाइम मल्टीप्लाई कर देगा। देन मैं प्रिंट ऑफ यहाँ पे दूंगा ब्लैंक एंड एंटर करता हूँ, तो ये रही मैट्रिक्स और इसका मल्टीप्लिकेशन हमें यहाँ पे मिल चुका है। देन अब अगली बात करते हैं कि ये जो एन की वैल्यू थी हमने दी पॉजिटिव। अब यदि मैं एन की वैल्यू आपके पास क्या देता हूँ, इक्वल टू जीरो देता हूँ, तो इक्वल टू जीरो दे रहा हूँ यहाँ पर, ये मैंने एन की वैल्यू क्या दी, इक्वल टू जीरो कर दी है यहाँ पर। देन एंटर करता हूँ तो देखिए मुझे एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स मिल जाती है उसी फॉर्मेट के अंदर। तो इस तरह से आप आइडेंटिटी मैट्रिक्स को भी क्या कर सकते हैं, गेट कर सकते हैं। देन अगला बात करें कि यदि मेरी वैल्यू नेगेटिव में चली जाए, जैसे माइनस ऑफ टू चली जा रही है, देन एंटर करता हूं तो ये देखिए हमारे पास मैट्रिक्स आ चुकी है, जिसके अंदर आपके पास क्या हुआ, एक इनवर्स मैट्रिक्स के साथ आपने क्या किया है, मल्टीप्लाई करवा किया है किसको, पावर ऑफ मैट्रिक्स, मतलब जितनी भी पावर ऑफ मैट्रिक्स है, जितनी मैट्रिक्स आपकी उसकी पावर से क्या किया, मल्टीप्लाई किया है, वो आपको आउटपुट यहाँ पर देखने को मिला है। तो इस तरह से आप इसे गेट कर सकते हैं। ये हमारे पास क्या हो गया, यहाँ पर पावर ऑफ मैट्रिक्स के ऊपर बात करेंगे, ये पावर ऑफ मैट्रिक्स है। देन अगली बात करें यहाँ पर डिटर्मिनेंट ऑफ मैट्रिक्स के बारे में, तो मैं आपको यहाँ पर थ्री इंटू थ्री मैट्रिक्स के ऊपर बात करें कि हमारे थ्री इंटू थ्री मैट्रिक्स के अंदर डिटर्मिनेंट कैसे निकलेगा। तो इसको मैं जरा एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूँ, एज ए आपके पास एलिमेंट लेके कि यदि हमारे पास ये आपके पास A B and C and D E, तो इस समय हम इसका डिटर्मिनेंट कैसे निकाल सकते हैं। देखिए जैसे मैं इसे बात करूँ यहाँ पर, यदि ये हमारे पास ये ए मैट्रिक्स है तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए मैट्रिक्स क्या होती है आपकी जरा बात करें तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए मैट्रिक्स आपके पास होती है, सबसे पहले ए लिखेंगे, देन आप क्या करेंगे E into I minus H into F कर देंगे, फिर उसके बाद माइनस ऑफ बी करेंगे, माइनस ऑफ बी के बाद में आप क्या करेंगे D into I, D into I minus sign के साथ यहाँ पर जी इंटू एफ करना है। देन आपके पास फिर से आपको प्लस लगाना है, देन सी करना है और सी के बाद में D into H minus sign के साथ ऑफ ई इंटू जी कर देना है। तो ये जो मैट्रिक्स बनती है, ये आपके पास जो आंसर आता है आपके पास यहाँ पे रिजल्ट, ये आपके पास डिटर्मिनेंट ऑफ मैट्रिक्स कहलाता है। अब डिटर्मिनेंट ऑफ मैट्रिक्स आपके पास कहलाएगा, तो इस डिटर्मिनेंट ऑफ मैट्रिक्स को निकालना कैसे है, तो इसके लिए आपको एक फंक्शन अप्लाई करना पड़ता है, और वो फंक्शन क्या है, तो वो फंक्शन है आपके पास np dot lang dot det और उसके बाद आपको देना है वेरिएबल का नाम। तो इस तरह से ये फंक्शन अप्लाई करने पर आपको डिटर्मिनेंट ऑफ फंक्शन मैट्रिक्स आपको देखने को मिलेगा। तो इसको जरा परफॉर्म करते हैं कि किस तरह से देता है। तो ये हम यहाँ पर हमारी जो मैट्रिक्स है वो यहाँ पे पड़ी है, जैसे ये मैट्रिक्स हो गई हमारी, तो इस मैट्रिक्स का ही हम यहाँ पे क्या करेंगे, यूज करेंगे। तो ये मैट्रिक्स ली और इसमें वेरिएबल की जगह मैं फाइव कर देता हूँ और इसके वेरिएबल को भी मैं क्या करता हूँ, फाइव करता हूँ। तो अभी हम टू क्रॉस टू मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट निकालने जा रहे हैं, तो उसके लिए मैं प्रिंट ऑफ यहाँ पे यूज करूंगा np dot lang dot det, det के अंदर मैं पास करा दूंगा किसे, वेर ऑफ फाइव को। तो ये क्या करेगा, मुझे डिटर्मिनेंट ऑफ मैट्रिक्स दे देगा। तो ये हमें मिल गई है डिटर्मिनेंट ऑफ मैट्रिक्स, जिसके अंदर मिल गई है मुझे माइनस टू वैल्यू। अब देखिए यदि मैं इसके अंदर वैल्यू बढ़ा देता हूँ, जैसे यहाँ पे दे देता हूँ थ्री, एंड इसके अंदर दूंगा मैं यहाँ पे थ्री, एंड एक और मुझे यहाँ पर देना पड़ेगा क्योंकि मैं बात करूंगा स्क्वायर मैट्रिक्स के अंदर, तो स्क्वायर मैट्रिक्स के अंदर जैसे one comma two comma three ये दे देता हूँ, देन एंटर करता हूँ तो ये मुझे डिटरमिनेंट ऑफ मैट्रिक्स यहाँ पे मिल चुकी है जीरो जीरो जीरो। क्यों मिली है? क्योंकि यहाँ पे आपके पास दो रो सेम है। तो इसको जरा निकाल के देख लेते हैं किस तरह से आपके पास आएगी। तो मैंने क्या किया, आपके पास लिया है वन टू एंड थ्री, देन उसके बाद मैंने लिया है थ्री फोर थ्री, तो मैंने लिया है three four three and then उसके बाद में मैंने अप्लाई किया है वन टू थ्री फिर से, तो वन टू एंड थ्री यूज किया। अब उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम वन लेंगे एंड मल्टीप्लाई करेंगे थ्री इंटू फोर को और टू इंटू थ्री को। तो three into three into four को किया तो थ्री इंटू फोर कितना हो गया, ट्वेल्व माइनस थ्री टू जो आपके पास हो गया यहाँ पर सिक्स। उसके बाद माइनस ऑफ टू करना है, माइनस ऑफ टू के अंदर मैं क्या करूंगा यहाँ पर थ्री इंटू थ्री करूंगा, three into three, three into three, then minus sign के साथ three into one, three into one आपके पास हो गया थ्री। देन उसके बाद आपको देना है प्लस का थ्री और उसके बाद आपके पास होगा थ्री इंटू टू मतलब सिक्स हो गया और माइनस साइन के साथ आपके पास क्या हो गया फोर हो गया। जब हम इसको प्रॉपरली कैलकुलेशन करते हैं तो यहाँ पे आपके पास मिल जाएगा सिक्स, देन माइनस साइन के साथ थ्री थ्री जो आपके पास नाइन, नाइन में से आपके पास क्या करेंगे थ्री को लेस करेंगे सिक्स और सिक्स टू जो आपके पास हो जाएगा यहाँ पर ट्वेल्व, तो ये आपको देगा ट्वेल्व। देन इधर बात करते हैं हमारे पास, तो ये आपके पास कितना रहा टू रह गया, इन दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास क्या होगा टू मिलेगा और वो भी आपके पास प्लस का टू मिलेगा, प्लस का टू इंटू थ्री आपके पास हो जाएगा सिक्स, तो प्लस का सिक्स और सिक्स और सिक्स हो गया twelve, twelve minus twelve is equal to zero. तो इसका डिटर्मिनेंट ऑफ मैट्रिक्स की बात करें तो वो आपके पास कितना निकल रहा है यहाँ पर जीरो मिल रहा है। और यहाँ पे भी हम देखेंगे तो डिटर्मिनेंट ऑफ मैट्रिक्स हमें क्या मिल रहा है यहाँ पर जीरो मिल रहा है। तो इस तरह से आप डिटर्मिनेंट को भी क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं अपने मैट्रिक्स के अंदर। तो इस तरह से ये हमारे कुछ फंक्शन थे जो मैट्रिक्स से रिलेटेड थे, तो जिनके बारे में आज हमने डिस्कस किया। तो I think I hope so clear समझ में आ गया होगा किस तरह से हम मैट्रिक्स के फंक्शन को अप्लाई कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं हमारे अगले वीडियो के अंदर, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Till then good bye.